बिहार की मुझफपरपुर कोट से 28 साल फुराने मामले में बाहुबली नेता और पूर्वसांसद आनंद मोहन को बड़ी राध मिली, जेल में बंद, सजायाफ्ता कैदी के साथ मारपीट के मामले में पूर्वसांसद आनंद मोहन को कोटतें बरी कर दिया। इस बीज महाराश की सांगली सीट पर महाविकास अगाडी में तनाव बढ़ने की खबर आई क्योंकि इस सीट से उद्धव ठाकरे अपने प्रत्याशी का एलान कर चुके है गटबंदन में उनकी साथी कॉंग्रेस भी सांगली से चुनाव लड़ना चाती है एक दिन पहले ही खबर आई थी कि सांगली सीट पर महाविकास अगाडी में पेच फसा हुआ है और इसके अगले ही दिन खबर आई कि इस सीट के लिए उद्धव ठाकरे की पार्टी और कॉंग्रेस में ठन गई और नौबत ही आगई कि कॉंग्रेस ने सांगली के मिरज में होने वाली उद्धव ठाकरे की सभा का बहिशकार कर दिया सुत्रों ने बताया कि उद्धव ठाकरे की ओर से कॉंग्रेस को इस सभा में शामिल होने का न्योता दिया था लेकिन कॉंग्रेस ने उनका न्योता ठुकरा दिया खाबरे की कॉंग्रेस ने फैसला सांगली लोगसबा सीट की वज़से ही लिया क्योंकि उधव गुट की शिवसेना ने सांगली लोगसबा सीट से चंद्रहार पार्टिल को उम्मीदवार बनाने के संकेत दिये थे और इसी बात पर कॉंझ्रेस भख दे, क्यूकि कॉंग्रेस भी सांगली से चुनाव लणना चाहती है खबरे की कॉंग्रेस ने उद्धव गुठ की शिवसेना से दो तूख बोल दिया था कि सांगली सीट उसकी है और महराश्ट के सांगली से कॉंग्रेस का ही उमीदवार खड़ा होगा यानि सांगली की सीट पर कॉंग्रेस और उधव ठागरे की पार्टी खुल कर आमने सामने आ गए वैसे उद्धव गुट किशिव सेना ने सांगली से जिस चंद्रहार पार्टिल को उम्मीदवार बनाने का इचारा किया था वो कुछ दिन पहले ही उनकी पार्टि में शामिल हुए थे लेकिन कॉंग्रेस इसके लिए तयार नहीं हुई फिर क्या था माराज की सांगली सीट के लिए महाविकास अगाडी में गमासान की खबरे आनी शुरू हो गए सुत्रों ने बताया कि कॉंग्रेस इस सीट से पूर्व मुख्यमंत्री वसंदादा पार्टिल के बोते विशाल पार्टिल को चुनाव लड़वाना चाहती है लेकिन उद्धव गुड की शिवसेना चंद्रहार पार्टिल को सांगली से उम्मीदवार बनाना चाहती है यानि कॉंग्रेस और उद्धव गुट वाली शिवसेना दोनों को यहां जीत की उम्मीद दिख रही है और कॉंग्रेस ने तो सांगली से लड़ने के लिए पूरा जोर लगा दिया क्योंकि सांगली वसंदादा पार्टिल की कर्म भूमी मानी जाती है लेकिन वसंदादा पार्टिल के साथ 1978 में शरत पवार ने कुछ वैसाई किया था जैसा पिछले साल दिसंबर में अजीत पवार ने शरत पवार के साथ किया था और महाराष्ट के सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री बन गए थी। उस वक्त शरत पवार की उम्र 38 साल थी। और करीब 45 साल बाद जब अजीत पवार ने NCP तोड़ी तो उन्होंने शरत पवार को वसंदादा पाटिल की ही याद दिलाई थी। और इस बात का जिकर करते वे अजीत पवार ने बयान दिया कि उन्होंने जो 60 साल की उम्र में किया वो शरत पवार ने 38 साल की उम्र में ही कर दिया था। क्योंकि तबके पत्रकार बताते हैं कि सरकार गिरने से कुछ घंटे पहले तक वसंदादा पाटिल को इसका एसास तक नहीं था। और इसका फायदा उस समय की जनता पाटि को हुआ था जब वो 286 में से 99 सीट जीत कर सबसे बड़ी पाटि के रूप में उगरी थी। लेकिन वो बहुमत से पीछे थी। इसके बाद कॉंग्रेस के दोनों गुटों कॉंग्रेस आई और कॉंग्रेस यू ने मिलकर सरकार बनाई थी। और वसंदादा को पता ही नहीं था कि उनके साथ क्या होने वाला और उनकी नाक के नीचे से उनकी कुर्सी छिन गई थी। और आपात काल के बाद हुए चुनाव में कॉंग्रेस ने सांगली में चुनाव जीत लिया था। ये वो वक्त था जब इंदरा गांधी और संजे गांधी जैसे चेहरे भी चुनाव हार गए थे। लेकिन सांगली में कॉंग्रेस के गणपती गोटखिंडे जीत गए थे। और इसके बाद भी कॉंग्रेस लगातार सांगली में जीती रही और करीब 52 साल तक ये सिलसिला चलता रहा। और साल 1962 से साल 2009 तक महराष्ट की सांगली सीट पर कॉंग्रेस का कबजा बना रहा। यानि कॉंग्रेस ने सांगली में एक दो बार नहीं बलकि 15 बार जीत हासिल की। कॉंग्रेस के प्रकाश बाबू वसंदादा पाटिल तो 5 बार महां से चुनाव जीते। लेकिन 2014 में हुए लोगसबा चुनाव में कॉंग्रेस के हाथ से ये सीट निकल गई और बीजेपी के संजे का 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 पाटिल महां से चुनाव जीत गए थे। यानि बीजेपी के संजे काका पाहटल ने 52 साल तक कॉंग्रेस के गढ़ रहे सांगली को उससे चीन लिया था लेकिन कॉंग्रेस एक बार फिर अपना वो किला हासिल करना चाहती है खबर है कि इस सीट के लिए महाविकास अगारी में बैठक पर बैठक हुई सांगली महाराष्ट के दक्षण में और इसकी सीमा सातारा, सोलापूर, कोलापूर और रतनागरी जैसे जिलों से लगती है पूर्व दिशा में महाराष्ट के सांगली जिले की सीमा करनाटक के बीजापूर से भी लगती है पूरे देश में सांगली को हल्दी के उत्पादन के लिए जाना जाता है साल 1967 से पहले इस इलाके को मिरज कहते थे लेकिन 1967 के बाद जिले का नाम सांगली हो गया था और 1957 में सांगली में पहली बार चुना हुआ था और 2009 तर्फ कॉंग्रिस ने लगातार इस सीट पर जीत हासल की थी लेकिन इसके बाद वो लगातार दो बार सांगली में हार गई थी माना जा रहा है कि इसी वज़े से महाविकास अगारी में इस सीट पर इतनी चर्चा हुए क्योंकि सूतरो ने बताया कि कॉंग्रस को इस बार भरोसा है कि वो सांगली में जीत हासल कर लेगी लेकिन उद्धव गुट की शिवसेना ये सीट नहीं छोड़ना चाती और इसी लिए कृष्णा नदी के किनारे बसे सांगली के लिए महाविकास अगारी में सियासी संगराम चड़ गया इस बीच भारतिय बैडमिंटन खिलाडी पीवी सिंदू स्विस ओपन के दूसरे दौर में जापान की खिलाडी से 21-16, 19-21 और 16-21 से हरकट टॉर्नमेंट से बाहर हो गई जबकि केश रिकांट ने मलेशिया के खिलाडी को 21-16 और 21-15 से हराकर कौटर फाइनल में जगा बना ली राजिस्तान रॉयल्स के गेंदबाज आडम जैंपा ने निजी कारणों से आई पेल के इस सीजन से अपना नाम वापस ले लिया उनकी जगा टीम में गेंदबार्स तनुष कोटियान को शामिल किया गया कोटियान मुंबई रंजी टीम से खेलते हैं और उन्होंने रंजी टोफी के इस सीजन में 10 मैचों में 29 विकेट लिये थे बारदिये शेर बाजार में लगातार तीसरे दिन तेजी रही इस दोरान आयटी को छोड़ कर दूसरे सभी सेक्टरों में खरीदारी देखने को मिली सबसे ज़्यादा तेजी मेटल, आटो, एफमसीजी, रियल्टी और कैपिटल गूड सेक्टर के शेरों में रही इसकी वज़े से बंबे सॉक एक्सचेंज का सेंसिक्स 190 अंक चड़कर 72,831 पर बंद हुआ तो निफ्ती 84 अंकों की तेजी के साथ 22,096 के सतर पर पहुँच गया उतर रूस की फौज ने यूकरेन में नीपरो नदी पर बने उसके सबसे बड़े बांध पर जोरदार हमला कर दिया पश्चिमी मीडिया के मताबिक महां मिसाइल और ड्रोन हमले किये गए दावा किया गया कि रूस के इस भीशन हमले ने यूकरेन में हजारों लोगों की जिंदगी मुश्किल में डाल दी क्योंकि पुतिन के फौज ने यूकरेन में नदी पर बने उसके सबसे बड़े बांध पर कहर बरपा दिया पश्चिमी मीडिया के मताबिक वहां खतरनाक मिसाइलों के साथ साथ आत्म घाती ड्रोन भी गिराए गए तस्वीरों में दिखा कि रूसी हमले के बाद नीपरो नदी पर बने उस बांध पर भीशन आग लग लग गए दमकल कर्मी उस आग को बुझाने के लिए वहां पानी की बोचार करते दिखाए थी यूकरेन के जिस बांध पर हमला किया गया वो उसके दक्षणी इससे में मौझूद जापुरिज्जिया शहर में नीपरो नदी पर बने इस बांध के साथ एक पावर प्लांट भी बना हुआ है जिसके जरीए बड़े पैमाने पर बिजली का उत्पादन किया जाता है और आसपास के खरीब एक दरजन इलाकों में बिजली की सप्लाई उस प्लांट से ही होती आई है लेकिन पश्चिमी मीडिया के मताबिक रूस के हमले में उस बांध के साथ साथ पावर प्लांट को भी भारी नुकसान पहुचा जिसकी वज़े से आसपास के कई इलाके अंधेरे में डूप गए हालनकि रूस ने सिर्फ जापुरिजिया ही नहीं बलकि युकरेन के कई शहरों में एक साथ तबाही मचा दी पश्चिमी मीडिया के मताबिक वहां 24 घंटों में करीब 90 मिसाइले और 60 से ज्यादा ड्रोन हमले किये गए जिन में तीन लोगों की मौत हो गई और कई लोग घायल हो गए पर पीछे की तरफ भागे लेकिन वाटर कैनन बंध होते ही वो फिर से पुलिस की बैरिकेडिंग के पास जमा होकर हंगामा और नारेबाजी करते दिखाई दिए आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं को रोकने के लिए पुलिस ने मोहाली से चंडीगड की तरफ जाने वाली सड़क पर बैरिकेडिंग लगा रखी थी क्योंकि प्रदर्शन कारी मोहाली से चंडीगड जाकर गवरनर हाउस का घिराव करना चाते थी मोहाली से चंडीगड में मौझूद गवरनर हाउस की दूरी खरीब 12 किलो मीटर है पुलिस ने आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं के प्रदर्शन को देखते हुए मोहाली चंडीगड हाईवे को बंद कर दिया पार करके दूसरी तरफ कूद गए बैरिकेडिंग के दूसरी तरफ मौझूद दूसरे प्रदर्शन कारी भी वहां से कूद कर पुलिस वालों की तरफ आने की कोशिश करते दिखाई दिये अंगामा और नारे बाजी कर रहे आम आदमी पार्टी के कारे करता लगातार वहां लगे बैरिकेड को गिराने की कोशिश करते दिखाई दिये काले रंग की टी-शेट पैना हुआ एक कारे करता तो बैरिकेड के उपर चड़ गया और नारे लगाने शुरू कर दिये उसके साथ कुछ महिला कारेकरता भी बैरिकेट पर चड़ने की कोशिश करती दिखाई थी पीले रंग की पकड़ी पेना हुआ आम आदमी पार्टी का एक कारेकरता वहां खड़े पुलिस वालों को हटाते हुए बैरिकेट पार करता दिखाई दिखाई दिया और सड़क पर लगाई गई बैरिकेटिंग के पास हंगामा शुरू कर दिया चंडीगड में बीजेपी के दफ्तर की तरफ जाने वाली सड़क पर भारी संक्या में पुलिस वाले तैनात दिखाई दिये सड़क को बंद करने के लिए पुलिस ने वहां बड़े-बड़े ट्रक खड़े कर दिये थे सड़क पर लगी लोहे की बैरिकेडिंग के एक तरफ भारी संक्या में पुलिस वाले मोर्चा सम्हाले दिखाई दिये तो दूसरी तरफ सैकडों की संक्या में आम आदमी पार्टी के कारेकरता एकटा हुए नजर आए आम आदमी पार्टी के कारेकरता काफी देर तक बैरिकेडिंग तोड़ कर बीजेपी दफ्तर की तरफ जाने की कोशिश करते दिखे हालिके पुलिस ने हंगामा करने वाले कई प्रदरशन कारियों को हिरासत में ले लिया प्तारी को सरकारी एजिंसियों के दुरुप्योग की मिसाल कराड़ दिया कोट में हुई इस बहस से पहले दोफेर करीब साड़े बारा बजे एडी अफसरों का काफिला अर्विन केजरिवाल को लेकर एडी दफ्तर से राउ जविन्यों कोट के लिए निकला इडी की काड़ियां दंदनाते हुए अदालत की तरफ दोड़ती दिखाई दी आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं के प्रतरशन को देखते हुए इडी दफ्तर और कोट के बाहर बारी संख्या में पुलिस और आरेफ के जवान तैनात कर दिये गए कोट पहुँचने के बाद एडी के अफसर अर्विन केजरिवाल को लेकर सीधे जज के सामने पहुँच गए इस दोरान कोट के गलियारे से गुजरते हुए केजरिवाल का एक वीडियो सामने आया जिसमें 10 से 12 एडी अधिकारी उन्हें कोट रूम की तरफ ले जाते नजर आए आम आदमी पार्टी ने भी सोशल मीडिया पर एक वीडियो जारी किया जिसमें कोट में दाखिल होते हुए अर्विन केजरिवाल ये कहते सुनाए दिये और एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाने शुरू कर दिये कोट में केजरिवाल के वकीलों ने एडी की रिमांड की मांग को खारिच करने के अपील की जबकि ED के वकीलों ने शराब गोटाला मामले में मुक्यमंत्री अर्विन केजरीवाल को मस्नाइंड बताया ED के वकील ने इसके लिए अंग्रेजी के किंग पिन शब्द का इसतमाल किया इसके साथ ही E.D. ने दावा किया कि इस केस से जुड़े कई electronic सबूत पहले ही मिटा दिये गए थे गोटाले से जुड़े तथ्य चिपाने के लिए कई सारे mobile phone तोड़े गए थे इसके बाद अर्विन केजरिवाल के वकील अभिशेक मनु सिंभी ने ये दलील दी कि इस मामले में अर्विन केजरिवाल को गिरफतार करने की जरूरत नहीं थी इसके बाद कोट में एडी ने दलील रखी कि रिश्वत के बदले दिल्ली में आबकारी नीदी में मनमाने बदलाब किये गए थे एडी ने कोट को बताया कि दो बार कैश ट्रांसफर भी किया गया जबकि कोट में अर्विन केशरीवाल की तरफ से का गया कि इस पूरे मामले से अर्विन केशरीवाल का कोई लेना देना ही नहीं है ये भी का गया कि मुख्यमंतरी की गिरफतारी गेर कानूनी तरीके सकी गई क्योंकि आरोबे की शराब घोटाले की आड में करीब 600 करोड की हिरा फेरी हुई और E.D. के हवाले से ये दावा किया गया कि ये पूरी साजिश किसी और ने नहीं बलकि दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विंद केजरीवाल नहीं रची और E.D. के मुताबिक अर्विंद केजरीवाल नहीं दिल्ली की शराब नीती में बदलाव करके करोणों के घोटाले की नीव रखी इसी वज़े से E.D. ने केजरीवाल को इस शराब घोटाले का किंग पिन माना किंग पिन यानि सबसे एहम आदवी मतलब E.D. ने ये दावा किया कि ये पूरी साजिश अर्विंद केजरीवाल के इशारे पर ही रची गई और इसके जरीए करोणों की रखम का गबन हुआ E.D. ने दावा किया कि इस पूरे खेल में मनीश्ट सोधिया और संजे सिंग भी बराबरी के हिस्सेदार थे आला कि E.D. के मताबिक इस घोटाले में अर्विंद केजरीवाल ने सीधे सीधे हिस्सा नहीं लिया बलकि इसके लिए उनके राइट हैंड माने जाने वाले विजे नायर को काम पर लगा गया था E.D. के मताबिक विजे नायर ने अर्विन केजरिवाल के कहने पर नसित नीतियों में तोड मरोड का खाका तयार किया बलकि लोगों को डरा धमका कर उनसे उगाही का सारा काम भी वही देखता था और E.D. के मताबिक इसी विजे नायर के जरीए दिल्ली के सीम अर्विन केजरीवाल और उनके सहीयोगियों तक 330 करोड से ज्यादा की रखम पहुंची दावे के मताबिक इसके लिए बाकाइदा पूरी प्लानिंग की गई थी और E.D. के जांच में ये आरोफ लगाया गया कि दिल्ली की नई शराब मीती के जरीए करोडों के घोटाले की पटकता अर्विन केजरीवाल के घर पर ही लिखी गई थी E.D. के मताबिक दिल्ली के सीम हाउस में हुई उस बैठक में अर्विन केजरीवाल के अलावा मनीश शिसोदिया भी मौजूद थे और इसी बैठक में ये तैह हुआ था कि शराब मीती में प्रॉफिट का जो मार्जिन 6 प्रतिशत है उसे बढ़ा कर 12 प्रतिशत मतलब दुगना कर दिया जाए और इडी के मताबिक खुद ये बात मनीश शिसोदिया के सचिप सी अर्विन ने फूस्ताज के दोरान बताई थी और ये दावा क्या गया था कि ये काला खेल अर्विन केजरीवाल की आँखों के सामने ही रचा गया और उन्हें इस बात की पूरी जानकारी थी कि इस नई शराब नीथी के जरीए उन्हें करोड़ों का फायदा हो सकता है और इडी का दावा है कि अर्विन केजरीवाल अपने प्लैन में कामियाब भी हो गए थे सुत्रों के मताबिक जाँच में ये बात सामने आई कि अर्विन केजरीवाल ने शराब नीथी की आड़ में शराब माफिया से करीब सौ करोड़ की रिश्वत ली थी और बदले में नई शराब नीथी के जरीए उन्हें फायदा पहुंचाने का बादा किया था मतलब केजरीवाल और शराब माफिया ने एक हाथ दे दूसरे हाथ ले का फार्मूला अपनाया ताकि दोनों ही पक्षों को फायदा हो सके और इसमें एक एहम किरदार ने भाया शराब कंपनी इंडो स्पिरिट के डिरेक्टर समीर महिंद्रू ने सुत्रों के मताबिक समीर महिंद्रू ने पूश्टाश में बताया कि अर्विन केजरीवाल से उन्हें उनके राइट हैंड माने जाने वाले विजय नायर ने आइप फेस टाइम के जरीए मिलवाया था और ईडी के मताबिक उसी के जरीए सौ करोड की रिश्वत के रास्ते खुले एडी के सूत्रों का दावा है कि केजरीवाल ने नई शराब दिंती में बदलाव करने के बदले में 100 करोड रुपै की रिश्वत मांगी थी और जांच में ये बात सामने आएगी इस रकम का इस्तिमाल 2022 में गोवा में हुए चुनाव में आम आदमी पार्टी ने किया था E.D. ने कुछ दस्तावेजों के जरीए ये आरोप भी लगाया कि इस रकम के बड़े हिस्से की हेरा फेरी कैश में की गई ताकि किसी को आम आदमी पार्टी या फिर अर्विन केजरिवाल पर शक न हो E.D. ने ये दावा किया कि आम आदमी पार्टी ने रिश्वत के तौर पर मिली रकम से 45 करोड रुपे का इस्तिमाल गोवा के चुनाव में किया इसके लिए तिलंगाना के मुख्यमंत्री के चंदरशेकर राव की बेटी के कविता के अकाउंटेंट बुच्ची बावू ने दो बार पैसे ट्रांसवर की सुत्रों के मुताविक बुच्ची बावू के अकाउंट से ही आम आदमी पार्टी के पास पहले 10 करोड और फिर 15 करोड रुपे ट्रांसवर किये गए और दावा है कि गोवा में आम आदमी पार्टी के लिए चुनाओं में काम करने वाले लोगों को इसी रकम से भुक्तान किया गया है और दावा है कि गोवा चुनाओं में करीब 70 लाक रुपे नकद में दिये गए ये पैसे जिनें दिये गए उनमें आम आदमी पार्टी के कुछ उमीदवार भी शामिल थे इसके लावा कुछ ऐसे लोग भी थे जिन्होंने गोआ चुनाम में रिसर्चर के तौर पर अर्विन केजरिवाल की पार्टी के लिए काम किया था अलनकि भुच्ची बाबू का ये कबूल नामा अर्विन केजरिवाल के लिए गले की फांस बन गया बाद में बना पहले तो इसने बी आरेस नेता और तिलंगाना के मुक्छ मंतरी के चंदरशेकर राओ की बेटी के कविता का खेल बिगाड़ा इस मामले में के कविता को इडी ने हफते भर पहले गिरफतार किया था और माना चारा है कि उनी की गिरफतारी के बाद दिल्ली के मुक्छ मंतरी अर्विन केजरिवाल का नमबर लगा क्योंकि इडी ने अपनी जांच में ये दावा किया कि खरीब 600 करोड से जादा के इस गोटाले को बियरेस निता के कविता और दिल्ली के सीम अर्विन केजरिवाल ने मिल कर अंजाम दिया इडी के मुताबिक इस समझोते के लिए के कविता का ओफर लेकर वायसार कॉंग्रेस के सांसद मंगुटा श्रीनवासलू रेटी दिल्ली पहुँचे थे उन्होंने ही 100 करोड की रिश्वत के बदले के कविता को भी इस शराब भोटाले में भागिदार बनाने की मांग सीम केजरिवाल से की थी और एडी के सूतरों के मुताबिक इसके बाद इस नई सराबनीती के जर्ये ज्यादा से ज्यादा धन उगाई का फूल प्रूफ प्रेंट टेयार कर लिया गया और इसे मंगुटा श्रीनवासलू रेटी के बेटे रागव मंगुटा के जरीय अंजाम दिया गया ये वही सौ करोड की रकम थी जिसे आम आदमी पार्टी तक पहुंचाने की जिम्मेदारी बुच्ची बाबू को सौंपी गई थी और इडी के मुताबिक इसी सौ करोड में पैंतालीस करोड रुपए आम आदमी पार्टी ने 2022 में हुए गोवा के चुनाव में खपा दिये थी और इसी मामले में जेल में बंद के कविता को सुप्रीम कोर्ट से जटका लग गया दिल्ली शराब गोटाला मामले में आरोपी थिलंगाना के पूर्व मुख्यमंत्री के चंदरशेकर राओ की बेटी के कविता को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा जटका लगा सुप्रीम कोर्ट ने के कविता की जमानत पर सुनवाई करने से इनकार कर दिया इतना है नहीं सुप्रीम कोट ने के कविता के वकील को निचली अदालत जाने का सुझाव भी दिया। पिछले हफते E.D. की टीम ने उने गिरफतार कर लिया था। बीजेपी की केंदरिये चुनाव समिती की शाम में एहम बैठक होगी। सुत्रों के मुताबिक इस बैठक में उत्तरपदेश, ओडिशा, महराष्ट, तिलंगाना और राजिस्थान समेथ कई राज्यों के लिए उम्मीद्वारों के नाम पर मोहर लग सकती है। इस बैठक में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भी मौजूद रहेंगे। बिहार में महागडबंधन में शामिल CPI ने तीन बार विधायक रह चुके अवधेश कुमार को बेगुसराय लोगसबा सीट से अपना उम्मीद्वार बना दिया। इससे पहले अटकलें थी कि कॉंग्रेस नेता कनिया कुमार को ये सीट मिल सकती है। कनिया कुमार ने दोजार नीस में इसी सीट से CPI के टिकट पर चुनाव लड़ा था। तब वो बीजेपी नेता गिरीराज सिंग से चुनाव हार गए थी। इस बीच दिल्ली में आम आदमी पार्टी के प्रदर्शन के दोरान दिल्ली सरकार के कई मंत्री भी रासत में ले लिये गए। प्रदर्शन कर रही दिल्ली की मंत्री आतिशी को पुलिस बस में भर कर ले गई। बंद नहीं हुई वो उस बस की खिड़की से बाहर निकल कर नारे लगाती रही और आतिशी की ही तरह पुलिस ने दिल्ली सरकार में मंत्री सौरब भारदवाज को भी राजत में ले लिया इस दोरान उन्होंने पुलिस टेशन के अंदर बैठ कर ही गाने गाना शुरू कर दि दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद से ही आम आदमी पार्टी कारेकर्टा धरने पर बैठ गए और दिल्ली में आम आदमी पार्टी के दफ्तर से लेकर आईटियो तक हर जगा कारेकर्टाओं का जमावड़ा लग गया गिरफतारी के खि सड़क पर ही बैठ गया एक लाइन में बैठे कारेकरताओं ने वहां बैठ कर नारेबाजी करना शुरू कर दिया जिसकी वज़े से सड़क पर लंबा जैम लग गया इस दोरान जब पुलिस उन्हें अठाने पहुंची तो वहां से हिलने को भी राजी नहीं हुए इसके वहां पहुंची पुलिस ने कई कारेकरताओं को हिरासत में ले लिया कई जगहों पर कारेकरता हाथों में मैं भी केजरीवाल के पोस्टर लेकर प्रदर्शन करते नजर आए और इस दोरान आमानवी पार्टी की महिला कारेकरता भी सड़कों पर उतर आई और इस दोरान जब पुलिस कुछ महिला कारेकरताओं को वहां से अटाने पहुंची तो वह सड़क परी लेट गई इसके बाद पुलिस उन्हें उठा कर वहां से ले गई दिल्ली के आईटियो इलाके में प्रदर्शन कर रहे कारेकरता पुलिस से भीड़ने तक को तयार हो गए ऐसे में पुलिस और कारेकरता आमने सामने आ गए वहां से आई एक तस्वीर में पुलिस दो कारेकरताओं को गसीट कर वहां से ले जाती नजर आई इस दोरान वहां मौझूद एक महिला कारेकर्टा उनके पास बैटकर ही नारे लगाती रही इसके बाद पुलिस ने उस महिला कारेकर्टा को भी हिरासत में ले लिया इसे में पुलिस ने सकती दिखाते हुए सड़क पर बैठे एक एक कारेकर्टा को वहां से अटा दिया इधर खानून के जानकारों के मताबिक एडी के समन्स पर पूश्टाज के लिए नहीं पहुंचना ही केजरिवाल की सबसे बड़ी मुसीबत बना क्योंकि दिल्ली शराब गोटाला मामले में एडी ने उन्हें नौ समन्स भेजे थे लेकिन वो एक भी समन्स पर पूश्टाज के लिए नहीं पहुंचे थे इसी वज़े से एक रोज पहले एडी के एक टीम उनके घर पहुंच गई थी क्योंकि नौ में समन्स के तहट केजरिवाल को 21 मार्च को सुबह 11 बजे पेश होना था लेकिन वो हर बार की तरह इस बार भी पूश्टाज के लिए एडी आफिस नहीं पहुंचे थे यही नहीं वो एडी के समन्स को लेकर दिल्ली हाई कोट पहुंच गए थे जानकारी के मताबिक कोट को एडी ने वो सबूत भी दिखाये थे जिनके आधार पर पूश्टाज के लिए केजरिवाल को समन्स जारी किये गए थे माना जा रहा है कि दिल्ली हाई कोट से उनको जटका लगने के बाद एडी ने उने गिरफतार करने की तैयारी शुरू कर दी थी कारून के जानकारों का मानना है कि एडी के नौ समन्स पर पूश्टाज के लिए न पहुंच कर केजरिवाल ने अपने पैरों पर कुलाडी मार ली थी और सुत्रों के मताबिक दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल को गिरफतार करने से पहले एडी के बड़े अधिकारियों ने एक बैठक की थी दावा किया गया कि दिल्ली हाई कोट से केजरिवाल को राहत नहीं मिलने के बाद जांच एजिंसी के अधिकारियों ने ये बैठक की थी। सुत्रों से मिले जानकारी के मताबिक शुराब घुटाले के जाच के दौरान E.D. को कई एहम सबूत मिले हैं। तक केजरिवाल को पूश्टाज के लिए 9 समंज भेजे थे लेकिन इन 6 महीनों में केजरिवाल एक बार भी पूश्टाज के लिए E.D. के आफिस नहीं पहुंचे थे। उन्हें पूश्टाज के लिए 2 नवंबर को बिला गया था लेकिन वो दिवाली होने की बात कहकर नहीं गये थे। इसी तरह केजरिवाल ने E.D. के तरफ से जारी किये गए 6, 7, 8 और 9 समंज से बचने के लिए अलग-अलग वज़े बताईं। लेकिन इसके बाद भी दिल्ली शराव गोटाला मामले में वो अपनी गिरफतारी नहीं टाल सके। और इन सब के बीच दिल्ली के मुक्यमंत्री अर्विन केजरिवाल ने अपनी गिरफतारी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दायर याचिका वापस ले ली। आम आदमी पार्टी के तरफ से ये बताया गया कि वो अपनी बाद सबसे पहले निचली अदालत में रखेंगे। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने भी आम आदमी पार्टी को याचिका वापस लेने की इजाज़त दे दी। जबकि केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ दायर याचिका के बाद E.D. ने भी सुप्रीम कोर्ट में कैवेट दाखिल कर दिया था। यानि E.D. ने ये अपील की थी कि केजरिवाल की याचिका पर कोई भी फैसला लेने से पहले उसका पक्ष भी सुना जाए। लेकिन एन वक्त पर आमादमी पार्टी ने अपनी रणनीत बदल दी। केजरिवाल की लीगल टीम की तरफ से आमादमी पार्टी को निचली अदालत जाने की सला दी गई। दमानत पर संकट आ जाता और उनके पास आगे जाने का कोई रास्ता ही नहीं बचता इसलिए सोच समझ कर सुप्रीम कोर्ट को सबसे आखरी दाओं के रूप में रखने का फैसला लिया गया उदर बिहार के सुपॉल में एक पुल का हिस्सा आचानक गिर पड़ा इलाबाद आईकोट की लखनव बेंच ने यूपी बोर्ड ऑफ मंदरसा एजुकेशन एक्ट को असम्मेधानिक परार दिया कोट ने इस एक्ट को धर्म निर्पेक्ष्टा के सिध्धान के खिलाफ बताया इसके साथ ही कोट ने यूपी सरकार को निर्देश दिया कि मदरसों में पढ़ने वाले चात्रों को बुनियादी शिक्षा विवस्था में समयोजित किया जाए कॉंग्रेस को दिल्ली हाई कोट से बड़ा जटका लगा हाई कोट ने आएकर विभाग की कारवाई के खिलाब कॉंग्रेस की याचिका खारिच कर दी कॉंग्रेस ने लगातार तीन वर्षों के लिए आएकर विभाग की टैक्स री एसेस्मेंट प्रोसीदिंग्स के खिलाब याचिका दायर की दी इस बीच दिल्ली शराब गोटाला मामले में केजरिवाल की गिरफतारी के बाद विपक्षी गटबंधन एक साथ आ गया इस मामले में आम आदमी पार्टी के नेताओं के साथ कॉंग्रेस, टीमसी और शरत पवार गुटवाली नेता चुनाव आयोग भी पहुंच गए और दूसरी ओर दिल्ली में यूथ कॉंग्रेस ने प्रदर्शन किया यूथ कॉंग्रेस के कारे करता सडकों पर उतराए उनके हाथों में बोस्टर और जंडे नजर आए इन लोगों ने केजरीवाल की गिरफ्तारी के विरोध में नारे लगाए और एक पिंजरा लाए इस पिंजरे पर ED और CBI लिखा दिखा इसके जरीए इन लोगों ने अपना गुस्सा दिखाया प्रदर्शन के दौरान कई प्रदर्शनकारी बैरिकेट पर चड़ गए बहुत देर तक हंगामा चलता रहा इसके बाद पुलिस ने प्रदर्शनकारीओं को हिरासत में लेना शुरू किया और बसों में भर कर इन लोगों को वहां से हटाया गया इससे पहले केजरिवाल की गिरफतारी के विरोध में आम आदमी पार्टी के नेताओं के साथ कॉंग्रेस, टी-म-सी और पवार गुटवाली एन-सी-पी के नेता चुनाव आयोग भी गए यानि इस मामले में विपक्षी कटबंधन केजरिवाल के साथ दिखा जबकि इससे पहले कॉंग्रेस ही वो पार्टी थी जिसने दिल्ली के शराब घोटाले की शिकायत पुलिस से की थी 2022 में दिल्ली कॉंग्रेस के अध्यक शनिल चौधरी ने पुलिस कमिश्टिनर को इससे जुड़ी एक चिठी लिखी थी उन्होंने चिठी में दिल्ली की शराब नीती पर सवाल उठाए थे अधिकारियों की वज़े से ठेके मिलें दिल्ली सरकार पर कॉंग्रेस के हमले यही नहीं रुके थे बलकि उसने तब के दिल्ली के डिप्टी सिम मनीश सोधिया का इस्तीफा भी मांगा था और आरोब लगाया था कि उस घोटाले का सीधा कनेक्शन अर्विंद केजरिवाल से है, कॉंग्रेस ने दावा किया था कि एक ही कंपनी को अलग-अलग नाम से ठेके दिये गए थे और आरोब लगाया था कि केजरिवाल भी इस घोटाले के इस्सिदार थे कि कम से कम सौ करोड की रिश्वत ली गई तहीं यानी जिस कॉंग्रेस ने केजरिवाल की गिरफतारी पर इतना हल्ला मचाया प्रदर्शन किया पिछले साल वही कॉंग्रेस केजरिवाल पर निशाना साध रही थी सौ करोड के गोटाले से केजरिवाल का सीधा कनेक्शन जोड रही थी कॉंग्रेस नेता अलकाल आमबा ने तो सिसोधिया और केजरिवाल दोनों को घेरा था कॉंग्रेस के ये सुर पहले थे क्योंकि अब वो केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ है और इसलिए उसने सडकों पर प्रदर्शन किया अदमी पार्टी की नेता संजे सिंग ने तो एक रैली में विपक्षी पार्टियों के एक एक नेता का नाम लेकर उन पर निशाना साधा था लेकिन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद विपक्षी गडबंधन जिस तरह से एक जूट हुआ उसके बाद संजे सिंग का वो बया काश्मीर सेख अब्द लाव फारूक अदूब्लप उमर अब्द गूर एक इपरिवार की पार्टी चला जाए महाथ यहें लाट ठाक रैंगों ताक रिद्द्र यादि याद सीउपाल यादो धर्मेंड ये दो इंपlar इस्वर्थी यादो अधित यादो एकी परिवार की पार्टी, चले जाएए बिहार, लालू यादो, राबडी यादो, तेजस यादो, मीसा यादो, तेजस्वी यादो, एकी परिवार की पार्टी, चले जाएए जहारखन, तुर्गा सुरेन, सेमन सुरेन, सीबू सुरेन, एकी परिवार की पार्टी, चले जा पिटिया इंद्रा, बेटवा राजियू, बेटवा संजय, बहु सोनिया, बेटवा राहुल, बिटिया प्रियंका, दामाद बाडरा, एक ही परिवार की पार्टी पार्टी काना बताओ। बुटान मंत्री नरेंद्र मोदी को बुटान के सर्वोच नागरिक सम्मान, Order of the Drug ग्यालपों से नवाजा गया। बुटान मंत्री के बुटान पहुंचने पर उनका जोरदार स्वागत किया गया। इसके बाद पीम ने बुटान के पुटान मंत्री और बुटान नरेश्ट से मुलाकात की। इस बीच एडी और केंद्र सरकार के खिलाब आमादमी पार्टी के कारेकरताओं का गुस्सा हर्याना के कुरुक शेत्र में भी फूटा। पर प्रदर्शन के लिए उत्रे कारेकरताओं को जब पुलिस वालों ने रोका तो वो उनसे उलच पड़े। आरोप लगाया कि शांती से हो रहे प्रदर्शन के दौरान पुलिस ने लाटी चार्ज किया जिसमें कई कारेकरता गायल हो गए। आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं ने आरोप लगाया कि बीजेपी के इशारे पर केंद्रिय एजेंसिया विपक्ष के नेताओं को निशाना बना रही है। काफी देर तक कुरुक्षेत्र में उस सड़क पर हंगामा होता रहा। कि अगर इस्तीफा देनी की नौबत आई तो दिल्ली की शिक्षा मंत्री आतिशी दिल्ली की सरकार चलाएंगी। हालनकि एक रोज पहले गिरफतारी के बाद अर्विंद केजरिवाल ने मुख्यमंत्री पत से इस्तीफा नहीं दिया था। आम आदमी पार्टी नेता आतिशी ने दो टूक कह दिया कि आम आदमी पार्टी जेल से ही दिल्ली की सरकार चलाएंगी। हमने शुरू से स्पष्ट किया है कि अगर जरूरत पड़ेगी तो अर्विंद केजरिवाल जी जेल से सरकार चलाएंगे। मतलब ये कि भले ही आम आदमी पार्टी ने जेल से सरकार चलाने की तयारी की हो लेकिन इसकी इजाज़त चायद ही उसे जेल प्रशासन से मिले। मतलब ये कि अगर अर्विं प्रविं केजरिवाल जेल से सरकार चलाते हैं तो इसमें उन्हें कई तरह की दिख्टतें सामने आ सकती हैं क्यूंकि नियमों के मुताबिक जेल से सरकारी फाइले साइन नहीं कराई जा सकती और अगर फाइलों पर साइन कराना भी हो तो जेल सुपरिटेंडेंट से लिखित इजाजत लेनी होगी एक राज्य के मुख्यमंत्री के कंधों पर कई तरह की जिम्बेदारिया होती हैं कैबिनेट की बैठक के अलावा मुख्यमंत्री को दिन भर अफसरों के साथ बैठकें करनी पड़ती हैं और जेल में रहते हुए ये सारी चीज़ें संभव नहीं है और जिस शराब घुटाला मामले में अर्विन केजरिवाल को गरफतार किया गया वो शराब नीती तीन साल पहले बनाए गई थी उस दौरान दिल्ली के डिप्टी सीम रहे मनीश सोधिया ने नई शराब नीती लाने का ऐलान किया था और वो तारीख थी 22 मार्च 2021 यानि ठीक तीन साल पहले दिल्ली के डिप्टी सीम रहे मनीश सोधिया ने नई शराब नीती लाने का ऐलान किया था सोधिया से जब इसे लाने की वज़ा पूछी गई थी तो उन्होंने दो तर्क दिये थी पहला ये कि इससे माफिया राज खत्म होगा और दूसरा ये कि इससे सरकारी खजाना बढ़ेगा 17 नमंबर 2021 को नई शराब नीती 2021-22 लागू कर दी गई थी इसके लागू होते ही शराब कारोबार से सरकार बाहर हो गई और पूरा कारोबार नीजी हाथों में चला गया था कई बड़े ओफर और डिसकाउंट देने की वज़ह से शराब की जमकर बिक्री हुई थी और इससे दिल्ली सरकार का खजाना तो बढ़ा लेकिन इस नई नीती का जमकर विरोध भी होने लगा था 8 जुलाई 2022 को दिल्ली के मुख्य सचिव नरेश कुमार ने नई शराब नीती में घोटाला होने का आरोब लगा था उन्होंने इससे जुड़ी एक रिपोर्ट उपराजपाल वीके सकसेना को बेज़ दी थी रिपोर्ट में सिसोधिया पर नियमों को ताक पर रखकर शराब कारोबारियों को फाइदा पहुचाने का आरोब लगा गया था और बाद में उपराजपाल ने भी उनकी और कैबिनेट की मनजूरी के बिना शराब नीती में बदलाब करने का आरोब लगा दिया था 22 जुलाई 2022 को दिल्ली के उपराजपाल ने मुख्य सचित की रिपोर्ट के आधार पर मामले की जाँच सी बियाई से कराने की सिबारिश कर दी थी और उसी दोरान विवाद बढ़ता देख दिल्ली सरकार ने 28 जुलाई 2022 को नई शराब नीती रद्द कर दी थी इसके बीचे दलील ये दी गई थी कि खुदरा और थोक कारोबारियों के शराब के धंदे से हटने की वज़े से ऐसा किया गया बाद में 17 अगस 2022 को सीबी आई ने मनीश शिसोदिया, तीन रिटायर सरकारी अफसर, नौ शराब करोबारी और दो कमपनियों के खिलाब केस दर्च कर लिया था इन पर भष्टा चार से जुड़ी धाराओं के तहट केस दर्च किये गए थी 19 अगस को दिल्ली के उपमुख्य मंत्री मनीश शिसोदिया से जुड़े घर और ठिकाने समेट 7 राजियों के 31 ठिकानों पर छापे मारे गए और इसके बाद सिसोदिया ने दावा किया था कि सीबी आई को कुछ नहीं मिला तीन दिन बाद 22 अगस 2022 को ईडी ने सीबी आई से मामले की जानकारी लेकर मनी लॉंडरिंग का केस दर्च कर लिया था क्योंकि सिसोदिया के पास ही आपकारी विभाग था इसलिए उन्हें इसमें मुख्य आरोबी बनाय गया कई बार पूश्टाश के बाद जाँच एजनसी ने 26 वरवरी को उन्हें गिरफतार कर लिया था सिसोदिया पर आरोब लगा गया था कि उन्होंने मनमाने और एकतरफा फैसले लिये थी उनके फैसलों की वज़े से सरकारी खजाने को भारी नुकसान पहुंचा और शराब कारोबारियों को फायदा हुआ इस भी जोडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पतनाय की पार्टी बीजेडी और बीजेपी में गडबंधन पर बात नहीं बन सकी दोनों पार्टियों ने राज्य की 21 लोगसवा सीटों और 147 विधान सबा सीटों पर अलग-अलग चुनाव लड़ने का फैसला लिया उटिशा में लोगसवा के साथ ही विधान सबा के भी चुनाव होने है बीजेपी ने लोगसवा उम्मीदवारों की चौती लिस्ट जारी कर दी इस लिस्ट में तमिलनाड के लिए 14 पत्याशियों के नाम और पुदुच्चेरी सीट के उम्मीदवार का नाम शामिल है एक रोज पहले बीजेपी ने तमिलनाट के नौ उम्मीदवारों के नामों का इलान किया था टीमसी ने चुनाव आयोग से पश्चे मंगाल के राज़पाल सीवी आनन बोस के खिलाफ शिकायत की टीमसी ने राज़पाल पर चुनावी प्रक्रिया में दखल देने का आरोप लगाया कुछ दिन पहले वहां के राज़पाल ने लोगसभा चुनाव से जुड़े किसी भी मुद्धे पर लोगों से जुड़ने के लिए पोर्टल लोग सभा लॉंच किया था इस पर टीमसी ने आपत्ती जताई इधर दिल्ली शराब गोटाला मामले में अरविन केजरिवाल समेथ 16 लोग गिरफतार किये जा चुके केजरिवाल से पहले दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीम मनीश सिसोधिया, राज्यसभा सामसाथ संजय सिंग और पूर्व मुख्य मंत्री के चंदरशेकर राओ की बेटी के कविता की गिरफतारी की जा चुकी है और सूत्रों के मतावेक पूश्टाज के तोरान के कविता ने कई बार इस मामले में अरविन केजरिवाल का नाम लिया था और दो गंटे की पूश्टाज के बाद राद करीब नौ बजे केजरिवाल को गिरफतार कर लिया गया था दिल्ली शराब गोटाला मामले में इस साल ये दूसरी गिरफतारी है इस मामले में सी बी आई ने सबसे पहले आम आदमी पार्टी के नेता विजे नायर को गिरफतार किया था उनके बाद हैदराबाद के शराब कारोबारी अभिशेक, बोहिन पल्ली और समीर महिंद्रू की गिरफतारी हुई था लेकिन गिरफतारी का ये सिलसला यही नहीं खमा, इस घोटाले में हमें तरोडा नाम के शराब कारोबारी को भी गिरफतार किया गया था इन्हें इस घोटाले का मिडल में, यानी पिचोलिया बताया गया, हमें तरोडा की गिरफतारी 2022 में हुई था लेकिन दिल्ली के शराव गोटाला मामले में सबसे ज़ादा गिरफतारियान 2023 में हुई उस साल जांच एजिंसियों ने शराव कारोबारी गौतम मलहुतरा, रागव मंगुटा और दिनेश रोडा समेत कई लोगों को गिरफतार किया था लेकिन 2023 में सबसे बड़ी गिरफतारी मनीश इसोदिया के रूप में हुई थी, तब वो दिल्ली के उपमुखे मंतरी थी, लेकिन 26 फरवरी 2023 को गिरफतारी के बाद उन्हें पद से इस्तीफा देना पड़ा था उनके बाद 4 अक्टूबर 2023 को आम आदमी पार्टी के वरिष्ट नेता और राजे सबा सांसत संजे सिंग को भी गिरफतार कर लिया गया था इसी वज़े से आम आदमी पार्टी को बड़ा जटका लगा था सुत्रों ने दावा किया कि शराब कारोबारी दिनेश रोडा, संजे सिंग, मनीश सोदिया और विज़े नायर के बेहत करीवी हैं जानकारी के मताबिक बाद में दिनेश रोडा सरकारी कवाह बन गए और पूश्टाच में उन्होंने आम आदमी पार्टी के नेताओं के नाम उगल दिये थे इस बीच हिमाचर प्रदेश के तीन विधायकों ने स्तीफा दे दिया इमाचर प्रदेश में पिछले महीने हुए राजेसवा चुनाव में बीजेपी के प्रत्याशी को वोट देने वाले तीन निर्दलिये विधायकों ने स्तीफा दे दिया खबरे कि ये तीनों बीजेपी में शामिल हो सकते हैं जम्मु कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री गुलाम नभी आजाद की पार्टी DP.अपी को चुनाव आयोग ने बाल्टी चिन आवंटित किया गुलाम नभी आजाद ने कॉंग्रेस छोडने के बाद पिछले साल ये पार्टी बनाई थी उनकी पार्टी टीपी एपी ने जमू कश्मीर की सभी पांच लोगसबा सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान किया है उत्रप्रदेश के बदाईउं हत्या कान में शामिल जावेद नाम के दूसरे आरोपी को 14 दिन की नियाएक हिरासत में जेल भेज दिया गया जावेद पर आरोप है कि उसने हत्या में शामिल साजित की मदद की थी आरोप है कि मंगलबार को साजित ने दो बच्चों की धारदार हत्यार से गला रेत कर हत्या कर दी थी लेकिन वहाँ पुलिस कर्मी उनके सामने किसी चट्टान की तरह खड़े हो गए और आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं को बीजेपी दफ्तर में गुसने से रोक दिया तभी वहाँ बैरिकेड के पास ही उन्होंने नारेबाजी शुरू कर दिया इस दोरान प्रतरशन कर रहे कारेकर्टा अपने हाथों में पोस्टर लेकर लेकर लहराते नजर आए और कुछ कारेकर्टा तो बैरिकेड हटा कर सड़क के दूसरी तरफ आ गए लेकिन पुलिस के जवानोंने सकती दिखाई और उन्हें खदेड दिया इस बीच कुछ कारेकर्टा उनसे भिढ़ गए तभी पुलिस के जवानोंने डंडे बरसाने शुरू कर दी इसके बाद तो सड़क पर एक कारेकर्टा को पुलिस करमी दोड़ा दोडा का डंडे मारते दिखाई दी और उनमें एक कार्यकर्ता तो सड़क पर ही लेट गया उसे पुलिस कर्मियों ने उठाया और हिरासत में ले लिए इसके साथ ही कई दूसरे कार्यकर्ताओं को भी पुलिस कर्मी वैन और बस में डालते दिखे महां बीजेपी दफ्तर के बाहर हंगामा कर रहे प्रदर्शन कारियों को हिरासत में लेने के दौरान वो शोर शराबा करते दिखे कार्यकर्ताओं ने पुलिस की कार्रवाई का विरोध करते हुए उस बस के अंदर भी नारे लगाए जबकि दिल्ली के मुख्यमंतरी आर्विन केजरिवाल ने इस्तीफा देने से इंकार कर दिया पिछित्तर वर्ष में पहली बार एक पदासीन मुख्यमंतरी को कल रात को गिरफ्तार किया गया कुछ दिन पहले ही ज़ारकंड के पूर्व मुख्यमंतरी हेमन सुरेन ने भी ऐसा ही किया था 31 जनवरी को गिरफ्तार किये जाने से ठीक पहले उन्होंने राजजपाल को इस्तीफा सौंप दिया था हेमन सुरेन को जमीन गोटाले के एक मामले में एडी ने गिरफ्तार किया था साल 1997 में लालू प्रसाद यादव ने भी खुद पर गिरफ्तारी की तलवार लटकने के बाद बिहार के मुख्यमंतरी का पद छोड़ दिया था क्योंकि सीबी आई ने चारा घोटाले के एक मामले में उनके खिलाफ वरंट जारी कर दिया था यही वज़र रही कि तब लालू प्रसाद यादव ने चौकाने वाला पैसला लेते हुए मुख्यमंतरी की कुर्सी पर अपनी पत्मी रावडी देवी को बैठा दिया था हेमन सुरेन और लालू प्रसाद यादव के अलावा तमिलनाड में जे जैलालिता करनाटक में बीए सेडियोरप्पा और मद्ध प्रदेश में उमा भारती को भी गिरफ्तारी से पहले शिक्षक भरती गोटाले को लेकर एडी ने राजिक के मंतरी चंदरनाद सिना के आवास पर चापे मारी की बताया गया कि मंतरी के आवास के अलावा भी कई जगों पर चापे मारे गए कॉंग्रेस के राश्ट्री प्रवक्ता रोहन गुप्ता ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया इसके साथ ही उन्होंने बिना नाम लिए पार्टी के कुछ बड़े नेताओं पर गंभीर आरोब भी लगाए कॉंग्रेस ने उन्हें एमदाबाद पूर्व सीट से टिकेट दिया था लेकिन बाद में उन्होंने चुनाव लड़ने से इंकार कर दिया था इस भी सूत्रों के हवाले से खबर आई कि गिरफतारी के बाद पहली रात एडी मुख्याले में अर्विन केजरिवाल को नींद नहीं आई उन्हें वहाँ लॉक अप में रखा गया था और इस दोरान केजरिवाल भी कैमरे की निगरानी में रहे इसके साथ ही आसफास सुरक्षा कर्मी भी तैनात रहे इडी दफ्तर की तीन मंजिला एमारत में दो लॉक अप हैं और दोनों ही लॉक अप ग्राउंड फ्लोर पर बने हैं बताया गया कि उनमें एक लॉक अप में अर्विन केजरिवाल को बंद करके रखा गया था सुत्रों के मुताबिक उस लॉक अप में वो रात भर परिशान रहे और उन्हें नींद नहीं आई आनकि अपील करने पर उनके घर से कंबल और दवाईयां मंगवा कर उन्हें दी गई नियमों के मताबिक E.D. की गिरफ्त में आए किसी भी आरोपी को अपील के बाद दवाईयां और जरूरत का सामान दिया जा सकता है और इसी अपील के बाद केजरीवाल को भी दवाईयां और जरूरत की चीजे E.D. के दफ्तर में मुहिया कराई गई लेकिन सुत्रों ने दावा किया कि केजरीवाल लॉक अप में ठीक से सो नहीं पाए और सुबह जल्दी उड़ गए इसके बाद उन्हें लॉक अप के अंदर ही नाच्टा दिया गया और उन्होंने अपनी रूटीन की दवाईयां ली वही सुत्रों ने दावा किया कि अर्विन केजरीवाल की परिशानी अभी और बढ़ सकती है क्योंकि शराब गोटाला मामले में इडी ने उनसे सवाल जवाब करने के लिए स्पेशल टीम तयार कर ली सूत्रों के मताबिक ये स्पेशल टीम कैमरे के सामने उनसे पूश्ताच करेगी और अर्विन केजरीवाल से पूश्ताच के लिए इडी ने पांच सदस्यों की टीम बना दी बताया गया कि additional director की देखरेक में इस टीम का गठन किया गया जिसमें ED के अधिकारियों के अलावा दो assistant director को भी शामिल किया गया जो कैमरे के सामने बिठा कर केजरिवाल से कड़ी पूस्ताच करेंगे और पूस्ताच के दोरान सिर्फ video recording ही नहीं बेलकि लिखित बयान भी दर्ज किये जाएंगे यानि केजरिवाल से किये जाने वाले एक-एक सवाल और उनके दिये गए जवाब विस्तार से लिखे जाएंगे सुत्रों के मताबिक एडी की स्पेशल टीम अर्विन केजरिवाल और के कविता को आमने सामने बठा कर पूस्ताच करेगी कुछ दिनों पहले ही एडी ने बियारेस नेता के कविता को गरफतार किया था उन पर भी शराब घोटाले में शामिल होने का आरोप है इतना ही नहीं सुत्रों ने ये भी दावा कर दिया कि एडी की टीम शराब घोटाले के दूसरे आरोपियों से भी केजरिवाल का आमना सामना करवाएगी इस भी जर्विन केजरिवाल पर शराब घुटाले की जांच कर रहे एडी के अधिकारियों की जासूसी करवाने का आरोब लग गया सूत्रों के मताबिक केजरिवाल एडी के अधिकारी कपिल राज और सत्तिवर्थ पर लगातार नजर रखे हुए थे और सूत्रों के मताबिक अधिकारी के जासूसी की सिबूत मिलने का आरोब लगा कि वो एडी के दोनों अधिकारी कपिल राज और सत्तिवर्थ का डौसियर बनवा रहे थे यानि केजरिवाल पर जांच कर रहे उन दोनों अफसरों की जानकारी जुटाने का आरोप लगा और दावा किया गया कि गिरफतारी के बाद उनके घर से जो दस्तावेज मिले उन्होंने इसकी पुष्टी कर दी सुत्रों के मताबिक गिरफतारी के दोरान तलाशी में केजरिवाल के घर से डेड़ सो पन्नों के दस्तावेज बरामत किये गए और उन दस्तावेजों में उन दोनों अधिकारियों के बारे में जानकारी लिखी होने का दावा किया गया बताया गया कि उनमें अधिकारियों के काम, परिवार और उनकी संपत्ती के बारे में जानकारी जुटाई जा रही थी और दावा किया जा रहा है कि इस मामले में भी E.D. केजरिवाल के खिलाब कारवाई कर सकती है क्योंकि सुत्रों के मतामिक उन दस्तावेजों को E.D. ने गायर कानूनी बताया दावा किया गया कि E.D. उन दस्तावेजों की जांच में जुड़ गई उन्होंने अपनी बेटियों को टिकेट दी। 2019 का लोगसभा चुनाव लड़ चुकी हैं लेकिन दोनों बार वो हार गई थी और दोनों बार उन्हें बीजेपी के राम कृपाल यादव के हाथों ही मात मिली थी। इसके बाद RJD की ओर से उन्हें राज्यसभा भेज दिया गया था और मिसा भारती के राज्यसभा का कारिकाल करीब चार साल बचा हुआ लेकिन इसी बीच खबर आ गए कि मिसा भारती एक बार फिर पार्टली पुत्र से चुनाव लड़ेंगी मिसा भारती लालु यादव की सबसे बड़ी बेटी हैं उनके जन्द के समय लालु यादव जेल में थे और इसलिए लालु यादव ने अपनी सबसे बड़ी बेटी का नाम मिसा भारती रखा था क्योंकि देश में आपातकाल के समय लालु यादव को मिसा यानि मेंटिनेंस अफ इंटरनल सिक्योरिटी आक्ट के तहद गिरफ्तार किया गया था लालु यादव ने अपनी किताब में भी इससे जुड़ी पूरी कहानी लिखी थी और बताया था कि उन्हें जेपी ने सुझाव दिया था कि वो अपनी बेटी का नाम मिसा कानून के नाम पर रख दे इसके बाद लालु यादव ने अपनी बड़ी बेटी का नाम मिसा भा बेटा नोट बंदी के समय पैदा हुआ था और इसलिए लोगों ने सुझाव दिया था कि वो अपने बेटे का नाम नोट बंदी रखने क्योंकि मीशा भारती का नाम भी आपात काल के समय लगे मीशा कानून के नाम पर रखा गया था। ये सलाम मीशा भारती को तब दी गई थी जो अपने दो महीने के बेटे को लेकर संसत के शीत कालीन सत्र में पहुँच गई थी। यानि जिन परिस्थितियों में लालु यादव की बेटी का नाम रखा गया था उसकी चर्चा सालों तक होती रही। वैसे नाम के अलावा मीशा भारती अपनी MBBS की डिगरी की वज़े से भी खूब चर्चा में थी। और इसके बाद लालु यादव के विरोधियों ने मीशा भारती के MBBS में टॉप करने पर सवाल उठा दिया था। यही नहीं मीशा भारती की मेडिकल प्राक्टिस नहीं करने पर भी सवाल उठे थे। की जांच चल रही है। इडी इस मामले में उनसे कई बार फूष्टाच कर चुकी है। और इनी मामलों की जांच के बीच RJD ने मीशा भारती को बिहार की पाटली पुत्र सीट से टिकेट देने का फैसला किया। बिहार की पाटली पुत्र सीट 2008 में मनी थी। और इससे पहले पटना में केवल एक लोगसबा क्शेत्र था लेकिन 2008 में परिसीमन हुआ और इसके बाद दो लोगसबा सीटे मन महीं थी। पहली पाटली पुत्र और दूसरी पटना साहिब। रिकॉर्ड है कि पाटली पुत्र में अब तक हुए तीनों लोगसबा चुनावों में NDA को ही जीत मिली है। और 2014 और 2015 में मीसा भारती को NDA के राम कृपाल यादव ने मात दी थी। लेकिन मीसा भारती एक बार फिर पाटली पुत्र से चुनाव लड़ने जा रही है। और उनके अलाबा लालु यादव की दूसरी बेटी रोहिनी आचारय बिहार की सारण लोगसबाशीट से चुनाव लड़ेंगे। इसके संकेत RJD की MLC और लालु यादव के परिवार के खरीबी कहे जाने वाले सुनील कुमार सिंग ने कुछ दिन पहले ही दे दिये थे। और अब उन खबरों पर महर लग चुकी है क्योंकि लालु प्रसाद यादव की एक और बेटी की सियासत पे एंट्री होने जा रही है। तीन मार्च को पटना में RJD की जन विश्वास रैली में ही मिल गए थे। क्योंकि उस रैली में रोहिनी आचारे मंच पर नजर आई थी। वो रैली में शामिल हुए विपक्ष के निताओं से मिलती दिखी थी। ये पहला मौका था जब रोहिनी आचारे सियासी मंच पर लालू प्रसाद यादव के साथ दिखी थी। और इस रैली के कुछी दिन बाद खबर उड़ी थी कि रोहिनी आचारे का सियासी सफर शुरू होने वाला है। रोहिनी आचारे का नाम तब खूब चर्चा में आया था जब उन्होंने लालू प्रसाद यादव को अपनी एक किड्नी दी थी। और इसके बाद लालू प्रसाद यादव की सेहत में सुधार हुआ था। तेज तर्रार छवी भी सामने आ गई थी क्योंकि अपनी पोस्ट में वो नितीश कुमार पर खूब भड़की थी। वो लालू प्रसाद यादव के परिवार से राजनीती में आने वाली छटी सदस्य हैं। क्योंकि खुद लालू प्रसाद यादव, उनकी पत्नी राबडी देवी, उनकी बेटी मीसा भारती और दोनों बेटे तेजस्वी और तेजप्रताब राजनीती में सक्री हैं। और चुनाब भी लड़ चुके हैं। परिसीवन के बाद इसका नाम सारन हो गया और चुपरा को इसका मुख्याला बना दिया गया। सारन और वैशाली और मुझफरपुर के बीच बॉर्डर लाइन की तरह काम करती है। और कुछ इस तरह की सीमा घागरा नदी भी बनाती है। ये पश्चिमी इससे में सारन जिले को बिहार के सिवान और उत्तरप्रदेश के बलिया जिले से अलग करती है। लेकिन कहते हैं कि भले ही नदिया यहां त्रिकोण मनाएं लेकिन सारन में चुनावी संग्राम के दोरान कभी भी सियासी त्रिकोण नहीं मना। क्योंकि सारन में ज्यादतर बार ऐसा हुआ कि दो अमीदवारों के बीच ही कांटे की टक्कर हुई। लालू यादव की एंट्री से पहले इस सीट को कॉंग्रेस का गढ़ का जाता था। कॉंग्रेस के राम शेकर सिंग तो लगातार चार बार सारन से चुनाव जीते थे लेकिन 1977 में लालू प्रसाद यादव ने इस सीट से बंपर जीत हासिल की थी। और अबके सारन और तबके छपरा से जीत कर सुर्कियों में आ गए थे। जेपी आंदोलन को इस जीत की बड़ी वज़ा मना गया था। लड़े थे और पाटली पुत्र में वो चुनाव हार गए थे लेकिन सारन में उनकी जीत हुई थी। इसके बाद चंदरका राय ने आर जेडी छोड़ दी थी और जेडी उमें शामिल हो गए थे। और दोनों बार आर जेडी के प्रत्याशियों को बीजेपी के राजीव पताब रूडी नहीं हराया था। 2014 और 2019 के लावा वो 1996 और 1999 में भी सारन से चुनाव जीत चुके हैं। और बिहार में NDA में सीट चेरिंग के बाद ये फैसला हुआ कि 2024 के लोगसबा चुनाव में भी सारन सीट बीजेपी के पास ही रहीगी। यानि एक बार फिर सारन में RJD और BJP का आमना सामना होगा और इस बार तो रोहिणी आचारे सारन से चुनाव लड़ेंगे। और वो लालू प्रसाद यादव के परिवार की तीसरी सदस्य होंगी जो सारन में अपनी किस्मत आजमाने वाली हैं। इस बीज बिहार के उपमुखे मंतरी समराद चौधरी ने लालू यादव की बेटी पर निशाना साधा। पूर्व मंतरी और बीजेटी के बड़े नेता दामुदर राउत का निधन हो गया। फिसलते हुए नीचे आगया। इसका जो वीडियो सामने आया उसमें वो ट्रेन कम स्पीड में चलती नजर आई। इस दोरान सफेज शट पहने वो आदमी उस ट्रेन में चड़ने के लिए आगया। वो एक बड़ा बैग लेकर उस ट्रेन में चड़ने की कोशिश करी रहा था कि उसका पैर लड़ खड़ा गया। और वो उस ट्रेन में चड़ने की बजाए फिसलते हुए नीचे आगया। वो थोड़ी दूर तक चलती ट्रेन के साथ गिसटा चला गया। और इसके बाद वहां खड़ा एक पुलिस कर्मी दोड़ते हुए वहां आया और उसे बाहर निकाल लिया। अगर उस पुलिस कर्मी को आने में थोड़ी भी देर होती तो वो आदमी पूरा का पूरा उस ट्रेन के नीचे आजाता। लेकिन वो पुलिस कर्मी तुरंट उसे खीच कर उस ट्रेन से दूर ले आया। इस दोरान उस आदमी को देखने के लिए वहां लोगों की भीड जमा हो गया। गरीमत ये रहे कि उस आदमी को सही सलामत बचा लिया गया। इधर केंदर सरकार ने करिबियाई देश हेती में फसे भारतियों को निकालने के तयारी पूरी कर ली। पैसले को हाई कोट में चुनौती दी थी। बस्ती जिले में 2001 में कारोबारी के बेटे के अपरण के मामले में अमर मनित्र पाठी के खिलाफ निचली अदालत ने ये पैसला सुनाया था। बिहार की मुझपरफुर कोट से 28 साल पुराने मामले में बहुबली नेता और पूर्वसांसद आनन्द मोहन को बड़ी राहत मिली। गडबंधन में उनकी साथी कॉंग्रेस भी सांगली से चुनाव लड़ना चाहती है। एक दिन पहले ही खबर आई थी कि सांगली सीट पर महाविकास अगाडी में पेच फसा हुआ है। और इसके अगले ही दिन खबर आई कि इस सीट के लिए उद्धव ठाकरे की पार्टी और कॉंग्रेस में ठन गई। और नौबत या गई कि कॉंग्रेस ने सांगली के मिरज में होने वाली उद्धव ठाकरे की सभा का बहिश्कार कर दिया। सुत्रों ने बताया कि उद्धव ठाकरे की ओर से कॉंग्रेस को इस सभा में शामिल होने का न्योता दिया गया था। खबरे कि कॉंग्रेस ने उद्धव गुट की शिवसेना से दो टुक बोल दिया था कि सांगली सीट उसकी है। और महराश्ट के सांगली से कॉंग्रेस का ही उमीदवार खड़ा होगा। जिसके एक हाथ में गदा हो, दूसरे हाथ में मशाल हो। उद्धव गुट ने दलील दी कि वो सांगली के बदले कॉलापूर सीट छोड़ने के लिए तयार है। लेकिन कॉंग्रेस इसके लिए तयार नहीं हुई। इसके लावा फालूस काड़े गाओं में कॉंग्रेस और तास गाओं का वाथे महाकाल में NCP के विधायक है। कॉंग्रेस और उद्धव गुट वाली शिवसेना दोनों को यहां जीत की उम्मीद दिख रही है। वसंदादा पाटिल के साथ 1978 में शरत पवार ने कुछ वैसाई किया था जैसा पिछले साल दिसम्बर में अजीत पवार ने शरत पवार के साथ किया था। वसंदादा पार्टिल की ही याद दिलाई थी, क्योंकि आरोप लगा था कि शरत पवार ने वसंदादा पार्टिल को धोका दिया था और पार्टी के 40 विधायक तोड़ लिये थे और इस बात का जिकरे करते वे अजीद पवार ने बयान दिया कि उन्होंने जो 60 साल की उम्र में किया वो शरत पवार ने 38 साल की उम्र में ही कर दिया था क्योंकि तब के पत्रकार बताते हैं कि सरकार गिरने से कुछ घंटे पहले तक वसंदादा पार्टिल को इसका एसास तक नहीं था और उन्हें पता ही नहीं था कि कुछ घंटों बाद महाराष्ट में उनकी सरकार गिर जाएगी 1977 में आपात काल के बाद कॉंग्रेस दो गुटों में बढ़ दी थी एक गुट का नाम पढ़ा कॉंग्रेस आई दूसरे का कॉंग्रेस यू कॉंग्रेस उर्स तब शरत पवार ने इंदरा गांधी का साथ छोड़ दिया था और देवराज अर्स वाली कॉंग्रेस यू का इस्सा बन गये थी इसके बाद 1978 में हुए महाराष्ट विधान सबा चुनाव दोनों कॉंग्रेस अलग-अलग लड़ी थी और वसंदादा पाटिल मुख्यमंत्री बने थी लेकिन करीज ताड़े चार महीने बाद ही उनकी सरकार गिर गई थी क्योंकि शरत पवार ने 40 विधायकों को तोड़ लिया था तब के पत्रकार बताते हैं कि सरकार गिराने से कुछ घंटे पहले ही शरत पवार और वसंदादा पाटिल की मुलाकात हुई थी और वसंदादा को पता ही नहीं था कि उनके साथ क्या होने वाला है और उनकी नाक के नीचे से उनकी कुर्सी छिन गई थी हलांकि सरकार गिरने के बाद भी वसंदादा पाटिल सांगली में मेहनत करते रहे उनके बेटे प्रकाश बापू वसंदादा पाटिल तो सांगली से पांच बार सांसद रहे और इस बार कॉंग्रेस सांगली सीट से वसंदादा पाठील के पोते को टिकट देने की कोशिश में है सुत्रों ने बताया कि कॉंग्रेस किसी भी किमत पर सांगली की सीट नहीं छोड़ना जाती इसके लिए उसने पूरा जोर लगा दिये और साल 1962 से साल 2009 तक महाराष्ट की सांगली सीट पर कॉंग्रेस का कबजा बना रहा यानि कॉंग्रेस में सांगली में एक दो बार नहीं बलकि 15 बार जीत हासिल की कॉंग्रेस के प्रकाश बाबू वसंदादा पाटिल तो 5 बार महां से चुनाव जीते लेकिन 2014 में हुए लोगसबा चुनाव में कॉंग्रेस के हाथ से ये सीट निकल गई खबर है कि इस सीट के लिए महाविकास अगारी में बैठक पर बैठक हुई सांगली महराष्ट के दक्षन में और इसकी सीमा सातारा, सोलापूर, कोलापूर और रतनागरी जैसे जिलों से लगती है पूर्व दिशा में महराष्ट के सांगली जिले की सीमा करनाटक के बीजापूर से भी लगती है पूरे देश में सांगली को हल्दी के उत्पादन के लिए जाना जाता है साल 1967 से पहले इस इलाके को मिरज कहते थे लेकिन 1967 के बाद जिले का नाम सांगली हो गया था क्योंकि सूतरों ने बताया कि कॉंग्रस को इस बार भरोसा है कि वो सांगली में जीत हासल कर लेगी लेकिन उद्धव गुट की शिवसेना ये सीट नहीं छोड़ना चाती और इसलिए कृष्णा नदी के किनारे बसे सांगली के लिए महाविकास आगारी में सियासी संग्राम चड़ गया इस बीच भारतिय बैडमिंटन खिलाडी पीवी सिंदू स्विस ओपन के दूसरे दौर में निजी कारणों से आईपेल के इस सीजन से अपना नाम वापस ले लिया उनकी जगा टीम में गेंदबार्स तनुष कोटियान को शामिल किया गया कोटियान मुंबई रंजी टीम से खेलते हैं और उन्होंने रंजी टोफी के इस सीजन में 10 मैचों में 29 विकेट लिये थे बार्दिय शेयर बाजार में लगातार तीसरे दिन तेजी रही इस दोरान आईटी को छोड़ कर दूसरे सभी सेक्टरों में खरीदारी देखने को मिली सबसे ज़्यादा तेजी मेटल, आटो, फमसीजी, रियल्टी और कैपिटल गूड सेक्टर के शेरों में रही इसकी वज़े से बंबे सॉक एक्सचेंज का सेंसिक्स 190 अंक चड़कर 72,831 पर बंद हुआ तो निफ्ती 84 अंकों की तेजी के साथ 22,096 के सतर पर पहुँच गया उतर रूस की फौज ने यूकरेन में नीपरो नदी पर बने उसके सबसे बड़े बांध पर जोरतार हमला कर दिया पश्चिमी मीडिया के मताबिक महां मिसाइल और ड्रोन हमले किये गए दावा किया गया कि रूस के इस भीशन हमले ने यूकरेन में हजारों लोगों की जिंदगी मुश्किल में डाल दी क्योंकि पुतिन के फौज ने यूकरेन में नदी पर बने उसके सबसे बड़े बांध पर कहर बरपा दिया पश्चिमी मीडिया के मताबिक वहां खतरनाक मिसाइलों के साथ-साथ आत्म घाती ड्रोन भी गिराए गए तस्वीरों में दिखा कि रूसी हमले के बाद नीपरो नदी पर बने उस बांध पर भीशन आग लग लग गए दमकल कर्मी उस आग को बुझाने के लिए वहां पानी की बोचार करते दिखाए थी युक्रेन के जिस बांध पर हमला किया गया वो उसके दक्षणी इससे में मौझूद जापुरिज्जिया शहर में नीपरो नदी पर बने इस बांध के साथ एक पावर प्लांट भी बना हुआ है जिसके जरीए बड़े पैमाने पर बिजली का उत्पादन किया जाता है और आसपास के खरीब एक दरजन इलाकों में विजली की सप्लाई उस प्लांट से ही होती आई है लेकिन पश्चिमी मीडिया के मताबिक रूस के हमले में उस बांध के साथ साथ पावर प्लांट को भी भारी नुकसान पहुचा जिसकी वज़े से आसपास के कई इलाके अंधेरे में डूप गए हालनकि रूस ने सिर्फ जापुरिज्या ही नहीं बलकि युक्रेन के कई शहरों में एक साथ तबाही मचा दी पश्चिमी मीडिया के मताबिक वहां 24 घंटों में करीब 90 मिसाइले और 60 से ज़्यादा ड्रोन हमले किये गए जिन में तीन लोगों की मौत हो गई और कई लोग घायल हो गए केजरीवाल की गिरफतारी के बाद दिल्ली और पंजाब समयत कई जगों पर आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं ने बवाल शुरू कर दिया केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाब पंजाब के मोहाली में आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं का घुस्सा पूट पड़ा हजारों की संख्या में आम आदमी पार्टी कारेकर्टा सडकों पर एकठा हुए और केंद सरकार के खिलाब जोरदार प्रदर्शन किया लेकिन आमादमी पार्टी के कारिकरताओं पर पुलिस ने वाटर कैनन की मदद से पानी की बुचार कर दी पानी की तेज बुचार होते ही वहाँ अफरा तफरी मच गई पुरदर्शन कारी थोड़ी देर के लिए सड़क पर पीछे की तरफ भागे लेकिन वाटर कैनन बंद होते ही वो फिर से पुलिस की बैरिकेडिंग के पास जमा होकर हंगामा और नारेबाजी करते दिखाई दिए आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं को रोकने के लिए पुलिस ने मोहाली से चंडीगड की तरफ जाने वाली सड़क पर बैरिकेडिंग लगा रखी थी क्योंकि प्रदर्शन गारी मोहाली से चंडीगड जाकर गवरनर हाउस का घेराव करना चाते थी मोहाली से चंडीगड में मौझूद गवरनर हाउस की दूरी खरीब 12 किलोमीटर है पुलिस ने आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं के प्रदर्शन को देखते हुए मोहाली चंडीगड हाईवे को बंद कर दिया पार करके दूसरी तरफ कूद गए बैरिकेडिंग के दूसरी तरफ मौझूद दूसरे प्रदर्शन कारी भी वहां से कूद कर पुलिस वालों की तरफ आने की कोशिश करते दिखाई दिये अंगामा और नारेबाजी कर रहे आम आदमी पार्टी के कारेकरता लगातार वहां लगे बैरिकेड को गिराने की कोशिश करते दिखाई दिये काले रंग की टी-शेट पैना हुआ एक कारेकरता तो बैरिकेड के उपर चड़ गया और नारे लगाने शुरू कर दिये उसके साथ कुछ महिला कारेकरता भी बैरिकेड पर चड़ने की कोशिश करती दिखाई दिये पीले रंग की पकड़ी पैना हुआ आम आदमी पार्टी का एक कारेकरता वहां खड़े पुलिस वालों को हटाते हुए बैरिकेड पार करता दिखाई दिया और सड़क पर लगाई गई बैरिकेडिंग के पास हंगामा शुरू कर दिया चंडिगड में बीजेपी के दफ्तर की तरफ जाने वाली सड़क पर भारी संक्या में पुलिस वाले तैनात दिखाई दिये सड़क को बंद करने के लिए पुलिस ने वहां बड़े बड़े ट्रक खड़े कर दिये थे सड़क पर लगी लोहे की बैरिकेडिंग के एक तरफ भारी संक्या में पुलिस वाले मोर्चा सम्हाले दिखाई दिये तो दूसरी तरफ सैकडों की संक्या में आम आदमी पार्टी के कारेकरता एकटा हुए नजर आए और फक्तों के बीड जोरदार बहस हुई एडी के वकील ने केजरिवाल को घोटाले का किंग पिन बताया जबकि अर्विन केजरिवाल के वकीलों ने एक राज्जिक के मुख्यमंत्री की गिरफतारी को सरकारी एजिंसियों के दुरुप्योग की मिसाल करार दिया कोट में हुई इस बहस से पहले दोपहर करीब साड़े बारा बजे एडी एफसरों का काफिला अर्विन केजरिवाल को लेकर एडी दफतर से राउज इविन्यों कोट के लिए निकला एडी की गाडियां दंदनाते हुए अदालत की तरफ दोड़ती दिखाई थी आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं के प्रतरशन को देखते हुए एडी दफतर और कोट के बाहर बारी संख्या में पुलिस और आरेफ के जवान तैनात कर दिये गए कोट पहुँचने के बाद एडी के अफसर अर्विन केजरिवाल को लेकर सीधे जज के सामने पहुँच गए इस दोरान कोट के गलियारे से गुजरते हुए केजरिवाल का एक वीडियो सामने आया जिसमें 10 से 12 एडी अधिकारी उन्हें कोट रूम की तरफ ले जाते नजर आए आम आदमी पार्टी ने भी सोशल मीडिया पर एक वीडियो जारी किया जिसमें कोट में दाखिल होते हुए अर्विन केजरिवाल ये कहते सुनाए दिये और एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाने शुरू कर दिये कोट में केजरिवाल के वकीलों ने एडी की रिमांड की मांग को खारिच करने के अपील की जबकि E.D. के वकीलों ने शराब गोटाले की जांच के लिए अर्विन केजरिवाल की रिमांड को बेहत जरूरी बताया मतलब ये कि E.D. के वकीलों ने अर्विन केजरिवाल की रिमांड के लिए पूरी ताकत लगा दी E.D. ने दिल्ली के शराव गोटाला मामले में मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल को मस्ट माइंड बताया E.D. के वकील ने इसके लिए अंग्रेजी के किंग पिन शब्द का इस्तमाल किया इसके साथ ही E.D. ने दावा किया कि इस केस से जुड़े कई इलेक्ट्रोनिक सबूत पहले ही मिटा दिये गए थे गोटाले से जुड़े तथ्य चिपाने के लिए कई सारे मुबाइल फोन तोड़े गए थे E.D. ने कोट को बताया कि दो बार कैश ट्रांसफर भी किया गया जबकि कोट में अर्विन केजरिवाल की तरफ से का गया कि इस पूरे मामले से अर्विन केजरिवाल का कोई लेना देना ही नहीं है इसी वज़े से E.D. ने केजरिवाल को इस शराब गोटाले का किंग पिन माना किंग पिन यानि सबसे एहमाद भी मतलब E.D. ने ये दावा किया कि ये पूरी साजिश अर्विन केजरिवाल के इशारे पर ही रची गई और इसके जरीए करोणों की रखम का गबन हुआ E.D. ने दावा किया कि इस पूरे खेल में मनीश्ट सोधिया और संजे सिंग भी बराबरी के हिस्सेदार थे आलनकि E.D. के मताबिक इस गोटाले में अर्विन केजरिवाल ने सीधे-सीधे हिस्सा नहीं लिया बलकि इसके लिए उनके राइट हैंड माने जाने वाले विजे नायर को काम पर लगाया गया था E.D. के मताबिक विजे नायर ने अर्विन केजरिवाल के कहने पर नसिप नीतियों में तोड मरोड का खाका तयार किया बलकि लोगों को डरा धमका कर उनसे उगाही का सारा काम भी वही देखता था और E.D. के मताबिक इसी विजे नायर के जरिए दिल्ली के सीएम अर्विन केजरिवाल और उनके सहीयोगियों तक 330 करोड से जादा की रखम पहुंची दावे के मताबिक इसके लिए बाकाइदा पूरी प्लानिंग की गई थी और E.D. की जांच में ये आरोफ लगाय गया कि दिल्ली की नई शराब नीती के जरिए करोडों के घोडाले की पटकता अर्विन केजरिवाल के घर पर ही लिखी गई थी E.D. के मताबिक दिल्ली के सीम हाउस में हुई उस बैठक में अर्विन केजरिवाल के अलावा मनीश शिसोदिया भी मौजूद थे और इसी बैठक में ये तैह हुआ था कि शराब नीती में प्रॉफिट का जो मार्जिन 6 प्रतिशत है उसे बढ़ा कर 12 प्रतिशत मतलब दुगना कर दिया जाए और इडी के मताबिक खुद ये बात मनीश शिसोदिया के सचिप सी अर्विन ने फूस्ताज के दोरान बताई थी और ये दावा क्या गया था कि ये काला खेल अर्विन केजरिवाल की आँखों के सामने ही रचा गया और उन्हें इस बात की पूरी जानकारी थी कि इस नई शराब नीथी के जरीए उन्हें करोड़ों का फायदा हो सकता है और इडी का दावा है कि अर्विन केजरिवाल अपने प्लैन में काम्याब भी हो गए थे सुत्रों के मताबिक जांच में ये बात सामने आई कि अर्विन केजरिवाल ने शराब नीथी की आड़ में शराब माफिया से करीब सौ करोड़ की रिश्वत ली थी और बदले में नई शराब नीथी के जरीए उन्हें फायदा पहुँचाने का बादा किया था मतलब केजरिवाल और शराब माफिया ने एक हाथ दे दूसरे हाथ ले का फर्मूला अपनाया ताकि दोनों ही पक्षों को फायदा हो सके और इसमें एक एहम किरदार ने भाया शराब कंपनी इंडो स्पिरिट के डिरेक्टर समीर महिंद्रू ने सुत्रों के मताबिक समीर महिंद्रू ने पूश्टाश में बताया कि अर्विन केजरिवाल से उन्हें उनके राइट हैंड माने जाने वाले विजय नायर ने आईपोन के एप फेस टाइम के जरीए मिलवाया था उनके मताबिक इस बादचीत के दोरान केजरिवाल ने ये भी कहा था कि विजय नायर उनका भरोसे मन्द है और वही उनसे आगे की डील करेगा मतलब अर्विन केजरिवाल ने खुद ही विजय नायर को शराब गोटाले से जुड़ी डील करने की आजादी दी थी और इडी के मताबिक उसी के जरीए सौ करोड की रिश्वत के रास्ते खुले इडी के सूतरों का दावा है कि केजरिवाल ने नई शराब दीथी में बदलाव करने के बदले में सौ करोड रुपए की रिश्वत मांगी थी और जाँच में ये बात सामने आएगी इस रकम का इस्तेमाल 2022 में गोवा में हुए चुनाव में आम आदमी पार्टी ने किया था इडी ने कुछ दस्तावेजों के जरीए ये आरोप भी लगाया कि इस रकम के बड़े हिस्से की हेरा फेरी कैश में की गई ताकि किसी को आम आदमी पार्टी या फिर अर्विन केजरिवाल पर शक न हो इडी ने ये दावा किया कि आम आदमी पार्टी ने रिश्वत के तौर पर मिली रकम से 45 करोड रुपे का इस्तमाल गोवा के चुनाव में किया इसके लिए तिलंगाना के मुख्यमंत्री के चंदरशेकर राव की बेटी के कविता के अकाउंटेंट बुच्ची बावू ने दो बार पैसे ट्रांसवर की सूत्रों के मताबिक बुच्ची बावू के अकाउंट से ही आम आदमी पार्टी के पास पहले 10 करोड और फिर 15 करोड रुपे ट्रांसवर किये गए और दावा है कि गोवा में आम आदमी पार्टी के लिए चुनाओं में काम करने वाले लोगों को इसी रकम से भुक्तान किया गया है और दावा है कि गोवा चुनाम में करीब 70 लाक रुपए नकद में दिये गए ये पैसे जिनें दिये गए उनमें आम आदमी पार्टी के कुछ उम्मीदवार भी शामिल थे इसके लावा कुछ ऐसे लोग भी थे जिन्होंने गोवा चुनाम में रिसर्चर के तौर पर अर्विन केजरिवाल की पार्टी के लिए काम किया था और माना जा रहा है कि उनी की गिरफतारी के बाद दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल का नमबर लगा क्योंकि E.D. ने अपनी जांच में ये दावा किया कि खरीब 600 करोड से जादा के इस गोटाले को BRS निता के कविता और दिल्ली के सीम अर्विन केजरिवाल ने मिल कर अंजाम दिया E.D. के मुताबिक इस समझोते के लिए के कविता का ओफर लेकर YSR कॉंग्रेस के सांसद मंगुटा श्रीनिवासलू रेटी दिल्ली पहुंचे थे उन्होंने ही 100 करोड की रिश्वत के बदले के कविता को भी इस शराब घुटाले में भागिदार बनाने की मांग CM के जरिवाल से की थी और E.D. के सूतरों के मुताबिक इसके बाद इस नई सराबनीती के जरिये जादा से जादा धन हुगा ही का फूल प्रूफ प्रेंट टेयार कर लिया गया और इसे मंगुटा श्रीनिवासलू रिट्टी के बेटे रागव मंगुटा के जरिये अंजाम दिया गया ये वही सौ करोड की रकम थी जिसे आम आदमी पार्टी तक पहुंचाने की जिम्मेदारी बुच्ची बाबु को सौंपी गई थी और इडी के मुटाबिक इसी सौ करोड में 45 करोड रुपए आम आदमी पार्टी ने 2022 में हुए गोवा के चुनाव में खपा दिये थी और इसी मामले में जेल में बंद के कविता को सुप्रीम कोर्ट से जटका लग गया दिल्ली चराब गोटाला मामले में आरोपी तिलंगाना के पूर्व मुख्यमंत्री के चंदरशेकर राओ की बेटी के कविता को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा जटका लगा सुप्रीम कोर्ट ने के कविता की जमानत पर सुनवाई करने से इंकार कर दिया इतना है नहीं सुप्रीम कोर्ट ने के कविता के वकील को निचली अदालत जाने का सुझाव भी दिया पिछले हफते एडी की टीम ने उन्हें गिरफतार कर लिया था बीजेपी की केंदरी चुनाव समिती की शाम में एहम बैठक होगी सुत्रों के मुताबिक इस बैठक में उत्तरपदेश, ओडीशा, महराष्ट, तिलंगाना और राजिस्थान समेथ कई राज्यों के लिए उम्मीद्वारों के नाम पर महर लग सकती है इस बैठक में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भी मौजूद रहेंगे बिहार में महागडबंधन में शामिल CPI ने तीन बार विधायक रह चुके अवधेश कुमार को बेगुसराय लोगसबा सीट से अपना उम्मीद्वार बना दिया इससे पहले अटकलें थी कि कॉंग्रेस नेता कनिया कुमार को ये सीट मिल सकती है कनिया कुमार ने 2019 में इसी सीट से CPI के टिकट पर चुनाव लड़ा था तब वो बीजेपी नेता गिरीराज सिंग से चुनाव हार गए थी इस बीज दिल्ली में आम आदमी पार्टी के प्रदर्शन के दौरान दिल्ली सरकार के कई मंत्री भी रासत में ले लिये गए प्रदर्शन कर रही दिल्ली की मंत्री आतिशी को पुलिस बस में भर कर ले गई और इस दोनान आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं ने उन्हें घेर लिया जैसे ही महिला पुलिस कर्वी आतिशी को हिरासत में लेने आई वहां मौझूद तमाम कारेकर्टाओं ने उनके चारों तरफ घेरा बना लिया उसके बाद तो आतिशी को वहां से ले जाने में पुलिस कर्वियों के पसीने चूट गए सैकणों कारेकरताओं के साथ प्रदशन कर रही आतिशी को पुलिस ने जैसे तैसे बस में बठा दिया लेकिन इसके बाद भी उनकी नारे बाजी बंद नहीं हुई वो उस बस की खिड़की से बाहर निकल कर नारे लगाती रही और आतिशी की ही तरह पुलिस ने दिल्ली सरकार में मंत्री सौरब भारदवाज को भी राजत में ले लिया इस दोरान उन्होंने पुलिस टेशन के अंदर बैठ कर ही गाने गाना शुरू कर दिया उनके साथ कई कारेकरता भी मौजूद रहे दिल्ली के मुक्यमंत्री अर्विन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद से ही आम आदमी पार्टी कारेकरता धरने पर बैठ गये और पुलिस के लिए उन कारेकरताओं पर काबू पाना मुश्किल हो गया दिल्ली के आईटियो इलाके में तो आम आदमी पार्टी के कारेकरता बीच सड़क पर ही बैठ गये एक लाइन में बैठे कारेकरताओं ने वहां बैठ कर नारेबाजी करना शुरू कर दिया जिसकी वज़े से सड़क पर लंबा जैम लग गया इस दोरान जब पुलिस उन्हें अठाने पहुंची तो वो वहां से हिलने को भी राजी नहीं हुए इसके बाद पुलिस को जबरदस्ती उन्हें खीच कर वहां से हटाना पड़ा ऐसा ही प्रदरशन वहां राउज एमिन्यो कोट के बाहर भी दिखाई दिया कारेकरताओं ने वहां लगी बैरिकेडिंग के सामने ही नारेबाजी शुरू कर दी इसके बाद वहां पहुंची पुलिस ने कई कारेकरताओं को हिरासत में ले लिया कई जगहों पर कारेकरता हाथों में मैं भी केजरिवाल के पोस्टर लेकर प्रदरशन करते नजर आए और इस दोरान आमान्वी पार्टी की महिला कारेकरता भी सडकों पर उतराई एडी की कारवाई के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे सैकड़ों कारेकरताओं को संभालने के लिए भारी पुलिस पोर्स तैनात कर दी गई और इस दोरान जब पुलिस कुछ महिला कारेकरताओं को वहां से अठाने पहुंची तो वो सडक परी लेट गई इसके बाद पुलिस उने उठा कर वहां से ले गई दिल्ली के आईटियो इलापते में प्रदर्शन कर रहे कारेकरता पुलिस से भिड़ने तक को तयार हो गए ऐसे में पुलिस और कारेकरता आमने सामने आ गए वहां से आई एक तस्वीर में पुलिस दो कारेकरताओं को गसीट कर वहां से ले जाती नजर आई इस दोरान वहां मौझूद एक महिला कारेकरता उनके पास बैठ कर ही नारे लगाती रही इसके बाद पुलिस ने उस महिला कारेकरता को भी हिरासत में ले लिया आईटियो इलाके में इतनी बड़ी संख्या में कारेकर्टा पहुँच गए कि वहां ट्राफिक की दिप्पत खड़ी हो गई ऐसे में पुलिस ने सक्ती दिखाते हुए सड़क पर बैठे एक एक कारेकर्टा को वहां से अटा दिया इतर खानून के जानकारों के मताबिक एडी के समंस पर पूश्टाज के लिए नहीं पहुँचना ही केजरिवाल की सबसे बड़ी मुसीबत बना क्योंकि दिल्ली शराब गोटाला मामले में एडी ने उन्हें नौ समंस भेजे थे लेकिन वो एक भी समंस पर पूश्टाज के लिए नहीं पहुँचे थे इसी वज़े से एक रोज पहले एडी के एक टीम उनके घर पहुँच गई थी क्योंकि नौ में समंस के तहट केजरिवाल को 21 मार्च को सुबह 11 बजे पेश होना था लेकिन वो हर बार की तरह इस बार भी पूश्टाज के लिए एडी आफिस नहीं पहुँचे थे यही नहीं वो एडी के समंस को लेकर दिल्ली हाई कोट पहुँच गए थे जानकारी के मताबिक कोट को एडी ने वो सबूत भी दिखाये थे जिनके आधार पर पूश्टाज के लिए केजरिवाल को समंस जारी किये गए थे माना जा रहा है कि दिल्ली हाई कोट से उनको जटका लगने के बाद एडी ने उने गिरफतार करने की तैयारी शुरू कर दी थी कारून के जानकारों का मानना है कि एडी के नौ समंस पर पूश्टाज के लिए न पहुंच कर केजरिवाल ने अपने पैरों पर कुलाडी मार ली थी और सुत्रों के मताबिक दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल को गिरफतार करने से पहले एडी के बड़े अधिकारियों ने एक बैठक की थी दावा किया गया कि दिल्ली हाई कोट से केजरिवाल को राहत नहीं मिलने के बाद जांच एजिंसी के अधिकारियों ने ये बैठक की थी। सूत्रों से मिलने जानकारी के मताबिक शुराब घुटाले के जाच के दोरान E.D. को कई एहम सबूत मिले हैं। तक केजरिवाल को पूश्टाज के लिए 9 समंज बेजे थे लेकिन इन 6 महीनों में केजरिवाल एक बार भी पूश्टाज के लिए E.D. के आफिस नहीं पहुचे थे। उन्हें पूश्टाज के लिए 2 नवंबर को बिला गया था लेकिन वो दिवाली होने की बात कहकर नहीं गये थे। इसी तरह केजरिवाल ने E.D. के तरफ से जारी किये गए 6,7,8 और 9 समंज से बचने के लिए अलग-अलग वज़े बताई। पहले निचली अदालत में रखेंगे। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने भी आम आदमी पार्टी को याचिका वापस लेने की इजाज़त दे दी। जबकि केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ दायर याचिका के बाद E.D. ने भी सुप्रीम कोर्ट में कैवेट दाखिल कर दिया था। और वहाँ राहत ना मिलने पर आम आदमी पार्टी हाई कोर्ट जाएगी। उदर बिहार के सुपॉल में एक पुल का हिस्सा अचानक गिर पड़ा। को बुनियादी शिक्षा विवस्था में समयोजित किया जाए। इस बीच दिल्ली शराब गोटाला मामले में केजरिवाल की गिरफतारी के बाद विपक्षी गटबंधन एक साथ आ गया। इस मामले में आम आदमी पार्टी के नेताओं के साथ कॉंग्रेस, टीमसी और शरत पवार गुटबाली एनसीपी के नेता चुनाव आयोग भी पहुंच गए। और दूसरी ओर दिल्ली में यूथ कॉंग्रेस ने प्रदर्शन किया। यूथ कॉंग्रेस के कारेकरता सडकों पर उतराये। उनके हाथों में बोस्टर और जंडे नजर आये। इन लोगों ने केजरिवाल की गिरफतारी के विरोध में नारे लगाये और एक पिंजरा ला इससे पहले केजरिवाल की गिरफतारी के विरोध में आम आदमी पार्टी के नेताओं के साथ कॉंग्रेस, टी-म-सी और पवार गुटवाली एन-सी-पी के नेता चुनाव आयोग भी गए। तो आपने कहीं ये नहीं दिखाया कि अभी इसी वक्त एजनसी की रेड आवश से की थी. 2022 में दिल्ली कॉंग्रेस के अध्याक शनिल चौदरी ने पुलिस कमिश्णर को इससे जुड़ी एक चिठी लिखी थी. उन्होंने चिठी में दिल्ली की शराब नीती पर सवाल उठाये थे. और कॉंग्रेस की ओर से लिखी गई ये वही चिठी है. 2022 में लिखी ग की उसने तब के दिल्ली के डिप्ती सीम मनीश सुद्या का इस्तीफा भी मांगा था. और आरोब लगाया था कि उस घोटाले का सीधा कनेक्शन अरविन केजरिवाल से है. कॉंग्रेस ने दावा किया था कि एक ही कंपनी को अलग-अलग नाम से ठेके दिये गए थे. और आर रोड के गोटाले से केजरिवाल का सीधा कनेक्शन जोड रही थी. कॉंग्रेस नेता अलकाल आम्बा ने तो सिसोधिया और केजरिवाल दोनों को घेरा था. कॉंग्रेस के ये सुर पहले थे क्योंकि अब वो केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ है और इसलिए उसने सडकों पर प्रतर्शन किया. आदमी पार्टी की नेता संजे सिंग ने तो एक रैली में विपक्षी पार्टीयों के एक एक नेता का नाम लेकर उन पर निशाना साधा था. लेकिन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद विपक्षी गटबंधन जिस तरह से एक जूट हुआ उसके बाद संजे सिंग का वो बयान चर्चा में आ गया. क्योंकि आज पूरा हिंदुस्तान चंद परिवारों के कबजे में है. चंद परिवारों ने देश की राजनीती पर कबजा कर लिया है. पूरफ से लेके पस्चिम तक उतर से लेके डख्शिन तक चंद परिवारों का देश की राजनीती पर कबजा है. चले जाएए काश्मीर, सेख अब्दुल्ला, फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला, एक ही परिवार की पार्टी, चले जाएए महारास्ट्रा, बाल ठाकरे, उधाउ ठाकरे, आदित ठाकरे, एक ही परिवार की पार्टी, सरत पवार, सुप्रिया सूले, अजीत पव कि चलाइए बिहार लावड़ राप्ण स्यादो निच्कु आदो टेज applies की परिवार की पाठी क Size जाइए जार्कन सु टुर्गा सुरेण सभू सृइबार सूरेण एक्फ़नार की परटी चलाइए उडाइशा बीजू पटनैक नवीन पटनैक एक्वरकी परिवार चले जाएए तमिल्लाडू, स्टालिन, एक ही परिवार की पार्टी और देश की सबसे बड़ी पार्टी, कांग्रेस पार्टी, चाचा नहरू, बिटिया इंद्रा, बिटवा राजिव, बिटवा संजय, बहु सोनिया, बिटवा राहुल, बिटिया प्रियंका, दामाद बोच्चाला परिसर में A.S.I. के सर्वे के मामले में मुस्लिम पक्ष को बड़ा जटका लगा, सुप्रीम कोट ने मद्रप्रोदेश के धार जिले में मौझूद बोच्चाला के A.S.I. सर्वे पर रोक लगाने से इंकार कर दिया, अदालत ने मुस्लिम पक्ष की आचिका खारिज करते हुए साफ कर दिया कि इस मामले में फिलहाल कोई आदेश जारी नहीं होगा, इस बीच A.S.I. ने हाई कोट के आदेश के बाद भोच्चाला के सर्वे का काम शुरू कर दिया, बोचान मंत्री नरेंद्र मोदी को बोचान के सर्वोच्च नागरिक सम्मान, Order of the पुचान नागरिक सम्मान, बोचानी नागरिकों को ही दिया जाता था बोचान मंत्री नरेंद्र मोदी की बोचान यातरा के दोरान दोनों देशों ने पेट्रोलियम, उरजा, खेल और स्वास्थ के क्शेत्र से जुड़े, साथ समझोतों पर हस्ताकशर किए इससे पहले प्रधान मंत्री के बुटान पहुंचने पर उनका जोरदार स्वागत किया गया इसके बाद पीम ने बुटान के प्रधान मंत्री और बुटान नरेश से मुलाकात की इस बीच एड़ी और केंद्र सरकार के खिलाब आमादमी पार्टी के कारेकरताओं का गुस्सा हर्याना के कुरुक शेतर में भी फूटा सड़कों पर प्रधर्शन के लिए उत्रे कारेकरताओं को जब पुलिस वालों ने रोका तो वो उनसे उलच पड़े और सड़क पर लगे बैरिकेड को तोड़ने की कोशिश करते दिखे पुलिस के बैरिकेड पर चड़ा एक कारेकरता वहां मौझूद पेड की टहनी से लटक गया और अपने पैरों से बैरिकेडिंग पर धक्के मारने शुरू कर दिये उस प्रदर्शन कारी ने पुलिस के बैरिकेड पर दस से ज़्यादा बार धक्के मारे हानकि इस दोरान बैरिकेड के दूसरी तरफ मौझूद पुलिस वालों ने बैरिकेड को गिरने से रोके रखा आम आदमी पार्टी के कुछ दूसरे कारीकरता भी भैरिकेड पर चड़े हुए दिखाई दिये आमार्टी के कारीकरताओं ने आरोप लगाया कि शांती से हो रहे प्रदर्शन के दौरान पुलिस ने लाटी चार्ज किया जिसमें कई कारीकरता गायल हो गया आम आदमी पार्टी के कारिकरताओं ने आरोप लगाया कि बीजेपी के इशारे पर केंद्रिय एजेंसिया विपक्ष के नेताओं को निशाना बना रही है। लेकिन आम आदमी पार्टी के सुत्रों के मताबिक अर्विन केजरिवाल को इस बात का एसास था कि ED उन्हें कभी भी गिरफ़तार कर सकती है। इसलिए उन्होंने पहले से प्लान B तयार कर लिया था आलनकि एक रोज पहले गिरफतारी के बाद अर्विंद केजरिवाल ने मुख्यमंत्री पत से इस्तीफा नहीं दिया था मतलब ये कि आम आदमी पार्टी इस परिस्तिती के लिए पहले से तयारी कर रही थी क्योंकि काफी लंबे वक्त से शराब गोटाला मामले में मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल पर गिरफतारी की तलवार लटक रही थी मतलब ये कि बहले ही आम आदमी पार्टी ने जेल से सरकार चलने की तयारी की हो लेकिन इसकी अजाजत शायद ही उसे जेल प्रशासन से मिले सूतरों के मुदाबिक दिल्ली के टिहार जेल के मैनुवल में किसे भी मुख्यमंत्री के जेल से सरकार चलाने का प्रावधान नहीं है जेल मैनुवल एक रूल बुक होती है जिसमें जेल में बंद कैदियों के लिए नियम कायदे लिखे होते हैं जेल प्रशासन इसी के हिसाब से काम करता है। जेल मैनुवल के मुताबिक जेल में बंद पैदी को हफ़ते में दो बार उसके रिष्टदारों और परिजनों से मुलाकात कराई जाती है। आरोपी को दस लोगों के नाम देने होते हैं और वो लोग ही जेल में फोन करके मिलने की तारीख और समय मांग सकते हैं। एक बार मुलाकात में सिर्फ तीन लोग ही जेल में आरोपी से मिल सकते हैं। मतलब यह कि अगर अर्विन केजरिवाल जेल से सरकार चलाते हैं तो इसमें उन्हें कई तरह की दिखततें सामने आ सकती हैं और अगर फाइलों पर साइन कराना भी हो तो जेल सुप्रिटेंडेंट से लिखित इजाजत लेनी होगी एक राज्य के मुख्यमंत्री के कंधों पर कई तरह की जिम्मेदारिया होती है कैबिनेट की बैठक के अलावा मुख्यमंत्री को दिन भर अफसरों के साथ बैठकें करनी पड़ती है और जेल में रहते हुए ये सारी चीजें संभव नहीं है और जिस शराब घुटाला मामले में अर्विन केजरीवाल को गिरफतार किया गया वो शराब नीती तीन साल पहले बनाए गई थी उस दोरान दिल्ली के डिप्टी सीम रहे मनीश सोधिया ने नई शराब नीती लाने का ऐलान किया था और वो तारिख थी 22 मार्च 2021 यानि ठीक तीन साल पहले दिल्ली के डिप्टी सीम रहे मनीश सोधिया ने नई शराब नीती लाने का ऐलान किया था सोधिया से जब इसे लाने की वज़ा पूची गई थी तो उन्होंने दो तर्क दिये थी पहला ये कि इससे माफिया राज खत्म होगा और दूसरा ये कि इससे सरकारी खजाना बढ़ेगा 17 नमंबर 2021 को नई शराब नीती 2021 लागू कर दी गई थी इसके लागू होते ही शराब कारोबार से सरकार बाहर हो गई और पूरा कारोबार नीजी हाथों में चला गया था कई बड़े ओफर और डिसकाउंट देने की वज़ह से शराब की जमकर बिक्री हुई थी और इससे दिल्ली सरकार का खजाना तो बढ़ा लेकिन इस नई नीती का जमकर विरोध भी होने लगा था 8 जुलाई 2022 को दिल्ली के मुख्य सचिव नरेश कुमार ने नई शराब नीती में घोटाला होने का आरोब लगा था उन्होंने इससे जुड़ी एक रिपोर्ट उपराज जपाल वीके सकसेना को बेज दी थी रिपोर्ट में सिसोधिया पर नियमों को ताक पर रखकर शराब कारोबारियों को फाइदा पहुचाने का आरोब लगा गया था और बाद में उपराज जपाल ने भी उनकी और कैबिनेट की मनजूरी के बिना शराब नीती में बदलाब करने का आरोब लगा दिया था 22 जुलाई 2022 को दिल्ली के उपराज जपाल ने मुख्य सचित की रिपोर्ट के आधार पर मामले की जांच सी बियाई से कराने की सिपारिश कर दी थी और उसी दोरान विवाद बढ़ता देख दिल्ली सरकार ने 28 जुलाई 2022 को नई शराब नीती रद्द कर दी थी इसके बीचे दलील ये दी गई थी कि खुदरा और थोक कारोबारियों के शराब के धंदे से हटने की वज़े से ऐसा किया गया बाद में 17 अगस 2022 को सीबी आई ने मनीश शिसोदिया, तीन रिटायर सरकारी अफसर, नौ शराब करोबारी और दो कमपनियों के खिलाब केस दर्च कर लिया था इन पर भष्टा चार से जुड़ी धाराओं के तहट केस दर्च किये गए थी 19 अगस को दिल्ली के उप मुख्य मंत्री मनीश शिसोदिया से जुड़े घर और ठिकाने समेट 7 राजियों के 31 ठिकानों पर छापे मारे गए और इसके बाद सिसोदिया ने दावा किया था कि सीबी आई को कुछ नहीं मिला तीन दिन बाद 22 अगस 2022 को ईडी ने सीबी आई से मामले की जानकारी लेकर मनी लॉंडरिंग का केस दर्च कर लिया था क्योंकि सिसोदिया के पास ही आपकारी विभाग था इसलिए उन्हें इसमें मुख्य आरोबी बनाय गया कई बार पूश्टाश के बाद जाँच एजनसी ने 26 वरवरी को उन्हें गिरफतार कर लिया था सिसोदिया पर आरोब लगा गया था कि उन्होंने मनमाने और एकतरफा फैसले लिये थी उनके फैसलों की वज़े से सरकारी खजाने को भारी नुकसान पहुंचा और शराब कारोबारियों को फायदा हुआ इस भी जोडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पतनाय की पार्टी बीजे डी और बीजे पी में गडबंधन पर बात नहीं बन सकी दोनों पार्टियों ने राज्य की 21 लोगसवा सीटों और 147 विधानसवा सीटों पर अलग-अलग चुनाव लड़ने का फैसला लिया उटिशा में लोगसवा के साथ ही विधानसवा के भी चुनाव होने है बीजे पी ने लोगसवा उम्मीदवारों की चौती लिस्ट जारी कर दी इस लिस्ट में तमिलनाड के लिए 14 प्रत्याशियों के नाम और पुदुच्चेरी सीट के उम्मीदवार का नाम शामिल एक रोज पहले बीजेपी ने तमिलनाट के नौ उम्मीदवारों के नामों का इलान किया था टीमसी ने चुनाव आयोक से पश्चे मंगाल के राज़पाल सीवी आनन बोस के खिलाफ शिकायत की टीमसी ने राज़पाल पर चुनावी प्रक्रिया में दखल देने का आरोप लगाया कुछ दिन पहले वहां के राज़पाल ने लोगसभा चुनाव से जुड़े किसी भी मुद्धे पर लोगों से जुड़ने के लिए पोर्टल लोग सभा लॉंच किया था इस पर टीमसी ने आपत्ती जताई इधर दिल्ली शराब घोडाला मामले में अरविन केजरिवाल समेथ 16 लोग गिरफतार किये जा चुके केजरिवाल से पहले दिल्ली के पूर्व रिप्टी सीम मनीश सिसोधिया, राज्यसभा सामसाथ संजय सिंग और पूर्व मुख्य मंत्री के चंदरशेकर राओ की बेटी के कविता की गिरफतारी की जा चुकी है और सूत्रों के मतावेक पूश्टाज के दोरान के कविता ने कई बार इस मामले में अरविन केजरिवाल का नाम लिया था और दो घंटे की पूश्टाज के बाद रात करीब नौ बजे केजरिवाल को गिरफतार कर लिया गया था दिल्ली शराब गोटाला मामले में इस साल ये दूसरी गिरफतारी है इस गोटाले में हमें तरोडा नाम के शराब कारोबारी को भी गिरफतार किया गया था इन्हें इस गोटाले का मिडल में यानी बिचॉलिया बताया गया हमें तरोडा की गिरफतारी 2022 में हुई था लेकिन दिल्ली के शराव गोटाला मामले में सबसे ज़ादा गिरफतारियान 2023 में हुई उस साल जांच एजिंसियों ने शराव कारोबारी गौतम मलोतरा, रागव मंगुटा और दिनेश अरोडा समेथ कई लोगों को गिरफतार किया था लेकिन 2023 में सबसे बड़ी गिरफतारी मनीश इसोदिया के रूप में हुई थी, तब वो दिल्ली के उपमुखे मंतरी थी, लेकिन 26 फरवरी 2023 को गिरफतारी के बाद उन्हें पद से इस्तीफा देना पड़ा था उनके बाद 4 अक्टूबर 2023 को आम आदमी पार्टी के वरिष्ट नेता और राजे सबा सांसत संजे सिंग को भी गिरफतार कर लिया गया था इसी वज़े से आम आदमी पार्टी को बड़ा जटका लगा था सूत्रों ने दावा किया कि शराब कारोबारी दिनेश रोडा, संजे सिंग, मनीश सोदिया और विज़े नायर के बेहत करीबी हैं जानकारी के मताबिक बाद में दिनेश रोडा सरकारी कवाह बन गए और पूश्ताच में उन्होंने आम आदमी पार्टी के नेताओं के नाम उगल दिये थे इस बीच हिमाजर प्रदेश के तीन विधायकों ने स्तीफा दे दिया इमाजर प्रदेश में पिछले महीने हुए राजेसवा चुनाव में बीजेपी के प्रत्याशी को वोट देने वाले तीन निर्दलिये विधायकों ने स्तीफा दे दिया खबरे की ये तीनों बीजेपी में शामिल हो सकते हैं जम्मु कश्मीर के पूर मुख्यमंत्री गुलाम नभी आजाद की पार्टी डीपी एपी को चुनाव आयोग ने बाल्टी चिन आवंटित किया गुलाम नभी आजाद ने कॉंग्रेस छोड़ने के बाद पिछले साल ये पार्टी बनाई थी उनकी पार्टी टीपी एपी ने जमू कश्मीर की सभी पांच लोगसबा सीटों पर चुनाव लड़ने का अलान किया है उत्रप्रदेश के बदाईउं हत्या कांड में शामिल जावेद नाम के दूसरे आरोपी को 14 दिन की नियाएक हिरासत में जेल भेज दिया गया जावेद पर आरोप है कि उसने हत्या में शामिल साजित की मदद की थी, आरोप है कि मंगलवार को साजित ने दो बच्चों की धारदार हत्यार से गला रेद कर हत्या कर दी थी तबी वहां बैरिकेड के पास ही उन्होंने नारेबाजी शुरू कर दी। दोडा दोडा का डंडे मारते दिखाई दिये और उनमें एक कारेकरता तो सडक पर ही लेड गया। उसे पुलिस कर्मियों ने उठाया और हिरासत में ले लिये। इसके साथ ही कई दूसरे कारेकरताओं को भी पुलिस कर्मी वैन और बस में डालते दिखें। वहां बीजेपी दक्तर के बाहर हंगामा कर रहे प्रदर्शन कारियों को हिरासत में लेने के दौरान वो शोर शराबा करते दिखें। कारेकरताओं ने पुलिस की कारवाई का विरोध करते हुए उस बस के अंदर भी नारे लगाए। जबकि दिल्ली के मुख्यमंतरी आर्विन केजरिवाल ने इस्तीफा देने से इंकार कर दिया। पिचित्तर वर्ष में पहली बार एक पदासीन मुख्यमंतरी को कल रात को गिरफतार किया गया। कुछ दिन पहले ही जारकंड के पूर्व मुख्यमंतरी हिमन सुरेन ने भी ऐसा ही किया था। 31 जनवरी को गिरफतार किये जाने से ठीक पहले उन्होंने राजजपाल को इस्तीफा सौंफ दिया था। एमन सुरेन को जमीन गोटाले के एक मामले में एडी ने गिरफतार किया था। साल 1997 में लालू प्रसाद यादव ने भी खुद पर गिरफतारी की तलवार लटकने के बाद बिहार के मुख्यमंतरी का पद छोड़ दिया था। क्योंकि सीबी आई ने चारा गोटाले के एक मामले में उनके खलाफ वारंट जारी कर दिया था। यही वज़ड़ ही कि तब लालू प्रसाद यादव ने चौकाने वाला पैसला लेते हुए मुख्यमंतरी की कुर्सी पर अपनी पत्मी रावडी देवी को बैठा दिया था। इमन सुरेन और लालू प्रसाद यादव के अलावा तमिलनाड में जे जैलालिता, करनाटक में बीए सेडियो रप्पा और मद्ध प्रदेश में उमा भारती को भी गिरफ्तारी से पहले मुख्यमंतरी का पद छोड़ना पड़ा था। बताया गया कि मंतरी के आवास के अलावा भी कई जगों पर छापे मारे गए। और यही वज़े रहे कि ED के लॉक अप में वो रात को सो नहीं पाए। सूत्रों के मताबिक अरविन केजरिवाल ने बड़ी मुख्याले में कई कैमरे लगे हैं और उन कैमरों के जरीए कंट्रोल रूम 24 गंटे लॉक अप की निगरानी करता है। ताकि लॉक अप में बंद आरोपी के हरकत पर आसानी से रज़र रखी जा सके। और इस दोरान केजरिवाल भी कैमरे की निगरानी में रहे। इसके साथ ही आसफास सुरक्षा कर्मी भी तैनात रहे। इडी दफ्तर की तीन मंजिला अमारत में दो लॉक अप हैं और दोनों ही लॉक अप ग्राउंड फ्लोर पर बने हैं। बताया गया कि उनमें एक लॉक अप में अर्विन केजरिवाल को बंद करके रखा गया था। सुत्रों के मताबिक उस लॉक अप में वो रात भर परिशान रहे और उन्हें नींद नहीं आई। आनकि अपील करने पर उनके घर से कंबल और दवाईयां मंगवा कर उन्हें दी गई। नियमों के मताबिक एडी की गिरफ्त में आए किसी भी आरोपी को अपील के बाद दवाईयां और जरूरत का सामान दिया जा सकता है। लेकिन सुत्रों ने दावा किया कि केजरिवाल लॉक अप में ठीक से सो नहीं पाए और सुबह जल्दी उड़ गए। इसके बाद उन्हें लॉक अप के अंदर ही नाच्ता दिया गया और उन्होंने अपनी रूटीन की दवाईयां ली। और अर्विन केजरिवाल से पूश्टाच के लिए ईडी ने 5 सदस्यों की टीम बना दी। बताया गया कि अडिशनल डिरेक्टर की देखरेक में इस टीम का गठन किया गया। जिसमें ईडी के अधिकारियों के अलावा दो असिस्टेंट डिरेक्टरों को भी शामिल किया गया। जो कैमरे के सामने बिठा कर केजरिवाल से कड़ी पूश्टाच करेंगे। और पूश्टाच के दोरान सिर्फ वीडियो रिकॉर्डिंग ही नहीं बलकि लिखित बयान भी दर्ज किये जाएंगे। यानि केजरिवाल से किये जाने वाले एक-एक सवाल और उनके दिये गए जवाब विस्तार से लिखे जाएंगे। सुत्रों के मताबिक E.D. की स्पेशल टीम अर्विन केजरिवाल और के कविता को आमने सामने बठा कर पूश्टाच करेगी। कुछ दिनों पहले ही E.D. ने B.R.S. नेता के कविता को गिरफतार किया था। उन पर भी शराब घोटाले में शामिल होने का आरोप है। इतना ही नहीं सुत्रों ने ये भी दावा कर दिया कि E.D. की टीम शराब घोटाले के दूसरे आरोपियों से भी केजरिवाल का आमना सामना करवाएगी। दोनों अधिकारी कफिल राज और सत्तवर्त का डॉसियर बनवा रहे थे। मामले में भी E.D. केजरिवाल के खिलाब कारवाई कर सकती है। उदर इस बार के लोगसबा चुनाव में लालू प्रसाद यादव की एक नहीं बलकि दो बेटियां चुनाव लड़ेंगी। ये तैय हो गया कि लालू यादव की बेटी मीसा भारती बिहार के पाटली पुत्र से चुनाव लड़ेंगी। ये दोनों वो सीटे हैं जहां से 2009 में लालू यादव ने खुद चुनाव लड़ा था। इस बार इनी सीटों से उन्होंने अपनी बेटियों को टिकेट दी। 2014 और 2019 का लोगसभा चुनाव लड़ चुकी हैं लेकिन दोनों बार वो हार गई थी। और दोनों बार उन्हें बीजेपी के राम कृपाल यादव के हाथों ही मात मिली थी। इसके बाद RJD की ओर से उन्हें राज्यसभा भेज दिया गया था और मिसा भारती के राज्यसभा का कारिकाल करीब 4 साल बचा हुआ लेकिन इसी बीच खबर आगए कि मिसा भारती एक बार फिर पाटली पुत्र से चुनाव लड़ेंगी मिसा भारती लालु यादव की सबसे बड़ी बेटी हैं उनके जन्द के समय लालु यादव जेल में थे और इसलिए लालु यादव ने अपनी सबसे बड़ी बेटी का नाम मिसा भारती रखा था क्योंकि देश में आपादकाल के समय लालु यादव को मिसा यानि मेंटिनेंस अफ इंटरनल सिक्योरिटी आक्ट के तहद गिरफतार किया गया था ये वो कानून था जिसके तहद 1975 से 1977 के बीच आंदोलन कारियों को गिरफतार किया गया था और लालु यादव भी इसी कानून के तहद जेल में बद थे और उसी दोरान उनकी बड़ी बेटी का जन्म हुआ था लालु यादव ने अपनी किठाब में भी इस से जुड़ी पूरी कहानी लिक्थी थी और बताए था कि उन्हें जेपी ने सुझाव दिया था इसके बाद लालु यादव ने अपनी बड़ी बेटी का नाम मिसा भारती रख दिया था और उसी दोरान हलके फुलके महौल में मीसा भारती के बेटे का नाम नोट बंदी रखने की पात उठी थी यानी जिन परिस्थितियों में लालु यादव की बेटी का नाम रखा गया था उसकी चर्चा सालों तक होती रही वैसे नाम के अलावा मीसा भारती अपनी MBBS की डिगरी की वज़े से भी खूब चर्चा में थी और इसके बाद लालु यादव के विरोधियों ने मीसा भारती के MBBS में टॉप करने पर सवाल उठा दिया था यही नहीं मीसा भारती की मेडिकल प्राक्टिस नहीं करने पर भी सवाल उठे थे लेकिन मीसा भारती ने इस बात की दलील दी थी कि परिवार और काम के बीच में तालमेल बठाना मुश्किल हो जाता इसलिए उन्होंने प्राक्टिस नहीं की लेकिन विरोधियों ने मिसा भारती की दलील नहीं मानी थी और मिसा भारती के M.B.B.S. में टॉप करने पर बार बार सवाल उठाये थे यानि मिसा भारती का नाम और डिग्री दोनों चर्चा में रह चुके हैं और उनकी सियासत में एंट्री के बाद उन पर भष्टा चार के आरोप भी लगे मिसा भारती और उनके पती शेलेश कुमार के खलाव हजारों करोड की हिरा फेरी के मामले की जांच चल रही है ED इस मामले में उनसे कई बार फूश्टाच कर चुकी है और इनी मामलों की जांच के बीच आरजेडी ने मिसा भारती को बिहार की पाटली पुत्र सीट से टिकेट देने का फैसला किया बिहार की पाटली पुत्र सीट 2008 में बनी थी और इससे पहले पटना में केवल एक लोगसबा क्शेत्र था लेकिन 2008 में परिसीमन हुआ और इसके बाद दो लोगसबा सीटे मन नहीं पहली पाटली पुत्र और दूसरी पटना साहिब रिकॉर्ड है कि पाटली पुत्र में अब तक हुए तीनों लोगसबा चुनाओं में एंडिये को ही जीत मिली है और 2014 और 2015 में मीसा भारती को एंडिये के राम कृपाल यादव ने मात दी थी लेकिन मीसा भारती एक बार फिर पाटली पुत्र से चुनाओ लड़ने जा रही है और उनके अलाबा लालु यादव की दूसरी बेटी रोहिनी आचार बिहार की सारण लोगसबाशीट से चुनाओ लड़ने इसके संकेत आरजडी की मल्सी और लालु यादव के परिवार के खरीबी कहे जाने वाले सुनील कुमार सिंग ने कुछ दिन पहले ही दे दिये थे और अब उन खबरों पर महर लग चुकी है क्योंकि लालु प्रसाद यादव की एक और बेटी की सियासत पे एंट्री होने जा रही है लालु यादव के नौ बच्चे हैं, साथ बेटियां और दो बेटे, दोनों बेटे तेजस्वी और तेजप्रताब बिहार की सियासत में सक्री हैं लालु यादव की सातों बेटियों के नाम है मीसा भारती, रोहिनी आचारे, चंदा यादव, रागिनी आदव, हेमा यादव, अनुष्का राव और राजलक्ष्मी इन सातों बेटियों में मीसा भारती पहले से सियासत में है और अब रोहिनी आचारे सारण से चुनाव लड़ने जा रही है और इसके संकेत तीन मार्च को पटना में आरजेडी की जन विश्वास रैली में ही मिल गए थे क्योंकि उस रैली में रोहिनी आचारे मंच पर नजर आई थी वो रैली में शामिल हुए विपक्ष के निताओं से मिलती दिखी थी ये पहला मौका था जब रोहिनी आचारे सियासी मंच पर लालू प्रसाद यादव के साथ दिखी थी और इस्रैली के कुछी दिन बाद खबर उड़ी थी कि रोहिनी आचारे का सियासी सफर शुरू होने वाला है रोहिनी आचारे का नाम तब खूब चर्चा में आया था जब उन्होंने लालू प्रसाद यादव को अपनी एक किड्नी दी थी और इसके बाद लालू प्रसाद यादव की सेहत में सुधार हुआ था रोहिनी आचारे के सारंड से चुनाव लड़ने की अटकलों के बीच आरजेटी नेताओं ने इस बात का जिक्र भी छेड़ दिया किड्नी डोनेट करके अपने पिता जी के आयू को बढ़ाने का काम किया इससे बड़ा सौभागिय किसी भी पिता के लिए नहीं हो सकता सोशल मीडिया पर सक्रिय रहने वाली रोणी आचारे ने अपने पिता को किड्नी देकर एक अलगी छवी बनाई है पिछले महीने जेडियू और आरजेडी का गड़बंधन तूटने पर उनकी सोशल मीडिया पर की गई पोस्ट भी चर्चा में थी क्योंकि इससे उनकी तेज तर्रार छवी भी सामने आ गई थी तेज प्रताब और तेजस्वी ने विधान सबा चुनाव लड़ा है जबकि लालू प्रसाद यादव, राबडी देवी और मीसा भारती लोग सबा चुनाव लड़ चुके और रोहिनी आचारे की सियासी पारी का आगाज भी लोग सबा चुनाव से ही होने वाला है और वो बिहार की उस सीट से चुनाव लड़ने वाली हैं जहांसे 1977 में लालू प्रसाद यादव ने कॉंग्रेस के किले को द्वस्त कर दिया था यानि रोहिनी आचारे बिहार की सारण लोग सबा सीट से चुनाव लड़ने जा रही है 1977 में इस सारण सीट का नाम चपरा था यानि आज की सारण लोग सबा सीट 1977 में चपरा लोग सबा सीट थी 1957 से 2004 तक ये सीट चपरा ही रही परिसीमन के बाद इसका नाम सारण हो गया और चपरा को इसका मुख्यालय बना दिया गया आसान बाशा में कहें तो छपरा लोगसबा सीट का नाम सारन लोगसबा सीट पढ़ गए। सारन गंगा, गंडक और गागरा नदी से गिरा हुआ इलाका है। इसे ये इलाका एक तिरभुज जैसा लगता है जिसके दक्षन में गंगा बैती है जो आगे भोजपूर और पटन ये पश्चिमी इससे में सारन जिले को बिहार के सिवान और उत्तरप्रदेश के बलिया जिले से अलग करती है। लेकिन कहते हैं कि भले ही नदिया यहां त्रिकोण मनाएं लेकिन सारन में चुनावी संग्राम के दोरान कभी भी सियासी त्रिकोण नहीं मना। और अबके सारन और तबके छप्रा से जीत कर सुर्कियों में आ गए थे। जेपी आंदोलन को इस जीत की बड़ी वज़ा मना गया था। क्योंकि लालू यादव इस आंदोलन में से निकले बड़े नेताओं में से एक थे और आपातकाल के दोरान पूरु प्रधान मंत्री कि इंद्रा गांधी के खराफ खड़े हो गए थे। 11 साल की रोक लगा दी गई थी लेकिन लालू प्रशाद यादव ने इसका भी तोड़ निकाल लिया था क्योंकि 2014 में सारण से राबडी देवी चुनाव लड़ी थी वह अलग बात है कि राबडी देवी को राजीव प्रताब रूडी ने सारण से हरा दिया था और इसके ब प्रताबाद में चंदरकार आये आरजेडी चोड़कर जेडियू में शामिल हो गए थे और दोनों बार आरजेडी के प्रत्याशियों को बीजेपी के राजीव प्रताब रूडी ने ही हराया था 2014 और 2019 के लावा वो 1996 और 1999 में भी सारण से चुनाव जीच चुके हैं और बिहार में NDA में सीट चेरिंग के बाद ये फैसला हुआ कि 2024 के लोगसबा चुनाव में भी सारण सीट बीजेपी के पास ही रहीगी यहीं एक बार फिर सारण में RJD और BJP का आमना सामना होगा और इस बार तो रोहिणी आचारे सारण से चुनाव लड़ेंगे और वो लालू प्रसाद यादव के परिवार की तीसरी सदस्य होंगी जो सारण में अपनी किसमत आजमाने वाली हैं इस बीज बिहार के उपमुखे मंतरी समराद चौधरी ने लालू यादव की बेटी पर निशाना साधा बिहार के उपु मुखे मंतरी समराट चौधरी ने लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचारे को सारण सीट से टिकट दिये जाने पर विवादास पद बयान दे दिया लालू प्रसाद जी ऐसे नेता है जो टिकट बेचने में माहिर खेला लिए पिहार के आरा से एक ऐसा वीडियो सामने आया है जिसे देख कर लोग खौफ से बर गए वहाँ चलती ट्रेन में चड़ने की कोशिश करना एक आदमी के लिए खतरनाक साबित हो गया वो आदमी सामान से भरा बैग लेकर उस ट्रेन में चड़ने की कोशिश कर रहा था कि उसका पैर लड़ खड़ा गया और वो उस ट्रेन में चड़ने की बजाए फिसलते हुए नीचे आ गया वो थोड़ी दूर तक चलती ट्रेन के साथ गिसटता चला गया और इसके बाद वहाँ खड़ा एक फुलिस कर्मी दोड़ते हुए वहाँ आया और उसे बाहर निकाल लिया अगर उस फुलिस कर्मी को आने में थोड़ी भी देर होती तो वो आदमी पूरा का पूरा उस ट्रेन के नीचे आ जाता लेकिन वो पुलिस कर्मी तुरंट उसे खीच कर उस ट्रेन से दूर ले आया इस दोरान उस आदमी को देखने के लिए वहाँ लोगों की भीड जमा हो गया गरीमत ये रही कि उस आदमी को सही सलामत बचा लिया गया केंदर सरकार ने करिबियाई देश हेती में फसे भारतियों को निकालने के तयारी पूरी कर ली करिबियाई देश हेती में फसे भारतिये नागरिकों को निकालने के लिए केंदर सरकार ने ओपरेशन इंद्रावती शुरू कर दिया इस operation के तहट हेती से भारतिय नागरिकों को करिबियाई देश दॉमिनिकन रिपब्लिक पहुंचाय जाएगा फिर वहां से उन्हें भारत लाय जाएगा हेती में पिछले 23 दिनों से जारी हिंसा में कई लोगों की मौत हो चुकी है इलाबाद हाई कोट ने फरार चल रहे यूपी के पूर्व मंत्री अमर मनी तृपाटी की आचिका खारिच कर दी उन्होंने संपत्तियां कुर्क करने के निचली अदालत के फैसले को हाई कोट में चुनौती दी थी बस्ती जिले में 2001 में कारोबारी के बेटे के अपरण के मामले में अमर मनी तृपाटी के खिलाफ निचली अदालत ने ये फैसला सुनाया था बिहार की मुझफरफुर कोट से 28 साल फुराने मामले में बाहु बली नेता और पूर्वसांसद आनन्द मोहन को बड़ी रात मिली जेल में बंद सजायाफता कैदी के साथ मार्पीट के मामले में पूर्वसांसद आनन्द मोहन को कोटनें बरी कर दिया इस बीच महाराश की सांगली सीट पर महाविकास अगाडी में तनाव बढ़ने की खबर आई क्योंकि इस सीट से उद्धव ठाकरे अपने प्रत्याशी का एलान कर चुके है गड़बंदन में उनकी साथी कॉंग्रेस भी सांगली से चुनाव लड़ना चाहती है एक दिन पहले ही खबर आई थी कि सांगली सीट पर महाविकास अगाडी में पेच फसा हुआ है और इसके अगले ही दिन खबर आई कि इस सीट के लिए उद्धव ठाकरे की पाटी और कॉंग्रेस में ठन गई और नौबत ही आगई कि कॉंग्रेस ने सांगली के मिरज में होने वाली उद्धव ठाकरे की सभा का बहिशकार कर दिया सुत्रों ने बताया कि उद्धव ठाकरे की ओर से कॉंग्रेस को इस सभा में शामिल होने का न्योता दिया था लेकिन कॉंग्रेस ने उनका न्योता ठुकरा दिया खबरे की कॉंग्रेस ने फैसला सांगली लोगसबा सीट की बज़से ही लिया क्योंकि उधव गुट की शिवसेना ने सांगली लोगसबा सीट से चंद्रहार पार्टिल को उम्मीदवार बनाने के संकेत दिये थे जिस चंदरहार पार्टिल को उमीदवार बनाने का इचारा किया था वो कुछ दिन पहले ही उनकी पार्टी में शामिल हूए थे चंदरहार पार्टिल पहलवान है औ और महरास्ट में होने वाली कुछती के पृतियोगिता, महरास्ट केसरी जीच चुके हैं और उदफ ठागरे ने चंदरहार पार्टिल को अपनी पार्टी में शामिल करते हुए इस बात पर जोर दिया था कि चंदरहार पार्टिल पहलवान है। लेकिन उदफ गुट की शिवसेना चंदरहार पार्टिल को सांगली से उम्मीदवार बनाना चाहती है। पूरा जोर लगा दिया क्योंकि सांगली महराष्ट के पूर्व मुख्यमंत्री वसंददादा पार्टिल की जन बहुमी और कर्म बहुमी है। सीट पर उनका दबदबा माना जाता था। माना जा रहा है कि इसी वज़े से कॉंग्रेस वसंदादा पार्टिल के पोते विशाल पार्टिल को सांगली से चुनाव लड़वाना चाहती है। क्योंकि सांगली वसंदादा पार्टिल की कर्म बहुमी मानी जाती है। और करीब 45 साल बाद जब अजीत पवार ने एंसीपी तोड़ी तो उन्होंने शरत पवार को वसंदादा पार्टिल की ही याद दिलाई थी। और पार्टि के 40 विधायक तोड़ लिये थी। और इस बात का जिकरे करते वे अजीत पवार ने बयान दिया कि उन्होंने जो 60 साल की उम्र में किया वो शरत पवार ने 38 साल की उम्र में ही कर दिया था। क्योंकि तबके पत्रकार बताते हैं कि सरकार गिरने से कुछ घंटे पहले तक वसंदादा पार्टिल को इसका एसास तक नहीं था। कुछ घंटों बाद महाराष्ट में उनकी सरकार गिर जाएगी, 1977 में आपात काल के बाद कॉंग्रेस दो गुटों में बढ़ दी थी, एक गुट का नाम पढ़ा कॉंग्रेस आई, दूसरे का कॉंग्रेस यू, कॉंग्रेस उर्स, तब शरत पवार ने इंदरा गांधी का स चोड़ दिया था, और देवराज अर्स वाली कॉंग्रेस यू का इस्सा बन गये थी, इसके बाद 1978 में हुए महाराष्ट विधानसभा चुनाव दोनों कॉंग्रेस अलग-अलग लड़ी थी, और इसका फायदा उस समय की जनता पार्टी को हुआ था, जब वो 286 में से 99 सी क्योंकि शरत पवार ने 40 विधायकों को तोड़ लिया था, लफके पत्रकार बताते हैं कि सरकार गिराने से कुछ घंटे पहले ही शरत पवार और वसंदादा पाटिल की मुलाकात हुई थी, और वसंदादा को पता ही नहीं था कि उनके साथ क्या होने वाला है, और उनकी न सीट नहीं छोड़ना जा दी, इसके लिए उसने पूरा जोर लगा दिये, त्योंकि महाराश्ट की सांगली लोगसबा सीट वो सीट है जहां कॉंग्रेस के बुरे दिनों में भी उसे जीत मिली थी, और आपात काल के बाद हुए चुनाव में कॉंग्रेस ने सांगली में च चलता रहा वावन साल तक कॉंग्रेस के गढ़ रहे सांगली को उससे चीन लिया था, लेकिन कॉंग्रेस एक बार फिर अपना वो किला हासिल करना चाहती है, खबर है कि इस सीट के लिए महाविकास अगारी में बैठक पर बैठक हुई, सांगली महाराश्ट के दक्षन में और इसकी सी पूर्व दिशा में महाराश्ट के सांगली जिले की सीमा करनाटक के बीजापूर से भी लगती है, पूरे देश में सांगली को हल्दी के उत्पादन के लिए जाना जाता है, साल 1967 से पहले इस इलाके को मिरज कहते थे, लेकिन 1967 के बाद जिले का नाम सांगली हो गया था, औ और 1957 में सांगली में पहली बार चुना हुआ था, और 2009 तर्थ कॉंग्रेस ने लगातार इस सीट पर जीत हासल की थी, लेकिन इसके बाद वो लगातार दो बार सांगली में हार गई थी, माना जा रहा है कि इसी वज़े से महाविकास अगारी में इस सीट पर इतनी चर्चा ह क्योंकि सूतरों ने बताया कि कॉंग्रेस को इस बार भरोसा है कि वो सांगली में जीत हासल कर लेगी, लेकिन उद्धव गुट की शिवसेना ये सीट नहीं चोड़ना चाती, और इसी लिए कृष्णा नदी के किनारे बसे सांगली के लिए महाविकास अगारी में सियासी स इस बीच भारतिय बैडमिंटन खिलाडी पीवी सिंदू स्विस ओपन के दूसरे दौर में जापान की खिलाडी से 21-16, 19-21 और 16-21 से हरकट टॉर्नमेंट से बाहर हो गई, जबकि केश रिकांत ने मलेशिया के खिलाडी को 21-16 और 21-15 से हरा कर कौटर फाइनल में जगा बना कोटियन मुंबई रंजी टीम से खेलते हैं और उन्होंने रंजी टोफी के इस सीजन में 10 मैचों में 29 विकेट लिये थे बार्दिये शेहर बाजार में लगातार तीसरे दिन तेजी रही, इस दोरान आईटी को छोड़कर दूसरे सभी सेक्टरों में खरीदारी देखने को मिली सबसे ज़्यादा तेजी मेटल, आटो, FMCG, रियल्टी और कैपिटल गूड सेक्टर के शेरों में रही इसकी वज़े से बंबे सॉक एक्स्चेंज का सेंसिक्स 190 अंक चड़कर 72,831 पर बंद हुआ इसकी फोज ने युक्रेन में नदी पर बने उसके सबसे बड़े बांद पर कहर बरपा दिया पश्चिमी मीडिया के मताबिक वहां खतरनाक मिसायलों के साथ साथ आत्म घाती ड्रोन भी गिराए गए दस्वीरों में दिखा कि रूसी हमले के बाद नीपरो नदी पर बने उस बांद पर भीशन आग लग गए दमकल कर्मी उस आग को बुझाने के लिए वहां पानी की बोचार करते दिखाए थी युक्रेन के जिस बांद पर हमला किया गया वो उसके दक्षणी इससे में मौझूद जापुरिज्जिया शहर में नीपरो नदी पर बने इस बांद के साथ एक पावर प्लांट भी बना हुआ है जिसके जरीए बड़े पैमाने पर बिजली का उत्पादन किया जाता है और आसपास के खरीब एक दरजन इलाकों में बिजली की सप्लाई उस प्लांट से ही होती आई है लेकिन पश्चिमी मीडिया के मताबिक रूस के हमले में उस बांद के साथ साथ पावर प्लांट को भी भारी नुकसान पहुचा जिसकी वज़े से आसपास के कई इलाके अंधेरे में डूप गए हालनकि रूस ने सिर्फ जापुरिजिया ही नहीं बलकि यूकरेन के कई शहरों में एक साथ तबाही मचा दी पश्चिमी मीडिया के मताबिक वहां 24 गंतों में करीब 90 मिसाइले और 60 से ज्यादा ड्रोन हमले किये गए जिन में तीन लोगों की मौत हो गई और कई लोग खायल हो गए लेकिन आम आदमी पार्टी के कारेकटाओं पर पुलिस ने वाटर कैनन की मदद से पानी की बचचार कर दी पानी की तेस बचचार होते ही वहां अफरा तफरी मच गई प्रदर्शनकारी थोड़ी देर के लिए सड़क पर पीछे की तरफ भागे लेकिन वाटर कैनन बंध होते ही वो फिर से पुलिस की बैरिकेडिंग के पास जमा होकर हंगामा और नारेबाजी करते दिखाई दिए आम आद्मी पार्टी के कारेकरताओं को रोकने के लिए पुलिस ने मोहाली से चंडीगड की तरफ जाने वाली सड़क पर बैरिकेडिंग लगा रखी थी क्योंकि प्रदर्शनकारी मौहाली से चंडदीगर जाकर गवरंनर हाउस का घेराव करना चाहते थी। मौहाली से चंडदीगर में मौझूद गवरंनर हाउस की दूरी खरीब बारा किलो میटर है। पुलिस ने आम आदमी पार्टी के कारिकर्ताओं के प्रदर्शन को देखते हुए मोहाली चंडीगर हाइवे को बंद कर दिया। और वहाँ लोहे के बड़े बड़े बैरिकेड लज़ा दिये। और लोहे की बैरिकेडिंग को पार करके दूसरी तरफ कूद गए। मोहाली से चंडीगड में गवरनर हाउस का घहराव करने निकले आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं के हाथों में केजरिवाल के समर्थन वाले पोस्टर दिखाई दिया। सड़क को बंद करने के लिए पुलिस ने वहां बड़े बड़े ट्रक खड़े कर दिये थे। सड़क पर लगी लोहे की बैरिकेडिंग के एक तरफ भारी संख्या में पुलिस वाले मोर्चा समहले दिखाई दिये तो दूसरी तरफ सैकडों की संख्या में आम आदमी पार्टी के कारेकरता एकटा हुए नजर आए। आम आदमी पार्टी के कारेकरता काफी देर तक बैरिकेडिंग तोड़ कर बीजेपी दफ्तर की तरफ जाने की कोशिश करते दिखे अलिके पुलिस ने हंगामा करने वाले कई प्रदरशन कारियों को हिरासत में ले लिये और उन्हें बसों में बैठा कर प्रदरशन वाली जगह से दूर भेज दिया लेकिन गिरफतारी और कोर्ट से रिमांड पर भेजे जाने के बाद आम आदमी पार्टी का घुस्सा फूट पड़ा सुत्रों के मताबिक रिमांड के मुद्धे पर बिल्ली की राउजवनियों कोर्ट में दोनों फक्तों के बीच जूरदार बह इडी अफसरों का काफिला अर्विन केजरिवाल को लेकर इडी दफतर से राउजवनियों कोर्ट के लिए निकला इडी की गाडियां दंदनाते हुए अदालत की तरफ दोड़ती दिखाई दी आम आदमी पार्टी के कारिकरताओं के प्रतरशन को देखते हुए एडी दफतर और कोर्ट के बाहर बहरी संख्या में पुलिस और आरेफ के जवान तेनात कर दिये गए कोर्ट पहुँचने के बाद एडी के अफसर अर्विन केजरिवाल को लेकर सीधे जज के सामने पहुँच गए इस दोरान कोर्ट के गलियारे से गुजरते हुए केजरिवाल का एक वीडियो सामने आया जिसमें 10 से 12 एडी अधिकारी उन्हें कोर्ट रूम की तरफ ले जाते नजर आए आम आदमी पार्टी ने भी सोशल मीडिया पर एक वीडियो जारी किया जिसमें कोर्ट में दाखिल होते हुए अर्विन केजरिवाल ये कहते सुनाए दिये और एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाने शुरू कर दिये कोर्ट में केजरिवाल के वकीलों ने एडी की रिमांड की मांग को खारिच करने के अपील की जबकि E.D. के वकीलों ने शराब घुटाले की जांच के लिए अर्विन केजरिवाल की रिमांड को बहुत जरूरी बताया मतलब ये कि E.D. के वकीलों ने अर्विन केजरिवाल की रिमांड के लिए पूरी ताकत लगा थी E.D. ने दिल्ली के शराव गोटाला मामले में मुक्यमंत्री अर्विन केजरिवाल को मस्टमाइंड बताया E.D. के वकील ने इसके लिए अंग्रेजी के किंग पिन शब्द का इस्तमाल किया इसके साथ ही E.D. ने दावा किया कि इस केस से जुड़े कई इलेक्ट्रोनिक सबूत पहले ही मिटा दिये गए थे गोटाले से जुड़े तत्थ चिपाने के लिए कई सारे मुबाइल फोन तोड़े गए थे E.D. ने कोट को बताया कि दो बार कैश ट्रांसफर भी किया गया जबकि कोट में अर्विन केजरिवाल की तरफ से का गया कि इस पूरे मामले से अर्विन केजरिवाल का कोई लेना देना ही नहीं है ये भी का गया कि मुख्यमंत्री की गिरफतारी गैर कानूनी तरीके से की गई क्योंकि आरोबे के शराब घुटाले की आर में करीब 600 करोड की हिरा फेरी हुई और एडी के हवाले से ये दावा किया गया कि ये पूरी साजिश किसी और ने नहीं बलकि दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरीवाल नहीं रची और एडी के मुताबिक अर्विंद केजरीवाल नहीं दिल्ली की शराब नीती में बदलाव करके करोणों के गोटाले की नीव रखी इसी वज़े से E.D. ने केजरिवाल को इस शराब गोटाले का किंग पिन माना किंग पिन यानी सबसे एहम आद्वी मतलब E.D. ने ये दावा किया कि ये पूरी साजिश अर्विन केजरिवाल के इशारे पर ही रची गई और इसके जरीए करोणों की रखम का गबन हुआ E.D. ने दावा किया कि इस पूरे खेल में मनीश शिसोदिया और संजे सिंग भी बराबरी के हिस्सेदार थे आलगि E.D. के मताबिक इस गोटाले में अर्विन केजरिवाल ने सीधे सीधे हिस्सा नहीं लिया बलकि इसके लिए उनके राइट हैंड माने जाने वाले विजे नायर को काम पर लगाया गया था E.D. के मताबिक विजे नायर ने अर्विन केजरिवाल के कहने पर नसिप नीतियों में तोड मरोड का खाका तयार किया बलकि लोगों को डरा धमका कर उनसे उगाही का सारा काम भी वही देखता था और E.D. के मताबिक इसी विजे नायर के जरिए दिल्ली के सीएम अर्विन केजरिवाल और उनके सहीयोगियों तक 330 करोड से जादा की रखम पहुंची दावे के मताबिक इसके लिए बाकाइदा पूरी प्लानिंग की गई थी और E.D. की जांच में ये आरोफ लगाय गया कि दिल्ली की नई शराब नीती के जरिए करोडों के घोडाले की पटकता अर्विन केजरिवाल के घर पर ही लिखी गई थी E.D. के मताबिक दिल्ली के सीम हाउस में हुई उस बैठक में अर्विन केजरिवाल के अलावा मनीश शिसोदिया भी मौजूद थे और इसी बैठक में ये तैह हुआ था कि शराब नीती में प्रॉफिट का जो मार्जिन 6 प्रतिशत है उसे बढ़ा कर 12 प्रतिशत मतलब दुगना कर दिया जाए और इडी के मताबिक खुद ये बात मनीश शिसोदिया के सचीप सी अर्विन ने फूस्ताज के दोरान बताई थी और ये दावा क्या गया था कि ये काला खेल अर्विन केजरिवाल की आँखों के सामने ही रचा गया और उन्हें इस बात की पूरी जानकारी थी कि इस नई शराब नीथी के जरिए उन्हें करोड़ों का फायदा हो सकता है और इडी का दावा है कि अर्विन केजरिवाल अपने प्लैन में कामियाब भी हो गए थे सुत्रों के मताबिक जांच में ये बात सामने आई कि अर्विन केजरिवाल ने शराब नीथी की आड़ में शराब माफिया से करीब सौ करोड़ की रिश्वत ली थी और बदले में नई शराब नीथी के जरिये उन्हें फायदा पहुँचाने का बाता किया था मतलब केजरिवाल और शराब माफिया ने एक हाथ दे दूसरे हाथ ले का फर्मूला अपनाया ताकि दोनों ही पक्षों को फायदा हो सके और इसमें एक एहम किरदार निभाया शराब कंपनी इंडो स्पिरिट के डिरेक्टर समीर महिंद्रू ने सूत्रों के मुताबिक समीर महिंद्रू ने पूश्टाच में बताया कि अर्विन केजरिवाल से उन्हें उनके राइट हैंड माने जाने वाले विजय नायर ने आईपोन के एप फेस टाइम के जरिये मिलवाया था उनके मुताबिक इस बादचीत के दोरान केजरिवाल ने ये भी कहा था कि विजय नायर उनका भरोसेमंद है और वही उनसे आगे की डील करेगा मतलब अर्विन केजरिवाल एक खुद ही विजय नायर को शराब गोटाले से जुड़ी डील करने की आज़ादी दी थी और एडी के मुताबिक उसी के जरीए सौ करोड की रिश्वत के रास्ते खुले एडी के सूतरों का दावा है कि केजरिवाल ने नई शराब निती में बदलाव करने के बदले में सौ करोड रुपए की रिश्वत मांगी थी और जाँच में ये बात सामने आएगी इस रकम का इस्तिमाल 2022 में गोवा में हुए चुनाव में आम आदमी पार्टी ने किया था एडी ने कुछ दस्तावेजों के जरीए ये आरोप भी लगाया कि इस रकम के बड़े हिस्से की हेरा फेरी कैश में की गई ताकि किसी को आम आदमी पार्टी या फिर अर्विन केजरिवाल पर शक न हो इडी ने ये दावा किया कि आम आदमी पार्टी ने रिश्वत के तौर पर मिली रखम से 45 करोड रुपे का इस्तमाल गोवा के चुनाव में किया इसके लिए तिलंगाना के मुख्यमंत्री के चंदरशेकर राव की बेटी के कविता के अकाउंटेंट बुच्ची बावू ने दो बार पैसे ट्रांसवर की सूत्रों के मताबिक बुच्ची बावू के अकाउंट से ही आम आदमी पार्टी के पास पहले 10 करोड और फिर 15 करोड रुपे ट्रांसवर किये गए और दावा है कि गोवा में आम आदमी पार्टी के लिए चुनाओं में काम करने वाले लोगों इसी रकम से भुक्तान किया गया है और दावा है कि गोवा चुनाव में करीब 70 लाक रुपे नकद में दिये गए ये पैसे जिनें दिये गए उनमें आम आदमी पार्टी के कुछ उमीदवार भी शामिल थे इसके लावा कुछ ऐसे लोग भी थे जिन्होंने गोवा चुनाव में रिसर्चर के तौर पर अर्विन केजरिवाल की पार्टी के लिए काम किया था और माना चारा है कि उन्हीं की गिरफतारी के बाद दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल का नमबर लगा क्योंकि E.D. ने अपनी जांच में ये दावा किया कि खरीब 600 करोड से जादा के इस गोटाले को B.R.S. निता के कविता और दिल्ली के सीम अर्विन केजरिवाल ने मिलकर अंजाम दिया E.D. के मुताबिक इस समझोते के लिए के कविता का ओफर लेकर Y.S.R. कॉंग्रेस के सांसद मंगुटा श्रीनवासलू रेटी दिल्ली पहुंचे थे और इसे मंगुटा श्रीनवासलू रेटी के बेटे रागव मंगुटा के जरीए अंजाम दिया गया ये वही सौ करोड की रकम थी जिसे आम आदमी पार्टी तक पहुंचाने की जिम्मेदारी बुच्ची बाबु को सौंपी गई थे और इडी के मताबिक इसी सौ करोड में 45 करोड रुपए आम आदमी पार्टी ने 2022 में हुए गोवा के चुनाव में खपा दिये थे और इसी मामले में जेल में बंद के कविता को सुप्रीम कोर्ट से जटका लग गया दिल्ली शराव गोटाला मामले में आरोपी तिलंगाना के पूर्व मुख्यमंत्री के चंदरशेकर राओ की बेटी के कविता को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा जटका लगा सुप्रीम कोर्ट ने के कविता की जमानत पर सुनवाई करने से इंकार कर दिया इतना है नहीं सुप्रीम कोर्ट ने के कविता के वकील को निचली अदालत जाने का सुझाव भी दिया पिछले हफते एडी की टीम ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया था बीजेपी की केंदरी चुनाव समिती की शाम में एहम बैठक होगी सुत्रों के मुताबिक इस बैठक में उत्तरपदेश, ओडीशा, महराष्ट, तिलंगाना और राजिस्थान समेथ कई राज्यों के लिए उम्मीद्वारों के नाम पर महर लग सकती है इस बैठक में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भी मौजूद रहेंगे बिहार में महागडबंधन में शामिल CPI ने तीन बार विधायक रह चुके अवधेश कुमार को बेगुसराय लोगसबा सीट से अपना उम्मीद्वार बना दिया इससे पहले अटकलें थी कि कॉंग्रेस नेता कनिया कुमार को ये सीट मिल सकती है कनिया कुमार ने 2019 में इसी सीट से CPI के टिकट पर चुनाव लड़ा था तब वो बीजेपी नेता गिरीराज सिंग से चुनाव हार गए थे इस बीज दिल्ली में आम आदमी पार्टी के प्रदर्शन के दोरान दिल्ली सरकार के कई मंत्री भी रासत में ले लिये गए प्रदर्शन कर रही दिल्ली की मंत्री आतिशी को पुलिस बस में भर कर ले गई और इस दोनान आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं ने उन्हें घेर लिया जैसे ही महिला पुलिस कर्वी आतिशी को हिरासत में लेने आई वहां मौझूद तमाम कारेकर्टाओं ने उनके चारों तरफ घेरा बना लिया उसके बाद तो आतिशी को वहां से ले जाने में पुलिस कर्वियों के पसीने चूट गए सैकनों कारेकरताओं के साथ प्रदशन कर रही आतिशी को पुलिस ने जैसे तैसे बस में बठा दिया लेकिन इसके बाद भी उनकी नारे बाजी बंद नहीं हुई वो उस बस की खिड़की से बाहर निकल कर नारे लगाती रही और आतिशी की ही तरह पुलिस ने दिल्ली सरकार में मंत्री सौरब भारदवाज को भी इराजत में ले लिया इस दोरान उन्होंने पुलिस टेशन के अंदर बैट कर ही गाने गाना शुरू कर दिया उनके साथ कई कारेकरता भी मौजूद रहे दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद से ही आम आदमी पार्टी कारेकरता धरने पर बैट गये और पुलिस के लिए उन कारेकरताओं पर काबू पाना मुश्किल हो गया दिल्ली के आईटी ओ इलागते में तो आम आदमी पार्टी के कारेकरता बीच सड़क पर ही बैट गये एक लाइन में बैठे कारेकरताओं ने वहां बैठ कर नारेबाजी करना शुरू कर दिया जिसकी वज़े से सड़क पर लंबा जैम लग गया इस दोरान जब पुलिस उन्हें अठाने पहुंची तो वो वहां से हिलने को भी राजी नहीं हुए इसके बाद पुलिस को जबरदस्ती उन्हें खीच कर वहां से हटाना पड़ा ऐसा ही प्रदरशन वहां राउज एमिन्यू कोट के बाहर भी दिखाई दिया कारकरताओं ने वहां लगी बैरिकेडिंग के सामने ही नारेबाजी शुरू कर दी इसके बाद वहां पहुंची पुलिस ने कई कारकरताओं को हिरासत में ले लिया कई जगहों पर कारकरता हाथों में मैं भी केजरिवाल के पोस्टर लेकर प्रदरशन करते नजर आए और इस दोरान आमानवी पार्टी की महिला कारकरता भी सडकों पर उतर आई एडी की कारवाई के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे सेकड़ों कारेकरताओं को समभालने के लिए भारी पुलिस पोर्स तैनात कर दी गई और इस दोरान जब पुलिस कुछ महिला कारेकरताओं को वहां से अठाने पहुंची तो वो सड़क परी लेट गई इसके बाद पुलिस उने उठा कर वहां से ले गई दिल्ली के आईटियो इलाके में प्रदर्शन कर रहे कारेकरता पुलिस से भिढ़ने तक को तयार हो गए ऐसे में पुलिस और कारेकरता आमने सामने आ गए वहां से आई एक तस्वीर में पुलिस दो कारेकरताओं को घसीट कर वहां से ले जाती नजर आई इस दोरान वहां मौझूद एक महिला कारेकरता उनके पास बैठ कर ही नारे लगाती रही इसके बाद पुलिस ने उस महिला कारेकरता को भी हिरासत में ले लिया आईटियो इलाके में इतनी बड़ी संख्या में कारेकरता पहुँच गए कि वहाँ ट्राफिक की दिफ्कत खड़ी हो गई ऐसे में पुलिस ने सक्ती दिखाते हुए सड़क पर बैठे एक एक कारेकरता को वहाँ से अटा दिया इतर खानून के जानकारों के मताबिक एडी के समंस पर पूश्टाज के लिए नहीं पहुँचना ही केजरिवाल की सबसे बड़ी मुसीबत बना क्योंकि दिल्ली शराब गोटाला मामले में एडी ने उन्हें नौ समंस भेजे थे लेकिन वो एक भी समंस पर पूश्टाज के लिए नहीं पहुँचे थे इसी वज़े से एक रोज पहले एडी के एक टीम उनके घर पहुँच गई थी क्योंकि नौ में समंस के तहट केजरिवाल को 21 मार्च को सुबह 11 बजे पेश होना था लेकिन वो हर बार की तरह इस बार भी पूश्टाज के लिए एडी आफिस नहीं पहुँचे थे यही नहीं वो एडी के समंस को लेकर दिल्ली हाई कोट पहुँच गए थे जानकारी के मताबिक कोट को एडी ने वो सबूत भी दिखाये थे जिनके आधार पर पूश्टाज के लिए केजरिवाल को समंस जारी किये गए थे माना जा रहा है कि दिल्ली हाई कोट से उनको जटका लगने के बाद एडी ने उन्हें गिरफतार करने की तैयारी शुरू कर दी थी कारून के जानकारों का मानना है कि एडी के नौ समंस पर पूश्टाज के लिए न पहुंच कर केजरिवाल ने अपने पैरों पर कुलाडी मार ली थी और सुत्रों के मताबिक दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल को गिरफतार करने से पहले एडी के बड़े अधिकारियों ने एक बैठक की थी दावा किया गया कि दिल्ली हाई कोट से केजरिवाल को राहत नहीं मिलने के बाद जांच एजिंसी के अधिकारियों ने ये बैठक की थी। और उन सुबूतों की जांच के बाद एडी के शक की सुई केजरिवाल की तरफ घुम गई थी। तक केजरिवाल को पूश्टाज के लिए नौ समंज भेजे थे लेकिन इन छे महीनों में केजरिवाल एक बार भी पूश्टाज के लिए एडी के आफिस नहीं पहुंचे थे। उन्हें पूश्टाज के लिए 2 नवंबर को बलाया था लेकिन वो दिवाली होने की बात कहकर नहीं गये थे। इसी तरह केजरिवाल ने एडी की तरफ से जारी किये गए चठे, सात्वे, आठवे और नौवे समन से बचने के लिए अलग-अलग वज़े बताईं। पहले निचली अदालत में रखेंगे। इस पर सुप्रीम कोट ने भी आम आदमी पार्टी को याचिका वापस लेने की इजाज़त दे दी। कानून के जानकारों के मताबिक आम आदमी पार्टी को अगर सुप्रीम कोट से जटका लगता तो केजरिवाल की जमानत पर संकटा जाता और उनके पास आगे जाने का कोई बिहार के सुपॉल में बन रहे राज्य के सबसे लंबे पुल का एक हिस्सा अचानक नीचे गिर गया। इस घटना में एक मजदूर की मौत हो गई जबकि कई लोग घायल हो गए। इस फुल का निर्मान भारत माला प्रोजेक्ट के तहट किया जा रहा है। इलाबाद आईकोट की लगनव बेंच ने यूपी बोर्ड ऑफ मंदरसा एजुकेशन एक्ट को असम्मेधानिक परार दिया। कोट ने इस एक्ट को धर्म निर्पेक्ष्टा के सिध्धान के खिलाफ बताया। इसके साथ ही कोट ने यूपी सरकार को निर्देश दिया कि मंदरसों में पढ़ने वाले चात्रों को बुनियादी शिक्षा विवस्था में समयोजित किया जाए। कॉंग्रेस को दिल्ली हाई कोट से बड़ा जटका लगा। हाई कोट ने आयकर विभाग की कारवाई के खिलाफ कॉंग्रेस की याचिका खारिच कर दी। इस बीच दिल्ली शराब घोटाला मामले में केजरिवाल की गिरफतारी के बाद विपक्षी गटबंधन एक साथ आ गया। इस मामले में आम आदनी पार्टी के नेताओं के साथ कॉंग्रेस, टी-म-सी और शरत पवार गुटवाली एन-सी-पी के नेता चुनाव आयोग भी पहुंच गये। और दूसरी ओर दिल्ली में यूथ कॉंग्रेस ने प्रदर्शन किया। यूथ कॉंग्रेस के कारे करता सडकों पर उतराये। उनके हाथों में पोस्टर और जंडे नजर आये। इन लोगों ने केजरीवाल की गिरफतारी के विरोध में नारे लगाये और एक पिंजरा लाये। इस पिंजरे पर ED और CBI लिखा दिखा। इसके जरीए इन लोगों ने अपना गुस्सा दिखाया। प्रदर्शन के दोरान कई प्रदर्शन कारी बैरिकेट पर चड़ गए। बहुत देर तक हंगामा चलता रहा। इसके बाद पुलिस ने प्रदर्शन कारीयों को इरासत में लेना शुरू किया और बसों में भर कर इन लोगों को वहां से अटाया गया। इससे पहले केजरिवाल की गिरफतारी के विरोध में आम आदमी पार्टी के नेताओं के साथ कॉंग्रेस, टी-म-सी और पवार गुट वाली एन-सी-पी के नेता चुनाव आयोग भी गए। अगर कुछ गल्ती भी हुई है तो आपने कहीं ये नहीं दिखाया कि अभी इसी वक्त एजन्सी की रेड आवश्यक है। और कॉंग्रेस की ओर से लिखी गई ये वही चिठी है। और आरोब लगाया था कि केजरिवाल भी इस घोटाले के इस्सेदार थे। यहनी जिस कॉंग्रेस ने केजरिवाल की गिरफतारी पर इतना हल्ला मचाया प्रतरशन किया, पिछले साल वही कॉंग्रेस केजरिवाल पर निशाना साध रही थी। और उनकी चुपी अरविंद केजरिवाल की कुरसी तक पहुंचेगी। कॉंग्रेस के ये सूर पहले थे क्योंकि अब वो केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ है और इसलिए उसने सडकों पर प्रतरशन किया। लेकिन विपक्षी कटबंधन मनने से पहले आम आदमी पार्टी के नेताओं के तेवर अलग थे। उन्होंने परिवारवाद के मुद्धे पर कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी समेच कई विपक्षी पार्टीओं को घेरा था। आम आदमी पार्टी की नेता संजे सिंग ने तो एक रैली में विपक्षी पार्टीयों के एक एक नेता का नाम लेकर उन पर निशाना साधा था लेकिन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद विपक्षी गटबंधन जिस तरह से एक जूट हुआ उसके बाद संजे सिंग का वो बयान चर्चा में आ गया क्योंकि आज पूरा हिंदुस्तान चंद परिवारों के कबजे में है चंद परिवारों ने देश की राजनीती पर कबजा कर लिया है पूरव से लेके पस्चिम तक उत्तर से लेके डक्षिन तक चंद परिवारों का देश की राजनीती पर कबजा है चले जाएए काश्मीर, सेख अब्दुल्ला, फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला, एक ही परिवार की पार्टी, चले जाएए महारास्त्रा, बाल ठाकरे, उधाउट ठाकरे, आदित ठाकरे, एक ही परिवार की पार्टी, सरत पवार, सुप्रिया सूले, अजीत पार्टी चले जाइए बिहार लालू यादो राबडी यादो तेजस यादो मीसा यादो तेजस्वी यादो एक ही परिवार की पार्टी चले जाइए जार्खन दुर्गा सुरेन सेमन सुरेन सीबू सुरेन एक ही परिवार की पार्टी चले जाइए उडीसा बीजू पतनायक इधर मंद्रीश के धार में मौझूद भोजचाला परिसर में A.S.I. के सर्वे के मामले में मुस्लिन पक्स को बड़ा जटका लगा सुप्रीम कोट ने मंद्रीश के धार जिले में मौझूद भोच्छाला के ASI सर्वे पर रोक लगाने से इंकार कर दिया। अदालत ने मुस्लिम पक्ष की आचिका खारिज करते हुए साफ कर दिया कि इस मामले में फिलहाल कोई आदेश जारी नहीं होगा। इस बीच ASI ने हाई कोट के आदेश के बाद भोच्छाला के सर्वे का काम शुरू कर दिया। इस से पहले प्रधान मंत्री के बुटान पहुंचने पर उनका जोरदार स्वागत किया गया। इसके बाद पीम ने बुटान के प्रधान मंत्री और भुटान नरेश से मुलाकात की। और सड़क पर लगे बैरिकेड को तोड़ने की कोशिश करते दिखे। पुलिस के बैरिकेड पर चड़ाए एक कारेकरता वहां मौझूद पेड की टहनी से लटक गया और अपने पैरों से बैरिकेडिंग पर धक्के मारने शुरू कर दिये। उस प्रधरशन कारी ने पुलिस के बैरिकेड पर दस से ज्यादा बार धक्के मारे। आनकि इस दौरान बैरिकेट के दूसरी तरफ मौजूद पुलिस वालोंने बैरिकेट को गिरने से रोके रखा आम आदमी पार्टी के कुछ दूसरे कारीकरता भी बैरिकेट पर चड़े हुए दिखाई दिये आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं ने आरोप लगाया कि शांती से हो रहे प्रदर्शन के दोरान पुलिस ने लाठी चार्ज किया जिसमें कई कारेकर्टा गायल हो गए आम आदमी पार्टी के कारिकरताओं ने आरोप लगाया कि बीजेपी के इशारे पर केंद्रिय एजेंसिया विपक्ष के नेताओं को निशाना बना रही है। काफी देर तक कुरक्षेत्र में उस सड़क पर हंगामा होता रहा। लेकिन दूसरी तरफ मुख्यमंत्री के जेल जाने के बाद आम आदमी पार्टी ने जेल से ही दिल्ली की सरकार चलाने की तयारी कर ली क्यूंकि अर्विन केजरिवाल के जेल जाने के बाद हर किसी के मन में ये सवाल उटने लगा कि दिल्ली में केजरिवाल की गयर मौजूद दिल्ली की शिक्षा मंत्री आतिशी दिल्ली की सरकार चलाएंगी। हाला कि एक रोज पहले गिरफतारी के बाद अर्विंद केजरिवाल ने मुख्यमंत्री पत्से इस्तीफा नहीं दिया था। आम आदमी पार्टी नेता आतिशी ने दोटू के दिया कि आम आदमी पार्टी जेल से ही दिल्ली की सरकार चलाएंगी। और सुतरों के मुदाबक इसी वज़े से आम आदमी पार्टी और अर्विंद केजरिवाल ने जेल से सरकार चलाने का प्लैन तयार किया थी। भी मुख्यमंत्री के जेल से सरकार चलाने का प्रावधान नहीं है। कई तरह की दिख्ततें सामने आ सकती है। यानि ठीक तीन साल पहले दिल्ली के डिप्टी सीम रहे मनीश शिसोधिया ने नई शराब नीथी लाने का प्रावधान प्रावधान नीजी हाथों में चला गया था। कई बड़े ओफर और डिसकाउंट देने की वजह से शराब की जमकर बिक्री हुई थी। और इससे दिल्ली सरकार का खजाना तो बढ़ा लेकिन इस नई नीथी का जमकर विरोध भी होने लगा था। और बाद में उपराजपाल ने भी उनकी और कैबिनेट की मनजूरी के बिना शराब नीथी में बदलाब करने का आरोप लगा दिया था। 22 जुलाई 2022 को दिल्ली के उपराजपाल ने मुख्य सचित की रिपोर्ट के आधार पर मामले की जांच सी बियाई से कराने की सिपारिश कर दी थी। 19 अगस को दिल्ली के उप मुख्य मंत्री मनी शुषोदिया से जुड़े घर और ठिकाने समेट सात राजियों के 31 ठिकानों पर छापे मारे गए। उपराजपाल ने मुख्य मंत्री नवीन पतनाय की पार्टी बीजेडी और बीजेपी में गडबंधन पर बात नहीं बन सकी। दोनों पार्टियों ने राज्य की 21 लोगसवा सीटों और 147 विधानसवा सीटों पर अलग-अलग चुनाव लड़ने का फैसला लिया। उटिशा में लोगसवा के साथ ही विधानसवा के भी चुनाव होने हैं। बीजेपी ने लोगसवा उम्मीदवारों की चौती लिस्ट जारी कर दी। इस लिस्ट में तमिलनाड के लिए 14 पत्याशियों के नाम और पुदुच्चेरी सीट के उम्मीदवार का नाम शामिल है। एक रोज पहले बीजेपी ने तमिलनाड के नौ उम्मीदवारों के नामों का एलान किया था। और पूर्व मुख्य मंत्री के चंदरशेकर राओ की बेटी के कविता की गिरफतारी की जा चुकी है। और सुत्रों के मतावेक पूश्टाज के दोरान के कविता ने कई बार इस मामले में अरविन केजरिवाल का नाम लिया था। और दो घंटे की पूश्टाज के बाद रात करीब नौ बजे केजरिवाल को गिरफतार कर लिया गया था। दिल्ली शराब गोटाला मामले में इस साल ये दूसरी गिरफतारी है क्योंकि केजरिवाल से पहले तिलंगाना के पूर्व मुख्यमंत्री के चंदर्शेकर राओ की बेटी के कविता को कुछ रोज पहले ही ईडी ने गिरफतार किया था। जानकारी के मताबिक शराब गोटाला मामले में गिरफतारी का सिलसला सितंबर 2022 में शुरूआ था। इस मामले में सीबी आई ने सबसे पहले आम आदमी पार्टी के नेताब विजय नायर को गिरफतार किया था। उनके बाद हैदराबाद के शराब कारोबारी अभिशेक, बोहिन पल्ली और समीर महिंद्रू की गिरफतारी हुई था। 2023 में सबसे बड़ी गिरफतारी मनीश इसोदिया के रूप में हुई थी। तब वो दिल्ली के उपमुखे मंत्री थी। लेकिन 26 फरवरी 2023 को गिरफतारी के बाद उन्हें पद से इस्तीफा देना पड़ा था। इस बीच हिमाचर प्रदेश के तीन विधायकों ने स्तीफा दे दिया। इसके एक दिन बाद पुलिस ने आरोपी साजित को मुटभेड में मार गिराने का दावा किया था। इदर आजेसार की राजधानी जैपूर में भी आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं का गुस्सा फूट पड़ा। उन्होंने अर्विन केजरिवाल के खलाफ हुई कारवाई का जम कर विरोत किया और जबरन जैपूर के बीजेपी दफ्तर में गुसने की कोशिश की। लेकिन वहाँ पुलिस कर्वी उनके सामने किसी चटान की तरह खड़े हो गए और आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं को बीजेपी दफ्तर में गुसने से रोक दिया। तभी वहाँ बैरिकेड के पास ही उन्होंने नारे बाजी शुरू कर दिया। इस दोरान प्रदर्शन कर रहे कारेकरता अपने हाथों में पोस्टर लेकर लेकर लहराते नजर आए और कुछ कारेकरता तो बैरिकेड हटा कर सड़क के दूसरी तरफ आ गए लेकिन पुलिस के जवानों ने सकती दिखाई और उन्हें खदेड दिया। इस बीच कुछ कारेकरता उनसे भिड़ गए तभी पुलिस के जवानों ने डंडे बरसाने शुरू कर दिया। कर रहे प्रदर्शन कारियों को हिरासत में लेने के दौरान वो शोर शराबा करते दिखे। कारेकरताओं ने पुलिस की कारवाई का विरोध करते हुए उस बस के अंदर भी नारे लगाए। वहीं अर्विन केजरिवाल देश के पहले ऐसे मुख्यमंतरी बन गए जिने मुख्यमंतरी पद पर रहते हुए गिरफतार किया गया। कि इससे पहले भी किसी मामले में आरोप लगने या दोशी पाय जाने पर कई मुख्यमंतरी को जेल की हवा खानी पड़िये। लेकिन उन लोगों ने जेल जाने से पहले अपनी कुरसी छोड़ दी थी। जबकि दिल्ली के मुख्यमंतरी आर्विन केजरिवाल ने इस्तीफा देने से इंकार कर दिया। कि जाने से ठीक पहले उन्होंने राजजपाल को इस्तीफा सौप दिया था। हेमन सुरेन को जमीन गोटाले के एक मामले में एडी ने गिरफतार किया था। साल 1997 में लालू प्रसाद यादव ने भी खुद पर गिरफतारी की दलवार लटकने के बाद बिहार के मुख्यमंतरी का पद छोड़ दिया था। क्योंकि सीबी आई ने चारा गोटाले के एक मामले में उनके खलाफ वरंट जारी कर दिया था। यही बज़ड़ ही कि तब लालू प्रसाद यादव ने चौकाने वाला पैसला लेते हुए मुख्यमंतरी की कुर्सी पर अपनी पत्नी राबडी देवी को बैठा दिया था। इमन सुरेन और लालू प्रसाद यादव के अलावा तमिलनाड में जे जैलालिता, करनाटक में बीए सेडिय उरप्पा और मध्य प्रदेश में उमा भारती को भी गिरफ्तारी से पहले मुख्यमंतरी का पद छोड़ना पड़ा था। इधर जेल में बंद यूट्यूबर अलविश यादव को कोट से राहत मिल गई। कुछ बड़े नेताओं पर गंभीर आरोब भी लगाए। कॉंग्रिस ने उन्हें एहमदबाद पूर्व सीट से टिकेट दिया था लेकिन बाद में उन्होंने चुनाव लड़ने से इंकार कर दिया था। इस भी सूत्रों के हवाले से खबर आई कि गिरफतारी के बाद पहली रात एडी मुख्याले में अर्विन केजरिवाल को नींद नहीं आई। उन्हें वहाँ लॉक अप में रखा गया था। सूत्रों के मुख्याले में कई कैमरे लगे हैं और उन कैमरों के जरीए कंट्रोल रूम 2400 गंटे लॉक अप की निगरानी करता है। ताकि लॉक अप में बंद आरोपी के हरकत पर आसानी से रज़र रखी जा सके। और जरूरत का सामान दिया जा सकता है। लेकिन सूत्रों ने दावा किया कि केजरीवाल लॉक अप में ठीक से सो नहीं पाए और सुबह जल्दी उड़ गए। इसके बाद उन्हें लॉक अप के अंदर ही नाच्टा दिया गया और उन्होंने अपनी रूटीन की दवाईया ली। और अर्विन केजरीवाल से पूश्टाच के लिए एडी ने पांच सदस्यों की टीम बना दी। बताया गया कि अडिशनल डिरेक्टर की देखरेक में इस टीम का गठन किया गया। जिसमें एडी के अधिकारियों के अलावा दो असिस्टेंट डिरेक्टरों को भी शामिल किया गया। जो कैमरे के सामने बिठा कर केजरीवाल से कड़ी पूश्टाच करेंगे। और पूश्टाच के दोरान सिर्फ वीडियो रिकॉर्डिंग ही नहीं बलकि लिखित बयान भी दर्श किये जाएंगे। यानि केजरीवाल से किये जाने वाले एक-एक सवाल और उनके दिये गए जवाब विस्तार से लिखे जाएंगे। सुत्रों के मताबिक एडी की स्पेशल टीम अर्विन केजरीवाल और के कविता को आमने सामने बठा कर पूश्टाच करेगी। कुछ दिनों पहले ही एडी ने बियारेस नेता के कविता को गिरफतार किया था। उन पर भी शराब गोटाले में शामिल होने का आरोप है। आरोप लगा कि वो एडी के दोनों अधिकारी कफिल राज और सत्तवर का डौसियर बनवा रहे थे। और दावा किया गया कि गिरफतारी के बाद उनके घर से जो दस्तावेज मिले उन्होंने इसकी पुष्टी कर दी। सुत्रों के मताबिक गिरफतारी के दोरान तलाशी में केज दिवाल के घर से देर्डो बन्हों के दस्तावेज बरामत किये गए. और उन दस्तावेजों में उन धोनों अधिकारीयों के बारे में जानकारी लिखी होने का डावा किया गया. बताया गया कि उनमें अधिकारियों के काम, परिवार और उनकी संपत्ती के बारे में जानकारी जुटाई जा रही थी तो कि सूत्रों के मुताबिक उन दस्तावेजों को ईडी ने गायर कानूनी बताया ये तैय हो गया कि लालू यादव की बेटी मीसा भारती बिहार के पाटली पुत्र से चुनाव लड़ेंगी और रोहिनी आचारे बिहार की सारण सीट से मैदान में उतरेंगी ये दोनों वो सीटे हैं जहां से 2009 में लालू यादव ने खुद चुनाव लड़ा था इस बार इनी सीटों से उन्होंने अपनी बेटियों को टिकेट दी यानि इस बार के चुनाव में लालू यादव की दो दो बेटियां लड़ेंगी ये खबर पहले ही उड़ी थी कि इस बार मीसा भारती और रोहिनी आचारे दोनों चुनाव लड़ सकती हैं इसके कुछ दिन बाद ये पक्का हो गया और खबर आ गई कि मीसा भारती बिहार के पाटली पुत्र से चुनाव लड़ेंगी और रोहिनी आचारे बिहार की सारन सीट से ताल ठोकेंगी अपने पिता को किटनी देने वाली रोहिनी आचारे के लिए ये पहला मौका होगा जब वो चुनाव लड़ेंगी लेकिन मीसा भारती इस से पहले भी चुनाव लड़ चुकी है वो पाटली पुत्र से 2014 और 2019 का लोगसभा चुनाव लड़ चुकी है लेकिन इसी बीच खबर आगए कि मीसा भारती एक बार फिर पाटली पुत्र से चुनाव लड़ेंगी मीसा भारती लालू यादव की सबसे बड़ी बेटी है उनके जन्द के समय लालू यादव जेल में थे और इसलिए लालू यादव ने अपनी सबसे बड़ी बेटी का नाम मीसा भारती रखा था क्योंकि देश में आपातकाल के समय लालू यादव को मीसा यानि मेंटिनेंस अफ इंटरनल सिक्योरिटी आक्ट के तहद गिरफ्तार किया गया था ये वो कानून था जिसके तहद 1975 से 1977 के बीच आंदोलन कारियों को गिरफ्तार किया गया था और लालू यादव भी इसी कानून के तहद जेल में बद थे और उसी दोरान उनकी बड़ी बेटी का जन्म हुआ था लालू यादव ने अपनी किताब में भी इस से जुड़ी पूरी कहानी लिखी थी और बताया था कि उन्हें जेपी ने सुझाव दिया था उस वक्त पर लोगों ने सुझाव दिया था और उसी दोरान हलके फूल के महौल में मीसा भारती के बेटे का नाम नोट बंदी रखने की पात उठी थी यानि जिन परिस्थितियों में लालु यादव की बेटी का नाम रखा गया था उसकी चर्चा सालों तक होती रही वैसे नाम के अलावा मीसा भारती अपनी MBBS की डिगरी की वज़े से भी खूब चर्चा में थी और इसके बाद लालु यादव के विरोधियों ने मीसा भारती के MBBS में टॉप करने पर सवाल उठा दिया थी यही नहीं मीसा भारती की मेडिकल प्राक्टिस नहीं करने पर भी सवाल उठे थे लेकिन मीसा भारती ने इस बात की दलील दी थी कि परिवार और काम के बीच में तालमेल बठाना मुश्किल हो जाता इसलिए उन्होंने प्राक्टिस नहीं की लेकिन विरोधियोंने मिसा भारती की दलील नहीं मानी थी और मिसा भारती के M.B.S. में टॉप करने पर बार बार सवाल उठाए थे यानि मिसा भारती का नाम और डिगरी दोनों चर्चा में रह चुके हैं और उनकी सियासत में एंट्री के बाद उन पर भष्टा चार के आरोप भी लगे। मीसा भारती और उनके पती शेलेश कुमार के खिलाव हजारों करोड की हिरा फेरी के मामले की जांच चल रही है। E.D. इस मामले में उनसे कई बार फूश्टाच कर चुकी है। और इनी मामलों की जांच के बीच आर जेडी ने मीसा भारती को बिहार की पाटली पुत्र सीट से टिकेट देने का फैसला किया। बिहार की पाटली पुत्र सीट 2008 में बनी थी। और इससे पहले पटना में केवल एक लोगसबा क्शेत्र था लेकिन 2008 में परिसीमन हुआ और इसके बाद दो लोगसबा सीटे मन नहीं। पहली पाटली पुत्र और दूसरी पटना साहिब। रिकॉर्ड है कि पाटली पुत्र में अब तक हुए तीनों लोगसबा चुनाओं में एंडिये को ही जीत मिली है। और 2014 और 2015 में मीसा भारती को एंडिये के राम कृपाल यादव ने मात भी थी। लेकिन मीसा भारती एक बार फिर पाटली पुत्र से चुनाओ लड़ने जा रही है। और उनके अलाबा लालु यादव की दूसरी बेटी रोहिनी आचार बिहार की सारण लोगसबाशीट से चुनाब लड़ेंगे। इसके संकेत आरज़ेडी की मलसी और लालु यादव के परिवार के खरीबी कहे जाने वाले सुनील कुमार सिंग ने कुछ दिन पहले ही दे दिये थे। और अब उन खबरों पर महर लग चुकी है क्योंकि लालु प्रसाद यादव की एक और बेटी की सियासत पे एंट्री होने जा रही है। के तीन मार्च को पटना में आरजेडी की जन विश्वास रैली में ही मिल गए थे। क्योंकि उस रैली में रोहिनी आचारे मंच पर नजर आई थी। वो रैली में शामिल हुए विपक्ष के निताओं से मिलती दिखी थी। ये पहला मौका था जब रोहिनी आचारे सियासी मंच पर लालू प्रसाद यादव के साथ दिखी थी। और इस्रैली के कुछी दिन बाद खबर उड़ी थी कि रोहिनी आचारे का सियासी सफर शुरू होने वाला है। रोहिनी आचारे का नाम तब खुब चर्चा में आया था जब उन्होंने लालू प्रसाद यादव को अपनी एक किड्नी दी थी। और इसके बाद लालू प्रसाद यादव की सेहत में सुधार हुआ था। तेज तर्रार छवी भी सामने आ गई थी क्योंकि अपनी पोस्ट में वो नितीश कुमार पर खुब भड़की थी। वो लालू प्रसाद यादव के परिवार से राजनीती में आने वाली छटी सदस्य हैं क्योंकि खुद लालू प्रसाद यादव, उनकी पत्नी राबडी देवी, उनकी बेटी मीसा भारती और दोनों बेटे तेजस्वी और तेजप्रताब राजनीती में सक्रिये हैं। और चुनाव भी लड़ चुके हैं तेज प्रताब और तेजस्वी ने विधान सबा चुनाव लड़ा है जबकि लालू प्रसाद यादव, राबडी देवी और मीसा भारती लोग सबा चुनाव लड़ चुके हैं यानि रोहनी आचारे बिहार की सारण लोगसबा सीट से चुनाव लड़ने जा रही हैं 1977 में इस सारण सीट का नाम चपरा था यानि आज की सारण लोगसबा सीट उननी सो सतावन से 2004 तक ये सीट चपरा ही रही परिसीबन के बाद इसका नाम सारण हो गया और चपरा को इसका मुख्याला बना दिया गया आसान बाशा में कहें तो चपरा लोगसबा सीट का नाम सारण लोगसबा सीट पढ़ गया सारण गंगा, गंडक और घागरा नदी से गिरा हुआ इलाका है इसे ये इलाका एक त्रिभुज जैसा लगता है जिसके दक्षन में गंगा बैती है जो आगे भोजपूर और पटना तक जाती है जोकि पूर्व दिशा में बहने वाली गंड़क नदी सारण जिले को वैशाली और मुझफपरपूर जैसे जिलों से अलग करती है यह यूँ कहें कि गंड़क नदी सारण और वैशाली और मुझफपरपूर के बीच बॉर्डर लाइन की तरह काम करती है और कुछ इस तरह की सीमा घागरा नदी भी बनाती है यह पश्चिमी इस से में सारण जिले को बिहार के सिवान और उत्तरप्रदेश के बलिया जिले से अलग करती है लगिन कहते हैं कि भले ही नदिया यहां त्रिकोण मनाएं लेकिन सारण में चुनावी संग्राम के दौरान कभी भी सियासी त्रिकोण नहीं मना क्योंकि सारण में जादतर बार ऐसा हुआ कि दो उमीनवारों के बीच ही कांटे की टक्तर हुई लालू यादव की एंट्री से पहले इस सीट को कॉंग्रेस का गढ़ का जाता था कॉंग्रेस के रामशेकर सिंग तो लगातार चार बार सारण से चुनाव जीते थे लेकिन 1977 में लालू प्रसाद यादव ने इस सीट से बंपर जीत हासिल की थी और अपके सारण और तब के छपरा से जीत कर सुर्कियों में आ गए थे जेपी आंदोलन को इस जीत की बड़ी वज़ा माना गया था क्योंकि लालू यादव इस आंदोलन में से निकले बड़े नेताओं में से एक थे और आपातकाल के दुरान पूरु प्रधान मंत्री इंद्रा गांधी के खराफ खड़े हो गए थे कहते हैं कि 1977 में हुए लोकसबा चुनाव में लालू प्रिसाद यादव को जेपी आंदोलन से उठी उसी लेहर का फायदा हुआ थे यही नहीं 1977 के बाद वो 1989, 2004 और 2009 में बिहार की सारण सीट से चुनाव जीते थे और लालू प्रिसाद यादव के चुनाव लड़ने पर 11 साल की रोक लगा दी गई थी लेकिन लालू प्रिसाद यादव ने इसका भी तोड़ निकाल लिया था के समधीच चंद्रका राय उल्टा बाद में चंद्रका राय आरजेडी छोड़कर जेडियू में शामिल हो गए थे और दोनों बार आरजेडी के प्रक्तियाशियों को बीजेपी के राजीव प्रताब रूड़ी नहीं हराया था 2014 और 2019 के लावा वो 1996 और 1999 में भी सारण से चुनाव जीच चुके हैं और बिहार में NDA में सीट चेरिंग के बाद ये फैसला हुआ कि 2024 के लोगसबा चुनाव में भी सारण सीट बीजेपी के पास ही रहीगी यानि एक बार फिर सारण में RJD और BJP का आमना सामना होगा और इस बार तो रोहिणी आचारे सारण से चुनाव लड़ेंगे और वो लालू प्रसाद यादव के परिवार की तीसरी सदस्य होंगी जो सारण में अपनी किस्मत आजमाने वाली है इस बीच बिहार के उपमुहे मंतरी समराध चौधरी ने लालू यादव की बेटी पर निशाना साधा जो टिकट बेचने में माहिर खेला ली है महराश्थ के नासिक रेलवे स्टेशन में रेन की एक बोगी में अचानाक आग लग गई पूर्व मंत्री और बीजेटी के बड़े नेता दामुद राउत का निधन हो गया। लेकर उस ट्रेन में चड़ने की कोशिश कर रहा था। अगर उस पुलिस कर्मी को आने में थोड़ी भी देर होती तो वो आदमी पूरा का पूरा उस ट्रेन के नीचे आ जाता। लेकिन वो पुलिस कर्मी तुरंट उसे खीच कर उस ट्रेन से दूर ले आया। इस दोरान उस आदमी को देखने के लिए वहाँ लोगों की भीड जमा हो गया। गरीमत ये रेगि उस आदमी को सही सलामत बचा लिया गया। उन्होंने संपत्तियां कुर्क करने के निचली अदालत के फैसले को हाई कोट में चुनौती दी थी। बस्ती जिले में 2001 में कारोबारी के बेटे के अपरण के मामले में अमर मनित्र पाठी के खिलाफ निचली अदालत नहीं ये फैसला सुनाया था। बिहार की मुझफरफुर कोट से 28 साल फुराने मामले में बाहुबली नेता और पूर्वसांसद आनन्द मोहन को बड़ी राहत मिली। गड़बंदन में उनकी साथी कॉंग्रेस भी सांगली से चुनाव लड़ना चाती है। एक दिन पहले ही खबर आई थी कि सांगली सीट पर महाविकास अगाडी में पेच फसा हुआ है। और इसके अगले ही दिन खबर आई कि इस सीट के लिए उधव ठाकरे की पार्टी और कॉंग्रेस में ठन गई। सांगली से चुनाव लड़ना चाती है। जोर दिया था कि चंदरहार पाटिल पहलवान है। उन्होंने बयान दिया था कि सांगली में एक ऐसे दमदार उमीदवार की जरूरत है जिसके एक हाथ में गदा हो दूसरे हाथ में मशाल हो। उद्धव गुट ने दलील दी कि वो सांगली के बदले कोलापूर सीट छोड़ने के लिए तयार है। लेकिन कॉंग्रेस इसके लिए तयार नहीं हुई। फिर क्या था? महराज की सांगली सीट के लिए महाविकास अगाडी में गमासान की खबरे आनी शुरू हो गए। सुत्रों ने बताया कि कॉंग्रेस इस सीट से पूर्व मुक्यमंत्री वसंदादा पाटिल के बोते विशाल पाटिल को चुनाव लड़वाना चाती है। लेकिन उद्धव गुट की शिवसेना चंद्रहार पाटिल को सांगली से उम्मीदवार बनाना चाती है। और माना जा रहा है कि ये सब सांगली की छे विधान सबा सीटों की वज़ा से हो रहा है। माना जा रहा है कि इसी वज़े से कॉंग्रेस वसंदादा पाटिल के पोते विशाल पाटिल को सांगली से चुनाव लड़वाना चाती है। इसके बाद शरत पवार ने 1978 में प्रोग्रेसिव डेमोकरिटिक पार्टी की सरकार बनाई थी और महराष्ट के सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री बन गये थी। उस वक्त शरत पवार के उम्र 38 साल थी। और करीब 45 साल बाद जब अजीत पवार ने NCP तोड़ी तो उन्होंने शरत पवार को वसंदादा पाटिल की ही याद दिलाई थी। और पार्टी के 40 विधायक तोड लिये थी। साथ छोड़ दिया थी। पार्टी के 40 विधायकों को तोड़ लिया थी। तबके पत्रकार बताते हैं कि सरकार गिराने से कुछ घंटे पहले ही शरत पवार और वसंदादा पाटिल की मुलाकात हुई थी। और इस बार कॉंग्रेस सांगली सीट से वसंदादा पाटिल के पोते को टिकट देने की कोशिश में है। शुत्र ने बताया कि कॉंग्रेस किसी भी किमत पर सांगली की सीट नहीं छोड़ना जा थी। इसके लिए उसने पूरा जोर लगा दिये। त्योंकि महाराज की सांगली लोगसबा सीट वो सीट है जहां कॉंग्रेस के बुरे दिनों में भी उसे जीत मिली थी। और आपात काल के बाद हुए चुनाव में कॉंग्रेस ने सांगली में चुनाव जीत लिया था। और साल 1962 से साल 2009 तक महाराज की सांगली सीट पर कॉंग्रेस का कबजा बना रहा। यानि कॉंग्रेस ने सांगली में एक दो बार नहीं बलकि पंदरह बार जीत हासिल की। कॉंग्रेस के प्रकाश बाबू वसंदादा पाटिल तो पाँच बार महां से चुनाव जीते लेकिन 2014 में हुए लोकसबा चुनाव में कॉंग्रेस के हाथ से ये सीट निकल गई और बीजेपी के संजेकाका पाटिल महां से चुनाव जीत गए थे। उसके बाद 2019 में भी इस सीट पर संजेक आका पाटिल ही जीते थे। सांगली को हल्दी के उत्पादन के लिए जाना जाता है। साल 1967 से पहले इस इलाके को मिरज कहते थे। लेकिन 1967 के बाद जिले का नाम सांगली हो गया था। और 1957 में सांगली में पहली बार चुना हुआ था। और 2009 तर्फ कॉंग्रेस ने लगातार इस सीट पर जीत हासल की थी। लेकिन इसके बाद वो लगातार दो बार सांगली में हार गई थी। माना जा रहा है कि इसी वज़े से महाविकास अगारी में इस सीट पर इतनी चर्चा हुए। क्योंकि सूतरों ने बताया कि कॉंग्रेस को इस बार भरोसा है कि वो सांगली में जीत हासल कर लेगी। लेकिन उद्धव गुट की शिवसेना ये सीट नहीं चोड़ना चाहती। और इसी लिए कृष्णा नदी के किनारे बसे सांगली के लिए महाविकास अगारी में सियासी संग्राम चड़ गया। अपना नाम वापस ले लिया। उनकी जगा टीम में गेंदबार्स तनुष कोटियान को शामिल किया गया। तर रूस की फौज ने यूकरेन में नीपरो नदी पर बने उसके सबसे बड़े बांद पर जोर्दार हमला कर दिया। पश्चिमी मीडिया के मताबिक महां मिसाइल और ड्रोन हमले किये गए। दावा किया गया कि रूस के इस भीशन हमले ने यूकरेन में हजारों लोगों की जिंदगी मुश्किल में डाल दी। क्योंकि पुटिन के फौज ने यूकरेन में नदी पर बने उसके सबसे बड़े बांद पर कहर बरपा दिया। ये बड़े पैमाने पर बिजली का उत्पादन किया जाता है। लेकिन पश्चिमी मीडिया के मताबिक रूस के हमले में उस बांद के साथ-साथ पावर प्लांट को भी भारी नुकसान पहुचा। जिसकी वज़े से आसपास के कई इलाके अंधेरे में डूप गए। हालकि रूस ने सिर्फ जापुरिजिया ही नहीं बलकि युकरेन के कई शहरों में एक साथ तबाही मचा दी। पश्चिमी मीडिया के मताबिक वहां 24 घंटों में करीब 90 मिसाइले और 60 से ज्यादा ड्रोन हमले किये गए जिन में तीन लोगों की मौत हो गई और कई लोग खायल हो गए। पानी की बोचार कर दी। पानी की तेज बोचार होते ही वहां अफरात अफरी मच गई। प्रदर्शनकारी थोड़ी देर के लिए सड़क पर पीछे की तरफ भागे लेकिन वाटर कैनन बंध होते ही वो फिर से पुलिस की बैरिकेडिंग के पास जमा होकर हंगामा और नार हाउस का घेराव करना चाते थे मोहाली से चंडीगड में मौजूद गवरनर हाउस की दूरी खरीब 12 किलो मीटर है पुलिस ने आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं के प्रदर्शन को देखते हुए मोहाली चंडीगड हाइवे को बंद कर दिया और वहां लोहे के बड़ और लोहे की बेरिकेडिंग को पार करके दूसरी तरफ कूद गए। मोहाली से चंडीगड में गवरनर हाउस का घेराव करने निकले आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं के हाथों में केजरिवाल के समर्थन वाले पोस्टर दिखाई दिया। दफ्तर की तरफ जाने वाली सड़क पर भारी संख्या में पुलिस वाले तैनात दिखाई दिये। सड़क को बंद करने के लिए पुलिस ने वहां बड़े-बड़े ट्रक खड़े कर दिये थे। सड़क पर लगी लोहे की बैरिकेडिंग के एक तरफ भारी संख्या में पुलिस वाले मोर्चा सम्हाले दिखाई दिये। और उन्हें बसों में बैठाकर प्तरशन वाली जगह से दूर भेज दिया। लेकिन गिरफतारी और कोर्ट से रिमांड पर भेज़े जाने के बाद आम आमी पार्टी का घुस्सा फूट पड़ा। सुत्रों के मताबिख रिमांड के मुद्दे पर दिल्ली की राव जेवन्यों कोर्ट में दोनों फक्तों के बीच जोरदार बहस हुई एडी के वकील ने केजरिवाल को घोटाले का किंग पिन बताया। जबकि अर्विन केजरिवाल के वकीलों ने एक राज्जिक के मुख्यमंत्री की गिरफतारी को सरकारी एजिंसियों के दुरुप्योग की मिसाल कराड़ दिया। इस दोरान कोट के गलियारे से गुजरते हुए केजरिवाल का एक वीडियो सामने आया जिसमें 10 से 12 एडी अधिकारी उन्हें कोट रूम की तरफ ले जाते नजर आये। आम आदमी पार्टी ने भी सोशल मीडिया पर एक वीडियो जारी किया जिसमें कोट में दाखिल होते हुए अर्विन केजरिवाल ये कहते सुनाए दिये कि वो चाहे जेल में रहें या बाहर देश के लिए काम करते रहें। इसके बाद राव जेविन्यो कोट में अर्विन केजरिवाल और एडी के वकीलों के बीच जबरदस्त बहस शुरू हुए और एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाने शुरू कर दिये। अर्विन केजरिवाल को मस्ट माइंड बताया। कैश ट्रांसफर भी किया गया। जबकि कोट में अर्विन केजरिवाल की तरफ से का गया कि इस पूरे मामले से अर्विन केजरिवाल का कोई लेना देना ही नहीं है। की मुख्यमंत्री की गिरफतारी गयर कानूनी तरीके से की गई। क्योंकि आरोबे की शराब घुटाले की आर्विन केजरिवाल नहीं दिल्ली की शराब नीती में बदलाव करके करोणों के घुटाले की नीव रखी। इसी वज़े से एडी ने केजरिवाल को इस शराब घुटाले का किंग पिन माना। किंग पिन यानी सबसे एहम आदवी। मतलब एडी ने ये दावा किया कि ये पूरी साजिश अर्विन केजरिवाल के इशारे पर ही रची गई। और इसके जरीए करोणों की रखम का गबन हुआ। इडी ने दावा किया कि इस पूरे खेल में मनीश्ट सोधिया और संजे सिंग भी बराबरी के हिस्सेदार थी। आला कि इडी के मताबिक इस घोटाले में अर्विन केजरिवाल ने सीधे सीधे इस्सा नहीं लिया बलकि इसके लिए उनके राइट हैंड माने जाने वाले विजे नायर को काम पर लगाया गया था। और इडी की जांच में ये आरोफ लगाया गया कि दिल्ली की नई शराब मीती के जरिये करोडों के घोटाले की फटकता अर्विन केजरिवाल के घर पर ही लिखी गई थी। ED के मुताबिक दिल्ली के CM हाउस में हुई उस बैठक में अर्विन केजरिवाल के अलावा मनीश दिसोधिया भी मौजूद थे और इसी बैठक में ये तैह हुआ था कि शराब नीथी में प्रॉफिट का जो मार्जिन 6 प्रतिशत है उसे बढ़ा कर 12 प्रतिशत मतलब दुगना कर दिया जाए और इडी के मताबिक खुद ये बात मनीश दिसोधिया के सचीप सी अर्विन ने फूस्ताज के दोरान बताई थी और ये दावा क्या गया था कि ये काला खेल अर्विन केजरिवाल की आँखों के सामने ही रचा गया और उन्हें इस बात की पूरी जानकारी थी कि इस नई शराब नीथी के जरिए उन्हें करोड़ों का फायदा हो सकता है और इडी का दावा है कि अर्विन केजरिवाल अपने प्लैन में कामियाब भी हो गए थे सुत्रों के मताबिक जाँच में ये बात सामने आई कि अर्विन केजरिवाल ने शराब नीथी की आड़ में शराब माफिया से करीब सौ करोड़ की रिश्वत ली थी और बदले में नई शराब नीथी के जरिये उन्हें फायदा पहुंचाने का बाता किया था मतलब केजरिवाल और शराब माफिया ने एक हाथ दे दूसरे हाथ ले का फार्मूला अपनाया ताकि दोनों ही पक्षों को फायदा हो सके और इसमें एक एहम किरदार ने भाया शराब कंपनी इंडो स्पिरिट के डिरेक्टर समीर महिंद्रू ने सुत्रों के मताबिक समीर महिंद्रू ने पूश्टाश में बताया कि अर्विन केजरिवाल से उन्हें उनके राइट हैंड माने जाने वाले विजय नायर ने आईपोन के एप फेस टाइम के जरीए मिलवाया था और एडी के मताबिक उसी के जरीए सौ करोड की रिश्वत के रास्ते खुले एडी के सूत्रों का दावा है कि केजरिवाल ने नई शराब दिंती में बदलाव करने के बदले में सौ करोड रुपए की रिश्वत मांगी थी और जाँच में ये बात सामने आएगी इस रकम का इस्तिमाल 2022 में गोवा में हुए चुनाव में आम आदमी पार्टी ने किया था एडी ने कुछ दस्तावेजों के जरीए ये आरोप भी लगाया कि इस रकम के बड़े हिस्से की हेरा फेरी कैश में की गई ताकि किसी को आम आदमी पार्टी या फिर अर्विन केजरिवाल पर शक न हो इडी ने ये दावा किया कि आम आदमी पार्टी ने रिश्वत के तौर पर मिली रकम से 45 करोड रुपे का इस्तिमाल गोवा के चुनाव में किया इसके लिए तिलंगाना के मुख्यमंत्री के चंदरशेकर राव की बेटी के कविता के अकाउंटेंट बुच्ची बाबु ने दो बार पैसे ट्रांसवर की सुत्रों के मुताबिक बुच्ची बाबु के अकाउंट से ही आम आदमी पार्टी के पास पहले 10 करोड और फिर 15 करोड रुपे ट्रांसवर किये गए और दावा है कि गोवा में आम आदमी पार्टी के लिए चुनाओं में काम करने वाले लोगों इसी रकम से भुक्तान किया गया है और दावा है कि गोवा चुनाम में करीब 70 लाक रुपे नकद में दिये गए ये पैसे जिनें दिये गए उनमें आम आदमी पार्टी के कुछ उमीदवार भी शामिल थे इसके लावा कुछ ऐसे लोग भी थे जिन्होंने गोवा चुनाम में रिसर्चर के तौर पर अर्विन केजरिवाल की पार्टी के लिए काम किया था और माना चारा है कि उनी की गिरफतारी के बाद दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल का नमबर लगा क्योंकि ED ने अपनी जांच में ये दावा किया कि खरीब 600 करोड से जादा केस गोटाले को BRS निता के कविता और दिल्ली के CM अर्विन केजरिवाल ने मिल कर अंजाम दिया ED के मताविक इस समझोते के लिए के कविता का ओफर लेकर YSR कॉंग्रेस के सांसद मंगुटा श्रीनिवासलू रेटी दिल्ली पहुंचे थे उन्होंने ही 100 करोड की रिश्वत के बदले के कविता को भी इस शराब घुटाले में भागिदार बनाने की मांग CM केजरिवाल से की थी और ED के सूतरों के मताविक इसके बाद इस नई सराबनीती के जर्ये जादा से यादा धन उगाई का फूल प्रूफ प्रेंट टेयार कर लिया गया और इसे मंगुटा श्रीनिवासलू रिट्टी के बेटे रागव मंगुटा के जरीए अंजाम दिया गया ये वही सौ करोड की रकम थी जिसे आम आदमी पार्टी तक पहुंचाने की जिम्मेदारी बुच्ची बाबु को सौंपी गई थी और इडी के मताबिक इसी सौ करोड में 45 करोड रुपए आम आदमी पार्टी ने 2022 में हुए गोवा के चुनाव में खपा दिये थी और इसी मामले में जेल में बंद के कविता को सुप्रीम कोर्ट से जटका लग गया दिली शराव गोटाला मामले में आरोपी थिलंगाना के पूर्व मुख्यमंत्री के चंदरशेकर राओ की बेटी के कविता को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा जटका लगा सुप्रीम कोर्ट ने के कविता की जमानत पर सुनवाई करने से इंकार कर दिया इतना है नहीं सुप्रीम कोट ने के कविता के वकील को निचली अदालत जाने का सुझाव भी दिया पिछले हफते E.D. की टीम ने उन्हें गिरफतार कर लिया था बीजेपी की केंदरी चुनाव समिती की शाम में एहम बैठक होगी सुत्रों के मुताबिक इस बैठक में उत्तरपदेश, ओडिशा, महराष्ट, तिलंगाना और राजिस्थान समेथ कई राज्यों के लिए उम्मीद्वारों के नाम पर महर लग सकती है इस बैठक में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भी मौजूद रहेंगे बिहार में महागडबंधन में शामिल CPI ने तीन बार विधायक रह चुके अवधेश कुमार को बेगुसराय लोगसबा सीट से अपना उम्मीद्वार बना दिया इससे पहले अटकलें थी कि कॉंग्रेस नेता कनिया कुमार को ये सीट मिल सकती है कनिया कुमार ने 2019 में इसी सीट से CPI के टिकट पर चुनाव लड़ा था तब वो बीजेपी नेता गिरीराज सिंग से चुनाव हार गए थे इस बीज दिल्ली में आम आदमी पार्टी के प्रदर्शन के दोरान दिल्ली सरकार के कई मंत्री भी रासत में ले लिये गए प्रदर्शन कर रही दिल्ली की मंत्री आतिशी को पुलिस बस में भर कर ले गई और इस दोनान आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं ने उन्हें घेर लिया जैसे ही महिला पुलिस कर्वी आतिशी को हिरासत में लेने आई वहां मौझूद तमाम कारेकर्टाओं ने उनके चारों तरफ घेरा बना लिया उसके बाद तो आतिशी को वहां से ले जाने में पुलिस कर्वियों के पसीने छूट गए। सैकणों कारकरताओं के साथ प्रदशन कर रही आतिशी को पुलिस ने जैसे तैसे बस में बठा दिया। लेकिन इसके बाद भी उनकी नारे बाजी बंद नहीं हुई। वो उस बस की खिड़की से बाहर निकल कर नारे लगाती रही। पार्टी कारकरता धरने पर बैठ गए। पुलिस को जबरदस्ती उन्हें खीच कर वहां से हटाना पड़ा। ऐसा ही प्रदरशन वहां राउज एमिन्यू कोट के बाहर भी दिखाए दिया। कारकरताओं ने वहां लगी बैरिकेडिंग के सामने ही नारे बाजी शुरू कर दी। इसके बाद वहां पहुंची पुलिस ने कई कारकरताओं को हिरासत में ले लिया। कई जगहों पर कारकरता हाथों में मैं भी केजरिवाल के पोस्टर लेकर प्रदर्शन करते नजर आए। और इस दोरान आमान्वी पार्टी की महिला कारकरता भी सडकों पर उतराई। इडी की कारवाई के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे सैकड़ों कारकरताओं को संभालने के लिए भारी पुलिस पोर्स तैनात कर दी गई। और इस दोरान जब पुलिस कुछ महिला कारकरताओं को वहां से अटाने पहुंची तो वो सडक परी लेट गई। इसके बाद पुलिस उने उठा कर वहां से ले गई। इसे में पुलिस ने सकती दिखाते हुए सडक पर बैठे एक एक कारकरता को वहां से अटा दिया। इसर खानून के जानकारों के मताबिक एडी के समन्स पर पुष्टाज के लिए नहीं पहुंचना ही केजरिवाल की सबसे बड़ी मुसीबत बना। क्योंकि दिल्ली शराब गोटाला मामले में एडी ने उन्हें नो समन्स भेजे थे लेकिन वो एक भी समन्स पर पुष्टाज के लिए नहीं पहुंचे थे। क्योंकि नो में समन्स के तहट केजरिवाल को 21 मार्च को सुबह 11 बजे पेश होना था लेकिन वो हर बार की तरह इस बार भी पुष्टाज के लिए एडी आफिस नहीं पहुंचे थे। केजरिवाल को समन्स जारी किये गए थे। की बैठक में एडी के अधिकारियोंने केजरिवाल को गिरफतार करने का फैसला लिया था। और जारी किये गए समन्स पर पेश नहीं होना बताये गया। सूत्रों ने दावा किया कि इनी आरोपों को आधार बनाकर एडी के बड़े अधिकारियोंने पहले बैठक की और फिर पूरी तैयारी के साथ उन्हें गिरफतार करने का फैसला ले लिया था। सूत्रों से मिले जानकारी के मताबिक शुराब घुटाले के जाच के दौरान एडी को कई एहम सबूत मिले हैं। केजरीवाल को पूष्टाज के लिए नौ समन्स बेजे थे लेकिन इन 6 महीनों में केजरीवाल एक बार भी पूष्टाज के लिए एडी के आफिस नहीं पहुंचे थे। ये 21 दिसम्बर को बुला गया था लेकिन उस बार उन्होंने सरकार के कामकाज का हवाला देकर पेशोने समना कर दिया था। 22 दिसम्बर को एडी ने तीसरे समन्स भेज कर उन्हें 3 जनवरी को बुलाया लेकिन उस दोरान केजरीवाल ने विपश्टना पर जाने की बात कह दी थी। केजरीवाल ने 12 जनवरी को जारी किये गए चौते समन्स के लिए विधान सबाद चलने की दलीद दी थी। इसी तरह केजरीवाल ने एडी की तरफ से जारी किये गए छटे, सात्वे, आठवे और नौवे समन्स से बचने के लिए अलग-अलग वज़े बताई। लेकिन इसके बाद भी दिल्ली शराव गोटाला मामले में वो अपनी गिरफतारी नहीं टाल सके। और इन सब के बीच दिल्ली के मुक्यमंत्री अरविन केजरीवाल ने अपनी गिरफतारी के खिलाफ सुप्रीम कोट में दायर याचिका वापस ले ली। आम आदमी पार्टी के तरफ से ये बताया गया कि वो अपनी बाद सबसे पहले निचली अदालत में रखेंगे। इस पर सुप्रीम कोट ने भी आम आदमी पार्टी को याचिका वापस लेने की इजाज़त दे दी। जबकि केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ दायर याचिका के बाद एडी ने भी सुप्रीम कोट में कैवेट दाखिल कर दिया था। और वहां राहत ना मिलने पर आम आदमी पार्टी हाई कोट जाएगी। उसके बाद भी राहत नहीं मिलने की स्थिति में केजरिवाल सुप्रीम कोट का रुख कर सकेंगे। पताया गया की लीगल टीम की सला के बाद ही आम आदमी पार्टी ने सुप्रीम कोट से याचिका वापस लेने का फैसला लिया। कानून के जानकारों के मताबिक आम आदमी पार्टी को अगर सुप्रीम कोट से जटका लगता तो केजरिवाल की जमानत पर संकट आ जाता और उनके पास आगे जाने का कोई रास्ता ही नहीं बचता इसलिए सोच समझ कर सुप्रीम कोट को सबसे आखरी दाओं के रूप में र गायल हो गए इस फुल का निर्मान भारत माला प्रोजेक्ट के तहट किया जा रहा है इलाबाद हाई कोट की लखनव बेंच ने यूपी बोर्ड ऑफ मंदरसा एजुकेशन एक्ट को असम्मेधानिक परार दिया कोट ने इस एक्ट को धर्म निर्पेक्ष्टा के सिध्धा का खारिच कर दी कॉंग्रेस ने लगातार तीन वर्षों के लिए आयकर विभाग की टैक्स री एसेस्मेंट प्रोसीदिंग्स के खिलाफ याचिका दायर की ती इस बीच दिल्ली शराब घुटाला मामले में केजरिवाल की गिरफतारी के बाद विपक्षी कट बंधन एक स तता था गया इस मामले में आम आद्मी पार्टी के नेताओं के साथ कॉंग्रेस टी-मसी और शरत पवार गुटवाली एंसेपी के नेता चुनाव आयोग भी पहुंच गये और दूसरी ओर दिल्ली में यूथ कॉंग्रेस ने प्रदर्शन किया यूथ कॉंग्रेस के कारे करता सडकों पर उतराए उनके हाथों में पोस्टर और जंडे नजराए इन लोगों ने केजरीवाल की गिरफतारी के विरोध में नारे लगाए और एक पिंजरा लाए इस पिंजरे पर ED और CBI लिखा दिखा इसके जरीए इन लोगों ने अपना गुस्सा दिखाया प्रदर्शन के दौरान कई प्रदर्शन कारी बैरिकेट पर चड़ गए बहुत देर तक हंगामा चलता रहा इसके बाद पुलिस ने प्रदर्शन कारीयों को इरासत में लेना शुरू किया और बसों में भर कर इन लोगों को वहां से अटाया गया इससे पहले केजरीवाल की गिरफतारी के विरोध में आम आदमी पार्टी के नेताओं के साथ कॉंग्रेस, टी-म-सी और पवार गुटवाली एन-सी-पी के नेता चुनाव आयोग भी गए यानि इस मामले में विपक्षी, कटबंधन, केजरीवाल के साथ दिखा चुनाव आयोग पहुँचने वाले नेताओं में तो कॉंग्रेस के नेता भी शामिल थे जबकि इससे पहले कॉंग्रेस ही वो पार्टी थी जिसने दिल्ली के शराब घोटाले की शिकायत पुलिस से की थी 2022 में दिल्ली कॉंग्रेस के अध्यक शनिल चौतरी ने पुलिस कमिशनर को इससे जुड़ी एक चिठी लिखी थी उन्होंने चिठी में दिल्ली की शराब नीती पर सवाल उठाये थे और कॉंग्रेस की ओर से लिखी गई ये वही चिठी है 2022 में लिखी गई इस चिठी में दिल्ली की नई आपकारी नीती पर उंगली उठाये गई थी और आरोब लगाया था कि दिल्ली में नई शराब नीती के तहित कई कंपनीों को अवैध ठेके दिये गए। और आरोब लगाया था कि केजरिवाल भी इस गोट आले के इस्सेदार थे। कि कम से कम सौ करोड की रिश्वत ली गई थी यानि जिस कॉंग्रेस ने केजरिवाल की गिरफतारी पर इतना हल्ला मचाया पतरशन किया पिछले साल वही कॉंग्रेस केजरिवाल पर निशाना साध रही थी और उनकी चुपी अर्विंद केजरिवाल की कुरसी तक पहुंचेगी कॉंग्रेस के ये सुर पहले थे क्योंकि अब वो केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ है और इसलिए उसने सडकों पर प्रदर्शन किया लेकिन विपक्षी कटबंधन मनने से पहले आम आदमी पार्टी के नेताओं के तेवर अलग थे उन्होंने परिवारवाद के मुद्दे पर कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी समेच कई विपक्षी पार्टीओं को घेरा था आम आदमी पार्टी की नेता संजे सिंग ने तो एक रैली में विपक्षी पार्टीयों के एक एक नेता का नाम लेकर उन पर निशाना साधा था लेकिन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद विपक्षी गटबंधन जिस तरह से एक जूट हुआ उसके बाद संजे सिंग का वो बयान चर्चा में आ गया क्योंकि आज पूरा हिंदुस्तान चंद परिवारों के कबजे में है चंद परिवारों ने देश की राजनीती पर कबजा कर लिया है पूरफ से लेके पस्चिम तक उत्तर से लेके डक्षिन तक चंद परिवारों का देश की राजनीती पर कबजा है चले जाएए काश्मीर, सेख अब्दुल्ला, फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला, एक ही परिवार की पार्टी, चले जाएए महारास्त्रा, बाल ठाकरे, उधाउट ठाकरे, आदित ठाकरे, एक ही परिवार की पार्टी, सरत पवार, सुप्रिया सूले, अजीत पाटी। चले जाईए भिहार, लालू यादो, राबणी यादो, तेजस यादो, मीसा यादो, तेजस्वी यादो, एकी परिवार की पाटी। बिटवा राजिव, बिटवा संजे, बहु सोनिया, बिटवा राहुल, बिटिया प्रियंका, दामाद बाडरा, एक ही परिवार की पार्टी पार्टी काहां बताओ। बुठान मंत्री नरेंद्र मोदी को बुठान के सर्वोच नागरिक सम्मान को बुठान लेंद्र मोदी की बुठान यातरा के दोरान दोनों देशों ने पेट्रोलियं, उर्जा, खेल और स्वास्थ के क्षेत्र से जुड़े साथ समझोतों पर हस्ताक्षर किये इससे पहले पृधान मंत्री के भुटान पहुंचने पर उनका जोरदार स्वाकत किया गया इसके बाद पीम ने भुटान के पृधान मंत्री और भुटान नरेश से मुलाकात की इस भी चीडी और केंद्र सरकार के खिलाब आमादमी पार्डी के कारेकरताओं का गुस्सा हर्याना के कुरुक्षेतर में भी फूठा सड़कों पर प्रदर्शन के लिए उत्रे कारेकरताओं को जब पुलिस वालों ने रोका तो वो उनसे उलच पड़े और सड़क पर लगे बैरिकेड को तोड़ने की कोशिश करते दिखे पुलिस के बैरिकेड पर चड़ा एक कारेकरता वहां मौझूद पेड की टहनी से लटक गया और अपने पैरों से बैरिकेडिंग पर धक्के मारने शुरू कर दिये उस पुलिस के बैरिकेड पर दस से ज़्यादा बार धक्के मारे हानकि इस दौरान बैरिकेड के दूसरी तरफ मौझूद पुलिस वालों ने बैरिकेड को गिरने से रोके रखा आम आदमी पार्टी के कुछ दूसरे कारेकर्ता भी बैरिकेड पर चड़े हुँए दिखाई दिये प्लान बी तयार कर लिया था आतिशी दिल्ली की सरकार चलाएंगी अगर जरूरत पढ़ेगी तो आरविन केजरी वाल जी जेल से सरकार चलाएंगे अनमी पार्टी इस परिस्तिती के लिए पहले से तयारी कर रही थी क्योंकि काफी लंबे वक्त से शराब गोटाला मामले में मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल पर गिरफतारी की तलवार लटक रही थी। मतलब ये कि भले ही आम आदमी पार्टी ने जेल से सरकार चलाने की तयारी की हो लेकिन इसकी इजासत शायद ही उसे जेल प्रशासन से मिले सूतरों के मुदाबिक दिल्ली की तिहार जेल के मैनुवल में किसे भी मुख्यमंत्री के जेल से सरकार चलाने का प्रावधान नहीं है जेल मैनुवल एक रूल बुक होती है जिसमें जेल में बंद कैदियों के लिए नियम कायदे लिखे होते हैं जेल प्रशासन इसी के हिसाब से काम करता है। जेल मैनुवल के मुताबिक जेल में बंद पैदी को हफते में दो बार उसके रिष्टदारों और परिजनों से मुलकात कराये जाती है। आरोपी को दस लोगों के नाम देने होते हैं और वो लोग ही जेल में फोन करके मिलने की तारीख और समय मांग सकते हैं। एक बार मुलाकात में सिर्फ तीन लोग ही जेल में आरोपी से मिल सकते हैं। मतलब ये कि अगर अर्वीन केजरीवाल जेल से सरकार चलाते हैं तो इसमें उन्हें कई तरह की दिख्ततें सामने आ सकती है। क्यूंकि नियरों के मुताबिक जेल से सरकारी फाईले साइन नहीं करायी जा सकती। और अगर फाइलों पर साइन कराना भी हो तो जेल सुप्रेटेंडेंट से लिखित इजाजत लेनी होगी। एक राज्य के मुख्यमंत्री के कंधों पर कई तरह की जिम्मेदारिया होती है। कैबिनेट की बैठक के अलावा मुख्यमंत्री को दिन भर अफसरों के साथ बैठकें करनी पड़ती हैं और जेल में रहते हुए ये सारी चीजें संभव नहीं हैं। ये कि इससे माफिया राज खत्म होगा और दूसरा ये कि इससे सरकारी खजाना बढ़ेगा। और इससे दिल्ली सरकार का खजाना तो बढ़ा लेकिन इस नई नीती का जमकर विरोध भी होने लगा था। और बाद में उपराज जपाल ने भी उनकी और कैबिनेट की मनजूरी के बिना शराब नीती में बदलाब करने का आरोप लगा दिया था। 22 जुलाई 2022 को दिल्ली के उपराज जपाल ने मुख्य सचित की रिपोर्ट के आधार पर मामले की जांच सीबियाई से कराने की सिपारिश कर दी थी। और उसी दोरान विवाद बढ़ता देख दिल्ली सरकार ने 28 जुलाई 2022 को नई शराब नीतीर रद्द कर दी थी। इसके बीचे दलील ये दी गई थी कि खुदरा और थोक कारोबारियों के शराब के धंदे से हटने की वज़े से ऐसा किया गया। बाद में 17 अगस 2022 को CBI ने मनीश शिसोदिया, तीन रिटायर्ट सरकारी अफसर, नौ शराब करोबारी और दो कंपनियों के खिलाब केस दर्च कर लिया था। इन पर भष्टाचार से जुड़ी धाराओं के तहित केस दर्च किये गए थी। और इसके बाद सिसोदिया ने दावा किया था कि CBI को कुछ नहीं मिला। और एक तरफा फैसले लिये थे। उनके फैसलों की वज़े से सरकारी खजाने को भारी नुकसान पहुंचा और शराब कारोबारियों को फायदा हुआ। इस लिस्ट में तमिलनाड के लिए 14 प्रत्याशियों के नाम और पुदुच्चरी सीट के उम्मीदवार का नाम शामिल है। एक रोज पहले बीजेपी ने तमिलनाड के 9 उम्मीदवारों के नामों का एलान किया था। इमसी ने चुनाव आयोग से पश्चे मंगाल के राजपाल सीवी आनन बोस के खिलाफ शिकायत की। इमसी ने राजपाल पर चुनावी प्रक्रिया में दखल देने का आरोप लगाया। कुछ दिन पहले वहां के राजपाल ने लोगसभा चुनाव से जुड़े किसी भी मुद्धे पर लोगों से जुड़ने के लिए पोर्टल लोग सभा लॉंच किया था। इस पर टीमसी ने आपत्ती जताई। इधर दिल्ली शराब घोटाला मामले में अर्विन केजरिवाल समेथ 16 लोग गिरफतार किये जा चुके है। साथ बजे एडी की एक टीम मुख्य मंत्री अर्विन केजरिवाल के घर पहुंची थी। कारोबारी अभिशेक, बोहिन पल्ली और समीर महिंद्रू की गिरफतारी हुई थी। लेकिन दिल्ली के शराब घोटाला मामले में सबसे जाधा गिरफतारियान 2023 में हुई। उस साल जांच एजिंसियों ने शराब कारोबारी गौताम मलोतरा, रागव मंगुटा और दिनेश अरोडा समेथ कई लोगों को गिरफतार किया था। लेकिन 2023 में सबसे बड़ी गिरफतारी मनीश इसोदिया के रूप में हुई थी। तब वो दिल्ली के उपमुखे मंतुरी थी। लेकिन 26 फरवरी 2023 को गिरफतारी के बाद उन्हें पद से इस्तीफा देना पड़ा था। उनके बाद 4 अक्टूबर 2023 को आम आदमी पार्टी के वरिष्ट नेता और राजेसवा सांसत संजे सिंग को भी गिरफतार कर लिया गया था। इसी वज़े से आम आदमी पार्टी को बड़ा जटका लगा था। सुत्रों ने दावा किया कि शराब कारोबारी दिनेश अरोडा, संजे सिंग, मनीश सोदिया और विज़े नायर के बेहत करीबी हैं। जानकारी के मताबिक बाद में दिनेश अरोडा, सरकारी, गवाह बन गए और पूश्टाच में उन्होंने आम आदमी पार्टी के नेताओं के नाम उगल दिये थे। इस बीच हिमाचर प्रदेश के तीन विधायकों ने स्तीफा दे दिया। इमाचर प्रदेश में पिछले महीने हुए राजेसवा चुनाम में बीजेपी के प्रत्याशी को वोट देने वाले तीन निर्दलिये विधायकों ने स्तीफा दे दिया। खबरे की ये तीनों बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। जम्मु कश्मीर के पूर मुख्यमंत्री गुलाम नभी आजाद की पार्टी डीपी एपी को चुनाव आयोग ने बाल्टी चिन आवंटित किया। गुलाम नभी आजाद ने कॉंग्रेस चोड़ने के बाद पिछले साल ये पार्टी बनाई थी। उनकी पार्टी डीपी एपी ने जम्मु कश्मीर की सभी पांच लोगसबा सीटों पर चुनाव लड़ने का आईलान किया है। उत्रपदेश के बदाईउं हत्या कांड में शामिल जावेद नाम के दूसरे आरोपी को 14 दिन की नियाए खिरासत में जेल भेज दिया गया। जावेद पर आरोप है कि उसने हत्या में शामिल साजित की मदद की थी। आरोप है कि मंगलवार को साजित ने दो बच्चों की धारदार हत्यार से गला रेट कर हत्या कर दी थी। इसके एक दिन बाद पुलिस ने आरोपी साजित को मुटभेड में मार गिराने का दावा किया था। इदर राजेसार की राजधानी जैपूर में भी आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं का गुस्सा फूट पड़ा उन्होंने अर्विन केजरिवाल के खलाफ हुई कारवाई का जमकर विरोथ किया और जबरन जैपूर के बीजेपी दफ्तर में गुसने की कोशिश की। लेकिन वहाँ पुलिस कर्वी उनके सामने किसी चट्टान की तरह खड़े हो गए और आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं को बीजेपी दफ्तर में गुसने से रोक दिया। तब ही वहाँ बैरिकेड के पास ही उन्होंने नारे बाजी शुरू कर दिया। इस दोरान प्रदर्शन कर रहे कारेकरता अपने हाथों में पोस्टर लेकर लेकर लहराते नजर आए और कुछ कारेकरता तो बैरिकेड हटा कर सड़क के दूसरी तरफ आ गए। लेकिन पुलिस के जवानों ने सकती दिखाई और उन्हें खदेड दिया। इस बीच कुछ कारेकरता उनसे भिड़ गए तब ही पुलिस के जवानों ने डंडे बरसाने शुरू कर दिया। इसके बाद तो सड़क पर एके कारेकरता को पुलिस कर्मी दोडा दोडा का डंडे मारते दिखाई दिये। पुलिस की कारवाई का विरोध करते हुए उस बस के अंदर भी नारे लगाए। यही वज़र है कि सीम की कुरसी पर रहते हुए गिरफतार किये जाने वाले वो देश के पहले मुख्यमंत्री बन गया। के बाद बिहार के मुख्यमंत्री का पद छोड़ दिया था क्योंकि CBI ने चारा घोटाले के एक मामले में उनके खलाफ वारंट जारी कर दिया था। मुख्यमंत्री की कुरसी पर अपनी पत्नी राबडी देवी को बैठा गिया था। हेमन सुरेन और लालू प्रिसाद यादव के अलावा तमिलनाड में जे जैलालिता, करनाटक में बीए सेडियोरप्पा और मध्यप्रदेश में उमा भारती को भी गिरफ्तारी से पहले मुख्यमंत्री का पद छोड़ना पड़ा था। इधर जेल में बंद यूट्यूबर अलविश यादव को कोर्ट से राहत मिल गई। पार्टी के कुछ बड़े नेताओं पर गंभीर आरोब भी लगाए। कॉंग्रिस ने उन्हें एमदाबाद पूर्व सीट से टिकेट दिया था लेकिन बाद में उन्होंने चुनाव लड़ने से इंकार कर दिया था। और उन कैमरों के जरीए कंट्रोल रूम 2400 गंटे लॉक अप की निगरानी करता है। और इस दोरान केजरिवाल भी कैमरे की निगरानी में रहे। इसके साथ ही आसफास सुरक्षा कर्मी भी तैनात रहे। इडी दफ्तर की तीन मंजिला एमारत में दो लॉक अप हैं और दोनों ही लॉक अप ग्राउंड फ्लोर पर बने हैं। नियमों के मुताबिक एडी की गिरफ्त में आये किसी भी आरोपी को अपील के बाद दवाईयां और जरूरत का सामान दिया जा सकता है। लेकिन सुत्रों ने दावा किया कि केजरिवाल लॉक अप में ठीक से सो नहीं पाए और सुबह जल्दी उड़ गए। इसके बाद उन्हें लॉक अप के अंदर ही नाच्टा दिया गया और उन्होंने अपनी रूटीन की दवाईयां ली। और अरविन केजरिवाल से पूश्टाच के लिए एडी ने पांच सदस्यों की टीम बना दी। बताया गया कि अडिशनल डिरेक्टर की देखरेक में इस टीम का गठन किया गया। जिसमें एडी के अधिकारियों के अलावा दो असिस्टेंट डिरेक्टरों को भी शामिल किया गया। जो कैमरे के सामने बिठा कर केजरिवाल से कड़ी पूश्टाच करेंगे। और पूश्टाच के दोरान सिर्फ वीडियो रिकॉर्डिंग ही नहीं बलकि लिखित बयान भी दर्ज किये जाएंगे। यानि केजरिवाल से किये जाने वाले एक-एक सवाल और उनके दिये गए जवाब विस्तार से लिखे जाएंगे। सुत्रों के मताबिक एडी की स्पेशल टीम अर्विन केजरिवाल और के कविता को आमने सामने बठा कर पूश्टाच करेगी। कुछ दिनों पहले ही एडी ने बीरेस नेता के कविता को गिरफतार किया था। उन पर भी शराब घुटाले में शामिल होने का आरोप है। कि एडी के दोनों ही वरिष्ट अधिकारी शराब घुटाला मामले की जाच कर रहे थे। और उन दस्तावेजों में उन दोनों अधिकारीयों के बारे में जानकारी लिखी होने का दावा किया गया। यादव की एक नहीं बलकि दो बेटियां चुनाव लड़ेंगी ये तैय हो गया कि लालू यादव की बेटी मीसा भारती बिहार के पाटली पुर्तल से चुनाव लड़ेंगी और रोहिनी आचारे बिहार की सारण सीट से मैदान में उतरेंगी ये दोनों वो सीटे हैं जहां स मीसा भारती और रोहिनी आचारे दोनों चुनाव लड़ सकती हैं इसके कुछ दिन बाद ये पक्का हो गया और खबर आ गई कि मीसा भारती बिहार के पाटली पुत्र से चुनाव लड़ेंगी और रोहिनी आचारे बिहार 기 сारण सीट से ताल ठोकेंगी अपने पिता को कि के राम कृपाल यादव के हाथों ही मात मिली थी इसके बाद RJD की ओर से उन्हें राज्यसभा भेज दिया गया था और मिसा भारती के राज्यसभा का कारेकाल करीब चार साल बचा हुआ लेकिन इसी बीच खबर आ गए कि मिसा भारती एक बार फिर पार्टली पुत्र से चुनाव लड़ेंगी मिसा भारती लालुयादव की सबसे बड़ी बेटी है उनके जन्द के समय लालुयादव जेल में थे और इसलिए लालुयादव ने अपनी सबसे बड़ी बेटी का नाम मीसा भारती रखा था क्योंकि देश में आपातकाल के समय लालुयादव को मीसा यानि मेंटिनेंस अफ इंटर्नल सिक्योरिटी एक्ट के तहद गिरफतार किया गया था ये वो कानून था जिसके तहद 1975 से 1977 के बीच आंदोलन कारियों को गिरफतार किया गया था और लालुयादव भी इसी कानून के तहट जेल में बन थे और उसी दोरान उनकी बड़ी बेटी का जन्म हुआ था लालुयादव ने अपनी किताब में भी इससे जुड़ी पूरी कहानी लिखी थी और बताया था कि जेपी ने सुझाव दिया था कि वो अपनी बेटी का नाम मीशा कानून के नाम पर रख दें इसके बाद लालुयादव ने अपनी बड़ी बेटी का नाम मीशा भारती रख दिया था और इसके सालों बाद जब मीशा भारती अपने बेटे को लेकर संसद पहुची थी तो एक बार फिर इस बात की चर्चा हुई थी। उस वक्त पर लोगों ने सुझाव दिया था कि मीसा भारती भी अपने बेटे का नाम उसी तरह रखें जैसे उनका नाम रखा गया था। यानि जिन परिस्थितियों में लालुयादव की बेटी का नाम रखा गया था उसकी चर्चा सालों तक होती रही। वैसे नाम के अलावा मीसा भारती अपनी MBBS की डिगरी की वज़े से भी खूब चर्चा में थी। नहीं मीसा भारती की मेडिकल प्राक्टिस नहीं करने पर भी सवाल उठे थे। यानी मीसा भारती का नाम और डिगरी दोनों चर्चा में रह चुके हैं। और उनकी सियासत में एंट्री के बाद उन पर भष्टा चार के आरोब भी लगे। मीसा भारती और उनके पती शेलेश कुमार के खिलाव हजारों करोड की हिरा फेरी के मामले की जांच चल रही है। इडी इस मामले में उनसे कई बार पूश्टाच कर चुकी है। और इनी मामलों की जांच के बीच आरजेडी ने मीसा भारती को बिहार की पाटली पुत्र सीट से टिकेट देने का फैसला किया। बिहार की पाटली पुत्र सीट 2008 में बनी थी। और इससे पहले पटना में केवल एक लोगसबा क्शेत्र था लेकिन 2008 में परिसीमन हुआ और इसके बाद दो लोगसबा सीटे मन महीं। पहली पाटली पुत्र और दूसरी पटना साहिब। रिकॉर्ड है कि पाटली पुत्र में अब तक हुए तीनों लोगसबा चुनावों में एंडिये को ही जीत मिली है। और 2014 और 2015 में मीसा भारती को एंडिये के राम कृपाल यादव ने मात भी थी। लेकिन मीसा भारती एक बार फिर पाटली पुत्र से चुनाव लड़ने जा रही है। और उनके अलाबा लालु यादव की दूसरी बेटी रोहिनी आचार बिहार की सारण लोगसबाशीट से चुनाव लड़ने है। इसके संकेत आरजडी की मलसी और लालु यादव के परिवार के परीबी कहे जाने वाले सुनील कुमार सिंग ने कुछ दिन पहले ही दे दिये थे। और अब उन खबरों पर महर लग चुकी है क्योंकि लालु प्रसाद यादव की एक और बेटी की सियासत पे एंट्री होने जा रही है। तीन मार्च को पटना में आरजेडी की जन विश्वास रैली में ही मिल गए थे। क्योंकि उस रैली में रोहिनी आचारे मंच पर नजर आई थी। वो रैली में शामिल हुए विपक्ष के निताओं से मिलती दिखी थी। ये पहला मौका था जब रोहिनी आचारे सियासी मंच पर लालू प्रसाद यादव के साथ दिखी थी। और इस रैली के कुछी दिन बाद खबर उड़ी थी कि रोहिनी आचारे का सियासी सफर शुरू होने वाला है। रोहिनी आचारे का नाम तब खूब चर्चा में आया था जब उन्होंने लालू प्रसाद यादव को अपनी एक किड्नी दी थी। और इसके बाद लालू प्रसाद यादव की सेहत में सुधार हुआ था। इस तर्रार छवी भी सामने आ गई थी क्योंकि अपनी पोस्ट में वो नितीश कुमार पर खूब भड़की थी। तेज प्रताब और तेजस्वी ने विधान सबा चुनाव लड़ा है जबकि लालू प्रसाद यादव, राबडी देवी और मीसा भारती लोग सबा चुनाव लड़ चुके। और रोहिनी आचारे की सियासी पारी का आगाज भी लोग सबा चुनाव से ही होने वाला है। इसका मुख्याला बना दिया गया। इससे में सारण जिले को बिहार के सिवान और उत्तरप्रदेश के बलिया जिले से अलग करती है। लेकिन कहते हैं कि भले ही नदिया यहां त्रिकोण मनाएं लेकिन सारण में चुनावी संग्राम के दौरान कभी भी सियासी त्रिकोण नहीं मना। क्योंकि सारण में ज्यादतर बार ऐसा हुआ कि दो अमीदवारों के बीच ही कांटे की टक्तर हुई। लालू यादव की एंट्री से पहले इस सीट को कॉंग्रेस का गढ़ कहा जाता था। कॉंग्रेस के राम शेकर सिंग तो लगातार चार बार सारण से चुनाव जीते थे लेकिन 1977 में लालू प्रसाद यादव ने इस सीट से बंपर जीत हासिल की थी। और अबके सारण और तबके छपरा से जीत कर सुर्कियों में आ गए थे। जेपी आंदोलन को इस जीत की बड़ी वज़ा माना गया था। लड़े थे और पाटली पुत्र में वो चुनाव हार गय थे लेकिन सारण में उनकी जीत हुई थी। इसके बाद चंद्रका राय ने आर जेडी छोड़ दी थी और जेडी उमें शामिल हो गय थे। 2014 और 2019 के लावा वो 1996 और 1999 में भी सारण से चुनाव जीत चुके हैं। और बिहार में NDA में सीट चेरिंग के बाद ये फैसला हुआ कि 2024 के लोगसबा चुनाव में भी सारण सीट बीजेपी के पास ही रहीगी। यानि एक बार फिर सारण में RJD और BJP का आमना सामना होगा। और इस बार तो रोहिनी आचारे सारण से चुनाव लड़ेंगे। और वो लालू प्रसाद यादव के परिवार की तीसरी सदस्य होंगी जो सारण में अपनी किस्मत आजमाने वाली हैं। इस बीज बिहार के उपमुखे मंतरी समराद चौधरी ने लालू यादव की बेटी पर निशाना साधा। पूर्व मंतरी और बीजेटी के बड़े नेता दामुद राउत का निधन हो गया। उन्हें दिल का दौरा पढ़ने पर हाली में भूबनेश्वर के एक अस्पिताल में भट्ती कराया था। पिहार के आरा से एक ऐसा वीडियो सामने आया जिसे देखकर लोग खौफ से बर गए वहाँ चलती ट्रेन में चड़ने की कोशिश करना एक आदमी के लिए खतरनाक साबित हो गया। लेकिन वो उस ट्रेन में चड़ने की कोशिश कर रहा था। उस ट्रेन में चड़ने की कोशिश करी रहा था कि उसका पैर लड़ खड़ा गया और वो उस ट्रेन में चड़ने की बजाए फिसलते होए नीचे आ गया। इधर केंद्र सरकार ने करिबियाय देश हेती में फसे भारतियों को रिखिए नागरिकों को निकालने के लिए केंद्र सरकार ने ऑपरेशन इंद्रावति शुरू कर दिया। इस operation के तहट हेती से भारतिय नागरिकों को करिबियाई देश डॉमिनिकन रिपब्लिक पहुंचाय जाएगा फिर वहां से उन्हें भारत लाय जाएगा हेती में पिछले 23 दिनों से जारी हिंसा में कई लोगों की मौत हो चुकी है इलाबाद हाई कोट ने फरार चल रहे यूपी के पूर्व मंत्री अमर मनी त्रिपाटी की आचिका खारिच कर दी उन्होंने संपत्तियां कुर्क करने के निचली अदालत के फैसले को हाई कोट में चुनौती दी थी बस्ती जिले में 2001 में कारोबारी के बेटे के अपरण के मामले में अमर मनी त्रिपाटी के खिलाफ निचली अदालत ने ये फैसला सुनाया था बहार की मुझफ़फर पुरकोट से 28 साल फुराने मामले में बहुबली नेता और पूर्वसानसद आननध मोहन को बड़ी राहत मिली जेल में बंद सजायाफता कैदी के साथ मारपीट के मामले में पूर्वसानसद आननध मोहन को कोटने बरी कर दिया इस बीज महाराश की सांगली सीट पर महाविकास अगाडी में तनाव बढ़ने की खबर आई क्यूंकि इस सीट से उद्धव ठाकरे अपने प्रत्याशी का एलान कर चुके हैं गटबंदन में उनकी साथी कॉंग्रेस भी सांगली से चुनाव लड़ना चाहती है एक दिन पहले ही खबर आई थी कि सांगली सीट पर महाविकास अगाडी में पेच फसा हुआ है और इसके अगले ही दिन खबर आई कि इस सीट के लिए उद्धव ठाकरे की पार्टी और कॉंग्रेस में ठन गई और नौबत या गई कि कॉंग्रेस ने सांगली के मिरज में होने वाली उद्धव ठाकरे की सभा का बहिश्कार कर दिया सुत्रों ने बताया कि उद्धव ठाकरे की ओर से कॉंग्रेस को इस सभा में शामिल होने का न्योता दिया था लेकिन कॉंग्रेस ने उनका न्योता ठुकरा दिया, खबरे की कॉंग्रेस ने पैसला सांगली लोगसबा सीट की बज़से ही लिया, क्योंकि उधव गुटकी शिवसेना ने सांगली लोगसबा सीट से चंद्रहार पार्टिल को उम्मीदवार बनाने के संकेत दिये थे, और इसी बात पर कॉंग्रेस भढ़ गए, क्योंकि कॉंग्रेस भी सांगली से चुनाव लगना चाती है, खबरे की कॉंग्रेस ने उधव गुटकी शिवसेना से दो टुक बोल दिया था कि सांगली सीट उसकी है, और महराश्ट के सांगली से कॉंग्रेस का ही उमीदवार खड और महाराष्ट में होने वाली कुष्टी की प्रतियोगिता महाराष्ट केसरी जीच चुके हैं। इस सीट से पूर्व मुख्यमंत्री वसंदादा पाठिल के बोते विशाल पाठिल को चुनाव लड़वाना चाती है। और महाराष्ट के पूर्व मुख्यमंत्री वसंदादा पाठिल की जनब भूमी और कर्म भूमी है। माना जा रहा है कि इसी वज़े से कॉंग्रेस वसंदादा पाठिल के पोते विशाल पाठिल को सांगली से चुनाव लड़वाना चाती है। क्योंकि सांगली वसंदादा पाठिल की कर्म भूमी मानी जाती है। लेकिन वसंदादा पाठिल के साथ 1978 में शरत पवार ने कुछ वैसाई किया था जैसा पिछले साल दिसंबर में अजीत पवार ने शरत पवार के साथ किया था। को वसंदादा पाठिल की ही याद दिलाई थी। क्योंकि आरोप लगा था कि शरत पवार ने वसंदादा पाठिल को धोका दिया था और पार्टी के 40 विधायक तोड़ लिये थे। दूसरे का कॉंग्रेस यू, कॉंग्रेस उर्स, कॉंग्रेस उर्स तब शरत पवार ने इंदरा गांधी का साथ छोड़ दिया था। और देवराज अर्सवाली कॉंग्रेस यू का इस्सा बन गये थे। इसके बाद 1978 में हुए महराष्ट विधान सबा चुनाव दोनों कॉंग्रेस अलग-अलग लड़ी थी। और इसका फायदा उस समय की जनता पार्टी को हुआ था जब वो 288 में से 99 सीच जीतकार सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उगरी थी। लेकिन वो बहुमत से पीछे थी। इसके बाद कॉंग्रेस के दोनों गुटों कॉंग्रेस आई और कॉंग्रेस यू ने मिलकर सरकार बनाई थी। और वसंदादा पार्टिल मुख्यमंत्री बने थी। लेकिन करीब ताड़े 4 महीने बाद ही उनकी सरकार गिर गई थी। लेकिन कॉंग्रेस के बुरे दिनों में भी उसे जीत मिली थी। और आपात काल के बाद हुए चुनाव में कॉंग्रेस ने सांगली में चुनाव जीत लिया था। और साल 1962 से साल 2009 तक महराष्ट की सांगली सीट पर कॉंग्रेस का कबजा बना रहा। यानि कॉंग्रेस ने सांगली में एक दो बार नहीं बलकि पंदरह बार जीत हासिल की। कॉंग्रेस के प्रकाश बाबू वसंदादा पाटिल तो पांच बार वहां से चुनाव जीते। दक्षण में और इसकी सीमा सातारा, सोलापूर, कोलापूर और रतनागरी जैसे जिलों से लगती है। करनाटक के बीजापूर से भी लगती है। पूरे देश में सांगली को हलदी के उत्पादन के लिए जाना जाता है। साल 1967 से पहले इस इलाके को मिरज कहते थे लेकिन 1967 के बाद जिले का नाम सांगली हो गया था और 1957 में सांगली में पहली बार चुना हुआ था और 2009 तफ कॉंग्रेस ने लगातार इस सीट पर जीत हासल की थी लेकिन उद्धव गुट की शिवसेना ये सीट नहीं छोड़ना चाहती और इसी लिए कृष्णा नदी के किनारे बसे सांगली के लिए महाविकास आगारी में सियासी संग्राम चड़ गया इस बीच भारतिय बैडमिंटन खिलाडी पीवी सिंदू स्विस ओपन के दूसरे दौर में जापान की खिलाडी से 21-16, 19-21 और 16-21 से हरकट टॉर्नमेंट से बाहर हो गई जबकि केश रिकांट ने मलेशिया के खिलाडी को 21-16 और 21-15 से हराकर कौटर फाइनल में जगा बना ली राजिस्तान रॉयल्स के गेंदबार्स आडम जैंपा ने निजी कारणों से IPL के इस सीजन से अपना नाम वापस ले लिया उनकी जगा टीम में गेंदबार्स तनुष कोटियान को शामिल किया गया कोटियान मुंबई रंजी टीम से खेलते हैं और उन्होंने रंजी टोफी के इस सीजन में 10 मैचों में 29 विकेट लिये थे बारदिये शेर बाजार में लगातार तीसरे दिन तेजी रही इस दोरान आईटी को छोड़ कर दूसरे सभी सेक्टरों में खरीदारी देखने को मिली सबसे ज़्यादा तेजी मेटल, आटो, एफमसीजी, रियल्टी और कैपिटल गूड सेक्टर के शेरों में रही इसकी वज़े से बंबे सॉक एक्सचेंज का सेंसिक्स 190 अंक चड़कर 72,831 पर बंद हुआ तो निफ्ती 84 अंकों की तेजी के साथ 22,096 के सतर पर पहुँच गया उतर रूस की फौज ने यूकरेन में नीपरो नदी पर बने उसके सबसे बड़े बांध पर जोरदार हमला कर दिया पश्चिमी मीडिया के मताबिक महां मिसाइल और ड्रोन हमले किये गए दावा किया गया कि रूस के इस भीशन हमले ने यूकरेन में हजारों लोगों की जिंदगी मुश्किल में डाल दी क्योंकि पुतिन के फौज ने यूकरेन में नदी पर बने उसके सबसे बड़े बांध पर कहर बरपा दिया पश्चिमी मीडिया के मताबिक वहां खतरनाक मिसाइलों के साथ-साथ आत्म घाती ड्रोन भी गिराए गए तस्वीरों में दिखा कि रूसी हमले के बाद नीपरो नदी पर बने उस बांध पर भीशन आग लग गए दमकल कर्मी उस आग को बुझाने के लिए वहां पानी की बोचार करते दिखाए थी यूकरेन के जिस बांध पर हमला किया गया वो उसके दक्षणी इससे में मौझूद जापुरिज्या शहर में नीपरो नदी पर बने इस बांध के साथ एक पावर प्लांट भी बना हुआ है जिसके जरीए बड़े पहमाने पर बिजली का उत्पादन किया जाता है और आसपास के खरीब एक दरजन इलाकों में बिजली की सप्लाई उस प्लांट से ही होती आई है लेकिन पश्चिमी मीडिया के मताबिक रूस के हमले में उस बांध के साथ-साथ पावर प्लांट को भी भारी नुकसान पहुँचा जिसकी वज़े से आसपास के कई इलाके अंधेरे में डूप गए हालनकि रूस ने सिर्फ जापुरिज्या ही नहीं बलकि युकरेन के कई शहरों में एक साथ तबाही मचा दी पश्चिमी मीडिया के मताबिक वहाँ 24 घंटों में करीब 90 मिसाइले और 60 से ज्यादा ड्रोन हमले किये गए जिन में तीन लोगों की मौत हो गई और कई लोग खायल हो गए केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद दिल्ली और पंजाब समयत कई जगों पर आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं ने बवार शुरू कर दिया केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ पंजाब के मौहाली में आम आद्मी पार्टी के कारेकर्टाओं का गुस्सा पूप पड़ा हजारों की संख्या में आम आदमी पार्टी कारेकर्टा सडकों पर एकठा हुए और केंद सरकार के खिलाफ जोरदार प्रदर्शन किया लेकिन आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं पर पुलिस ने वाटर कैनन की मदद से पानी की बोचार कर दी पानी की तेश गोचार होते ही वहाँ अफरा तफरी मच गई। प्रदर्शनकारी थोड़ी देर के लिए सड़क पर पीछे की तरफ भागे लेकिन वाटर कैनन बंध होते ही वो फिर से पुलिस की बैरिकेडिंग के पास जमा होकर हंगामा और नारेबाजी करते दिखाई दिय आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं को रोकने के लिए पुलिस ने मोहाली से चन्डी गड़ की तरफ जाने वाली सड़क पर बैरिकेडिंग लगा रखी थी पुलिस की बैरिकेडिंग को तोड़ने की कोशिश की और लोहे की बैरिकेडिंग को पार करके दूसरी तरफ कूद गए बैरिकेडिंग के दूसरी तरफ मौझूद दूसरे प्रदर्शनकारी भी वहां से कूद कर पुलिस वालों की तरफ आने की कोशिश करते दिखाई दिए। पुलिस ने सभी प्रदर्शन कारियों को हाईवे पर ही रोक दिया। सड़क पर लगी लोहे की बैरिकेडिंग के एक तरफ भारी संक्या में पुलिस वाले मोर्चा सम्हाले दिखाई दिए। तो दूसरी तरफ सैकडों की संक्या में आमान्मी पार्टी के कारेकरता एकठा हुए नजर आए। आमान्मी पार्टी के कारेकरता काफी देर तक बैरिकेडिंग तोड़ कर बीजेपी दफ्तर की तरफ जाने की कोशिश करते दिखे। हालिके पुलिस ने हंगामा करने वाले कई प्रदरशन कारियों को हिरासत में ले लिया और उन्हें बसों में बैठाकर प्रदरशन वाली जगह से दूर भेज दिया। आदाम आदमी पार्टी का घुस्सा फूट पड़ा। सुत्रों के मताबिख रिमान के मुद्दे पर दिल्ली की राउजेवनियों कोट में दोनों फक्तों के बीच जूरदार बहस हुई एडी के वकील ने केजरिवाल को घोटाले का किंग पिन बताया। जबकि अर्विन केजरिवाल के वकीलों ने एक राजजिक के मुख्यमंत्री की गिरफतारी को सरकारी एजिंसियों के दुरुप्योग की मिसाल कराड़ दिया। कोट के गलियारे से गुजरते हुए केजरिवाल का एक वीडियो सामने आया जिसमें 10 से 12 एडी अधिकारी उन्हें कोट रूम की तरफ ले जाते नजर आये। आम आदमी पार्टी ने भी सोशल मीडिया पर एक वीडियो जारी किया जिसमें कोट में दाखिल होते हुए अर्विन केजरिवाल ये कहते सुनाए दिये कि वो चाहे जेल में रहें या बाहर देश के लिए काम करते रहें। इसके बाद राव जेविन्यों कोट में अर्विन केजरिवाल और एडी के वकीलों के बीच जबरदस्त बहस शुरू हुए। इसके साथ ही इडी ने दावा किया कि इस केस से जोड़े कई इलेक्ट्रोनिक सबूत पहले ही मिटा दिये गये थे। कैश ट्रांसफर भी किया गया। जबकि कोट में अर्विन केजरिवाल की तरफ से का गया कि इस पूरे मामले से अर्विन केजरिवाल का कोई लेना देना ही नहीं है। कि मुख्यमंत्री की गिरफतारी गयर कानूनी तरीके से की गई। क्योंकि आरोबे की शराब घुटाले के आर्विन केजरिवाल नहीं दिल्ली की शराब नीती में बदलाव करके करोणों के घुटाले की नीव रखी। इसी वज़े से ईडी ने केजरिवाल को इस शराब घुटाले का किंग पिन माना। किंग पिन यानी सबसे एहमाद भी। मतलब ईडी ने ये दावा किया कि ये पूरी साजिश अर्विन केजरिवाल के इशारे पर ही रची गई। और इसके जरीए करोणों की रखम का गबन हुआ। इडी ने दावा किया कि इस पूरे खेल में मनीश्ट सोधिया और संजे सिंग भी बराबरी के हिस्सेदार थे। आला कि इडी के मताबिक इस घोटाले में अर्विन केजरिवाल ने सीधे सीधे इस्सा नहीं लिया बलकि इसके लिए उनके राइट हैंड माने जाने वाले विजे नायर को काम पर लगाया गया था। और इडी के जांच में ये आरोफ लगाया गया कि दिल्ली की नई शराब मीती के जरीए करोडों के घोटाले की फटकता अर्विन केजरिवाल के घर पर ही लिखी गई थी। ED के मताबिक दिल्ली के CM हाउस में हुई उस बैठक में अर्विन केजरिवाल के अलावा मनीश सिसोधिया भी मौजूद थे और इसी बैठक में ये तैह हुआ था कि शराब नीथी में प्रॉफिट का जो मार्जिन 6 प्रतिशत है उसे बढ़ा कर 12 प्रतिशत मतलब दुगना कर दिया जाए और ED के मताबिक खुद ये बात मनीश सिसोधिया के सचीप सी अर्विन ने पूस्ताज के दोरान बताई थी अर्विन केजरिवाल ने शराब नीथी की आड़ में शराब माफिया से करीब 100 करोड की रिश्वत ली थी और बदले में नई शराब नीथी के जरिये उन्हें फायदा पहुंचाने का बादा किया था मतलब केजरिवाल और शराब माफिया ने एक हाथ दे दूसरे हाथ ले का फार्मूला अपनाया ताकि दोनों ही पक्षों को फायदा हो सके और इसमें एक एहम किरदार ने भाया शराब कंपनी इंडो स्पिरिट के डिरेक्टर समीर महिंद्रू ने सुत्रों के मताबिक समीर महिंद्रू ने पूश्टाश में बताया कि अर्विन केजरिवाल से उन्हें उनके राइट हैंड माने जाने वाले विजय नायर ने आईपोन के एप फेस टाइम के जरीए मिलवाया था उनके मताबिक इस बादचीत के दोरान केजरिवाल ने ये भी कहा था कि विजय नायर उनका भरोसेमन्द है और वही उनसे आगे की डील करेगा मतलब अर्विन केजरिवाल एक खुद ही विजय नायर को शराब गोटाले से जुड़ी डील करने की आज़ादी दी थी और एडी के मताबिक उसी के जरीए सौ करोड की रिश्वत के रास्ते खुले एडी के सूतरों का दावा है कि केजरिवाल ने नई शराब दींती में बदलाव करने के बदले में सौ करोड रुपए की रिश्वत मांगी थी और जांच में ये बात सामने आएगी इस रकम का इस्तिमाल 2022 में गोवा में हुए चुनाव में आम आदमी पार्टी ने किया था एडी ने कुछ दस्तावेजों के जरीए ये आरोप भी लगाया कि इस रकम के बड़े हिस्से की हेरा फेरी कैश में की गई ताकि किसी को आम आदमी पार्टी या फिर अर्विन केजरिवाल पर शक न हो इडी ने ये दावा किया कि आम आदमी पार्टी ने रिश्वत के तौर पर मिली रकम से 45 करोड रुपे का इस्तिमाल गोवा के चुनाव में किया इसके लिए तिलंगाना के मुख्यमंत्री के चंदरशेकर राव की बेटी के कविता के अकाउंटेंट बुच्ची बावू ने दो बार पैसे ट्रांसवर की सुत्रों के मुताविक बुच्ची बावू के अकाउंट से ही आम आदमी पार्टी के पास पहले 10 करोड और फिर 15 करोड रुपे ट्रांसवर किये गए और दावा है कि गोवा में आम आदमी पार्टी के लिए चुनाओं में काम करने वाले लोगों को इसी रकम से भुक्तान किया गया है और दावा है कि गोवा चुनाओं में करीब 70 लाक रुपे नकद में दिये गए ये पैसे जिनें दिये गए उनमें आम आदमी पार्टी के कुछ उमीदवार भी शामिल थे इसके लावा कुछ ऐसे लोग भी थे जिन्होंने गोआ चुनाम में रिसर्चर के तौर पर अर्विन केजरिवाल की पार्टी के लिए काम किया था अलगि भुच्ची बाबू का ये कबूल नामा अर्विन केजरिवाल के लिए गले की फांस बन गया बाद में बना पहले तो इसने बी आरेस नेता और तिलंगाना के मुख्यमंत्री के चंदरशेकर राओ की बेटी के कविता का खेल बिगाड़ा इस मामले में के कविता को इडी ने हफते भर पहले गिरफतार किया था और माना चारा है कि उनी की गिरफतारी के बाद दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल का नमबर लगा क्योंकि इडी ने अपनी जांच में ये दावा किया कि खरीब 600 करोड से जादा के इस गोटाले को बियारेस निता के कविता और दिल्ली के सीम अर्विन केजरिवाल ने मिल कर अंजाम दिया इडी के मुटाबिक इस समझोते के लिए के कविता का ओफर लेकर वायसार कॉंग्रेस के सांसद मंगुटा श्रीनवासलू रेटी दिल्ली पहुँचे थे उन्होंने ही 100 करोड की रिश्वत के बदले के कविता को भी इस शराब भोटाले में भागिदार बनाने की मांग सीम केजरिवाल से की थी और एडी के सूतरों के मुताबिक इसके बाद इस नई सराबनीती के जरिये ज्यादा से ज्यादा धन उगाई का फूल प्रूफ प्रेंट तेयार कर लिया गया और इसे मंगुटा श्रीनवासलू रेटी के बेटे रागव मंगुटा के जरीये अंजाम दिया गया ये वही सौ करोड की रकम थी जिसे आम आदमी पार्टी तक पहुँचाने की जिम्मेदारी बुच्ची बाबू को सौंपी गई थी और एडी के मुताबिक इसी सौ करोड में 45 करोड रुपए आम आदमी पार्टी ने 2022 में हुए गोआ के चुनाव में खपा दिये थी और इसी मामले में जेल में बंद के कविता को सुप्रीम कोड से जटका लग गया दिल्ली चराव गोटाला मामले में आरोपी थिलंगाना के पूर्व मुक्यमंत्री के चंदरशेकर राओ की बेटी के कविता को सुप्रीम कोड से बड़ा जटका लगा सुत्रों के मुताबिक इस बैठक में उत्तरपदेश, ओडिशा, महराष्ट, तिलंगाना और राजिस्थान समेथ कई राज्यों के लिए उम्मीद्वारों के नाम पर महर लग सकती है। इस बैठक में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भी मौजूद रहेंगे। बिहार में महागडबंधन में शामिल CPI ने तीन बार विधायक रह चुके, अवधेश कुमार को बेगुसराय लोगसबा सीट से अपना उम्मीद्वार बना दिया। इससे पहले अटकलें थीं कि कॉंग्रेस नेता कनिया कुमार को ये सीट मिल सकती है। कनिया कुमार ने 2019 में इसी सीट से CPI के टिकट पर चुनाव लड़ा था। तब वो बीजेपी नेता गिरीराज सिंग से चुनाव हार गए थे। इस बीच दिल्ली में आम आदमी पार्टी के प्रदर्शन के दौरान दिल्ली सरकार के कई मंत्री भी रासत में ले लिये गए। प्रदर्शन कर रही दिल्ली की मंत्री आतिशी को पुलिस बस में भर कर ले गई। बाजी बंद नहीं हुई वो उस बस की खिड़की से बाहर निकल कर नारे लगाती रही लोग संत्र पर हमला है ये देश के लोगों के दिकारों पर हमला है और आतिशी की ही तरह पुलिस ने दिल्ली सरकार में मंत्री सौरब भारदवाज को भी राजत में ले लिया इस दोरान उन्होंने पुलिस टेशन के अंदर बैट कर ही गाने गाना शुरू कर दिया उनके साथ कई कारेकरता भी मौजूद रहे दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद से ही आम आदमी पार्टी कारेकरता धरने पर बैट गये और दिल्ली में आम आदमी पार्टी के दफतर से लेकर आईटी ओ तक हर जगा कारेकरताओं का जमावड़ा लग गया गिरफतारी के खिलाब सड़कों पर उतरे कारेकरताओं के हंगामे से हालात में काबू हो गए और पुलिस के लिए उन कारेकरताओं पर काबू पाना मुश्किल हो गया दिल्ली के आईटियो इलाके में तो आम आदमी पार्टी के कारेकरता बीच सड़क पर ही बैठ गया एक लाइन में बैठे कारेकरताओं ने वहां बैठ कर नारेबाजी करना शुरू कर दिया जिसकी वज़े से सड़क पर लंबा जैम लग गया इस दोरान जब पुलिस उन्हें अठाने पहुंची तो वो वहां से हिलने को भी राजी नहीं हुए इसके बाद पुलिस को जबरदस्ती उन्हें खीच कर वहां से हटाना पड़ा ऐसा ही प्रदरशन वहां राउज एमन्यो कोट के बाहर भी दिखाए दिया कारेकर्टाओं ने वहां लगी बैरिकेडिंग के सामने ही नारेबाजी शुरू कर दी इसके बाद वहां पहुंची पुलिस ने कई कारेकर्टाओं को हिरासत में ले लिया इडी की कारवाई के खिलाफ प्रदरशन कर रहे सैकड़ों कारेकर्टाओं को संभालने के लिए भारी पुलिस पोर्स तैनात कर दी गई और इस दोरान जब पुलिस कुछ महिला कारेकर्टाओं को वहां से अटाने पहुंची तो वो सड़क परी लेड गई इसके बाद पुलिस उन्हें उठा कर वहां से ले गई दिल्ली के आईटियो इलाके में प्रदरशन कर रहे कारेकर्टा पुलिस से भिढ़ने तक को तैयार हो गए ऐसे में पुलिस और कारेकर्टा आमने सामने आ गए वहाँ से आई एक तस्वीर में पुलिस दो कारेकरताओं को घसीट कर वहाँ से ले जाती नजर आई इस दोरान वहाँ मौझूद एक महीला कारेकरता उनके पास बैठ कर ही नारे लगाती रही इसके बाद पुलिस ने उस महीला कारेकरता को भी हिरासत में ले लिया आईटियो इलाके में इतनी बड़ी संख्या में कारेकरता पहुँच गए कि वहां ट्राफिक की दिफ्कत खड़ी हो गई ऐसे में पुलिस ने सक्ती दिखाते हुए सड़क पर बैठे एक एक कारेकरता को वहां से अटा दिया इतर खानून के जानकारों के मताबिक एडी के समंस पर पूश्टाज के लिए नहीं पहुचना ही केजरिवाल की सबसे बड़ी मुसीबत बना क्योंकि दिल्ली शराब गोटाला मामले में एडी ने उन्हें नौ समंस भेजे थे लेकिन वो एक भी समंस पर पूश्टाज के लिए नहीं पहुचे थे इसी वज़े से एक रोज पहले एडी के एक टीम उनके घर पहुच गई थी क्योंकि नौ में समंस के तहट केजरिवाल को 21 मार्च को सुबह 11 बजे पेश होना था लेकिन वो हर बार की तरह इस बार भी पूश्टाज के लिए एडी आफिस नहीं पहुचे थे यही नहीं वो एडी के समंस को लेकर दिल्ली हाई कोट पहुच गए थे जानकारी के मताबिक कोट को एडी ने वो सबूत भी दिखाये थे जिनके आधार पर पूश्टाज के लिए केजरिवाल को समंस जारी किये गए थे माना जा रहा है कि दिल्ली हाई कोट से उनको जटका लगने के बाद एडी ने उन्हें गिरफतार करने की तैयारी शुरू कर दी थी कारून के जानकारों का मानना है कि एडी के नौ समंस पर पूश्टाज के लिए न पहुंच कर केजरिवाल ने अपने पैरों पर कुलाडी मार ली थी और सुत्रों के मताबिक दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल को गिरफतार करने से पहले एडी के बड़े अधिकारियों ने एक बैठक की थी दावा किया गया कि दिल्ली हाई कोट से केजरिवाल को राहत नहीं मिलने के बाद जांच एजिंसी के अधिकारियों ने ये बैठक की थी। और उन सुबूतों की जांच के बाद एडी के शक की सुई केजरिवाल की तरफ घुम गई थी। केजरिवाल को पूष्टाज के लिए 9 समंज भीजे थे लेकिन इन 6 महीनों में केजरिवाल एक बार भी पूष्टाज के लिए एडी के ऑफिस नहीं पहुँचे यही नहीं उन्होंने हर बार जांच से बचने के लिए अलग अलग बजह तक बताई थी। थाकि वो किसी भी तुरा पूश्टाज के लिए E.D. के सामने पेश ना हो सकें। पाच्वा समन आये तो बहाना क्या था? मध्यप्रदेश में चुनाव चल रहे? मैं कैसे आजाओं जी? मुझे तो भाशन करना है। इसी तरह केजरिवाल ने E.D. के तरफ से जारी किये गए चठे, सात्वे, आठ्वे और नौवे समन से बचने के लिए अलग-अलग वज़े बताई। नौ समन अठारा बहाने मगर ये बहाने चलने वाले नहीं है। लेकिन इसके बाद भी दिल्ली शराव गोटाला मामले में वो अपनी गिरफतारी नहीं टाल सके। और इन सब के बीच दिल्ली के मुक्यमंत्री अर्विन केजरिवाल ने अपनी गिरफतारी के खिलाफ सुप्रीम कोट में दायर याचिका वापस ले ली। आम आदमी पार्टी के तरफ से ये बताया गया कि वो अपनी बाद सबसे पहले निचली अदालत में रखेंगे। इस पर सुप्रीम कोट ने भी आम आदमी पार्टी को याचिका वापस लेने की इजाज़त दे दी। जबकि केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाब दायर याचिका के बाद I.D. ने भी सुप्रीम कोट में केवेट दाखिल कर दिया था। यानि I.D. ने ये अपील की थी कि केजरिवाल की याचिका पर कोई भी फैसला लेने से पहले उसका पक्ष भी सुना जाए। लेकिन एन वक्त पर आमादमी पार्टी ने अपनी रणनीत बदल दी। केजरिवाल की लीगल टीम की तरफ से आमादमी पार्टी को निचली अदालत जाने की सला दी गई। और वहां राहत ना मिलने पर आमादमी पार्टी हाई कोट जाएगी। और उसके बाद भी राहत नहीं मिलने की स्तिती में केजरिवाल सुप्रीम कोट का रुख कर सकेंगे। बताया गया कि लीगल टीम की सला के बाद ही आम आदमी पार्टी ने सुप्रीम कोट से याचे का वापस लेने का फैसला लिया। कानून के जानकारों के मताबिक आम आदमी पार्टी को अगर सुप्रीम कोट से जटका लगता तो केजरिवाल की जमानत पर संकट आ जाता और उनके पास आगे जाने का कोई रास्ता ही नहीं बचता। इसलिए सोच समझ कर सुप्रीम कोट को सबसे आखरी दाओं के रूप में रखने का फैसला लिया गया। इसके साथ ही कोट ने यूपी सरकार को निर्देश दिया कि मदर्सों में पढ़ने वाले चात्रों को बुनियादी शिक्षा विवस्था में समयोजित किया जाए। कॉंग्रेस को डिल्ली हाइकोट से बड़ा घटका लगा। हाइकोट ने आयकर विभाक की कारवाई के खिलाप कॉंग्रेस की याचिका खारिच कर दी। कॉंग्रेस ने लगातार तीन वर्षों के लिए आयकर विभाग की टैक्स री असेस्मेंट प्रोसीदिंग्स के खिलाफ याचिका दायर की थी। इस पिंजरे पर ED और CBI लिखा दिखा इसके जरीए इन लोगों ने अपना गुस्सा दिखाया प्रदर्शन के दोरान कई प्रदर्शनकारी बैरिकेट पर चड़ गए बहुत देर तक हंगामा चलता रहा इसके बाद पुलिस ने प्रदर्शनकारीयों को हिरासत में लेना जुनाव आयोग भी गए अगर कुछ कलती भी हुई है तो आपने कहीं ये नहीं दिखाया कि अभी इसी वक्त एजनसी की रेड आवश्यक है यानि इस मामले में विपक्षी कटबंधन केजरिवाल के साथ दिखा जुनाव आयोग पहुंचने वाले नेताओं में तो कॉंग पर सवाल उठाए थे और कॉंग्रेस की ओर से लिखी गई ये वही चिठी 2022 में लिखी गई इस चिठी में दिल्ली की नई आपकारी नीती पर उंग्ली उठाए गई थी और आरोफ लगाया था कि दिल्ली में नई शराब नीती के तहत कई कंपनियों को अवैद थेके दिये क्या था कि एक ही कंपनी को अलग-अलग नाम से ठेके दिये गए थे और आरोब लगाया था कि केजरिवाल भी इस घोटाले के इस्सेदार थे कि कम से कम सो करोड की रिश्वत ली गई यानि जिस कॉंग्रेस ने केजरिवाल की गिरफतारी पर इतना हल्ला मचाया कि शोद्या जी अर्विंद केजरिवाल जी के राजदार है उनकी चुपी टूटेगी और उनकी चुपी अर्विंद केजरिवाल की कुरसी तक पहुंचेगी कॉंग्रेस के ये सूर पहले थे क्योंकि अब वो केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ है और इसलिए उसने सड़कों पर प्रिदर्शन किया लेकिन विपक्षी कटबंधन बनने से पहले आम आदमी पार्टी के नेताओं के तेवर अलग थे लेकिन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद विपक्षी कटबंधन जिस तरह से एकजूट हुआ उसके बाद संजे सिंग का वो बयान चर्चा में आ गया क्योंकि आज पूरा हिंदुस्तान चंद परिवारों के कबजे में है चंद परिवारों ने देश की राजनीती पर कबजा कर लिया है पूरव से लेके पस्चिम तक उत्तर से लेके डक्षिन तक चंद परिवारों का देश की राजनीती पर कबजा है चले जाएए काश्मीर, सेख अब्दुल्ला, फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला, एक ही परिवार की पार्टी, चले जाएए महारास्ट्रा, बाल ठाकरे, उधाउ ठाकरे, आदित ठाकरे, एक ही परिवार की पार्टी, सरत पवार, सुप्रिया सूले, अजीत पव चले जाएए बिहार, लालू यादो, राबडी यादो, तेजस यादो, मीसा यादो, तेजस्वी यादो, एकी परिवार की पार्टी, चले जाएए जहारखन, तुर्गा सुरेन, सेमन सुरेन, सीबू सुरेन, एकी परिवार की पार्टी, चले जाएए उडीसा, बीजू पतन स्परीवार की पार्टी ऑड़ोच주는 की परिवार की पार्टी और देश मद्प्रदेश के धार में मौझूध जाला परिशर में US basic के मामले में मुस्लिन पक्ष को बड़ा जटका लगा प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी की भूटान यात्रा के दोरान दोनों देशों ने पेट्रोलियम, और उर्जा, खेल और स्वास्त के क्षेत्र से जुड़े साथ समझोतों पर हस्ताक्षर किये। इससे पहले प्रधान मंतरी के भूटान पहुंचने पर उनका जोरदार स्वागत किया गया। इसके बाद पीम ने भूटान के प्रधान मंतरी और भूटान नरेश से मुलाकात की। इस बीच एड़ी और केंद्र सरकार के खिलाब आमादमी पार्टी के कारेकरताओं का गुस्सा हर्याना के कुरुक शेत्र में भी फूटा। सड़कों पर प्रधरशन के लिए उत्रे कारेकरताओं को जब पुलिस वालों ने रोका तो वो उनसे उलच पड़े। आमादमी पार्टी के कुछ दूसरे कारेकरता भी बैरिकेट पर चड़े हुए दिखाई दिये। मुख्यमंत्री के जेल जाने के बाद आमादमी पार्टी ने जेल से ही दिल्ली की सरकार चलाने की तयारी कर ली क्योंकि अर्विन केजरिवाल के जेल जाने के बाद हर किसी के मन में ये सवाल उठने लगा कि दिल्ली में केजरिवाल की गयर मौजूदगी में सरकार कौन चल था कि अगर इस्तीफा देनी की नौबत आई तो दिल्ली की शिक्षा मंत्री आतिशी दिल्ली की सरकार चलाएंगी। हालां कि एक रोज पहले गिरफतारी के बाद अर्विंद केजरिवाल ने मुख्यमंत्री पत्से इस्तीफा नहीं दिया था। मतलब ये कि आम आदमी पार्टी इस परिस्तिती के लिए पहले से तयारी कर रही थी। क्योंकि काफी लंबे वक्त से शराब गोटाला मामले में मुख्यमंत्री आर्विंद केजरिवाल पर गिरफतारी की तलवार लटक रही थी। जानकारों के मताविक भारत के सम्विधान में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है जिसमें किसी भी मामली में गिरफतारी के बाद आरोपी मुख्यमंत्री को इस्तीफा देना ही होगा और सूत्रों के मताविक इसी वज़े से आम आदमी पार्टी और अद्विंद केजरिवाल ने जेल से सरकार चलाने का प्लैन तयार किया था लेकिन जेल से सरकार चलाने की रहा में आम आदमी पार्टी को कई तरह की कानूनी चुनोतियों का सामना करना पड़ सकता है क्योंकि सूत्रों के मताविक तिहार जेल के मैनुवल यानि नियम काईदों में जेल से सरकार चलाने का कोई प्रावधान ही नहीं सूत्रों के मुदाबिक दिल्ली के इतिहार जेल के मैनुवल मैं किसे भी मुख्यमंतरी के जेल से सरकार चलाने का प्रावधान नहीं है जेल मैनुवल एक रूल बुख होती है जिसमें जेल में बंद कैदीयों के लिए नियम कायदे लिखे होते हैं जेल परशासन इसी के हिसाब से काम करता है। तो जेल सुप्रिटेंडेंट से लिखित इजाजत लेनी होगी एक राज्य के मुख्यमंत्री के कंधों पर कई तरह की जिम्मेदारिया होती है कैबिनेट की बैठक के अलावा मुख्यमंत्री को दिन भर अफसरों के साथ बैठकें करनी पढ़ती है और जेल में रहते हुए ये सारी चीजें संभव नहीं है और जिस शराब घुटाला मामले में अर्विन केजरीवाल को गरफतार किया गया वो शराब नीती तीन साल पहले बनाए गई थी सिसोधिया से जब इसे लाने की वज़ा पूची गई थी तो उन्होंने दो तर्क दिये थी पहला ये कि इससे माफिया राज खत्म होगा और दूसरा ये कि इससे सरकारी खजाना बढ़ेगा 17 नमंबर 2021 को नई शराब नीती 2021-22 लागू कर दी गई थी इसके लागू होते ही शराब कारोबार से सरकार बाहर हो गई और पूरा कारोबार नीजी हाथों में चला गया था कई बड़े ओफर और डिसकाउंट देने की वज़ह से शराब की जमकर बिक्री हुई थी और इससे दिल्ली सरकार का खजाना तो बढ़ा लेकिन इस नई नीती का जमकर विरोध भी होने लगा था 8 जुलाई 2022 को दिल्ली के मुख्य सचिव नरेश कुमार ने नई शराब नीती में घोटाला होने का आरोब लगा था उन्होंने इससे जुड़ी एक रिपोर्ट उपराजपाल वीके सकसेना को बेज़ दी थी रिपोर्ट में सिसोधिया पर नियमों को ताक पर रखकर शराब कारोबारियों को फाइदा पहुचाने का आरोब लगा गया था और बाद में उपराजपाल ने भी उनकी और कैबिनिट की मनजूरी के बिना शराब नीती में बदलाब करने का आरोब लगा दिया था 22 जुलाई 2022 को दिल्ली के उपराजपाल ने मुख्य सचित की रिपोर्ट के आधार पर मामले की जाँच सी बियाई से कराने की सिबारिश कर दी थी और उसी दोरान विवाद बढ़ता देख दिल्ली सरकार ने 28 जुलाई 2022 को नई शराब नीती रद्द कर दी थी इसके बीचे दलील ये दी गई थी कि खुदरा और थोक कारोबारियों के शराब के धंदे से हटने की वज़े से ऐसा किया गया बाद में 17 अगस 2022 को सीबी आई ने मनीश शिसोदिया, तीन रिटायर सरकारी अफसर, नौ शराब करोबारी और दो कमपनियों के खिलाब केस दर्च कर लिया था इन पर भष्टा चार से जुड़ी धाराओं के तहट केस दर्च किये गए थी 19 अगस को दिल्ली के उपमुख्यमंत्री मनीश शिसोदिया से जुड़े घर और ठिकाने समेट 7 राजियों के 31 ठिकानों पर छापे मारे गए और इसके बाद सिसोदिया ने दावा किया था कि सीबी आई को कुछ नहीं मिला तीन दिन बाद 22 अगस 2022 को ईडी ने सीबी आई से मामले की जानकारी लेकर मनी लॉंडरिंग का केस दर्च कर लिया था क्योंकि सिसोदिया के पास ही आपकारी विभाग था इसलिए उन्हें इसमें मुख्य आरोबी बनाय गया कई बार पूश्टाश के बाद जाँच एजनसी ने 26 वरवरी को उन्हें गिरफतार कर लिया था सिसोदिया पर आरोब लगा गया था कि उन्होंने मनमाने और एकतरफा फैसले लिये थी उनके फैसलों की वज़े से सरकारी खजाने को भारी नुकसान पहुंचा और शराब कारोबारियों को फायदा हुआ इस भी जोडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पतनाय की पार्टी बीजेडी और बीजेपी में गडबंधन पर बात नहीं बन सकी दोनों पार्टियों ने राज्य की 21 लोगसवा सीटों और 147 विधान सबा सीटों पर अलग-अलग चुनाव लड़ने का फैसला लिया उटिशा में लोगसवा के साथ ही विधान सबा के भी चुनाव होने है बीजेपी ने लोगसवा उम्मीदवारों की चौती लिस्ट जारी कर दी इस लिस्ट में तमिलनाड के लिए 14 पत्याशियों के नाम और पुदुच्चेरी सीट के उम्मीदवार का नाम शामिल है एक रोज पहले बीजेपी ने तमिलनाट के नौ उम्मीदवारों के नामों का इलान किया था टीमसी ने चुनाव आयोग से पश्चे मंगाल के राजजपाल सीवी आनन बोस के खिलाफ शिकायत की टीमसी ने राजपाल पर चुनावी प्रक्रिया में दखल देने का आरोप लगाया कुछ दिन पहले वहां के राजपाल ने लोगसभा चुनाव से जुड़े किसी भी मुद्धे पर लोगों से जुड़ने के लिए पोर्टल लोग सभा लॉंच किया था इस पर टीमसी ने आपत्ती जताई इधर दिल्ली शराब घोटाला मामले में अर्विन केजरिवाल समेथ 16 लोग गिरफतार किये जा चुके केजरिवाल से पहले दिल्ली के पूर्व रिप्टी सीम मनीश सिसोधिया, राज्यसबा सामसाथ संजय सिंग और पूर्व मुख्य मंत्री के चंदरशेकर राओ की बेटी के कविता की गिरफतारी की जा चुकी है और सुत्रों के पुताबिक पूष्टाज के दोरान के कविता ने कई बार इस मामले में अर्विन केजरिवाल का नाम लिया था और दो घंटे की पूष्टाज के बाद राद करीब नौ बजे केजरिवाल को गिरफतार कर लिया गया था दिल्ली शराब गोटाला मामले में इस साल ये दूसरी गिरफतारी है गोटाले का ये सिलसला यही नहीं खमा इस घोटाले में हमें तरोडा नाम के शराब कारोबारी को भी गिरफतार किया गया था इन्हें इस घोटाले का मिडल में यानी पिचॉलिया बताया गया हमें तरोडा की गिरफतारी 2022 में हुई था लेकिन दिल्ली के शराव गोटाला मामले में सबसे ज़ादा गिरफतारियान 2023 में हुई उस साल जांच एजिंसियों ने शराव कारोबारी गौतम मलहुतरा, रागव मंगुटा और दिनेश अरोडा समेथ कई लोगों को गिरफतार किया था लेकिन 2023 में सबसे बड़ी गिरफतारी मनीश इसोदिया के रूप में हुई थी, तब वो दिल्ली के उपमुखे मंत्री थी, लेकिन 26 फरवरी 2023 को गिरफतारी के बाद उन्हें पद से इस्तीफा देना पड़ा था उनके बाद 4 अक्टूबर 2023 को आम आदमी पार्टी के वरिष्ट नेता और राज्यसवा सांसत संजे सिंग को भी गिरफतार कर लिया गया था इसी वज़े से आम आदमी पार्टी को बड़ा जटका लगा था सुत्रों ने दावा किया कि शराब कारोबारी दिनेश रोडा, संजे सिंग, मनीश सोदिया और विज़े नायर के बेहत करीबी हैं जानकारी के मताबिक बाद में दिनेश रोडा सरकारी कवाह बन गए और पूश्ताच में उन्होंने आम आदमी पार्टी के नेताओं के नाम उगल दिये थे इस बीच हिमाजर प्रदेश के तीन विधायकों ने स्तीफा दे दिया इमाजर प्रदेश में पिछले महीने हुए राजेसवा चुनाव में बीजेपी के प्रत्याशी को वोट देने वाले तीन निर्दलिये विधायकों ने स्तीफा दे दिया खबरे की ये तीनों बीजेपी में शामिल हो सकते हैं जम्मु कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री गुलाम नभी आजाद की पार्टी डीपी एपी को चुनाव आयोग ने बाल्टी चिन आवंटित किया गुलाम नभी आजाद ने कॉंग्रेस चोड़ने के बाद पिछले साल ये पार्टी बनाई थी उनकी पार्टी टीपी एपी ने जमू कश्मीर की सभी पांच लोगसबा सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान किया है उत्रप्रदेश के बदाईउं हत्या कान में शामिल जावेद नाम के दूसरे आरोपी को 14 दिन की नियाएक हिरासत में जेल भेज दिया गया जावेद पर आरोप है कि उसने हत्या में शामिल साजित की मदद की थी आरोप है कि मंगलबार को साजित ने दो बच्चों की धारदार हत्यार से गला रेत कर हत्या कर दी थी लेकिन वहाँ पुलिस कर्मी उनके सामने किसी चटान की तरह खड़े हो गए और आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं को बीजेपी दफ्तर में गुसने से रोक दिया तभी वहाँ बैरिकेड के पास ही उन्होंने नारेबाजी शुरू कर दिया इस दोरान प्रतरशन कर रहे कारेकर्टा अपने हाथों में पोस्टर लेकर लेकर लहराते नजर आए और कुछ कारेकर्टा तो बैरिकेड हटा कर सड़क के दूसरी तरफ आ गए लेकिन पुलिस के जवानोंने सकती दिखाई और उन्हें खदेड दिया इस बीच कुछ कारेकर्टा उनसे भिड़ गए तभी पुलिस के जवानोंने डंडे बर्साने शुरू कर दी इसके बाद तो सड़क पर एके कारेकर्टा को पुलिस करमी दोडा दोडा का डंडे मारते दिखाई दी और उनमें एक कार्यकर्ता तो सड़क पर ही लेट गया उसे पुलिस कर्मियों ने उठाया और हिरासत में ले लिए इसके साथ ही कई दूसरे कार्यकर्ताओं को भी पुलिस कर्मी वैन और बस में डालते दिखे महां बीजेपी दफ्तर के बाहर हंगामा कर रहे प्रदर्शन कारियों को हिरासत में लेने के दौरान वो शोर शराबा करते दिखे कार्यकर्ताओं ने पुलिस की कार्रवाई का विरोध करते हुए उस बस के अंदर भी नारे लगाए जबकि दिल्ली के मुख्यमंतरी आर्विन केजरिवाल ने इस्तीफा देने से इंकार कर दिया पिचित्तर वर्ष में पहली बार एक 85 मुख्यमंतरी को कल रात को गिरफतार किया गया कुछ दिन पहले ही जारकंड के पूर्व मुख्यमंतरी हेमन सुरेन ने भी ऐसा ही किया था 31 जनवरी को गिरफतार किये जाने से ठीक पहले उन्होंने राजजपाल को इस्तीफा सौफ दिया था हेमन सुरेन को जमीन गोटाले के एक मामले में एडी ने गिरफतार किया था साल 1997 में लालू प्रशाद यादव ने भी खुद पर गिरफतारी की तलवार लटकने के बाद बिहार के मुख्यमंतरी का पद छोड़ दिया था क्योंकि CBI ने चारा गोटाले के एक मामले में उनके खिलाफ वारंट जारी कर दिया था यही वजड़ है कि तब लालू प्रशाद यादव ने चौकाने वाला फैसला लेते हुए मुख्यमंतरी की कुर्सी पर अपनी पत्मी राबडी देवी को बैठा दिया था हेमन सुरेन और लालू प्रशाद यादव के अलावा तमिलनाड में जे जैलालिता, करनाटक में बीए सेडियोरप्पा और मद्ध प्रदेश में उमा भारती को भी गिरफ्तारी से पहले मुख्यमंतरी का पद छोड़ना पड़ा था इधर जेल में बंद यूट्यूबर अलविश यादव को कोट से रात मिल गई नशे के लिए सांपों के जहर की सप्लाई के मामले में गिरफ्तार हुए यूट्यूबर अलविश यादव को कोट से जमानत मिल गई उन्हें 17 मार्च को उत्तरप्रदेश की नोईडा पुलिस ने गिरफ्तार किया था पश्चिमंगाल में शिक्षक भरती गोटाले को लेकर एडी ने राजिक के मंतरी चंदरनाद सिना के आवास पर चापे मारी की बताया गया कि मंतरी के आवास के अलावा भी कई जगों पर चापे मारे गए कॉंग्रेस के राश्ट्री प्रवक्ता रोहन गुप्ता ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया इसके साथ ही उन्होंने बिना नाम लिए पार्टी के कुछ बड़े नेताओं पर गंभीर आरोब भी लगाए कॉंग्रेस ने उन्हें एमदाबाद पूर्व सीट से टिकेट दिया था लेकिन बाद में उन्होंने चुनाव लड़ने से इंकार कर दिया था इस भी सूत्रों के हवाले से खबर आई कि गिरफतारी के बाद पहली रात एडी मुख्याले में अर्विन केजरिवाल को नींद नहीं आई उन्हें वहां लॉक अप में रखा गया था और इस दोरान केजरिवाल भी कैमरे की निगरानी में रहे इसके साथ ही आसफास सुरक्षा कर्मी भी तैनात रहे इडी दक्तर की तीन मंजिला एमारत में दो लॉक अप हैं और दोनों ही लॉक अप ग्राउंड फ्लोर पर बने हैं बताया गया कि उनमें एक लॉक अप में अर्विन केजरिवाल को बंद करके रखा गया था सुत्रों के मुताबिक उस लॉक अप में वो रात भर परेशान रहे और उन्हें नींद नहीं आई आनकि अपील करने पर उनके घर से कंबल और दवाईयां मंगवा कर उन्हें दिगी नियमों के मताबिक E.D. की गिरफ्ट में आए किसी भी आरोपी को अपील के बाद दवाईयां और जरूरत का सामान दिया जा सकता है और इसी अपील के बाद केजरीवाल को भी दवाईयां और जरूरत की चीजे E.D. के दफ्तर में मुहिया कराई गई लेकिन सूत्रों ने दावा किया कि केजरीवाल लॉक अप में ठीक से सो नहीं पाए और सुबह जल्दी उड़ गए इसके बाद उन्हें लॉक अप के अंदर ही नाच्टा दिया गया और उन्होंने अपनी रूटीन की दवाईयां ली वही सूत्रों ने दावा किया कि अर्विन केजरीवाल की परिशानी अभी और बढ़ सकती है क्योंकि शराब गोटाला मामले में एडी ने उनसे सवाल जवाब करने के लिए special टीम तयार कर ली सूत्रों के मताबिक ये special टीम कैमरे के सामने उनसे पूश्टाच करेंगी और अर्विन केजरीवाल से पूश्ताच के लिए एक-एक सवाल और उनके दिये गए जवाब विस्तार से लिखे जाएंगे सुत्रों के मताबिक E.D. की स्पेशल टीम अर्विन केजरिवाल और के कविता को आमने सामने बठा कर पूश्टाच करेगी कुछ दिनों पहले ही E.D. ने B.R.S. नेता के कविता को गरफतार किया था उन पर भी शराब घोटाले में शामिल होने का आरोप है सुत्रों के मताबिक केजरिवाल E.D. के अधिकारी कफिल राज और सत्तवर्थ पर लगातार नजर रखे हुए थे चुकि E.D. के दोनों ही वरिष्ट अधिकारी शराब घोटाला मामले की जाच कर रहे थे और दावा किया गया कि गिरफ्तारी के दोरान तलाशी में केजरिवाल के घर से डेड़ सो पन्नों के दस्तावेज बरामत किये गए और उन दस्तावेजों में उन दोनों अधिकारियों के बारे में जानकारी लिखी होने का दावा किया गया बताया गया कि उनमें अधिकारियों के काम, परिवार और उनकी संपत्ती के बारे में जानकारी जुटाई जा रही थी और दावा किया जा रहा है कि इस मामले में भी E.D. केजरिवाल के खिलाब कारवाई कर सकती है तोकि सुत्रों के मताबिक उन दस्तावेजों को E.D. ने गायर कानूनी बताया दावा किया गया कि E.D. उन दस्तावेजों की जांच में जुड़ गई और रोहिनी आचारे बिहार की सारण सीट से मैदान में उतरेंगी यह दोनों वो सीटे हैं जहां से 2009 में लालू यादव ने खुद चुनाव लड़ा था इस बार इनी सीटों से उन्होंने अपनी बेटियों को टिकेट दी यानि इस बार के चुनाव में लालू यादव की दो दो बेटियां लड़ेंगी यह खबर पहले ही उड़ी थी कि इस बार मीसा भारती और रोहिनी आचारे दोनों चुनाव लड़ सकती हैं इसके कुछ दिन बाद यह पक्का हो गया और खबर आ गई कि मीसा भारती बिहार के पाटली पुत्र से चुनाव लड़ेंगी और रोहिनी आचारे बिहार की सारण सीट से ताल ठोकेंगी अपने पिता को किटनी देने वाली रोहिनी आचारे के लिए यह पहला मौका होगा जब वो चुनाव लड़ेंगी लेकिन मीसा भारती इससे पहले भी चुनाव लड़ चुकी हैं वो पाटली पुत्र से 2014 और 2019 का लोगसभा चुनाव लड़ चुकी हैं लेकिन दोनों बार वो हार गई थी और दोनों बार उन्हें बीजे पी के राम कृपाल यादव के हाथों ही मात मिली थी इसके बाद RJD की ओर से उन्हें राज्यसभा भेज दिया गया था और मीसा भारती के राज्यसभा का कारिकाल करीब 4 साल बचा हुआ लेकिन इसी बीच खबर आगए कि मीसा भारती एक बार फिर पार्टली पुत्र से चुनाव लड़ेंगी मीसा भारती लालु यादव की सबसे बड़ी बेटी हैं उनके जन्द के समय लालु यादव जेल में थे और इसलिए लालु यादव ने अपनी सबसे बड़ी बेटी का नाम मीसा भारती रखा था क्योंकि देश में आपातकाल के समय लालु यादव को मीसा यानि मेंटिनेंस अफ इंटरनल सिक्योरिटी आक्ट के तहद गिरफ्तार किया गया था ये वो कानून था जिसके तहद 1975 से 1977 के बीच आंदोलन कारियों को गिरफ्तार किया गया था और लालु यादव भी इसी कानून के तहद जेल में बन थे और उसी दोरान उनकी बड़ी बेटी का जन्म हुआ था लालु यादव ने अपनी किताब में भी इससे जुड़ी पूरी कहानी लिखी थी और बताया था कि उन्हें जेपी ने सुझाव दिया था कि वो अपनी बेटी का नाम मीसा कानून के नाम पर रख दे इसके बाद लालू यादव ने अपनी बड़ी बेटी का नाम मीसा भारती रख दिया था और इसके सालों बाद जब मीसा भारती अपने बेटे को लेकर संसद बहुंची थी तो एक बार फिर इस बात की चर्चा हुई थी उस वकद पर लोगोंने सुझाव दिया था कि मीसा भारती भी अपने बेटे का नाम ऊसी तरह रखें जैसे उनका नाम रखा गया था ये सला मीसा भारती को तब दी गई थी जो अपने दो महीने के बेटे को लेकर संसद के शीतकालीन सत्र में पहुंच गई थी और उसी दौरान हलके फुलके महौल में मीसा भारती के बेटे का नाम नोट बंदी रखने की पात उठी थी यानि जिन परिस्थितियों में लालु यादव की बेटी का नाम रखा गया था उसकी चर्चा सालों तक होती रही वैसे नाम के अलावा मीसा भारती अपनी MBBS की डिगरी की वज़े से भी खूब चर्चा में थी और इसके बाद लालु यादव के विरोधियों ने मीसा भारती के MBBS में टॉप करने पर सवाल उठा दिया था यही नहीं मीसा भारती की मेडिकल प्राक्टिस नहीं करने पर भी सवाल उठे थे लेकिन मीसा भारती ने इस बात की दलील दी थी कि परिवार और काम के बीच में तालमेल बठाना मुश्किल हो जाता इसलिए उन्होंने प्राक्टिस नहीं की लेकिन विरोधियों ने मिसा भारती की दलील नहीं मानी थी और मिसा भारती के MBBS में टॉप करने पर बार बार सवाल उठाए थी यानि मिसा भारती का नाम और डिगरी दोनों चर्चा में रह चुके हैं और उनकी सियासत में एंट्री के बाद उन पर भष्टा चार के आरोप भी लगे मिसा भारती और उनके पती शेलेश कुमार के खिलाव हजारों करोड की हिरा फेरी के मामले की जांच चल रही है एडी इस मामले में उनसे कई बार फूश्टाच कर चुकी है और इनी मामलों की जांच के बीच आरजेडी ने मिसा भारती को बिहार की पाटली पुत्र सीट से टिकेट देने का फैसला किया बिहार की पाटली पुत्र सीट 2008 में बनी थी और इससे पहले पटना में केवल एक लोगसबा क्शेत्र था लेकिन 2008 में परिसीमन हुआ और इसके बाद दो लोगसबा सीटे मन गई पहली पाटली पुत्र और दूसरी पटना साहिब रिकॉर्ड है कि पाटली पुत्र में अब तक हुए तीनों लोगसबा चुनाओं में एंडिये को ही जीत मिली है और 2014 और 2015 में मीसा भारती को एंडिये के राम कृपाल यादव ने मात भी थी लेकिन मीसा भारती एक बार फिर पाटली पुत्र से चुनाओ लड़ने जा रही है और उनके अलाबा लालु यादव की दूसरी बेटी रोहिनी आचार बिहार की सारण लोगसबाशीट से चुनाओ लड़ने है इसके संकेत आरजडी की मलसी और लालु यादव के परिवार के खरीबी कहे जाने वाले सुनील कुमार सिंग ने कुछ दिन पहले ही दे दिये थे और अब उन खबरों पर महर लग चुकी है क्योंकि लालु प्रिसाद यादव की एक और बेटी की सियासत पे एंट्री होने जा रही है लालु यादव के नौ बच्चे हैं, साथ बेटियां और दो बेटे, दोनों बेटे तेजस्वी और तेजब्रताफ बिहार की सियासत में सक्रीय हैं लालु यादव की सातों बेटियों के नाम है मीसा भारती, रोहिनी आचारे, चंदा यादव, रागिनी आदव, हेमा यादव, अनुष्का राव और राजलक्ष्मी इन सातों बेटियों में मीसा भारती पहले से सियासत में है और अब रोहिनी आचारे सारण से चुनाव लड़ने जा रही है और इसके संकेत तीन मार्च को पटना में आरजेडी की जन विश्वास रैली में ही मिल गए थे क्योंकि उस रैली में रोहिनी आचारे मंच पर नजर आई थी वो रैली में शामिल हुए विपक्ष के निताओं से मिलती दिखी थी ये पहला मौका था जब रोहिनी आचारे सियासी मंच पर लालू प्रसाद यादव के साथ दिखी थी और इस्रैली के कुछी दिन बाद खबर उड़ी थी कि रोहिनी आचारे का सियासी सफर शुरू होने वाला है रोहिनी आचारे का नाम तब खूब चर्चा में आया था जब उन्होंने लालू प्रसाद यादव को अपनी एक किड्नी दी थी और इसके बाद लालू प्रसाद यादव की सेहत में सुधार हुआ था रोहिनी आचारे के सारण से चुनाव लड़ने की अटकलों के बीच आरजेटी नेताओं ने इस बात का जिक्र भी छेड़ दिया किड्नी डोनेट करके अपने पिता जी के आयू को बढ़ने का काम किया इससे बड़ा सौभागिय किसी भी पिता के लिए नहीं हो सकता सोशल मीडिया पर सक्रिय रहने वाली रोनी आचारे ने अपने पिता को किड्नी देकर एक अलगी छवी बनाई पिछले महीने जेडियू और आरजेटी का गडबंधन तूटने पर उनकी सोशल मीडिया पर की गई पोस्ट भी चर्चा में थी क्योंकि इससे उनकी तेज तर्रार चवी भी सामने आ गई थी क्योंकि अपनी पोस्ट में वो नितीश कुमार पर खुब भड़ की थी वो लालू प्रसाद यादव के परिवार से राजनीती में आने वाली चटी सदस्य हैं क्योंकि खुद लालू प्रसाद यादव, उनकी पत्नी राबडी देवी, उनकी बेटी मीसा भारती और दोनों बेटे तेजस्वी और तेजप्रताब राजनीती में सक्री हैं और चुनाव भी लड़ चुके हैं तेज प्रताब और तेजस्वी ने विधान सबा चुनाव लड़ा है जब कि लालू प्रसाद यादव, राबडी देवी और मीसा भारती लोग सबा चुनाव लड़ चुके हैं और रोहिनी आचारे की सियासी पारी का आगाज भी लोग सबा चुनाव से ही होने वाला है और वो बिहार की उस सीट से चुनाव लड़ने वाली हैं जहां से 1977 में लालू प्रसाद यादव ने कॉंग्रेस के खिले को दोस्त कर दिया था यानि रोहिनी आचारे विहार की सारन लोग सबा सीट से चुनाव लड़ने जा रही हैं 1977 में इस सारन सीट का नाम चपरा था यानि आज की सारन लोग सबा सीट 1977 में चपरा लोग सबा सीट थी 1957 से 2004 तक ये सीट चपरा ही रही परिसीबन के बाद इसका नाम सारन हो गया और छपरा को इसका मुख्यालाय बना दिया गया आसान बाशा में कहें तो छपरा लोगसबा सीट का नाम सारन लोगसबा सीट पढ़ गया सारन गंगा, गंडक और घागरा नदी से गिरा हुआ इलाका है इसे ये इलाका एक त्रिभुज जैसा लगता है जिसके दक्षण में गंगा बैती है जो आगे भोजपूर और पटना तक जाती है जब कि पूर्व दिशा में बहने वाली गंड़क नदी सारण जिले को वैशाली और मुझफपरपूर जैसे जिलों से अलग करती है या यूँ कहें कि गंड़क नदी सारण और वैशाली और मुझफपरपूर के बीच बॉर्डर लाइन की तरह काम करती है और कुछ इस तरह की सीमा गागरा नदी भी बनाती है ये पश्चिमी इससे में सारण जिले को बिहार के सिवान और उत्तरप्रदेश के बलिया जिले से अलग करती है लेकिन कहते हैं कि भले ही नदिया यहां त्रिकोंड मनाए लेकिन सारण में चुनावी संग्राम के दवरान कभी भी सियासी त्रिकोंड नहीं मना क्योंकि सारण में ज्यादातर बार ऐसा हुआ कि दो अमीदवारों के बीच ही कांटे की टक्तर हुई लालू यादव की एंट्री से पहले इस सीट को कॉंग्रेस का गढ़ कहा जाता था कॉंग्रेस के राम शेकर सिंग तो लगातार चार बार सारण से चुनाव जीते थे लेकिन 1977 में लालू प्रसाद यादव ने इस सीट से बंपर जीत हासिल की थी और अबके सारण और तबके छपरा से जीत कर सुर्कियों में आ गए थे जेपी आंदोलन को इस जीत की बड़ी वज़ा माना गया था कहते हैंगे 1977 में हुए लोगसबा चुनाव में लालू प्रसाद यादव को जेपी आंदोलन से उठी उसी लेहर का फायदा हुआ थे यही नहीं 1977 के बाद वह 1989, 2004 और 2009 में बिहार की सारण सीट से चुनाव जीते थे वैसे 2009 में लालू प्रसाद सारण और पाटली पुत्र दो जगों से चुनाव लड़े थे और पाटली पुत्र में वो चुनाव हार गये थे लेकिन सारण में उनकी जीत हुई थी लेकिन इसके बाद सारण लोग से बाद सीट से वो चुनाव नहीं लड़ पाई क्योंकि चारा गोटाला मामले में उन्हें दोशी करार दिया गया था और लालू प्रिसाद यादव के चुनाव लड़ने पर 11 साल की रोक लगा दी गई थी लेकिन लालू प्रिसाद यादव ने इसका भी तोड़ निकाल लिया था क्योंकि 2014 में सारण से राबडी देवी चुनाव लड़ी थी वो अलग बात है कि राबडी देवी को राजीव प्रताव रूडी ने सारण से हरा दिया था और इसके बाद 2019 में राबडी देवी सारण से चुनाव नहीं लड़ी थी तब आरजडी ने चंद्रिका राय को मैदान में उता रहा था लेकिन वो भी हार गए थे इसके बाद चंद्रिका राय ने आरजडी छोड़ दी थी और जेडियू में शामिल हो गए थे यहनी सारण में लालू प्रसाद यादव के बाद न तो राबडी देवी ही जीत पाईं और नहीं लालू प्रसाद यादव के सम्धीच चंद्रिका राय उल्टा बाद में चंद्रिका राय आरजडी छोड़कर जेडियू में शामिल हो गए थे और दोनों बार RJD के प्रत्याशियों को BJP के राजीव प्रताब रूडी नहीं हराया था 2014 और 2019 के लावा वो 1996 और 1999 में भी सारण से चुनाव जी चुके हैं और वो लालू प्रसाद यादव के परिवार की तीसरी सदस्य होंगी जो सारण में अपनी किस्मत आजमाने वाली हैं इस बीच बिहार के उपमुखे मंतरी समराट चौधरी ने लालू यादव की बेटी पर निशाना साधा बिहार के उपुमुखे मंतरी समराट चौधरी ने लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचारे को सारण सीट से टिकट दिये जाने पर विवादास पद बयान दे दिया लालू प्रसाद जी ऐसे नेता है जो टिकट बेचने में माहिर खेला लिए पिहार के आरा से एक ऐसा वीडियो सामने आया जिसे देखकर लोग खौशक कर रहा थ है लेकिन वह फिसलते हुए नीचे आ गया इसका जो वीडियो सामने आया उसमेंगे उस्वों कम स्पीड में फिसलते हुए नीचे आ गया वो थोड़ी दूर तक चलती ट्रेन के साथ गिसटता चला गया और इसके बाद वहाँ खड़ा एक फुलिस कर्मी दोड़ते हुए वहाँ आया और उसे बाहर निकाल लिया अगर उस फुलिस कर्मी को आने में थोड़ी भी देर होती तो वो आदम पूरा का पूरा उस ट्रेन के नीचे आ जाता लेकिन वो पुलिस कर्मी तुरंट उसे खीच कर उस ट्रेन से दूर ले आया है इस दोरान उस आदमी को देखने के लिए वहाँ लोगों की भीड जमा हो गया गरीमत ये रही कि उस आदमी को सही सलामत बचा लिया गया इधर क केंद्र सरकार ने करिबिया इदेश हेती में फसे भारतियों को निकालने के तयारी पूरी कर ली हेती में पिछले टैइस दिनों से जारी हिंसा में कई लोगों की मौत हो चुकी है दिलाबाद हाई कोट ने फरार चल रहे यूपी के पूर्व मंत्री अमर मनी तृपाटी की आचिका खारिच कर दी उन्होंने संपत्तियां कुर्क करने के निचली अदालत के फैसले को हाई कोट में चुनौती दी थी जेल में बंद सजायाफता कैदी के साथ मारपीट के मामले में पूर्व सांसद आनन्द मोहन को कोटने बरी कर दिया इजबीज महाराश की सांगली सीट पर महाविकास अगाडी में तनाव बढ़ने की खबर आई कि इस सीट के लिए उद्धव ठाकरे की पार्टी और कॉंग्रेस में ठन गई और नौबती आ गई कि कॉंग्रेस ने सांगली के मिरज में होने वाली उद्धव ठाकरे की सभा का बहिशकार कर दिया सुत्रों ने बताय कि उद्धव ठाकरे की ओर से कॉंग्रेस को इस सभा में शामिल होने का न्योता दिया घ्या था लेकिन कॉंग्रेस ने उनका न्योता ठुकरा दिया खबारे कि कॉंग्रेस टे पैसला सागली लोकसभा सीट की वज़जसे ही लिया क्योंकि उधव गुट की शिवसेना ने सांगली लोगसबा सीट से चंद्रहार पार्टिल को उम्मीदवार बनाने के संकेत दिये थे और इसी बात पर कॉंग्रेस भलक दे क्योंकि कॉंग्रेस भी सांगली से चुनाव लढना चाहती है उधव गुट की शिवसेना ने सांगली से जिस चंद्रहार पार्टिल को उम्मीदवार बनाने का इचारा किया था वो कुछ दिन पहले ही उनकी पार्टि में शामिल हुए थे लेकिन कॉंग्रेस इसके लिए तयार नहीं हुई फिर क्या था महराज की सांगली सीट के लिए महाविकास अगाडी में गमासान की खबरे आनी शुरू हो गए सुत्रों ने बताया कि कॉंग्रेस इस सीट से पूर्व मुख्यमंत्री वसंदादा पार्टिल के बोते विशाल पार्टिल को चुनाव लड़वाना चाहती है लेकिन उद्धव गुड की शिवसेना चंद्रहार पार्टिल को सांगली से उम्मीदवार मनाना चाहती है और माना जा रहा है कि ये सब सांगली की छे विधान सबा सीटों की वज़ा से हो रहा है क्योंकि सांगली की छे विधान सबा सीटों में मिरज, सांगली और जाठ पर बीजेपी का कबजा है जबकि खानपुर में शिवसेना जीती थी इसके लावा फालुस काड़े गाउं में कॉंग्रेस और तास गाउं कवाथे महाकाल में NCP के विधायक हैं यानि सांगली के विधान सबाक शेत्रों में BJP और महाविकास अधारी के पास तीन-तीन सीतें यानि कॉंग्रेस और उधव गुट वाली शिवसेना दोनों को यहां जीत की उम्मीद दिख रही है और कॉंग्रेस ने तो सांगली से लड़ने के लिए पूरा जोर लगा दिया क्योंकि सांगली वसंदादा पाटिल की कर्म भूमी मानी जाती है लेकिन वसंदादा पाटिल के साथ 1978 में शरत पवार ने कुछ वैसा ही किया था जैसा पिछले साल दिसंबर में अजीत पवार ने शरत पवार के साथ किया था और महाराष्ट के सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री बन गए थी। उस वक्ट शरत पवार की उम्र 38 साल थी। और करीब 45 साल बाद जब अजीत पवार ने NCP तोड़ी तो उन्होंने शरत पवार को वसंदादा पाटिल की ही याद दिलाई थी। चैंकि आरोप लगा था कि शरत पवार ने वसंदादा पाटिल को धोका दिया था और पाटी के 40 विधायक तोड लिये थे। और इस बात का जिक्री करते वे अजीद पवार ने बयान दिया कि उन्होंने जो 60 साल की उम्र में किया वो शरत पवार ने 38 साल की उम्र में ही कर दिया था क्योंकि तब के पत्रकार बताते हैं कि सरकार गिरने से कुछ घंटे पहले तक वसंदादा पाटिल को इसका ऐसास तक नहीं था और उन्हें पता ही नहीं था कि कुछ घंटों बाद महाराष्ट में उनकी सरकार गिर जाएगी 1977 में आपात काल के बाद कॉंग्रेस दो गुटों में बढ़ दी थी एक गुट का नाम पढ़ा कॉंग्रेस आई दूसरे का कॉंग्रेस यू कॉंग्रेस उर्स तब शरत पवार ने इंदरा गांधी का साथ छोड़ दिया था और देवराज अर्सवाली कॉंग्रेस यू का इस्सा बन गये थी इसके बाद 1978 में हुए महाराष्ट विधान सबा चुनाव दोनों कॉंग्रेस अलग-अलग लड़ी थी और वसंदादा पाटिल मुख्यमंत्री बने थी लेकिन करीब ताड़े चार महीने बाद ही उनकी सरकार गिर गई थी अलगि सरकार गिरने के बाद भी वसंदादा पाटिल सांगली में मेहनत करते रहे उनके बेटे प्रकाश बापू वसंदादा पाटिल तो सांगली से पांच बार सांसद रहे और इस बार कॉंग्रेस सांगली सीट से वसंदादा पाठील के पोते को टिकट देने की कोशिश में है सुत्रों ने बताया कि कॉंग्रेस किसी भी कीमत पर सांगली की सीट नहीं छोड़ना जाती है इसके लिए उसने पूरा जोर लगा दिये और साल 1962 से साल 2009 तक महराष्ट की सांगली सीट पर कॉंग्रेस का कबजा बना रहा यानि कॉंग्रेस ने सांगली में एक दो बार नहीं बलकि पंदरहा बार जीत हासिल की कॉंग्रेस के प्रकाश बाबू वसंदादा पाटिल तो पांच बार वहां से चुनाव जीते इसके बाद 2019 में भी सीट पर संजे काका पाटिल ही जीते थे यानि बीजेपी के संजे काका पाटिल ने 52 साल तक कॉंग्रेस के गड़ रहे सांगली को उससे चीन लिया था लेकिन कॉंग्रेस एक बार फिर अपना वो किला हासिल करना करनाटक के बीजापूर से भी लगती है पूरे देश में सांगली को हल्दी के उत्पादन के लिए जाना जाता है साल 1967 से पहले इस इलाके को मिरज कहते थे लेकिन 1967 के बाद जिले का नाम सांगली हो गया था और 1957 में सांगली में पहली बार चुना हुआ था और 2009 तक कॉंग्रेस ने लगातार इस सीट पर जीत हासल की थी लेकिन इसके बाद वो लगातार दो बार सांगली में हार गई थी माना जा रहा है कि इसी वज़े से महाविकास अगारी में इस सीट पर इतनी चर्चा हुए क्योंकि सूतरों ने बताया कि कॉंग्रेस को इस बार भरोसा है कि वो सांगली में जीत हासल कर लेगी लेकिन उद्धव गुड की शिवसेना ये सीट नहीं चोड़ना चाती और इसी लिए कृष्णा नदी के किनारे बसे सांगली के लिए महाविकास अगारी में सियासी संग्राम चड़ गया इस बीच भारतिय बैडमिंटन खिलाडी पीवी सिंदू स्विस ओपन के दूसरे दौर में जापान की खिलाडी से 21-16, 19-21 और 16-21 से हरकट टॉर्नमेंट से बाहर हो गई जबकि केश रिकांट ने मलेशिया के खिलाडी को 21-16 और 21-15 से हराकर कौटर फाइनल में जगा बना लिए राजिस्तान रॉयल्स के गेंदबार्स आडम जैंपा ने निजी कारणों से आई पेल के इस सीजन से अपना नाम वापस ले लिया उनकी जगा टीम में गेंदबार्स तनुष कोटियान को शामिल किया गया कोटियान मुंबई रंजी टीम से खेलते हैं और उन्होंने रंजी टोफी के इस सीजन में 10 मैचों में 29 विकेट लिये थे बार्दिये शेर बाजार में लगातार तीसरे दिन तेजी रही इस दोरान आईटी को छोड़ कर दूसरे सभी सेक्टरों में खरीदारी देखने को मिली सबसे ज़ादा तेजी मेटल, आटो, एफमसीजी, रियल्टी और कैपिटल गूड सेक्टर के शेरों में रही इसकी वज़े से बंबे सॉक एक्सचेंज का सेंसिक्स 190 अंक चड़कर 72,831 पर बंद हुआ तो निफ्ती 84 अंकों की तेजी के साथ 22,096 के सतर पर पहुंच गया उदर रूस की फौज ने यूकरेन में नीपरो नदी पर बने उसके सबसे बड़े बांध पर जोरतार हमला कर दिया पश्चिमी मीडिया के मताबिक महां मिसाइल और ड्रोन हमले किये गए दावा किया गया कि रूस के इस भीशन हमले ने यूकरेन में हजारों लोगों की जिन्दगी मुश्किल में डाल दी क्योंकि पुतिन के फौज ने यूकरेन में नदी पर बने उसके सबसे बड़े बांध पर कहर बरपा दिया पश्चिमी मीडिया के मताबिक वहां खतरनाक मिसाइलों के साथ साथ आत्म घाती ड्रोन भी गिराए गए तस्वीरों में दिखा कि रूसी हमले के बाद नीपरो नदी पर बने उस बांध पर भीशन आग लग गए दमकल कर्मी उस आग को बुझाने के लिए वहां पानी की बोचार करते दिखाई थी युक्रेन के जिस बांध पर हमला किया गया वो उसके दक्षणी इससे में मौझूद जापुरिज्जिया शहर में नीपरो नदी पर बने इस बांध के साथ एक पावर प्लांट भी बना हुआ है जिसके जरीए बड़े पैमाने पर बिजली का उत्पादन किया जाता है और आसपास के खरीब एक दरजन इलाकों में बिजली की सप्लाई उस प्लांट से ही होती आई है लेकिन पश्चिमी मीडिया के मताबिक रूस के हमले में उस बांध के साथ साथ पावर प्लांट को भी भारी नुकसान पहुचा जिसकी वज़े से आसपास के कई इलाके अंधेरे में डूप गए हालनकि रूस ने सिर्फ जापुरिजिया ही नहीं बलकि युकरेन के कई शहरों में एक साथ तबाही मचा दी पश्चिमी मीडिया के मताबिक वहां 24 घंटों में करीब 90 मिसाइले और 60 से ज्यादा ड्रोन हमले किये गए जिन ने तीन लोगों की मौत हो गई और कई लोग घायल हो गए पानी की तेज बौचार होते ही वहां अफरा तफ्री मच गई प्रदर्शनकारी थोड़ी देर के लिए सड़क पर पीछे की तरफ भागे लेकिन वाटर कैनन बंध होते ही वो फिर से पुलिस की बैरिकेडिंग के पास जमा होकर हंगामा और नारेबाजी करते दिखाई दिए आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं को रोकने के लिए पुलिस ने मोहाली से चंडीगड की तरफ जाने वाली सड़क पर बैरिकेडिंग लगा रखी थी क्योंकि प्रदर्शनकारी मोहाली से चंडीगड जाकर गवरनर हाउस का घेराब करना चाहते थी मोहाली से चंडीगड में मौझूद गवरनर हाउस की दूरी खरीब 12 किलोमीटर है पुलिस ने आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं के प्रदर्शन को देखते हुए मोहाली चंडीगड हाईवे को बंद कर दिया पार करके दूसरी तरफ कूद गए बैरिकेडिंग के दूसरी तरफ मौझूद दूसरे प्रदर्शन कारी भी वहां से कूद कर पुलिस वालों की तरफ आने की कोशिश करते दिखाई दिये अंगामा और नारेबाजी कर रहे आम आदमी पार्टी के कारेकरता लगातार वहां लगे बैरिकेड को गिराने की कोशिश करते दिखाई दिये काले रंग की टी-शेट पैना हुआ एक कारेकरता तो बैरिकेड के उपर चड़ गया और नारे लगाने शुरू कर दिये उसके साथ कुछ महिला कारेकरता भी बैरिकेड पर चड़ने की कोशिश करती दिखाई दिये पीले रंग की पकड़ी पैना हुआ आम आदमी पार्टी का एक कारेकरता वहां खड़े पुलिस वालों को हटाते हुए बैरिकेड पार करता दिखाई दिया और सड़क पर लगाई गई बैरिकेडिंग के पास हंगामा शुरू कर दिया चंडिगड में बीजेपी के दफ्तर की तरफ जाने वाली सड़क पर भारी संक्या में पुलिस वाले तैनात दिखाई दिये सड़क को बंद करने के लिए पुलिस ने वहां बड़े बड़े ट्रक खड़े कर दिये थे सड़क पर लगी लोहे की बैरिकेडिंग के एक तरफ भारी संक्या में पुलिस वाले मोर्चा सम्हाले दिखाई दिये और उन्हें बसों में बैठा कर प्रदर्शन वाली जगह से दूर भेज दिया लेकिन गिरफतारी और कोट से रिमांड पर भेज़े जाने के बाद आम आमी पार्टी का घुस्सा फूट पड़ा सुत्रों के मताबिख लिमांड के मुद्धे पर दिल्ली की राव जवन्यों कोट में दोनों फक्तों के बीच जोरदार बहस हुई एडी के वकील ने केजरिवाल को घोटाले का किंग पिन बताया जबकि अर्विन केजरिवाल के वकीलों ने एक राज्जिक के मुख्यमंत्री की गिरफतारी को सरकारी एजंसियों के दुरुप्योग की मिसाल करार दिया कोट में हुई इस बहस से पहले दोपहर करीब साड़े बारा बजे एडी अफसरों का काफिला अर्विन केजरिवाल को लेकर एडी दफतर से राउज इविन्यो कोट के लिए निकला एडी की गाडियां दंदनाते हुए अदालत की तरफ दोड़ती दिखाई थी आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं के प्रतरशन को देखते हुए एडी दफतर और कोट के बाहर बारी संख्या में पुलिस और आरेफ के जवान तैनात कर दिये गए कोट पहुँचने के बाद एडी के अफसर अर्विन केजरिवाल को लेकर सीधे जज के सामने पहुँच गए इस दोरान कोट के गलियारे से गुजरते हुए केजरिवाल का एक वीडियो सामने आया जिसमें 10 से 12 एडी अधिकारी उन्हें कोट रूम की तरफ ले जाते नजर आए आम आदमी पार्टी ने भी सोशल मीडिया पर एक वीडियो जारी किया जिसमें कोट में दाखिल होते हुए अर्विन केजरिवाल ये कहते सुनाए दिये और एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाने शुरू कर दिये कोट में केजरिवाल के वकीलों ने एडी की रिमांड की मांग को खारिच करने के अपील की जबकि E.D. के वकीलों ने शराब गोटाले की जांच के लिए अर्विन केजरिवाल की रिमांड को बेहत जरूरी बताया मतलब ये कि E.D. के वकीलों ने अर्विन केजरिवाल की रिमांड के लिए पूरी ताकत लगा दी E.D. ने दिल्ली के शराव गोटाला मामले में मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल को मस्टमाइंड बताया E.D. के वकील ने इसके लिए अंग्रेजी के किंग पिन शब्द का इस्तमाल किया इसके साथ ही E.D. ने दावा किया कि इस केस से जोड़े कई इलेक्ट्रोनिक सबूत पहले ही मिटा दिये गए थे गोटाले से जोड़े तथ्य चिपाने के लिए कई सारे मुबाइल फोन तोड़े गए थे E.D. ने कोट को बताया कि दो बार कैश ट्रांसफर भी किया गया जबकि कोट में अरविन केजरीवाल की तरफ से का गया कि इस पूरे मामले से अरविन केजरीवाल का कोई लेना देना ही नहीं है इसी वज़े से E.D. ने केजरीवाल को इस शराब गोटाले का किंग पिन माना किंग पिन यानि सबसे एहमाद भी मतलब E.D. ने ये दावा किया कि ये पूरी साजिश अरविन केजरीवाल के इशारे पर ही रची गई और इसके जरीए करोणों की रखम का गबन हुआ E.D. ने दावा किया कि इस पूरे खेल में मनीश शिसोदिया और संजे सिंग भी बराबरी के हिस्सेदार थे आलनकि E.D. के मताबिक इस गोटाले में अरविन केजरीवाल ने सीधे-सीधे हिस्सा नहीं लिया बलकि इसके लिए उनके राइट हैंड माने जाने वाले विजे नायर को काम पर लगाया गया था E.D. के मताबिक विजे नायर ने अरविन केजरीवाल के कहने पर नसिध मीतियों में तोड मरोड का खाका तयार किया बलकि लोगों को डरा धमका कर उनसे उगाही का सारा काम भी वही देखता था और E.D. के मताबिक इसी विजे नायर के जरीए दिल्ली के सीएम अरविन केजरीवाल और उनके सहीयोगियों तक 330 करोड से जादा की रखम पहुंची दावे के मताबिक इसके लिए बाकाइदा पूरी प्लानिंग की गई थी और E.D. की जांच में ये आरोफ लगाया गया कि दिल्ली की नई शराब नीती के जरीए करोडों के घोडाले की पटकता अरविन केजरीवाल के घर पर ही लिखी गई थी E.D. के मताबिक दिल्ली के सीम हाउस में हुई उस बैठक में अरविन केजरीवाल के अलावा मनीश शिसोदिया भी मौजूद थे और इसी बैठक में ये तैह हुआ था कि शराब नीती में प्रॉफिट का जो मार्जिन 6 प्रतिशत है उसे बढ़ा कर 12 प्रतिशत मतलब दुगना कर दिया जाए और इडी के मताबिक खुद ये बात मनीश शिसोदिया के सचीप सी अरविन ने फूस्ताज के दोरान बताई थी और ये दावा क्या गया था कि ये काला खेल अरविन केजरीवाल की आँखों के सामने ही रचा गया और उन्हें इस बात की पूरी जानकारी थी कि इस नई शराब नीथी के जरीए उन्हें करोड़ों का फायदा हो सकता है और इडी का दावा है कि अरविन केजरीवाल अपने प्लैन में काम्याब भी हो गए थे सुत्रों के मताबिक जांच में ये बात सामने आई कि अरविन केजरीवाल ने शराब नीथी की आड़ में शराब माफिया से करीब सौ करोड़ की रिश्वत ली थी और बदले में नई शराब नीथी के जरीए उन्हें फायदा पहुचाने का बादा किया था मतलब केजरीवाल और शराब माफिया ने एक हाथ दे दूसरे हाथ ले का फर्मूला अपनाया ताकि दोनों ही पक्षों को फायदा हो सके और इसमें एक एहम किर्दार निभाया शराब कंपनी इंडो स्पिरिट के डिरेक्टर समीर महिंद्रू ने सूत्रों के मताबिक समीर महिंद्रू ने पूश्ताश में बताया कि अर्विन केजरीवाल से उन्हें उनके राइट हैंड माने जाने वाले विजय नायर ने आइपोन के एप फेस टाइम के जरीए मिलवाए था और E.D. के मुताबिक उसी के जरीए सौ करोड की रिश्वत के रास्ते खुले। E.D. के सूतरों का दावा है कि केजरिवाल ने नई शराब निती में बदलाव करने के बदले में सौ करोड रुपए की रिश्वत मांगी दिया। और जांच में ये बात सामने आएगी इस रकम का इस्तिमाल 2022 में गोवा में हुए चुनाव में आम आदमी पार्टी ने किया था। सूतरों के मताबिक बुच्ची बावु के अकाउंट से ही आम आदमी पार्टी के पास पहले 10 करोड और फिर 15 करोड रुपए ट्रांसवर किये गए और दावा है कि गोवा में आम आदमी पार्टी के लिए चुनाव में काम करने वाले लोगों को इसी रकम से भुक्तान किय गया और दावा है कि गोवा चुनाव में करीब 70 लाक रुपए नकद में दिये गए ये पैसे जिनें दिये गए उनमें आम आदमी पार्टी के कुछ उमीदवार भी शामिल थे इसके लावा कुछ ऐसे लोग भी थे जिन्होंने गोवा चुनाव में रिसर्चर के तौर पर अर्विन केजरिवाल की पार्टी के लिए काम किया था और माना जा रहा है कि उनी की गिरफतारी के बाद दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल का नमबर लगा क्योंकि E.D. ने अपनी जांच में ये दावा किया कि खरीब 600 करोड से जादा केज गोटाले को BRS निता के कविता और दिल्ली के सीम अर्विन केजरिवाल ने मिलकर अंजाम दिया E.D. के मुताबिक इस समझोते के लिए के कविता का ओफर लेकर YSR कॉंग्रेस के सांसद मंगुटा श्रीनिवासलू रेटी दिल्ली पहुंचे थे उन्होंने ही 100 करोड की रिश्वत के बदले के कविता को भी इस शराब घुटाले में भागिदार बनाने की मांग CM के जरिवाल से की थी और E.D. के सूतरों के मुताबिक इसके बाद इस नई सराबनीती के जरिये जादा से जादा धन हुगा ही का फूल प्रूफ प्रेंट टेयार कर लिया गया और इसे मंगुटा श्रीनिवासलू रिट्टी के बेटे रागव मंगुटा के जरिये अंजाम दिया गया ये वही सौ करोड की रकम थी जिसे आम आदमी पार्टी तक पहुंचाने की जिम्मेदारी बुच्ची बाबु को सौंपी गई थी और इडी के मुटाबिक इसी सौ करोड में 45 करोड रुपए आम आदमी पार्टी ने 2022 में हुए गोवा के चुनाव में खपा दिये थी और इसी मामले में जेल में बंद के कविता को सुप्रीम कोर्ट से जटका लग गया दिल्ली शराब गोटाला मामले में आरोपी तिलंगाना के पूर्व मुख्यमंत्री के चंदरशेकर राओ की बेटी के कविता को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा जटका लगा सुप्रीम कोर्ट ने के कविता की जमानत पर सुनवाई करने से इंकार कर दिया इतना है नहीं सुप्रीम कोर्ट ने के कविता के वकील को निचली अदालत जाने का सुझाव भी दिया पिछले हफते एडी की टीम ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया था बीजेपी की केंदरी चुनाव समिती की शाम में एहम बैठक होगी सुत्रों के मुताबिक इस बैठक में उत्तरपदेश, ओडीशा, महराष्ट, तिलंगाना और राजिस्थान समेथ कई राज्यों के लिए उम्मीद्वारों के नाम पर महर लग सकती है इस बैठक में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भी मौजूद रहेंगे बिहार में महागडबंधन में शामिल CPI ने तीन बार विधायक रह चुके अवधेश कुमार को बेगुसराय लोगसबा सीट से अपना उम्मीद्वार बना दिया इससे पहले अटकलें थी कि कॉंग्रेस नेता कनिया कुमार को ये सीट मिल सकती है कनिया कुमार ने 2019 में इसी सीट से CPI के टिकट पर चुनाव लड़ा था तब वो बीजेपी नेता गिरीराज सिंग से चुनाव हार गए थी इस बीज दिल्ली में आम आदमी पार्टी के प्रदर्शन के दौरान दिल्ली सरकार के कई मंत्री भी रासत में ले लिये गए प्रदर्शन कर रही दिल्ली की मंत्री आतिशी को पुलिस बस में भर कर ले गई और इस दोनान आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं ने उन्हें घेर लिया जैसे ही महिला पुलिस कर्वी आतिशी को हिरासत में लेने आई वहां मौझूद तमाम कारेकर्टाओं ने उनके चारों तरफ घेरा बना लिया उसके बाद तो आतिशी को वहां से ले जाने में पुलिस कर्वियों के पसीने चूट गए सैकणों कारेकरताओं के साथ प्रदशन कर रही आतिशी को पुलिस ने जैसे तैसे बस में बठा दिया लेकिन इसके बाद भी उनकी नारे बाजी बंद नहीं हुई वो उस बस की खिड़की से बाहर निकल कर नारे लगाती रही और आतिशी की ही तरह पुलिस ने दिल्ली सरकार में मंत्री सौरब भारदवाज को भी राजत में ले लिया इस दोरान उन्होंने पुलिस टेशन के अंदर बैट कर ही गाने गाना शुरू कर दिया उनके साथ कई कारेकरता भी मौझूद रहे दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद से ही आम आदमी पार्टी कारेकरता धरने पर बैट गये और पुलिस के लिए उन कारेकरताओं पर काबू पाना मुश्किल हो गया दिल्ली के आईटियो इलाके में तो आम आदमी पार्टी के कारेकरता बीच सड़क पर ही बैट गये एक लाइन में बैठे कारेकरताओं ने वहां बैठ कर नारेबाजी करना शुरू कर दिया जिसकी वज़े से सड़क पर लंबा जैम लग गया इस दोरान जब पुलिस उन्हें अठाने पहुंची तो वो वहां से हिलने को भी राजी नहीं हुए इसके बाद पुलिस को जबरदस्ती उन्हें खीच कर वहां से हटाना पड़ा ऐसा ही प्रदर्शन वहां राउज एमिन्यो कोट के बाहर भी दिखाई दिया कारेकरताओं ने वहां लगी बैरिकेडिंग के सामने ही नारेबाजी शुरू कर दी इसके बाद वहां पहुंची पुलिस ने कई कारेकरताओं को हिरासत में ले लिया कई जगहों पर कारेकर्टा हाथों में मैं भी केजरिवाल के पोस्टर लेकर प्रदर्शन करते नजर आए और इस दोरान आमादमी पार्टी की महिला कारेकर्टा भी सड़कों पर उतराई एडी की कारवाई के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे सैकड़ों कारेकरताओं को संभालने के लिए भारी पुलिस पोर्स तैनात कर दी गई और इस दोरान जब पुलिस कुछ महिला कारेकरताओं को वहां से अठाने पहुंची तो वो सड़क परी लेट गई इसके बाद पुलिस उने उठा कर वहां से ले गई दिल्ली के आईटियो इलापते में प्रदर्शन कर रहे कारेकरता पुलिस से भिड़ने तक को तयार हो गए ऐसे में पुलिस और कारेकरता आमने सामने आ गए वहां से आई एक तस्वीर में पुलिस दो कारेकरताओं को गसीट कर वहां से ले जाती नजर आई इस दोरान वहां मौझूद एक महिला कारेकरता उनके पास बैठ कर ही नारे लगाती रही इसके बाद पुलिस ने उस महिला कारेकरता को भी हिरासत में ले लिया आईटियो इलाके में इतनी बड़ी संख्या में कारेकर्टा पहुँच गए कि वहां ट्राफिक की दिफ्कत खड़ी हो गई ऐसे में पुलिस ने सक्ती दिखाते हुए सड़क पर बैठे एक एक कारेकर्टा को वहां से अटा दिया इतर खानून के जानकारों के मताबिक एडी के समंस पर पूश्टाज के लिए नहीं पहुँचना ही केजरिवाल की सबसे बड़ी मुसीबत बना क्योंकि दिल्ली शराब गोटाला मामले में एडी ने उन्हें नौ समंस भेजे थे लेकिन वो एक भी समंस पर पूश्टाज के लिए नहीं पहुँचे थे इसी वज़े से एक रोज पहले एडी के एक टीम उनके घर पहुँच गई थी क्योंकि नौ में समंस के तहट केजरिवाल को 21 मार्च को सुबह 11 बजे पेश होना था लेकिन वो हर बार की तरह इस बार भी पूश्टाज के लिए एडी आफिस नहीं पहुँचे थे यही नहीं वो एडी के समंस को लेकर दिल्ली हाई कोट पहुँच गए थे जानकारी के मताबिक कोट को एडी ने वो सबूत भी दिखाये थे जिनके आधार पर पूश्टाज के लिए केजरिवाल को समंस जारी किये गए थे माना जा रहा है कि दिल्ली हाई कोट से उनको जटका लगने के बाद एडी ने उने गिरफतार करने की तैयारी शुरू कर दी थी कारून के जानकारों का मानना है कि एडी के नौ समंस पर पूश्टाज के लिए न पहुंच कर केजरिवाल ने अपने पैरों पर कुलाडी मार ली थी और सुत्रों के मताबिक दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल को गिरफतार करने से पहले एडी के बड़े अधिकारियों ने एक बैठक की थी दावा किया गया कि दिल्ली हाई कोट से केजरिवाल को राहत नहीं मिलने के बाद जांच एजंसी के अधिकारियों ने ये बैठक की थी। सूत्रों से मिलने जानकारी के मताबिक शुराब घुटाले के जाच के दौरान E.D. को कई एहम सबूत मिले हैं। तक केजरिवाल को पूश्टाज के लिए 9 समंज बेजे थे लेकिन इन 6 महीनों में केजरिवाल एक बार भी पूश्टाज के लिए E.D. के आफिस नहीं पहुचे थे। तक के वो किसी भी तौरा पूश्टाज के लिए E.D. के सामने पेश ना हो सकें। केजरिवाल ने 12 जनवरी को जारी किये गए 4 समंज के लिए विधान सबाद चलने की दलीद ली थी। इसी तरह केजरिवाल ने E.D. के तरफ से जारी किये गए 6, 7, 8 और 9 समंज से बचने के लिए अलग-अलग वज़े बताई। लेकिन इसके बाद भी दिल्ली शराब गोटाला मामले में वो अपनी गिरफतारी नहीं टाल सके। और इन सब के बीश दिल्ली के मुक्यमंत्री अरविन केजरिवाल ने अपनी गिरफतारी के खिलाफ सुप्रीम कोट में दायर याचिका वापस ले ली। आम आदमी पार्टी के तरफ से ये बताया गया कि वो अपनी बाद सबसे पहले निचली अदालत में रखेंगे। आम आदमी पार्टी ने अपनी रणनीत बदल दी। केजरिवाल की लीगल टीम की तरफ से आम आदमी पार्टी को निचली अदालत जाने की सला दी गई। और उनके पास आगे जाने का कोई रास्ता ही नहीं बचता। इसलिए सोच समझ कर सुप्रीम कोर्ट को सबसे आखरी दाओं के रूप में रखने का पैसला लिया गया। उदर बिहार के सुपॉल में एक पुल का हिस्सा आचानक गिर पड़ा। बिहार के सुपॉल में बन रहे राज्य के सबसे लंबे पुल का एक हिस्सा आचानक नीचे गिर गया। इस घटना में एक मजदूर की मौत हो गई जो कि कई लोग गायल हो गई। इस फुल का निर्मान भारत माला प्रोजेक्ट के तहित किया जा रहा है। इलाबाद आइकोट की लगनव बेंच ने यूपी बोर्ड आफ मंदरसा एजुकेशन एक्ट को असमयधानिक परार दिया। कोट ने इस एक्ट को धर्म निर्पेक्ष्टा के सिध्धान के खिलाफ बताया। इसके साथ ही कोट ने यूपी सरकार को निर्देश दिया कि मंदरसों में पढ़ने वाले चात्रों को बुनियादी शिक्षा विवस्था में समयोजित किया जाए। कोंग्रेस को दिल्ली हाई कोट से बड़ा जठका लगा उएकर विभाग की कारवाई के खिलाफ कि याचिका खारिच कर दी। पर उतराए उनके हाथों में पोस्टर और जंडे नजर आए इन लोगों ने केजरिवाल की गिरफतारी के विरोध में नारे लगाए और एक पिंजरा लाए इस पिंजरे पर इडी और सीबियाई लिखा दिखा इसके जरीए इन लोगों ने अपना गुस्सा दिखाया प्रदर्शन के दौरान कई प्रदर्शनकारी बैरिकेट पर चड़ गए बहुत देर तक हंगामा चलता रहा इसके बाद पुलिस ने प्रदर्शनकारीयों को इरासत में लेना शुर यानि इस मामले में विपक्षी कटबंधन केजरिवाल के साथ दिखा चुनाव आयोग कौंचने वाले नेताओं में तो कॉंग्रेस के नेता भी शामिल थे जबकि इससे पहले कॉंग्रेस ही वो पार्टी थी जिसने दिल्ली के शराब घोटाले की शिकायत पुलिस से की थी 2022 में दिल्ली कॉंग्रेस के अध्यक शनिल चौधरी ने पुलिस कमिशनर को इससे जुड़ी एक चिठी लिखी थी उन्होंने चिठी में दिल्ली की शराब नीती पर समाल उठाए थे कोंग्रेस ने दावा किया था कि एक ही कंपणी को अलग-अलग नाम से ठेके दिये गए थे और आरोब लगाया था कि एक एज़रिवाल भी इस घोटाले के इस्टिदार थे कम से कम सौ करोड की रिश्वत ली गई थे यानि जिस कॉंग्रेस ने केजरिवाल की गिरफतारी पर इतना हल्ला मचाया प्रतर्शन किया पिछले साल वही कॉंग्रेस केजरिवाल पर निशाना साथ रही थी सौ करोड के गोटाले से केजरिवाल का सीधा कनेक्शन जोड रही थी कॉंग्रेस नेता अलकाल आम्बा ने तो सिसोधिया और केजरिवाल दोनों को घेरा था कॉंग्रेस के ये सुर पहले थे क्योंकि अब वो केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ है और इसलिए उसने सड़कों पर प्रतर्शन किया लेकिन विपक्षी कटबंधन मनने से पहले आम आदमी पार्टी के नेताओं के तेवर अलग थे उन्होंने परिवारवाद के मुद्धे पर कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी समेच कई विपक्षी पार्टीयों को घेरा था आमादमी पार्टी की नेता संजे सिंग ने तो एक रैली में विपक्षी पार्टीयों के एक एक नेता का नाम लेकर उनपर निशाना साथा था लेकिन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद विपक्षी गटबंधन जिस तरह से एकजूट हुआ उसके बाद संजे सिंग का वो बयान चर्चा में आ गया क्योंकि आज पूरा हिंदुस्तान चंद परिवारों के कबजे में है चंद परिवारों ने देश की राजनीती पर कबजा कर लिया है पूरव से लेके पस्चिम तक उत्तर से लेके डक्षिन तक चंद परिवारों का देश की राजनीती पर कबजा है चले ज़ाईगे कश्मीर, सेख अब्ल्ला, फारूक अब्ल्ला, उमर अब्लला, एक यपरिवार की पाठी। जाए बिहार लालू यादो राबडी यादो तेजस यादो मीसा यादो तेजस्वी यादो एक ही परिवार की पार्टी चले जाए जार्खन तुर्गा सुरेन सेमन सुरेन सीबू सुरेन एक ही परिवार की पार्टी चले जाए ये उडीसा बीजू पतनायक नवीन पतनायक ए परिवार की पार्टी। के ASI सर्वे पर रोक लगाने से इंकार कर दिया। अधालत ने मुस्लिम पक्ष की आचिका खारिज करते हुए साफ कर दिया कि इस मामले में फिलहाल कोई आदेश जारी नहीं होगा। इस बीच ASI ने हाई कोट के आदेश के बाद भूच्छाला के सर्वे का काम शुरू कर दि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को भूटान के सर्वोच नागरिक सम्मान Order of the Drug ग्यालपों से नवाज आ गया। वो भूटान में ये सम्मान पाने वाले पहले ऐसे व्यक्ति हैं जिने दूसरे देश के प्रमुक के तौर पर ये प्रतिष्टित पुरसकार दिया गया। इ इस से पहले प्रधान मंत्री के बुटान पहुंचने पर उनका जोरदार स्वागत किया गया। इसके बाद पीम ने बुटान के प्रधान मंत्री और भुटान नरेश से मुलाकात की। पुलिस के बैरिकेड पर दस से ज्यादा बार धक्य मारे। आनके इस दौरान बैरिकेड के दूसरी तरफ मौझूद पुलिस वालों ने बैरिकेड को गिरने से रोके रखा। आम आदमी पार्टी के कुछ दूसरे कारिकरता भी बैरिकेड पर चड़े हुए दिखाई दिय आम आदमी पार्टी के कारिकरताओं ने आरोप लगाया कि बीजेपी के इशारे पर केंद्रिय एजेंसियां विपक्ष के नेताओं को निशाना बना रही है। काफी देर तक रुक्षेत्र में उस सड़क पर हंगामा होता रहा। लेकिन दूसरी तरफ मुख्यमंत्री के जेल जाने के बाद आम आदमी पार्टी ने जेल सही दिल्ली की सरकार चलाने की तयारी कर ली क्यूंकि अर्विन केजरिवाल के जेल जाने के बाद हर किसी के मन में ये सवाल उठने लगा कि दिल्ली में केजरिवाल की गयर किया था कि अगर इस्तीफा देनी की नौबत आई तो दिल्ली की शिक्षा मंत्री आतिशी दिल्ली की सरकार चलाएंगी। हालां कि एक रोज पहले गिरफतारी के बाद अर्विंद केजरिवाल ने मुख्यमंत्री पत से इस्तीफा नहीं दिया था। मतलब ये कि आम आदमी पार्टी इस परिस्तिती के लिए पहले से तयारी कर रही थी। क्योंकि काफी लंबे वक्त से शराब गोटाला मामले में मुख्यमंत्री आर्विंद केजरिवाल पर गिरफतारी की तलवार लटक रही थी। जानकारों के मताविक भारत के संविधान में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है जिसमें किसी भी मामली में गिरफतारी के बाद आरोपी मुख्यमंत्री को इस्तीफा देना ही होगा और सूत्रों के मताविक इसी वज़े से आम आदमी पार्टी और अद्विंद केजरिवाल ने जेल से सरकार चलाने का प्लैन तयार किया था लेकिन जेल से सरकार चलाने की रहा में आम आदमी पार्टी को कई तरह की कानूनी चुनोतियों का सामना करना पड़ सकता है क्योंकि सूत्रों के मताविक तिहार जेल के मैनुवल यानि नियम काईदों में जेल से सरकार चलाने का कोई प्रावधान ही नहीं मतलब ये कि भले ही आमादमी पार्टी ने जेल से सरकार चलने की तयारी की हो। लेकिन इसकी अजासत शायद ही उसे जेल प्रशासन से मिले। सूतरों के मुदाबिक दिल्ली के टिहार जेल के मैनुवल में किसे भी मुख्यमंत्री के जेल से सरकार चलाने का प्रावधान नहीं है जेल मैनुवल एक रूल बुक होती है जिसमें जेल में बंद कैदियों के लिए नियम कायदे लिखे होते हैं जेल प्रशासन इसी के हिसाब से काम करता है। जेल मैनुवल के मुताबिक जेल में बंद कैदी को हफते में दो बार उसके रिष्टेदारों और परिजनों से मुलकात कराई जाती है। आरोपी को दस लोगों के नाम देने होते हैं और वो लोग ही जेल में फोन करके मिलने की तारीख और समय मांग सकते हैं। एक बार मुलाकात में सिर्फ तीन लोग ही जेल में आरोपी से मिल सकते हैं। मतलब ये कि अगर अर्विन केजरिवाल जेल से सरकार चलाते हैं तो इसमें उन्हें कई तरह की दिख्कततें सामने आ सकती हैं और अगर फाइलों पर साइन कराना भी हो तो जेल सुप्रेटेंडेंट से लिखित इजासत लेनी होगी एक राज्य के मुख्यमंत्री के कंधों पर कई तरह की जिम्मेदारिया होती है कैबिनेट की बैठक के अलावा मुख्यमंत्री को दिन भर अफसरों के साथ बैठकें करनी पड़ती है और जेल में रहते हुए ये सारी चीजें संभव नहीं है और जिस शराब घुटाला मामले में अर्विन केजरीवाल को गिरफतार किया गया वो शराब नीती तीन साल पहले बनाए गई थी उस दोरान दिल्ली के डिप्टी सीम रहे मनीश सोधिया ने नई शराब नीती लाने का ऐलान किया था और वो तारीख थी 22 मार्च 2021 यानि ठीक तीन साल पहले दिल्ली के डिप्टी सीम रहे मनीश सोधिया ने नई शराब नीती लाने का ऐलान किया था सोधिया से जब इसे लाने की वज़ा पूछी गई थी तो उन्होंने दो तर्क दिये थी पहला ये कि इससे माफिया राज खत्म होगा और दूसरा ये कि इससे सरकारी खजाना बढ़ेगा 17 नमंबर 2021 को नई शराब नीती 2021-22 लागू कर दी गई थी इसके लागू होते ही शराब कारोबार से सरकार बाहर हो गई और पूरा कारोबार नीजी हाथों में चला गया था कई बड़े ओफर और डिसकाउंट देने की वज़ह से शराब की जमकर बिक्री हुई थी और इससे दिल्ली सरकार का खजाना तो बढ़ा लेकिन इस नई नीती का जमकर विरोध भी होने लगा था 8 जुलाई 2022 को दिल्ली के मुख्य सचिव नरेश कुमार ने नई शराब नीती में घोटाला होने का आरोब लगा था उन्होंने इससे जुड़ी एक रिपोर्ट उपराज जपाल वीके सकसेना को भेज दी थी रिपोर्ट में सिसोधिया पर नियोमों को ताक पर रखकर शराब कारोबारियों को फाइदा पहुचाने का आरोब लगा गया था और बाद में उपराज जपाल ने भी उनकी और कैबिनेट की मनजूरी के बिना शराब नीती में बदलाब करने का आरोब लगा दिया था 22 जुलाई 2022 को दिल्ली के उपराज जपाल ने मुख्य सचित की रिपोर्ट के आधार पर मामले की जांच सी बियाई से कराने की सिपारिश कर दी थी और उसी दोरान विवाद बढ़ता देख दिल्ली सरकार ने 28 जुलाई 2022 को नई शराब नीती रद्द कर दी थी इसके बीचे दलील ये दी गई थी कि खुदरा और थोक कारोबारियों के शराब के धंदे से हटने की वज़े से ऐसा किया गया बाद में 17 अगस 2022 को सीबी आई ने मनीश सिसोदिया, तीन रिटायर सरकारी अफसर, नौ शराब करोबारी और दो कमपनियों के खिलाब केस दर्च कर लिया था इन पर भष्टा चार से जुड़ी धाराओं के तहट केस दर्च किये गए थी 19 अगस को दिल्ली के उप मुख्य मंत्री मनीश सिसोदिया से जुड़े घर और ठिकाने समेट 7 राजियों के 31 ठिकानों पर चापे मारे गए और इसके बाद सिसोदिया ने दावा किया था कि सीबी आई को कुछ नहीं मिला तीन दिन बाद 22 अगस 2022 को ईडी ने सीबी आई से मामले की जानकारी लेकर मनी लॉंडरिंग का केस दर्च कर लिया था क्योंकि सिसोदिया के पास ही आपकारी विभाग था इसलिए उन्हें इसमें मुख्य आरोबी बनाय गया कई बार पूश्टाश के बाद जाँच एजिंसी ने 26 वरवरी को उन्हें गिरफतार कर लिया था सिसोदिया पर आरोब लगा गया था कि उन्होंने मनमाने और एकतरफा फैसले लिये थी उनके फैसलों की वज़े से सरकारी खजाने को भारी नुकसान पहुंचा और शराब कारोबारियों को फायदा हुआ इस भी जोडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पतनाय की पार्टी बीजेडी और बीजेपी में गडबंधन पर बात नहीं बन सकी दोनों पार्टियों ने राज्य की 21 लोगसवा सीटों और 147 विधानसवा सीटों पर अलग-अलग चुनाव लड़ने का फैसला लिया उटिशा में लोगसवा के साथ ही विधानसवा के भी चुनाव होने है बीजेपी ने लोगसवा उम्मीद्वारों की चौती लिस्ट जारी कर दी इस लिस्ट में तमिलनाद के लिए 14 पृत्याशियों के नाम और पुदुच्यरी सीट के उम्मीद्वार का नाम शामिल एक रोज पहले बीजेपी ने तमिलनाट के नौ उम्मीदवारों के नामों का इलान किया था टीमसी ने चुनाव आयोग से पश्चे मंगाल के राज़पाल सीवी आनन बोस के खिलाफ शिकायत की टीमसी ने राज़पाल पर चुनावी प्रक्रिया में दखल देने का आरोप लगाया कुछ दिन पहले वहां के राज़पाल ने लोगसभा चुनाव से जुड़े किसी भी मुद्धे पर लोगों से जुड़ने के लिए पोर्टल लोग सभा लॉंच किया था इस पर टीमसी ने आपत्ती जताई इधर दिल्ली शराब घोटाला मामले में अरविन केजरिवाल समेथ 16 लोग गिरफतार किये जा चुके केजरिवाल से पहले दिल्ली के पूर्व रिप्टी सीम मनीश सिसोधिया, राज्यसभा सामसाथ संजय सिंग और पूर्व मुख्य मंत्री के चंदरशेकर राओ की बेटी के कविता की गिरफतारी की जा चुकी है और सूत्रों के मतावेक पूश्टाज के दोरान के कविता ने कई बार इस मामले में अरविन केजरिवाल का नाम लिया था और दो घंटे की पूश्टाज के बाद रात करीब नौ बजे केजरिवाल को गिरफतार कर लिया गया था दिल्ली शराब गोटाला मामले में इस साल ये दूसरी गिरफतारी है लेकिन दिल्ली के पूश्टाला मामले में सबसे जादा गिरफतारियां 2023 में हुई उस साल जांच एजिंसियोंने शराब कारोबारी गॉताम मलहुतरा, रागव मंगुटा और दिनेश अरोडा समेत कई लोगों को गिरफतार किया था लेकिन 2023 में सबसे बड़ी गिरफतारी मनीश इसोदिया के रूप में हुई थी तब वो दिल्ली के उपमुखे मंत्री थी लेकिन 26 फरवरी 2023 को गिरफतारी के बाद उन्हें पद से इस्तीफा देना पड़ा था उनके बाद 4 अक्टूबर 2023 को आम आदमी पार्टी के वरिष्ट नेता और राजे सबा सांसत संजे सिंग को भी गिरफतार कर लिया गया था इसी वज़े से आम आदमी पार्टी को बड़ा जटका लगा था सूत्रों ने दावा किया कि शराब कारोबारी दिनेश रोडा, संजे सिंग, मनीश सोदिया और विज़े नायर के बेहत करीमी हैं जानकारी के मताबिक बाद में दिनेश रोडा सरकारी कवाह बन गए और पूश्ताच में उन्होंने आम आदमी पार्टी के नेताओं के नाम उगल दिये थे इस बीच हिमाचर प्रदेश के तीन विधायकों ने स्तीफा दे दिया इमाचर प्रदेश में पिछले महीने हुए राजेसवा चुनाव में बीजेपी के प्रत्याशी को वोट देने वाले तीन निर्दलिये विधायकों ने स्तीफा दे दिया खबरे की ये तीनों बीजेपी में शामिल हो सकते हैं जम्मु कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री गुलाम नभी आजाद की पार्टी डीपी एपी को चुनाव आयोग ने बाल्टी चिन आवंटित किया गुलाम नभी आजाद ने कॉंग्रेस छोडने के बाद पिछले साल ये पार्टी बनाई थी उनकी पार्टी टीपी एपी ने जमू कश्मीर की सभी पांच लोकसबा सीटों पर चुनाव लड़ने का अलान किया है उत्रप्रदेश के बदाईउं हत्या कांड में शामिल जावेद नाम के दूसरे आरोपी को 14 दिन की नियाएक हिरासत में जेल भेज दिया गया कारवाई का जम कर विरोथ किया और जबरन जैपूर के बीजेपी दफ्तर में गुसने की कोशिश की लेकिन वहाँ पुलिस कर्वी उनके सामने किसी चट्टान की तरह खड़े हो गए और आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं को बीजेपी दफ्तर में गुसने से रोक दिया तभी वहाँ बैरिकेड के पास ही उन्होंने नारेबाजी शुरू कर दिया इस दोरान प्रदर्शन कर रहे कारेकरता अपने हाथों में पोस्टर लेकर लेकर लहराते नजर आए और कुछ कारेकरता तो बैरिकेड हड़ा कर सड़क के दूसरी तरफ आ गए लेकिन पुलिस के जवानोंने सकती दिखाई और उन्हें खदेड दिया इस बीच कुछ कारेकरता उनसे फिड़ गए तभी पुलिस के जवानोंने दंडे बरसाने शुरू कर दिया इसके बाद तो सड़क पर एके कारेकरता को पुलिस कर्मी दोडा-डोडा का दंडे मारते दिखाई दिये और उनमें एक कार्यकर्ता तो सड़क पर ही लेट गया उसे पुलिस कर्मियों ने उठाया और हिरासत में ले लिए इसके साथ ही कई दूसरे कार्यकर्ताओं को भी पुलिस कर्मी वैन और बस में डालते दिखे महां बीजेपी दफ्तर के बाहर हंगामा कर रहे प्रदर्शन कारियों को हिरासत में लेने के दौरान वो शोर शराबा करते दिखे कार्यकर्ताओं ने पुलिस की कार्रवाई का विरोध करते हुए उस बस के अंदर भी नारे लगाए जबकि दिल्ली के मुख्यमंतरी आर्विन केजरिवाल ने इस्तीफा देने से इंकार कर दिया कुछ दिन पहले ही ज़ारखंड के पूर्व मुख्यमंतरी हेमन सुरेन ने भी ऐसा ही किया था 31 जनवरी को गिरफ्तार किये जाने से ठीक पहले उन्होंने राजजपाल को इस्तीफा सौफ दिया था हेमन सुरेन को जमीन गोटाले के एक मामले में एडी ने गिरफतार किया था साल 1997 में लालू प्रसाद यादव ने भी खुद पर गिरफतारी की दलवार लटकने के बाद बिहार के मुख्यमंत्री का पद छोड़ दिया था क्योंकि सीबी आई ने चारा गोटाले के एक मामले में उनके खलाफ वरंट जारी कर दिया था यही वज़ड़ ही कि तब लालू प्रसाद यादव ने चौकाने वाला पैसला लेते हुए मुख्यमंत्री की कुर्सी पर अपनी पत्मी रावडी देवी को बैठा दिया था इमन सुरेन और लालू प्रसाद यादव के अलावा तमिलनाड में जे जैलालिता करनाटक में बिये सेडियो रप्पा और मध्र प्रदेश में उमा भारती को भी गिरफ्तारी से पहले मुख्यमंत्री का पद छोड़ना पड़ा था इधर जेल में बन्द यूट्यूबर अलविश यादव को कोट से रात मिल गई नशे के लिए सांपों के जहर की सप्लाई के मामले में गिरफ्तार हुए यूट्यूबर अलविश यादव को कोट से जमानत मिल गई उन्हें 17 मार्च को उत्तरप्रदेश की नोएडा पुलिस ने गिरफ्तार किया था पश्चि मंगाल में शिक्षक भरती गोटाले को लेकर एडी ने राजिक के मंतरी चंदरनाथ सिना के आवास पर चापे मारी की बताया गया कि मंतरी के आवास के अलावा भी कई जगों पर चापे मारे गए कॉंग्रेस के राश्ट्री प्रवक्ता रोहन गुप्ता ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया इसके साथ ही उन्होंने बिना नाम लिए पार्टी के कुछ बड़े नेताओं पर गंभीर आरोब भी लगाए कॉंग्रेस ने उन्हें एमदबाद पूर्व सीट से टिकेट दिया था लेकिन बाद में उन्होंने चुनाव लड़ने से इंकार कर दिया था इस भी सूत्रों के हवाले से खबर आई कि गिरफतारी के बाद पहली रात एडी मुख्याले में अर्विन केजरिवाल को नींद नहीं आई उन्हें वहाँ लॉक अप में रखा गया था और इस दोरान केजरिवाल भी कैमरे की निगरानी में रहे इसके साथ ही आसपास सुरक्षा कर्मी भी तैनात रहे इडी दफ्तर की तीन मंजिला एमारत में दो लॉक अप हैं और दोनों ही लॉक अप ग्राउंड फ्लोर पर बने हैं बताया गया कि उनमें एक लॉक अप में अर्विन केजरिवाल को बंद करके रखा गया था सुत्रों के मताबिक उस लॉक अप में वो रात भर परिशान रहे और उन्हें नींद नहीं आए आनकि अपील करने पर उनके घर से कंबल और दवाईयां मंगवा कर उन्हें दी गई नियमों के मताबिक एडी की गिरफ्ट में आए किसी भी आरोपी को अपील के बाद दवाईयां और जरूरत का सामान दिया जा सकता है और इसी अपील के बाद केजरिवाल को भी दवाईयां और जरूरत की चीज़े एडी के दफ्तर में मुहिया कराई गई लेकिन सुत्रों ने दावा किया कि केजरिवाल लॉक अप में ठीक से सो नहीं पाए और सुबद जल्दी उड़ गए इसके बाद उन्हें लॉक अप के अंदर ही नाच्टा दिया गया और उन्होंने अपनी रूटीन की दवाईयां ली वहीं सुत्रों ने दावा किया कि अर्विन केजरिवाल की परिशानी अभी और बढ़ सकती है और पूश्ताच के दोरान सिर्फ वीडियो रिकॉर्डिंग ही नहीं बलकि लिखित मयान भी दर्श किये जाएँगे यानी केजरिवाल से किये जाने वाले एक-एक सवाल और उनके दिये गए जवाब विस्तार से लिखे जाएँगे सुत्रों के मताबिक ED की स्पेशल टीम अर्विन केजरिवाल और के कविता को आमने सामने बठा कर पूस्टाच करेगी कुछ दिनों पहले ही ED ने BRS नेता के कविता को गिरफतार किया था उन पर भी शराब घोटाले में शामिल होने का आरोप है इतना ही नहीं सुत्रों ने ये भी दावा कर दिया कि ED की टीम शराब घोटाले के दूसरे आरोपियों से भी केजरिवाल का आमना सामना करवाएगी इस भी जर्विन केजरिवाल पर शराब घोटाले की जांच कर रहे एडी के अधिकारियों की जासूसी करवाने का आरोब लग गया सूत्रों के मताबिक केजरिवाल एडी के अधिकारी कफिल राज और सत्यवर्थ पर लगातार नजर रखे हुए थे क्योंकि एडी के दोनों ही वरिष्ट अधिकारी शराब घोटाला मामले की जांच कर रहे थे और सूत्रों का मताबिक अर्वित केजरिवाल के घर से जासूसी की सिबूत मिलने का दावा किया गया आरोप लगा कि वो एडी के दोनों अधिकारी कफिल राज और सत्यवर्थ का डौसियर बनवा रहे थे और दावा किया गया कि गिरफतारी के बाद उनके घर से जो दस्तावेज मिले उन्होंने इसकी पुष्टी कर दी की सूत्रों के मिताबक गिरफतारी के दोरान तलाशी में केजरिवाल के घर से देड़ सो पन्नों के दस्तावेज बरामत किये गए दावा किया गया कि एडी उन दस्तावेजों की जांच में जुड़ गई ताकि ये पता लगाया जा सके कि केजरिवाल ने उन अधिकारियों के बारे में इतनी जानकारी आखिर क्यों एकठा के उधर इस बार के लोगसबा चुनाव में लालू परसाद यादव की एक नहीं बलकि दो बेटियां चुनाव रड़ेंगी ये तैय हो गया कि लालू यादव की बेटी मीसा भारती बिहार के पाटली पुत्र से चुनाव रड़ेंगी और रोहिनी आचारे बिहार की सारण सीट से मैदान में उतरेंगी ये दोनों वो सीटे हैं जहां से 2009 में लालू यादव ने खुद चुनाव रड़ा था इस बार इनी सीटों से उन्होंने अपनी बेटियों को टिकेट दी यानि इस बार के चुनाव में लालू यादव की दो दो बेटियां लड़ेंगी ये खबर पहले ही उड़ी थी कि इस बार मीसा भारती और रोहिनी आचारे दोनों चुनाव लड़ सकती हैं इसके कुछ दिन बाद ये पक्का हो गया और खबर आ गई कि मीसा भारती बिहार के पाटली पुत्र से चुनाव लड़ेंगी और रोहिनी आचारे बिहार की सारण सीट से ताल ठोकेंगी अपने पिता को किटनी देने वाली रोहिनी आचारे के लिए ये पहला मौका होगा जब वो चुनाव लड़ेंगी लेकिन मीसा भारती इससे पहले भी चुनाव लड़ चुकी है वो पाटली पुत्र से 2014 और 2019 का लोगसभा चुनाव लड़ चुकी है लेकिन दोनों बार वो हार गई थी और दोनों बार उन्हें बीजे पी के राम कृपाल यादव के हाथों ही मात मिली थी इसके बाद RJD की ओर से उन्हें राज्यसभा भेज़ दिया गया था और मिसा भारती के राज्यसभा का कारिकाल करीब चार साल बचा हुआ लेकिन इसी बीच खबर आगए कि मिसा भारती एक बार फिर पाटली पुत्र से चुनाव लड़ेंगी मिसा भारती लालुयादव की सबसे बड़ी बेटी है ये वो कानून था जिसके तहद 1975 से 1977 के बीच आंदोलन कारियों को गिरफतार किया गया था और लालुयादव भी इसी कानून के तहद जेल में बंद थे और उसी दोरान उनकी बड़ी बेटी का जन्म हुआ था लालुयादव ने अपनी किताब में भी इससे जुड़ी पूरी कहानी लिखी थी और बताया था कि उन्हें जेपी ने सुझाव दिया था कि वो अपनी बेटी का नाम मीसा कानून के नाम पर रख दे इसके बाद लालू यादव ने अपनी बड़ी बेटी का नाम मीसा भारती रख दिया था और इसके सालों बाद जब मीसा भारती अपने बेटे को लेकर संसद बहुंची थी तो एक बार फिर इस बात की चर्चा हुई थी उस वक्त पर लोगों ने सुझाव दिया था कि मीसा भारती भी अपने बेटे का नाम उसी तरह रखें जैसे उनका नाम रखा गया था ये सला मीसा भारती को तब दी गई थी जो अपने दो महीने के बेटे को लेकर संसत के शीत कालीन सत्र में पहुँच गई थी यानि जिन परिस्थितियों में लालु यादव की बेटी का नाम रखा गया था उसकी चर्चा सालों तक होती रही वैसे नाम के अलावा मीसा भारती अपनी MBBS की डिगरी की वज़े से भी खूब चर्चा में थी और इसके बाद लालु यादव के विरोधियों ने मीसा भारती के MBBS में टॉप करने पर सवाल उठा दिया थी यही नहीं मीसा भारती की मेडिकल प्राक्टिस नहीं करने पर भी सवाल उठे थे लेकिन मीसा भारती ने इस बात की दलील दी थी कि परिवार और काम के बीच में तालमेल बठाना मुश्किल हो जाता इसलिए उन्होंने प्राक्टिस नहीं की लेकिन विरोधियों ने मिसा भारती की दलील नहीं मानी थी और मिसा भारती के M.B.B.S. में टॉप करने पर बार बार सवाल उठाये थी यानि मिसा भारती का नाम और डिग्री दोनों चर्चा में रह चुके हैं और उनकी सियासत में एंट्री के बाद उन पर भष्टा चार के आरोप भी लगे मिसा भारती और उनके पती शेलेश कुमार के खिलाव हजारों करोड की हिरा फेरी के मामले की जांच चल रही है E.D. इस मामले में उनसे कई बार फूश्टाच कर चुकी है और इनी मामलों की जांच के बीच R.J.D. ने मिसा भारती को बिहार की पाटली पुत्र सीट से टिकेट देने का फैसला किया बिहार की पाटली पुत्र सीट 2008 में बनी थी और इससे पहले पटना में केवल एक लोगसबा क्शेत्र था लेकिन 2008 में परिसीमन हुआ और इसके बाद दो लोगसबा सीटे मन नहीं पहली पाटली पुत्र और दूसरी पटना साहिब रिकॉर्ड है कि पाटली पुत्र में अब तक हुए तीनो लोगसबा चुनाओं में एंडिये को ही जीत मिली है और 2014 और 2015 में मीसा भारती को एंडिये के राम कृपाल यादव ने मात दी थी लेकिन मीसा भारती एक बार फिर पाटली पुत्र से चुनाओ लड़ने जा रही है और उनके अलाबा लालु यादव की तूसरी बेटी रोहिनी आचार बिहार की सारण लोगसबाशीट से चुनाओ लड़ने इसके संकेत आरजडी की के मलसी और लालु यादव के परिवार के खरीबी कहे जाने वाले सुनील कुमार सिंग ने कुछ दिन पहले ही दे दिये थे और अब उन खबरों पर महर लग चुकी है क्योंकि लालु प्रसाद यादव की एक और बेटी की सियासत पे एंट्री होने जा रही है लालु यादव के नौ बच्चे हैं, साथ बेटियां और दो बेटे, दोनों बेटे तेजस्वी और तेजप्रताब बिहार की सियासत में सक्री हैं लालु यादव की सातों बेटियों के नाम है मीसा भारती, रोहिनी आचारे, चंदा यादव, रागिनी आदव, हेमा यादव, अनुष्का राव और राजलक्ष्मी इन सातों बेटियों में मीसा भारती पहले से सियासत में है और अब रोहिनी आचारे सारण से चुनाव लड़ने जा रही है और इसके संकेत तीन मार्च को पटना में आरजेडी की जन विश्वास रैली में ही मिल गए थे क्योंकि उस रैली में रोहिनी आचारे मंच पर नजर आई थी वो रैली में शामिल हुए विपक्ष के निताओं से मिलती दिखी थी ये पहला मौका था जब रोहिनी आचारे सियासी मंच पर लालू प्रसाद यादव के साथ दिखी थी और इस्रैली के कुछी दिन बाद खबर उड़ी थी कि रोहिनी आचारे का सियासी सफर शुरू होने वाला है रोहिनी आचारे का नाम तब खूब चर्चा में आया था जब उन्होंने लालू प्रसाद यादव को अपनी एक किड्नी दी थी और इसके बाद लालू प्रसाद यादव की सेहत में सुधार हुआ था रोहिनी आचारे के सारण से चुनाव लड़ने की अटकलों के बीच आरजेटी नेताओं ने इस बात का जिक्र भी छेड़ दिया किड्नी डोनेट करके अपने पिता जी के आयू को बढ़ने का काम किया इससे बड़ा सौभागिय किसी भी पिता के लिए नहीं हो सकता सोशल मीडिया पर सक्रिये रहने वाली रोणी आचारे ने अपने पिता को किड्नी देकर एक अलगी छवी बनाई पिछले महीने जेडियू और आरजेटी का गडबंधन तूटने पर उनकी सोशल मीडिया पर की गई पोस्ट भी चर्चा में थी क्योंकि इससे उनकी तेज तर्रार चवी भी सामने आ गई थी क्योंकि अपनी पोस्ट में वो नितीश कुमार पर खुब भड़ की थी वो लालू प्रसाद यादव के परिवार से राजनीती में आने वाली चटी सदस्य हैं क्योंकि खुद लालू प्रसाद यादव, उनकी पत्नी राबडी देवी, उनकी बेटी मीसा भारती और दोनों बेटे तेजस्वी और तेजप्रताब राजनीती में सक्री हैं और चुनाव भी लड़ चुके हैं तेज प्रताब और तेजस्वी ने विधान सभा चुनाव लड़ा आए जब कि लालू प्रसाद यादव, राबडी देवी और मीसा भारती लोग सभा चुनाव लड़ चुके प्रसीबन के बाद इसका नाम सारं हो गया और च्परा को इसका मुख्यालै बना दिया गया, आसान भाषा में कहें तो च्परा लोगसभा सीट का नाम सारं लोगसभा सीट पढ़ गया, सारं गङगा, गंडग। और घॉजली चैसे जिलों से अलग करता है, या यूँ कहेंगी गंडक नदी सारण और वैशाली और मुझफरपुर्ख के बीच बॉर्डर लाइन की तरह काम करती है और कुछ इस तरह की सीमा गागरा नदी भी बनाती है कि दो अमीनवारों के बीच ही कांटे की टक्तर हुई लालू यादव की एंट्री से पहले इस सीट को कॉंग्रेस का गढ़ कहा जाता था कॉंग्रेस के राम शेकर सिंग तो लगातार चार बार सारण से चुनाव जीते थे लेकिन 1977 में लालू प्रसाद यादव ने इस सीट से बंपर जीत हासिल की थी और अबके सारण और तबके छपरा से जीत कर सुर्कियों में आ गए थे जेपी आंदोलन को इस जीत की बड़ी वज़ा माना गया था क्योंकि लालू यादव इस सांदोलन में से निकले बड़े नेताओं में से एक थे और आपातकाल के दोरान पूरु प्रधान मंत्री इंद्रा गांधी के खराफ खड़े हो गए थे कहते हैंगे 1977 में हुए लोकसबा चुनाव में लालू प्रसाद यादव को जेपी आंदोलन से उठी उसी लेहर का फायदा हुआ था यही नहीं 1977 के बाद वो 1989, 2004 और 2009 में बिहार की सारण सीट से चुनाव जीते थे और लालू प्रसाद यादव के चुनाव लडने पर 11 साल की रोक लगा दी गई थी लेकिन लालू प्रसाद यादव ने इसका भी तोड़ निकाल दिया था क्योंकि 2014 में सारण से राबडी देवी चुनाव लड़ी थी वो अलग बात है कि राबडी देवी को राजीव प्रताव रूडी ने सारण से हरा दिया था और इसके बाद 2019 में राबडी देवी सारण से चुनाव नहीं लड़ी थी तब RJD ने चंदरिका राय को मैदान में उता रहा था लेकिन वो भी हार गय थे इसके बाद चंदरिका राय ने RJD छोड़ दी थी और जेडियू में शामिल हो गय थे यहनी सारण में लालू प्रसाद यादव के बाद न तो राबडी देवी ही जीत पाई और नहीं लालू प्रसाद यादव के समधीच चंदरिका राय उल्टा बाद में चंदरिका राय आरजेडी छोड़ कर जेडियू में शामिल हो गय थे और दोनों बार आरजेडी के प्रक्तियाशियों को बीजेपी के राजीव प्रताब रूडी नहीं हराया था 2014 और 2019 के लावा वो 1996 और 1999 में भी सारण से चुनाव जीत चुके हैं इस बीज बिहार के उपमुके मंतरी समराट चौधरी ने लालु यादव की बेटी पर निशाना साधा बिहार के उपु मुखे मंतरी समराट चौधरी ने लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचारे को सारण सीट से टिकट दिये जाने पर विवादास पद बयान दे दिया लालू प्रसाद जी ऐसे नेता है जो टिकट बेचने में माहिर खेला लिए पिहार के आरा से एक ऐसा वीडियो सामने आया जिसे देखकर लोग खौफ से बर गए वहाँ चलती ट्रेन में चड़ने की कोशिश करना एक आदमी के लिए खतरनाक साबित हो गया वो आदमी सामान से भरा बैग लेकर उस ट्रेन में चड़ने की कोशिश कर रहा था कि उसका पैर लड़ खड़ा गया और वो उस ट्रेन में चड़ने की बजाए फिसलते हुए नीचे आ गया लेकिन वो पुलिस कर्मी तुरंट उसे खीच कर उस ट्रेन से दूर ले आया इस दोरान उस आदमी को देखने के लिए वहाँ लोगों की भीड जमा हो गया गरीमत ये रही कि उस आदमी को सही सलामत बचा लिया गया केंदर सरकार ने करिबियाई देश हेती में फसे भारतियों को निकालने के तयारी पूरी कर ली करिबियाई देश हेती में फसे भारतिये नागरिकों को निकालने के लिए केंदर सरकार ने ओपरेशन इंदरावती शुरू कर दिया इस operation के तहित हेती से भारतिय नागरिकों को करिबियाई देश दॉमिनिकन रिपब्लिक पहुंचाय जाएगा फिर वहां से उन्हें भारत लाय जाएगा हेती में पिछले 23 दिनों से जारी हिंसा में कई लोगों की मौत हो चुकी है इलाबाद हाई कोट ने फरार चल रहे यूपी के पूर्व मंत्री अमर मनी त्रिपाटी की आचिका खारिच कर दी उन्होंने संपत्तियां कुर्ख करने के निचली अदालत के फैसले को हाई कोट में चुनोती दी थी पराश की सांगली सीट पर महाविकास अगाडी में तनाव बढ़ने की खबर आई क्यूकि इस सीट से उद्धव ठाकरे अपने प्रत्याशी का एलान कर चुके है गडबंधन में उनकी साथी कॉंग्रेस भी सांगली से चुनाव लड़ना चाती है एक दिन पहले ही खबर आई थी कि सांगली सीट पर महाविकास अगाडी में पेच फसा हुआ है और इसके अगले ही दिन खबर आई कि इस सीट के लिए उद्धव ठाकरे की पार्टी और कॉंग्रेस में ठन गई और नौबत ही आ गई कि कॉंग्रेस ने सांगली के मिरज में होने वाली उद्धव ठाकरे की सभा का बहिशकार कर दिया सुत्रों ने बताया कि उद्धव ठाकरे की ओर से कॉंग्रेस को इस सभा में शामिल होने का न्योता दिया था लेकिन कॉंग्रेस ने उनका न्योता ठुकरा दिया खबारे की कॉंग्रेस ने फैसला सांगली लोगसबा सीट की बज़से ही लिया क्योंकि उधव गुट की शिवसेना ने सांगली लोगसबा सीट से चंद्रहार पार्टिल को उम्मीदवार बनाने के संके दिये थे और इसी बात पर Congress भढ़े ते, क्योंकि Congress भी सांगली से चुनाव लढ़ना चाहती है खबरे की Congress ने उद्धव गुट की शिवसेना से दो टुक बोल दिया था कि सांगली सीट उसकी है और महाराश्ट के सांगली से Congress का ही उमीदवार खड़ा होगा यानि सांगली की सीट पर कॉंग्रेस और उधव ठागरे की पार्टी खुल कर आमने सामने आ गए वैसे उधव गुट किशिव सेना ने सांगली से जिस चंद्रहार पार्टिल को उम्मीदवार बनाने का इचारा किया था उधव ठागरे ने चंद्रहार पार्टिल को अपनी पार्टी में शामिल करते हुए इस बात पर जोर दिया था कि चंद्रहार पार्टिल पहलवान है उधव गुटने दलील दी कि वो सांगली के बदले कोलापुर सीट छोडने के लिए तयार है लेकिन कॉंग्रेस इसके लिए तयार नहीं हुई फिर क्या था महाराज की सांगली सीट के लिए महाविकास अगाडी में गमासान की खबरे आनी शुरू हो गए सुत्रों ने बताया कि कॉंग्रेस इस सीट से पूर्व मुक्यमंत्री वसंदादा पाटिल के बोते विशाल पाटिल को चुनाव लड़वाना चाती है लेकिन उधव गुड़ की शिवसेना चंद्रहार पाटिल को सांगली से उम्मीदवार मनाना चाती है और माना जा रहा है कि ये सब सांगली की छे विधानसवा सीटों की वज़ा से हो रहा है क्योंकि सांगली की छे विधानसवा सीटों में मिरज, सांगली और जाट पर बीजेपी का कबजा है जबकि खानपुर में शिवसेना जीती थी इसके लावा फालुस काड़े गाउं में कॉंग्रेस और तास गाउं कवाथे महाकाल में NCP के विधायक हैं यानि सांगली के विधान सबाक शेत्रों में BJP और महाविकास अधारी के पास 3-3 सीतें यानि कॉंग्रेस और उद्धव गुट वाली शिवसेना दोनों को यहां जीत की उम्मीद दिख रही है और कॉंग्रेस ने तो सांगली से लड़ने के लिए पूरा जोर लगा दिया क्योंकि सांगली वसंदादा पाटिल की कर्म भूमी मानी जाती है लेकिन वसंदादा पाटिल के साथ 1978 में शरत पवार ने कुछ वैसाई किया था जैसा पिछले साल दिसंबर में अजीत पवार ने शरत पवार के साथ किया था और महाराष्ट के सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री बन गए थी। उस वक्त शरत पवार की उम्र 38 साल थी। और करीब 45 साल बाद जब अजीत पवार ने एंसीपी तोड़ी तो उन्होंने शरत पवार को वसंदादा पाटिल की ही याद दिलाई थी। और उस बात का जिकरे करते वे अजीत पवार ने बयान दिया कि उन्होंने जो 60 साल की उम्र में किया वो शरत पवार ने 38 साल की उम्र में ही कर दिया था। उर्स, कॉंग्रेस उर्स, तब शरत पवार ने इंदरा गांधी का साथ छोड़ दिया था। तब के पत्रकार बताते हैं कि सरकार गिराने से कुछ घंटे पहले ही शरत पवार और वसंदादा पाटिल की मुलाकात हुई थी। और इस बार कॉंग्रेस सांगली सीट से वसंदादा पाटिल के पोते को टिकट देने की कोशिश में है। शुत्रों ने बताया कि कॉंग्रेस किसी भी किमत पर सांगली की सीट नहीं छोड़ना जा दी। इसके लिए उसने पूरा जोर लगा दिये। क्योंकि महाराश्ट की सांगली लोगसबा सीट वो सीट है जहां कॉंग्रेस के बुरे दिनों में भी उसे जीत मिली थी। क्योंकि में एक दो बार नहीं बलकि 15 बार जीत हासिल की। कॉंग्रेस के प्रकाश बाबू वसंदादा पाटिल तो पांच बार वहां से चुनाव जीते। यानि बीजेपी के संजे काका पाटिल ने 52 साल तक कॉंग्रेस के गढ़ रहे सांगली को उससे चीन लिया था। लेकिन कॉंग्रेस एक बार फिर अपना वो किला हासिल करना चाहती है। चुना हुआ था। और 2009 तक कॉंग्रेस ने लगातार इस सीट पर जीत हासल की थी। लेकिन इसके बाद वो लगातार दो बार सांगली में हार गई थी। माना जा रहा है कि इसी वज़े से महाविकास अगाडी में इस सीट पर इतनी चर्चा हुए। इस बीच भारतिय बैडमिंटन खिलाडी पीवी सिंदू स्विश ओपन से बाहर हो गई। बारतिय बैडमिंटन खिलाडी पीवी सिंदू स्विश ओपन के दूसरे दौर में जापान की खिलाडी से 21-16, 19-21 और 16-21 से हर कट टॉर्नमेंट से बाहर हो गई। जबकि केश रिकांत ने मलेशिया के खिलाडी को 21-16 और 21-15 से हरा कर कौटर फाइनल में जगा बना लिए। राजिस्तान रॉयल्स के गेंदबाज आडम जैंपा ने निजी कारणों से IPL के इस सीजन से अपना नाम वापस ले लिया। उनकी जगा टीम में गेंदबाज तनुष कोटियान को शामिल किया गया। कोटियान मुंबई रणजी टीम से खेलते हैं और उन्होंने रणजी टोफी के इस सीजन में 10 मैचों में 29 विकेट लिये थे। वार्दिये शेर बाजार में लगातार तीसरे दिन तेजी रही। इस दोरान IT को छोड़ कर दूसरे सभी सेक्टरों में खरीदारी देखने को मिली। सबसे ज़्यादा तेजी मेटल, आटो, FMCG, रियल्टी और कैपिटल गूड सेक्टर के शेरों में रही। इसकी वज़े से Bombay Stock Exchange का Sensex 190 अंक चड़कर 72,831 पर बंद हुआ, तो निफ्ती 84 अंकों की तेजी के साथ 22,096 के स्तर पर पहुँच गया। क्योंकि पुतिन की फौज ने युक्रेन में नदी पर बने उसके सबसे बड़े बांद पर कहर बरपा दिया। पश्चिमी मीडिया के मताबिक वहां खतरनाक मिसायलों के साथ साथ आत्म घाती ड्रोन भी गिराए गए। दस्वीरों में दिखा कि रूसी हमले के बाद नीपरो नदी पर बने उस बांद पर भीशन आग लग लग गए। दमकल कर्मी उस आग को बुझाने के लिए वहां पानी की बोचार करते दिखाए थी। युक्रेन के जिस बांद पर हमला किया गया वो उसके दक्षणी इससे में मौझूद जापुरिज्जिया शहर में। नीपरो नदी पर बने इस बांद के साथ एक पावर प्लांट भी बना हुआ है जिसके जरीए बड़े पैमाने पर बिजली का उत्पादन किया जाता है। और आसपास के खरीब एक दरजन इलाकों में बिजली की सप्लाई उस प्लांट से ही होती आई है। लेकिन पश्चिमी मीडिया के मताबिक रूस के हमले में उस बांद के साथ साथ पावर प्लांट को भी भारी नुकसान पहुचा जिसकी वज़े से आसपास के कई इलाके अंधेरे में डूप गए। हालनकि रूस ने सिर्फ जापुरिजिया ही नहीं बलकि यूकरेन के कई शहरों में एक साथ तबाही मचा दी। पश्चिमी मीडिया के मताबिक वहां 24 घंटों में करीब 90 मिसाइले और 60 से ज्यादा ड्रोन हमले किये गए जिन में तीन लोगों की मौत हो गई और कई लोग खायल हो गए। पानी की बोचार कर दी। पानी की तेज बोचार होते ही वहां अफरा तफरी मच गई। प्रदर्शनकारी थोड़ी देर के लिए सड़क पर पीछे की तरफ भागे लेकिन वाटर कैनन बंध होते ही वो फिर से पुलिस की बैरिकेडिंग के पास जमा होकर हंगामा और नारे करते दिखाई दिये। पुलिस की बैरिकेडिंग को तोड़ने की कोशिश की। काले रंग की टी-शेट पैना हुआ एक कारेकरता तो बैरिकेड के उपर चड़ गया और नारे लगाने शुरू कर दिये। उसके साथ कुछ महिला कारेकरता भी बैरिकेड पर चड़ने की कोशिश करती दिखाई थी। पीले रंग की पकड़ी पैना हुआ आम आदमी पार्टी का एक कारेकरता वहां खड़े पुलिस वालों को हटाते हुए बैरिकेड पार करता दिखाई दिया। मोहाली से चंड़ीगड में गवरनर हाउस का घहराव करने निकले आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं के हाथों में केजरिवाल के समर्थन वाले पोस्टर दिखाई दिया। पोस्टरों पर मैं भी केजरिवाल लिखा नजर आया हाला कि पुलिस ने सभी प्रदर्शन कारियों को हाईवे पर ही रोक दिया। लोहे की बैरिकेडिंग के एक तरफ भारी संख्या में पुलिस वाले मोर्चा सम्हाले दिखाई दिये तो दूसरी तरफ सैकडों की संख्या में आम आदमी पार्टी के कारेकरता एकठा हुए नजर आये। बहस हुई एडी के वकील ने केजरिवाल को घोटाले का किंग पिन बताया। जबकि अर्विन केजरिवाल के वकीलों ने एक राज्जिक के मुख्यमंत्री की गिरफतारी को सरकारी एजिंसियों के दुरुप्योग की मिसाल करार दिया। कोट में हुई इस बहस से पहले दोफेर करीब साड़े बारा बजे एडी एफसरों का काफिला अर्विन केजरिवाल को लेकर एडी दफतर से राउज इविन्यू कोट के लिए निकला। इडी की गाडियां दंदनाते हुए अदालत की तरफ दोड़ती दिखाई दी। इसके बाद राउज इविन्यू कोट में अर्विन केजरिवाल और एडी के वकीलों के बीच जबर्दस्त बहस शुरूरी और एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाने शुरू कर दिए कोट में केजरिवाल के वकीलों ने एडी की रिमान की मांग को खारिच करने के अपील की जबकि एडी के वकीलों ने शराब घुटाले की जाँच के लिए अर्विन केजरिवाल की रिमान को बहत जरूरी बताया मतलब ये कि एडी के वकीलों ने अर्विन केजरिवाल की रिमान के लिए पूरी ताकत लगा दी एडी ने दिल्ली के शराब घुटाला मामले में मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल को मस्टमाइंड बताया E.D. के वकील ने इसके लिए अंग्रेजी के किंग पिन शब्द का इस्तमाल किया इसके साथ ही E.D. ने दावा किया कि इस केस से जोड़े कई इलेक्ट्रोनिक सबूत पहले ही मिटा दिये गए थे गोटाले से जोड़े तत्थ चिपाने के लिए कई सारे मुबाइल फोन तोड़े गए थे अलनकि इसके बाद अर्विन केजरिवाल के वकील अभिशेक मनु सिंभी ने ये दलील दी कि इस मामले में अर्विन केजरिवाल को गिरफतार करने की जरूरत नहीं थी इसके बाद कोट में इडी ने दलील रखी कि रिशवत के बदले दिली में आबकारी निदी में मनमाने बदलाब किये गए थे इडी ने कोट को बताया कि दो बार कैश ट्रांसफर भी किया गया जबकि कोट में अर्विन केजरिवाल की तरफ से का गया कि इस पूरे मामले से अर्विन केजरिवाल का कोई लेना देना ही नहीं है ये भी का गया कि मुक्हेमंत्री की गिरफतारी गेर खानूनी तरीके से की गई क्योंकि आरोबे की शराब घोटाले की आड में करीब 600 करोड की हिरा फेरी हुई और एडी के हवाले से ये दावा किया गया कि ये पूरी साजिश किसी और ने नहीं बलकि दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विंद केजरीवाल नहीं रची मतलब एडी ने ये दावा किया कि ये पूरी साजिश अर्विंद केजरीवाल के इशारे पर ही रची गई और इसके जरीए करोडों की रखम का गबन हुआ एडी ने दावा किया कि इस पूरे खेल में मनीश्च सोदिया और संजे सिंग भी बराबरी के हिस्सेदार थो बलकि इसके लिए उनके राइट हैंड माने जाने वाले विजे नायर को काम पर लगा गया था E.D. के मताबिक विजे नायर ने अर्विन केजरिवाल के कहने पर नसित नीतियों में तोड मरोड का खाका तयार किया बलकि लोगों को डरा धमका कर उनसे उगाही का सारा काम भी वही देखता था और E.D. के मताबिक इसी विजे नायर के जरिए दिल्ली के सीम अर्विन केजरिवाल और उनके सहीयोगियों तक 330 करोड से जादा की रखन पहुंची दावे के मताबिक इसके लिए बाकाइदा पूरी प्लैनिंग की गई थी और E.D. के जांच में ये आरोफ लगाया गया कि दिल्ली की नई शराब नीती के जरिए करोडों के घोडाले की पटकता अर्विन केजरिवाल के घर पर ही लिखी गई थी E.D. के मताबिक दिल्ली के सीम हाउस में हुई उस बैठक में अर्विन केजरिवाल के अलावा मनीश शिसोदिया भी मौजूद थे और इसी बैठक में ये तैह हुआ था कि शराब नीती में प्रॉफिट का जो मार्जिन 6 प्रतिशत है उसे बढ़ा कर 12 प्रतिशत मतलब दुगना कर दिया जाए और इडी के मताबिक खुद ये बात मनीश शिसोदिया के सचिप सी अर्विन ने फूस्ताज के दोरान बताई थी और ये दावा किया गया था कि ये काला खेल अर्विन केजरिवाल की आँखों के सामने ही रचा गया और उन्हें इस बात की पूरी जानकारी थी कि इस नई शराब नीथी के जरीए उन्हें करोड़ों का फायदा हो सकता है और इडी का दावा है कि अर्विन केजरिवाल अपने प्लैन में काम्याब भी हो गए थे सुत्रों के मताबिक जांच में ये बात सामने आई कि अर्विन केजरिवाल ने इस शराब नीथी की आड़ में शराब माफिया से करीब सौ करोड़ की रिश्वत ली थी और बदले में नई शराब नीथी के जरीए उन्हें फायदा पहुँचाने का बाता किया था मतलब केजरिवाल और शराब माफिया ने एक हाथ दे दूसरे हाथ ले का फार्मूला अपनाया ताकि दोनों ही पक्षों को फायदा हो सके और इसमें एक एहम किरदार ने भाया शराब कंपनी इंडो स्पिरिट के डिरेक्टर समीर महिंद्रू ने सुत्रों के मताबिक समीर महिंद्रू ने पूश्टाश में बताया कि अर्विन केजरिवाल से उन्हें उनके राइट हैंड माने जाने वाले विजय नायर ने आईपोन के एप फेस टाइम के जरीए मिलवाया था और एडी के मताबिक उसी के जरीए सौ करोड की रिश्वत के रास्ते खुले एडी के सूत्रों का तावा है कि केजरिवाल ने नई शराब नींती में बदलाव करने के बदले में सौ करोड रुपए की रिश्वत मांगी थी और जांच में ये बात सामनी आएगी इस रकम का इस्तिमाल 2022 में गोवा में हुए चुनाव में आम आदमी पार्टी ने किया था एडी ने कुछ दस्तावेजों के जरीए ये आरोप भी लगाया है कि इस रकम के बड़े हिस्से की हेरा फेरी कैश में की गई ताकि किसी को आम आदमी पार्टी या फिर अर्विन केजरिवाल पर शक न हो इडी ने ये दावा किया कि आम आदमी पार्टी ने रिश्वत के तौर पर मिली रखम से 45 करोड रुपे का इस्तमाल गोवा के चुनाव में किया इसके लिए तिलंगाना के मुख्यमंत्री के चंदरशेकर राव की बेटी के कविता के अकाउंटेंट बुच्ची बावू ने दो बार पैसे ट्रांसवर की सुत्रों के मताबिक बुच्ची बावू के अकाउंट से ही आम आदमी पार्टी के पास पहले 10 करोड और फिर 15 करोड रुपे ट्रांसवर किये गए और दावा है कि घूवा में आम आदमी पार्टी के लिए चुनाओं में काम करने वाले लोगों को इसी रखम से बुक्तान किया गया है आलंकि बुच्ची बावू का ये क्बूल नामा अरविन केजरिवाल के लिए गले की फांस बन गया बाद में बना पहले तो उसने बी आरेस नेता और तिलंगाना के मुख्यमंत्री के चंदरशेखर राओ की बेटी के कविता का खेल बिगाड़ा इस मामले में के कविता को ईडी ने हफते भर पहले गिरफतार किया था और माना जा रहा है कि उनी की गिरफतारी के बाद दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल का नमबर लगा क्योंकि एडी ने अपनी जांच में ये दावा किया कि खरीब 600 करोड से जादा के इस घोटाले को बी आरेस नेता के कविता और दिल्ली के सीम अर्विन केजरिवाल ने मिल कर अंजाम दिया एडी के मुताबिक इस समझोते के लिए के कविता का ओफर लेकर वायसार कॉंग्रेस के सांसद मंगुटा श्रीनवासलू रेडी दिल्ली पहुंचे थे और इसे मंगुटा श्रीनवासलू रेडी के बेटे रागव मंगुटा के जरीए अंजाम दिया गया ये वही सौ करोड की रकम थी जिसे आम आदमी पार्टी तक पहुंचाने के जिम्मेदारी बुच्ची बाबु को सौंपी गई थी और इडी के मुटाबिक इसी सौ करोड में पैंतालीस करोड रुपए आम आदमी पार्टी ने 2022 में हुए गोआ के चुनाव में खपा दिये थी और इसी मामले में जेल में बंद के कविता को सुप्रीम कोर्ट से जटका लग गया दिल्ली चराब गोटाला मामले में आरोपी तिलंगाना के पूर्व मुख्यमंत्री के चंदरशेकर राओ की बेटी के कविता को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा जटका लगा सुप्रीम कोर्ट ने के कविता की जमानत पर सुनवाई करने से इंकार कर दिया इतना है नहीं सुप्रीम कोर्ट ने के कविता के वकील को निचली अदालत जाने का सुझाव भी दिया पिछले अफते एडी की टीम ने उन्हें गिरफतार कर लिया था बीजेपी की केंदरी एचुनाव समिती की शाम में एहम बैठक होगी सुत्रों के मुताबिक इस बैठक में उत्तरपदेश, ओडीशा, महराष्ट, तिलंगाना और राजिस्थान समेथ कई राज्यों के लिए उम्मीद्वारों के नाम पर मोहर लग सकती है इस बैठक में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भी मौजूद रहेंगे बिहार में माहगडबंधन में शामिल CPI ने तीन बार विधायक रह चुके अवधेश कुमार को बेगुसराय लोगसबा सीट से अपना उम्मीद्वार बना दिया इससे पहले अटकले थी कि कॉंग्रेस नेता कनिया कुमार को ये सीट मिल सकती है कनिया कुमार ने 2019 में इसी सीट से CPI के टिकट पर चुनाव लड़ा था तब वो बीजेपी नेता गिरीराज सिंग से चुनाव हार गए थी इस बीच दिल्ली में आम आदमी पार्टी के प्रदर्शन के दोरान दिल्ली सरकार के कई मंत्री भी रासत में ले लिये गए सेकड़ों कारेकरताओं के साथ प्रदर्शन कर रही आतिशी को पुलिस ने जैसे तैसे बस में बठा दिया लेकिन इसके बाद भी उनकी नारे बाजी बंद नहीं हुई वो उस बस की खिड़की से बाहर निकल कर नारे लगाती रही और आतिशी की ही तरह पुलिस ने दिल्ली सरकार में मंत्री सौरब भारदवाज को भी राजत में ले लिया इस दोरान उन्होंने पुलिस स्टेशन के अंदर बैट कर ही गाने गाना शुरू कर दिया उनके साथ कई कारेकरता भी मौजूद रहे दिल्ली के मुक्य मंत्री अर्विन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद सही आमादमी पार्टी कारेकरता धरने पर बैठ गये और दिल्ली में आमादमी पार्टी के दफ्तर से लेकर आईटी ओ तक हर जगा कारेकरताओं का जमावड़ा लग गया गिरफतारी के खिलाब सड़कों पर उत्रे कारेकरताओं के हंगामे से हालाद में काबू हो गया और पुलिस के लिए उन कारेकरताओं पर काबू पाना मुश्किल हो गया दिल्ली के आईटी ओ इलापते में तो आम आदमी पार्टी के कारेकरता बीच सड़क पर ही बैठ गया एक लाइन में बैठे कारेकरताओं ने वहाँ बैठ कर नारेबाजी करना शुरू कर दिया इसके बाद वहाँ पहुंची पुलिस ने कई कारेकरताओं को हिरासत में ले लिया कई जगहों पर कारेकरता हाथों में मैं भी केजरीवाल के पोस्टर लेकर प्रदर्शन करते नजर आए और इस दोरान आमादमी पार्टी की महिला कारेकरता भी सडकों पर उतराई इडी की कारवाई के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे सैकड़ों कारेकरताओं को संभालने के लिए भारी पुलिस पोर्स तैनात कर दी गई और इस दोरान जब पुलिस कुछ महिला कारेकरताओं को वहाँ से अठाने पहुंची तो वो सड़क पर ही लेट गई इसके बाद पुलिस उन्हें उठा कर वहाँ से ले गई दिल्ली के आईटियो इलाके में प्रदर्शन कर रहे कारेकरता पुलिस से भीड़ने तक को तयार हो गए ऐसे में पुलिस और कारेकरता आमने सामने आ गए वहाँ से आई एक तस्वीर में पुलिस दो कारेकरताओं को गसीट कर वहाँ से ले जाती नज़र आई इस दोरान वहां मौझूद एक महिला कारेकरता उनके पास बैटकर ही नारे लगाती रही इसके बाद पुलिस ने उस महिला कारेकरता को भी हिरासत में ले लिया आईटियो इलाके में इतनी बड़ी संख्या में कारेकरता पहुँच गए कि वहां ट्राफिक की दिफ्कत खड़ी हो गई ऐसे में पुलिस ने सकती दिखाते हुए सड़क पर बैठे एक एक कारेकरता को वहां से अटा दिया इधर खानून के जानकारों के मताबिक एडी के समंस पर पूश्टाज के लिए नहीं पहुचना ही केजरिवाल की सबसे बड़ी मुसीबत बना क्योंकि दिल्ली शराब गोटाला मामले में एडी ने उन्हें नो समंस भेजे थे लेकिन वो एक भी समंस पर पूश्टाज के लिए नहीं पहुचे थे इसी वज़े से एक रोज पहले एडी की एक टीम उनके घर पहुच गई थी क्योंकि नो में समंस के तहट केजरिवाल को 21 मार्च को सुबह 11 बजे पेश होना था लेकिन वो हर बार की तरह इस बार भी पूश्टाज के लिए एडी आफिस नहीं पहुचे थे यही नहीं वो एडी के समंस को लेकर दिल्ली हाई कोट पहुच गए थे जानकारी के मताबिक कोट को एडी ने वो सबूत भी दिखाये थे जिनके आधार पर पूश्टाज के लिए केजरिवाल को समंस जारी किये गए थे माना जा रहा है कि दिल्ली हाइकोर्ट से उनको जटका लगने के बाद एडी ने उने गिरफतार करने की तैयारी शुरू कर दी थी कारून के जानकारों का मानना है कि एडी के नौ समन्स पर पूठाज के लिए न पहुंच कर केजरिवाल ने अपने पैरों पर कुलाडी मार ली थी और सुत्रों के मताबिक दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल को गिरफतार करने से पहले एडी के बड़े अधिकारियों ने एक बैठक की थी दावा किया गया कि दिल्ली हाई कोट से केजरिवाल को राहत नहीं मिलने के बाद जांच एजनसी के अधिकारियों ने ये बैठक की थी। और उन सुबूतों की जांच के बाद एडी के शक की सुई केजरिवाल की तरफ घुम गई थी। तक केजरिवाल को पूश्टाज के लिए नौ समन्स भेजे थे लेकिन इन छे महीनों में केजरिवाल एक बार भी पूश्टाज के लिए एडी के आफिस नहीं पहुँचे थे। थाकि वो किसी भी तुरा पूश्टाज के लिए एडी के सामने पेश ना हो सकें। जारी को जारी किये गए चौथे समन्स के लिए विधान सभा चलने की दलीद ली थी। लेकिन इसके बाद भी दिल्ली शराब गोटाला मामले में वो अपनी गिरफतारी नहीं टाल सके। और इन सब के बीच दली के मुक्यमंतुरी अर्विन केजरिवाल ने अपनी गिरफतारी के खिलाफ सुप्रीम कोट में दायर याचिका वापस ले ली। आम आदमी पार्टी के तरफ से ये बताया गया कि वो अपनी बाद सबसे पहले निचली अदालत में रखेंगे। इस पर सुप्रीम कोट ने भी आम आदमी पार्टी को याचिका वापस लेने की इजाज़त दे दी। जबकि केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ दायर याचिका के बाद एडी ने भी सुप्रीम कोट में कैवेट दाखिल कर दिया था। पार्टी ने सुप्रीम कोट से याचिका वापस लेने का फैसला लिया। इस घटना में एक मजदूर की मौत हो गई जोकि कई लोग घायल हो गए। इस फुलका निर्मान भारत माला प्रोजेक्ट के थाइट किया जा रहा है। इलाबाद आई कोट की लगनव बेंच ने यूपी बोर्ड अफ मंदरसा एजुकेशन एक्ट को असम्मेधानिक परार दिया। कोट ने इस एक्ट को धर्म निर्पेक्ष्टा के सिध्धान के खिलाफ बताया। इसके साथ ही कोट ने यूपी सरकार को निर्देश दिया कि मंदरसों में पढ़ने वाले चात्रों को बुनियादी शिक्षा विवस्था में समायोजित किया जाए। कॉंग्रेस को दिल्ली हाइकोर्ट से बड़ा जटका लगा। हाइकोर्ट ने आयकर विभाग की कारवाई के खिलाफ कॉंग्रेस की याचिका खारिच कर दी। कॉंग्रेस ने लगातार तीन वर्षों के लिए आयकर विभाग की टैक्स री एसेस्मेंट प्रोसीदिंग्स के खिलाफ याचिका दायर की थी। इस पिंजरे पर ED और CBI लिखा दिखा इसके जरीए इन लोगों ने अपना गुस्सा दिखाया प्रदर्शन के दोरान कई प्रदर्शनकारी बैरिकेट पर चड़ गए बहुत देर तक हंगामा चलता रहा इसके बाद पुलिस ने प्रदर्शनकारीयों को इरासत में लेना शुरू किया और बसों में भर कर इन लोगों को वहां से अटाया गया इससे पहले केजरीवाल की गिरफतारी के विरोध में आम आदमी पार्टी के नेताओं के साथ कॉंग्रेस, टीमसी और पवार गुटवाली NCP के नेता चुनाव आयोग भी गए अगर कुछ गल्ती भी हुई है तो आपने कहीं ये नहीं दिखाया कि अभी इसी वक्त एजनसी की रेड आवश्यक है यानि इस मामले में विपक्षी कटबंधन केजरिवाल के साथ दिखा चुनाव आयोग पॉंचने वाले नेताओं में तो कॉंग्रेस के नेता भी शामिल थे जबकि इससे पहले कॉंग्रेस ही वो पार्टी थी जिसने दिल्ली के शराब घोटाले की शिकायत पुलिस से की थी 2022 में दिल्ली कॉंग्रेस के अध्यक शनिल चौतरी ने पुलिस कमिश्टनर को इससे जुड़ी एक चिठी लिकी थी उन्होंने चिठी में दिल्ली की शराब नीती पर सवाल उठाये थे और कॉंग्रेस की ओर से लिखी गई ये वही चिठी है 2022 में लिखी गई इस चिठी में दिल्ली की नई आपकारी नीती पर उंगली उठाये गई थी और आरोब लगाया था कि दिल्ली में नई शराब नीती के तहत कई कमपनियों को अवैद ठेके दिये गए। यही नहीं कॉंग्रेस ने आरोब लगाया था कि कई कमपनियों को अधिकारियों और मंत्रियों की वज़े से ठेके मिले। दिल्ली सरकार पर कॉंग्रेस के हमले यही नहीं रुके थे बलकि उसने तब के दिल्ली के डिप्ती सीम मनीश सोदिया का इस्तीफा भी मांगा था और आरोब लगाया था कि उस घोटाले का सीधा कनेक्शन अर्विंद केजरिवाल से है और आरोब लगाया था कि केजरिवाल भी इस घोटाले के इस्तेदार थे यहनी जिस कॉंग्रेस ने केजरिवाल की गिरफतारी पर इतना हल्ला मचाया प्रतरशन किया पिछले साल वही कॉंग्रेस केजरिवाल पर निशाना साध रही थी सौ करोड के गोटाले से केजरिवाल का सीधा कनेक्शन जोड रही थी कॉंग्रेस नेता अलकाल आमबा ने तो सिसोधिया और केजरिवाल दोनों को घेरा था कॉंग्रेस के ये सुर पहले थे क्योंकि अब वो केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ है और इसलिए उसने सडकों पर प्रदर्शन किया लेकिन विपक्षी कटबंधन बनने से पहले आम आदमी पार्टी के नेताओं के तेवर अलग थे लेकिन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद विपक्षी कटबंधन जिस तरह से एकजूट हुआ उसके बाद संजे सिंग का वो बयान चर्चा में आ गया क्योंकि आज पूरा हिंदुस्तान चंद परिवारों के कबजे में है चंद परिवारों ने देश की राजनीती पर कबजा कर लिया है पूरव से लेके पस्चिम तक उत्तर से लेके डक्षिन तक चंद परिवारों का देश की राजनीती पर कबजा है चले जाएए काश्मीर, सेख अब्दुल्ला, फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला, एक ही परिवार की पार्टी, चले जाएए महारास्त्रा, बाल ठाकरे, उधाउट ठाकरे, आदित ठाकरे, एक ही परिवार की पार्टी, सरत पवार, सुप्रिया सूले, अजीत पार्टी चले जाएए बिहार लालू यादो राबणी यादो तेजस यादो मीसा यादो तेजस्वी यादो एकी परिवार की पार्टी चले जाएए जारखन दुर्गा सुरेन सेमन सुरेन सीबू सुरेन एकी परिवार की पार्टी चले जाएए उडीसा बीजू पतनायक इंद्रा, बिटवा राजिव, बिटवा संजे, बहु सोनिया, बिटवा राहुल, बिटिया प्रियंका, दामाद बाड़रा, एक ही परिवार की पार्टी पार्टी कहा है बताओ। के सर्वे का काम शुरू कर दिया। पर उनका जोरदार स्वाकत किया गया। इसके बाद पीम ने बुटान के प्रधान मंत्री और बुटान नरेश से मुलाकात की। इस भी चीडी और केंद्र सरकार के खिलाब आमादमी पार्टी के कारे करताओं का गुस्सा हर्याना के कुरुक्षेतर में भी पूठा। सड़कों पर प्रधर्शन के लिए उत्तरे कारे करताओं को जो पुलिस वालों ने रोका तो वो उनसे उलच पड़े। आमादमी पार्टी के कारे करताओं ने आरोप लगाया कि बीजेपी के इशारे पर केंद्रिय एजेंसिया विपक्ष के नेताओं को निशाना बना रही हैं। काफी देर तक कुरुक्षेतर में उस सड़क पर हंगामा होता रहा है। लेकिन दूसरी तरब मुख्यमंत्री के जेल जाने के बाद आमादमी पार्टी ने जेल सही दिल्ली की सरकार चलाने की तयारी कर ली। तो दिल्ली की शिक्षा मंत्री आतिशी दिल्ली की सरकार चलाएंगी। हाला कि एक रोज पहले गिरफ्तारी के बाद अर्विन केजरिवाल ने मुख्यमंत्री पत से इस्तीफा नहीं दिया था। आम आदमी पार्टी नेता आतिशी ने दो तुक कह दिया कि आम आदमी पार्टी जेल से ही दिल्ली की सरकार चलाएंगी। हमने शुरू से स्पष्ट किया है कि अगर जरूरत पड़ेगी तो अर्विन केजरिवाल जी जेल से सरकार चलाएंगे। मतलब ये कि आम आदमी पार्टी इस परिस्थिती के लिए पहले से तयारी कर रही थी। क्योंकि काफी लंबे वक्त से शराब गोटाला मामले में मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल पर गिरफतारी की तलवार लटक रही थी। जानकारों के मताविक भारत के संविधान में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है जिसमें किसी भी मामली में गिरफतारी के बाद आरोपी मुख्यमंत्री को इस्तीफा देना ही होगा और सूत्रों के मताविक इसी वज़े से आम आदमी पार्टी और अद्विन केजरिवाल ने जेल से सरकार चलाने का प्लैन तयार किया थी मतलब यह कि भले ही आम आदमी पार्टी ने जेल से सरकार चलाने की तयारी की हो लेकिन इसकी इजाज़त शायद ही उसे जेल प्रशासन से मिले सूतरों के मताबिक दिल्ली के तिहार जेल के मैनुवल में किसे भी मुख्यमंत्री के जेल से सरकार चलाने का प्रावधान नहीं है जेल मैनुवल एक रूल बुक होती है जिसमें जेल में बंद कैदियों के लिए नियम कायदे लिखे होते हैं जेल प्रशासन इसी के हिसाब से काम करता है। जेल मैनुवल के मुताबिक जेल में बंध पैदी को हफ़ते में दो बार उसके रिष्टदारों और परिजनों से मुलकात कराइ जाती है। आरोपी को दस लोगों के नाम देने होते हैं और वो लोग ही जेल में फोन करके मिलने की तारीख और समय मांग सकते हैं। एक बार मुलाकात में सिर्फ तीन लोग ही जेल में आरोपी से मिल सकते हैं। मतलब ये कि अगर Арwin केजरिवाल जेल से सरकार चलाते हैं तो इसमें उने कई तरह की दिख्टतें सामने आ सकती हैं क्योंकि नियोंओं के मुताबिक जेल से सरकारी फायले साइन नहीं कराई जा सकती और अगर फाइलों पर साइन कराना भी हो तो जेल सुप्रिटेंडेंट से लिखित इजाजत लेनी होगी एक राज्य के मुख्यमंत्री के कंधों पर कई तरह की जिम्मेदारिया होती है कैबिनेट की बैठक के अलावा मुख्यमंत्री को दिन भर अफसरों के साथ बैठकें करनी पढ़ती है और जेल में रहते हुए ये सारी चीजें संभव नहीं है और जिस शराब घुटाला मामले में अर्विन केजरिवाल को गिरफतार किया गया वो शराब नीती तीन साल पहले बनाए गई थी उस दोरान दिल्ली के डिप्टी सीम रहे मनीश सोधिया ने नई शराब नीती लाने का ऐलान किया था और वो तारिक थी 22 मार्च 2021 कई बड़े ओफर और डिसकाउंट देने की वजह से शराब की जमकर बिक्री हुई थी और इससे दिल्ली सरकार का खजाना तो बढ़ा लेकिन इस नई नीती का जमकर विरोध भी होने लगा था आठ जुलाई 2022 को दिल्ली के मुख्य सचिव नरेश कुमार ने नई शराब नीती में घोटाला होने का आरोप लगा था उन्होंने इससे जुड़ी एक रिपोर्ट उपराजपाल वीके सकसेना को बेज दी थी रिपोर्ट में सिसोधिया पर नियोमों को ताक पर रखकर शराब कारोबारियों को फाइदा पहुचाने का आरोप लगा गया था और बाद में उपराजपाल ने भी उनकी और कैबिनेट की मनजूरी के बिना शराब नीती में बदलाब करने का आरोप लगा दिया था 22 जुलाई 2022 को दिल्ली के उपराजपाल ने मुख्य सचित की रिपोर्ट के आधार पर मामले की जाँच सीबियाई से कराने की सिफारिश कर दी थी और उसी दोरान विवाद बढ़ता देख दिल्ली सरकार ने 28 जुलाई 2022 को नई शराब नीतीर रद्द कर दी थी इसके बीचे दलील ये दी गई थी कि खुदरा और थोक कारोबारियों के शराब के धंदे से हटने की वज़े से ऐसा किया गया बाद में 17 अगस 2022 को सीबी आई ने मनीश शिसोदिया, तीन रिटायर सरकारी अफसर, नौ शराब करोबारी और दो कमपनियों के खिलाब केस दर्च कर लिया था इन पर भष्टा चार से जुड़ी धाराओं के तहट केस दर्च किये गए थी 19 अगस को दिल्ली के उप मुख्य मंत्री मनीश शिसोदिया से जुड़े घर और ठिकाने समेट 7 राजियों के 31 ठिकानों पर चापे मारे गए और इसके बाद सिसोदिया ने दावा किया था कि सीबी आई को कुछ नहीं मिला तीन दिन बाद 22 अगस 2022 को ईडी ने सीबी आई से मामले की जानकारी लेकर मनी लॉंडरिंग का केस दर्च कर लिया था क्योंकि सिसोदिया के पास ही आपकारी विभाग था इसलिए उन्हें इसमें मुख्य आरोबी बनाय गया इस भी जोडीशा के मुख्यमंत्री नवीन पतनाय की पार्टी बीजेडी और बीजेपी में गडबंधन पर बात नहीं बन सकी दोनों पार्टियों ने राज्य की 21 लोगसवा सीटों और 147 विधानसवा सीटों पर अलग-अलग चुनाव लडने का फैसला लिया पोटिशा में लोगसवा के साथ ही विधानसवा के भी चुनाव होने हैं बीजेपी ने लोगसवा उम्मीद्वारों की चौती लिस्ट जारी कर दी इस लिस्ट में तमिलनाड के लिए 14 प्रत्याशों के नाम और पुदुच्चरी सीट के उम्मीद्वार का नाम शामिल है एक रोज पहले बीजेपी ने तमिलनाड के नौ उम्मीद्वारों के नामों का एलान किया था इमसी ने चुनाव आयोग से पश्चे मंगाल के राजपाल सीवी आनन बोस के खिलाफ शिकायत की इमसी ने राजपाल पर चुनावी प्रक्रिया में दखल देने का आरोप लगाया कुछ दिन पहले वहां के राजपाल ने लोगसभा चुनाव से जुड़े किसी भी मुद्धे पर लोगों से जुड़ने के लिए पोर्टल लोग सभा लॉंच किया था इस पर टीमसी ने आपत्ती जताई इधर दिल्ली शराब घोटाला मामले में अरविन केजरिवाल समेथ 16 लोग गिरफतार किये जा चुके केजरिवाल से पहले दिल्ली के पूर्व रिप्टी सीम मनीश सिसोधिया, राजेसबा सामसाथ संजय सिंग और पूर्व मुख्य मंतरी के चंदरशेकर राव की बेटी के कविता की गिरफतारी की जा चुकी है और सुत्रों के मतावेक पूष्टाज के दोरान के कविता ने कई बार इस मामले में अरविन केजरिवाल का नाम लिया था इसी वज़े से ये आशंका जताई जाने लगी थी कि शराब गोटाला मामले में किसी भी वक्त केजरिवाल की गिरफतारी हो सकती है और हुआ भी बिल्कुल वैसा ही एक रोज पहले शाम करीब साथ बजे एडी की एक तीम मुख्य मंत्री अरविन्द केजरिवाल के घर पहुंची थी और दो गहंटे की पूष्टाज के बाद रात करीब नौ बजे केजरिवाल को गिरफतार कर लिया था दिल्ली शराब गोटाला मामले में इस साल ये दूसरी गरफतारी है क्योंकि केजरिवाल से पहले तिलंगाना के पूर्व मुख्य मंत्री के चंदरशेकर राव की बेटी के कविता को कुछ रोज पहले ही एडी ने गरफतार किया था जानकारी के मताबिक शराब गोटाला मामले में गरफतारी का सिलसला सितंबर 2022 में शुरूआ था इस मामले में सीबी आई ने सबसे पहले आम आदमी पार्टी के नेताब विजय नायर को गरफतार किया था उनके बाद हैदराबाद के शराब कारोबारी अभिशेक, बोहिन पल्ली और समीर महिंद्रů की गरफतारी हुई था में सबसे बड़ी गिरफतारी मनीश इसोधिया के रूप में हुई थी तब वो दिल्ली के उपमुखे मंत्री थी लेकिन 26 फरवरी 2023 को गिरफतारी के बाद उन्हें पद से इस्तीफा देना पड़ा था उनके बाद 4 अक्टूबर 2023 को आम आदमी पार्टी के वरिष्ट नेता और राजे सबा सांसत संजे सिंग को भी गिरफतार कर लिया गया था इसी वज़े से आम आदमी पार्टी को बड़ा जटका लगा था सूत्रों ने दावा किया कि शराब कारोबारी दिनेश इरोडा संजे सिंग मनीश सोधिया और विजय नायर के बेहत करीबी हैं जानकारी के मताबिक बाद में दिनेश रोडा सरकारी गवाह बन गए और पूशताच में उन्होंने आम आदमी पार्टी के नेताओं के नाम उगल दिये थे। बनाई थी। उनकी पार्टी टीपी एपी ने जमू कश्मीर की सभी पांच लोगसबा सीटों पर चुनाव लड़ने का आलान किया है। लेकिन वहाँ पूलिस कर्वी उनके सामने किसी चट्टान की तरह खड़े हो गए और आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं को बीजेपी दफ्तर में गुसने से रोक दिया। तभी वहाँ बैरिकेड के पास ही उन्होंने नारे बाजी शुरू कर दी। इस दोरान प्रदर्शन कर रहे कारेकरता अपने हाथों में पोस्टर लेकर लेकर लहराते नजर आए और कुछ कारेकरता तो बैरिकेड हटा कर सड़क के दूसरी तरफ आ गए। लेकिन पुलिस के जवानों ने सकती दिखाई और उन्हें खदेड दिया। इस बीच कुछ कारेकरता उनसे भिड़ गए तभी पुलिस के जवानों ने डंडे बरसाने शुरू कर दी। इसके बाद तो सड़क पर एक एक कारेकरता को पुलिस कर्मी दोड़ा दोड़ा का डंडे मारते दिखाई दिये। और उन्हें एक कारेकरता तो सड़क पर ही लेट गया। उसे पुलिस कर्मी ने उठाया और हिरासत में ले लिये। इसके साथ ही कई दूसरे कारेकरताओं क वो भी पुलिस कर्मी वैन और बस में डालते दिखें। वहां बीजेपी दफ्तर के बाहर हंगामा कर रहे प्रदर्शन कारियों को हिरासत में लेने के दौरान वो शोर शराबा करते दिखें। वहीं अरविन केजरिवाल देश के पहले ऐसे मुख्यमंतरी बन गए जिने मुख्यमंतरी पद पर रहते हुए गिरफतार किया गया अलाकि इससे पहले भी किसी मामले में आरोप लगने या दोशी पाए जाने पर कई मुख्यमंतरी को जेल की हवा खानी पड़िये लेकिन उन लोगों ने जेल जाने से पहले अपनी कुर्सी छोड़ दी थी जबकि डिल्नी के मुख्यमंतरी आर्विन केजरिवाल ने इस्तीफा देने से इंकार कर दिया कुछ दिन पहले ही जार खन के पूर्व मुख्यमंतरी हिमन सुरिन ने भी ऐसा ही किया था 31 जनवरी को गिरफतार किये जाने से ठीक पहले उन्होंने राजजपाल को इस्तीफा सौप दिया था हेमन सुरेन को जमीन गोटाले के एक मामले में एडी ने गिरफतार किया था साल 1997 में लालू प्रशाद यादव ने भी खुद पर गिरफतारी की दलवार लटकने के बाद बिहार के मुख्यमंत्री का पद छोड़ दिया था क्योंकि CBI ने चारा गोटाले के एक मामले में उनके खलाफ वरंट जारी कर दिया था यही वज़ड़ ही कि तब लालू प्रशाद यादव ने चौकाने वाला पैसला लेते हुए मुख्यमंत्री की कुर्सी पर अपनी पत्मी राबडी देवी को बैठा दिया था हेमन सुरेन और लालू प्रशाद यादव के अलावा तमिलनाड में जे जैलालिता, करनाटक में बीए सेडियो रप्पा और मध्य प्रदेश में उमा भारती को भी गिरफ्तारी से पहले मुख्यमंत्री का पद छोड़ना पड़ा था इधर जेल में बंद यूट्यूबर अलविश यादव को कोट से रात मिल गई नशे के लिए सांपों के जहर की सप्लाई के मामले में गिरफ्तार हुए यूट्यूबर अलविश यादव को कोट से जमानत मिल गई कॉंग्रेस के राश्ट्री प्रवक्ता रोहन गुप्ता ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया इसके साथ ही उन्होंने बिना नाम लिए पार्टी के कुछ बड़े नेताओं पर गंभीर आरोब भी लगाए कॉंग्रेस ने उन्हें एमधबाद पूर्व सीट से टिकेट दिया था लेकिन बाद में उन्होंने चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया था इस भी सूत्रों के हवाले से खबर आई कि गिरफतारी के बाद पहली रात एडी मुख्याले में अर्विन केजरिवाल को नींद नहीं आई उन्हें वहाँ लॉक अप में रखा गया था और इस दोरान केजरिवाल भी कैमरे की निगरानी में रहे इसके साथ ही आसफास सुरक्षा कर्मी भी तैनात रहे इडी दफ्तर की तीन मंजिला एमारत में दो लॉक अप हैं और दोनों ही लॉक अप ग्राउंड फ्लोर पर बने हैं बताया गया कि उनमें एक लॉक अप में अर्विन केजरिवाल को बंद करके रखा गया था सुत्रों के मुताबिक उस लॉक अप में वो रात भर परिशान रहे और उन्हें नींद नहीं आए आनकि अपील करने पर उनके घर से कंबल और दवाईयां मंगवा कर उन्हें दी गई नियमों के मताबिक एडी की गिरफ्त में आए किसी भी आरोपी को अपील के बाद दवाईयां और जरूरत का सामान दिया जा सकता है और इसी अपील के बाद केजरिवाल को भी दवाईयां और जरूरत की चीज़े एडी के दफ्तर में मोहिया कराई गई लेकिन सुत्रों ने दावा किया कि केजरिवाल लॉक अप में ठीक से सो नहीं पाए और सुबह जल्दी उड़ गए इसके बाद उन्हें लॉक अप के अंदर ही नाच्ता दिया गया और उन्होंने अपनी रूटीन की दवाईयां ली वहीं सुत्रों ने दावा किया कि अर्विन केजरिवाल की परिशानी अभी और बढ़ सकती है क्योंकि शराब गोटाला मामले में इडी ने उने उनसे सवाल जवाब करने के लिए इने पांच सदस्यों की टीम बना दी। बताए गया कि आडिशनल की देखरेक में इस टीम का गठन किया गया जिसमें एडी के अधिकारियों के अलावा दो असिस्टेंट डिरेक्टरों को भी शामिल किया गया जो कैमरे के सामने बिठाकर केजरिवाल से कड़ी पूस्ताच करेंगे और पूस्ताच के दौरान सिर्फ वीडियो कर पूस्ताच करेंगी कुछ दिनों पहले ही एडी ने बियारेस नेता के कविता को ग्रफतार किया था उन पर भी शराब घुटाले में शामिल होने का आरोप है इतना ही नहीं सुत्रों ने ये भी दावा कर दिया कि एडी की टीम शराब घुटाले के दूसरे आरोपियों स क्वित के दोनों ही वरिष्ट अधिकारी शराब घुटाला मामले की जांच कर रहे थे और सुत्रों का मुताबब कर दोनों अफसरों की जानकारी जुटाने का आरोप लगा और दावा किया गया कि गिरफतारी के बाद उनके घर से जो दस्तवेज मिले उन्होंने इसकी और उन दस्तावेजों में उन दोनों अधिकारियों के बारे में जानकारी लिखी होने का दावा किया गया। बताया गया कि उन में अधिकारियों के काम, परिवार और उनकी संपत्ती के बारे में जानकारी जुटाई जा रही थी। और दावा किया जा रहा है कि इस मामले में भी E.D. केजरिवाल के खिलाब कारवाई कर सकती है। जहां से 2009 में लालु यादव ने खुद चुनाव लड़ा था। इस बार इनी सीटों से उन्होंने अपनी बेटियों को टिकेट दी। मीसा भारती इस से पहले भी चुनाव लड़ चुकी हैं। वो पाटली पुत्र से 2014 और 2019 का लोगसभा चुनाव लड़ चुकी हैं लेकिन दोनों बार वो हार गई थी। और दोनों बार उन्हें बीजेपी के राम कृपाल यादव के हाथों ही मात मिली थी। इसके बाद RJD की ओर से उन्हें राज्यसभा भेज दिया गया था और मीसा भारती के राज्यसभा का कारिकाल करीब चार साल बचा हुआ। लेकिन इसी बीच खबर आगए कि मीसा भारती एक बार फिर पाटली पुत्र से चुनाव लड़ेंगी। मीसा भारती लालू यादव की सबसे बड़ी बेटी हैं उनके जन्द के समय लालू यादव जेल में थे। और इसलिए लालू यादव ने अपनी सबसे बड़ी बेटी का नाम मीसा भारती रखा था। मीसा कानून के नाम पर रखनें। इसके बाद लालू यादव ने अपनी बड़ी बेटी का नाम मीसा भारती रख दिया था। ये सला मीसा भारती को तब दी गई थी जो अपने दो महिने के बेटे को लेकर संसत के शीत कालीन सत्र में पहुँच गई थी। यानि जिन परिस्थितियों में लालू यादव की बेटी का नाम रखा गया था। की चर्चा सालों तक होती रही। वैसे नाम के अलावा मीसा भारती अपनी MBBS की डिगरी की वज़े से भी खूब चर्चा में थी। और इसके बाद लालू यादव के विरोधियों ने मीसा भारती के MBBS में टॉप करने पर सवाल उठा दिया थी। मीसा भारती और उनके पती शेलेश कुमार के खलाव हजारों करोड की हिरा फेरी के मामले की जांच चल रही है। इडी इस मामले में उनसे कई बार पूश्ताच कर चुकी है। और इनी मामलों की जांच के बीच RJD ने मीसा भारती को बिहार की पाटली पुत्र सीट से टिकेट देने का पैसला किया। बिहार की पाटली पुत्र सीट 2008 में बनी थी। और इससे पहले पटना में केवल एक लोगसबा क्शेत्र था लेकिन 2008 में परिसीमन हुआ और इसके बाद दो लोगसबा सीटे मन गहीं। पहली पाटली पुत्र और दूसरी पटना साहिब। रिकॉर्ड है कि पाटली पुत्र में अब तक हुए तीनो लोगसबा चुनाओं में एंडिये को ही जीत मिली है। लेकिन मीसा भारती एक बार फिर पाटली पुत्र से चुनाव लड़ने जा रही है। और उनके अलाबा लालु यादव की दूसरी बेटी रोहिनी आचार बिहार की सारण लोगसबाशीट से चुनाव लड़ेंगे। इसके संकेत RJD की MLC और लालु यादव के परिवार के खरीबी कहे जाने वाले सुनील कुमार सिंग ने कुछ दिन पहले ही दे दिये थे। और अब उन खबरों पर महर लग चुकी है क्योंकि लालु प्रसाद यादव की एक और बेटी की सियासत पे एंट्री होने जा रही है। ना में RJD की जन विश्वास रैली में ही मिल गए थे। क्योंकि उस रैली में रोहिनी आचारे मंच पर नजर आई थी। और इसके बाद लालु प्रसाद यादव की सेहत में सुधार हुआ था। रोहनी आचारे के सारण से चुनाव लड़ने की अटकलों के बीच RJD नेताओं ने इस बात का जिक्र भी छेड़ दिया। डोनेट करके अपने पिता जी के आयू को बढ़ने का काम किया। इससे बड़ा सौभागिय किसी भी पिता के लिए नहीं हो सकता। रोहनी आचारे बिहार की सारण लोकसबा सीट से चुनाव लड़ने जा रहे हैं। परिसीमन के बाद इसका नाम सारण हो गया और चपरा को इसका मुख्यालय बना गया। आसान भाशा में कहें तो चपरा लोकसबा सीट का नाम सारण लोकसबा सीट पढ़ गया। सारण गंगा, गंडक और गागरा नदी से गिरा हुआ इसे ये इलाका एक त्रिभुज जैसा लगता है जिसके दक्षन में गंगा बैती है जो आगे भोजपूर और पटना तक जाती है। क्योंकि पूर्व दुशा में बहने वाली गंडक नदी सारण जिले को वैशाली और मुझफरपूर जैसे जिलों से अलग करती है। कर हुई लालू यादव की एंट्री से पहले इस सीट को कॉंग्रेस का गढ़ कहा जाता था। कॉंग्रेस के राम शेकर सिंग तो लगातार चार बार सारण से चुनाव जीते थे लेकिन 1977 में लालू प्रशाद यादव ने इस सीट से बंपर जीत हासिल की थी। और अबके सारण और तबके छपरा से जीत कर सुर्कियों में आ गए थे। जेपी आंदोलन को इस जीत की बड़ी वज़ा मना गया था। क्योंकि लालू यादव इस सांदोलन में से निकले बड़े नेताओं में से एक थे और आपातकाल के दोरान पूरु प्रधान मंत्री इंद्रा गांधी के खराफ खड़े हो गए थे। चुनाव नहीं लड़ पाई क्योंकि चारा गोटाला मामले में उन्हें दोशी करा दिया गया था। प्रसाद यादव के बाद न तो राबडी देवी ही जीत पाई और नहीं लालू प्रसाद यादव के समधीच चंदर का राये। उल्टा बाद में चंदर का राये आरजेडी छोड़कर जेडियू में शामिल हो गए थे। और दोनों बार आरजेडी के प्रक्तियाशियों को बीजेपी के राजीव प्रताब रूडी नहीं हराया था। 2014 और 2019 के लावा वो 1996 और 1999 में भी सारण से चुनाव जीच चुके हैं। और बिहार में NDA में सीट चेरिंग के बाद ये फैसला हुआ कि 2024 के लोगसबा चुनाव में भी सारण सीट बीजेपी के पास ही रहेगी। यानि एक बार फिर सारण में RJD और BJP का आमना सामना होगा और इस बार तो रोहिनी आचारे सारण से चुनाव लड़ेंगे। और वो लालू प्रसाद यादव के परिवार की तीसरी सदस्य होंगी जो सारण में अपनी किस्मत आजमाने वाली हैं। इस बीच बिहार के उपमुखे मंतरी समराद चौधरी ने लालू यादव की बेटी पर निशाना साधा। पूर्व मंतरी और बीजेटी के बड़े नेता दामुदर राउत का निधन हो गया। उन्हें दिल का दौरा पढ़ने पर हाली में भूबनेश्वर के एक अस्पिताल में भढ़ती कराया था। पिहार के आरा से एक ऐसा वीडियो सामने आया जिसे देखकर लोग खौफ से बढ़ गए। इसका जो वीडियो सामने आया उसमें वो ट्रेन कम स्पीड में चलती नजर आई। इस दोरान सपेज शट पहने वो आदमी उस ट्रेन में चड़ने के लिए आगया आया वो एक बड़ा बैग लेकर उस ट्रेन में चड़ने की कोशिश करी रहा था कि उसका पैर लड़ खड़ा गया और वो उस ट्रेन में चड़ने की बजाए फिसलते हुए नीचे आ गया वो थोड़ी दूर तक चलती ट्रेन के साथ गिसटता चला गया और इसके बाद वहां खड़ा एक पुलिस कर्मी दोड़ते हुए वहां आया और उसे बाहर निकाल लिया अगर उस पुलिस कर्मी को आने में थोड़ी भी देर होती तो वह आदमी पूरा का पूरा उस ट्रेन के नीचे आ जाता लेकिन वो पुलिस कर्मी तुरंत उसे खीच कर उस ट्रेंज से दूर ले आए इस दोरान उस आदमी को देखने के लिए वहाँ लोगों की भीड जमा हो गए करीमत ये रहे कि उस आदमी को सही सलामत बचा लिया गया करीबियाई देश हेती में फसे भारतियों को निकालने के तयारी पूरी कर ली करीबियाई देश हेती में फसे भारतियों को निकालने के लिए केंदर सरकार ने ऑपरेशन इंद्रावती शुरू कर दिया इस उपरेशन के तहित हेती से भारतिय नागरिकों को करिबियाई देश दॉमिनिकन रिपब्लिक पहुंचाय जाएगा फिर वहां से उन्हें भारत लाय जाएगा हेती में पिछले 23 दिनों से जारी हिंसा में कई लोगों की मौत हो चुकी है इलाबाद हाई कोट ने फरार चल रहे यूपी के पूर्व मंत्री अमर मनी त्रिपाटी की आचिका खारिच कर दी उन्होंने संपत्तियां कुर्क करने के निचली अदालत के फैसले को हाई कोट में चुनौती दी थी इस बीच महराश की सांगली सीट पर महाविकास अगाडी में तनाव बढ़ने की खबर आई क्यूकि इस सीट से उद्धव ठाकरे अपने प्रत्याशी का एलान कर चुके है गड़बंदन में उनकी साथी कॉंग्रेस भी सांगली से चुनाव लड़ना चाती है एक दिन पहले ही खबर आई थी कि सांगली सीट पर महाविकास अगाडी में पेच फसा हुआ है और इसके अगले ही दिन खबर आई कि इस सीट के लिए उद्धव ठाकरे की पार्टी और कॉंग्रेस में ठन गई और नौबत ही आगई कि कॉंग्रेस ने सांगली के मिरज में होने वाली उद्धव ठाकरे की सभा का बहिशकार कर दिया सुत्रों ने बताया कि उद्धव ठाकरे की ओर से कॉंग्रेस को इस सभा में शामिल होने का न्योता दिया था लेकिन कॉंग्रेस ने उनका न्योता ठुकरा दिया खबरे की कॉंग्रेस ने फैसला सांगली लोगसबा सीट की वज़से ही लिया क्योंकि उधव गुट की शिवसेना ने सांगली लोगसबा सीट से चंद्रहार पार्टिल को उम्मीदवार बनाने के संकेत दिये थे और इसी बात पर कॉंग्रेस भढ़ दे, क्योंकि कॉंग्रेस भी सांगली से चुनाव लड़ना चाहती है, खबरे की कॉंग्रेस ने उद्धव गुट की शिवसेना से दो टुक बोल दिया था कि सांगली सीट उसकी है, और महराश्ट के सांगली से कॉंग्रेस का ही उमीदव खड़ा होगा यानि सांगली की सीट पर कॉंग्रेस और उद्धव ठागरे की पार्टी खुल कर आमने सामने आ गए वैसे उद्धव गुट की शिवसेना ने सांगली से जिस चंद्रहार पार्टिल को उम्मीदवार बनाने का इचारा किया था वो कुछ दिन पहले ही उनकी प अंदार उम्मीदवार की जरूरत है जिसके एक हाथ में गदा हो दूसरे हाथ में मशाल हो उद्धव गुट ने दलील दी कि वो सांगली के बदले कुलापूर सीट छोड़ने के लिए तयार है लेकिन उद्धव गुट की शिवसेना चंद्रहार पाटिल को सांगली से उम्मीदवार बनाना चाहती है और माना जा रहा है कि ये सब सांगली की छे विधान सबा सीटों की वज़ा से हो रहा है क्योंकि सांगली की छे विधान सभा सीटों में मिरज, सांगली और जाठ पर बीजेपी का कबजा है जोकि खानपूर में शिवसेना जीती थी इसके लावा फालूस काड़े गाओं में कॉंग्रेस और तास गाओं कवाथे महाकाल में नसीपी के विधायक है यानि सांगली के विधान सभाक शेत्रों में बीजेपी और महाविकास अगारी के पास तीन-तीन सीटें यानि कॉंग्रेस और उद्धव गुट वाली शिवसेना दोनों को यहां जीत की उम्मीद दिख रही है और कॉंग्रेस ने तो सांगली से लड़ने के लिए पूरा जोर लगा दिया क्योंकि सांगली महाराष्ट के पूर्व मुख्यमंत्री वसंदादा पार्टिल की जन बहुमी और कर्म बहुमी है इस सीट पर उनका दबदबा माना जाता था माना जा रहा है कि इसी वज़े से कॉंग्रेस वसंदादा पार्टिल के पोते विशाल पार्टिल को सांगली से चुनाव लड़ना चाती है क्योंकि सांगली वसंदादा पार्टिल की कर्म बहुमी मानी जाती है लेकिन वसंदादा पाटिल के साथ 1978 में शरत पवार ने कुछ वैसा ही किया था जैसा पिछले साल दिसंबर में अजीत पवार ने शरत पवार के साथ किया था। और पार्टी के 40 विधायक तोड लिये थे और इस बात का जिक्री करते वे अजीद पवार ने बयान दिया कि उन्हों ने जो 60 साल की उम्र में किया वो शरत पवार ने 38 साल की उम्र में ही कर दिया था क्योंकि तब के पत्रकार बताते हैं कि सरकार गिरने कुछ घंटे पहले तक वसंदादा पाटिल को इसका ऐसास तक नहीं था और उन्हें पता ही नहीं था कि कुछ घंटों बाद महाराष्ट में उनकी सरकार गिर जाएगी 1977 में आपात काल के बाद कॉंग्रेस दो गुटों में बढ़ दी थी एक गुट का नाम पढ़ा कॉंग्रेस आई दूसरे का कॉंग्रेस यू कॉंग्रेस उर्स तब शरत पवार ने इंदरा गांधी का साथ छोड़ दिया था और देवराज अर्स वाली कॉंग्रेस यू का इस्सा बन गये थी इसके बाद 1978 में हुए महाराष्ट विधानसबा चुनाव दोनों कॉंग्रेस अलग-अलग लड़ी थी और वसंदादा पाटिल मुख्यमंत्री बने थी लेकिन करीब ताड़े चार महीने बाद ही उनकी सरकार गिर गई थी क्योंकि शरत पवार ने 40 विधायकों को तोड़ लिया था तब के पत्रकार बताते हैं कि सरकार गिराने से कुछ घंटे पहले ही शरत पवार और वसंदादा पाटिल की मुलाकात हुई थी और वसंदादा को पता ही नहीं था कि उनके साथ क्या होने वाला है और उनकी नाक के नीचे से उनकी कुर्सी छिन गई थी सीट है जहां कॉंग्रेस के बुरे दिनों में भी उसे जीत मिली थी और आपात काल के बाद हुए चुनाव में कॉंग्रेस ने सांगली में चुनाव जीत लिया था ये वो वक्त था जब इंदरा गांधी और संजे गांधी जैसे चेहरे भी चुनाव हार गए थे लेकिन सांगली सीट पर कॉंग्रेस का कबजा बना रहा यानि कॉंग्रेस ने सांगली में एक दो बार नहीं बलकि 15 रहा बार जीत हासिल की कॉंग्रेस के प्रकाश बाबू वसंदादा पाटिल तो पांच बार महां से चुनाव जीते लेकिन 2014 में हुए लोगसबा चुनाव में यानि बीजेपी के संजे का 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 पाटिल ने 52 साल तक कॉंग्रेस के गड़ रहे सांगली को उससे चीन लिया था लेकिन कॉंग्रेस एक बार फिर अपना वो खिला हासिल करना चाहती है खबर है कि इस सीट के लिए महाविकास अगारी में बैठक पर बैठक हुई सांगली महराष्ट के दक्षन में और इसकी सातारा, सोलापोर, कोलापोर और रतनागरी जैसे जिलों से लगती है पूर्व दिशा में महराच के सांगली जिले की सीमा करनाटक के बीजापूर से भी लगती है पूरे देश में सांगली को हल्दी के उत्पादन के लिए जाना जाता है साल 1967 से पहले इस इलाके को मिरज कहते थे लेकिन 1967 के बाद जिले का नाम सांगली हो गया था और 1957 में सांगली में पहली बार चुना हुआ था लेकिन इसके बाद वो लगातार दो बार सांगली में हार गई थी माना जा रहा है कि इसी वज़े से महाविकास अगारी में इस सीट पर इतनी चर्चा हुए क्योंकि सूतरों ने बताया कि कॉंगरस को इस बार भरोसा है कि वो सांगली में जीत हासल कर लेगी लेकिन उद्धव गुट की शिवसेना ये सीट नहीं छोड़ना चाती और इसी लिए कृष्णा नदी के किनारे बसे सांगली के लिए महाविकास अगारी में सियासी संग्राम चड़ गया इस बीच भारतिय बैडमिंटन खिलाडी पीवी सिंदू स्विस ओपन से बाहर हो गई बारतिय बैडमिंटन खिलाडी पीवी सिंदू स्विस ओपन के दूसरे दौर में जापान की खिलाडी से 21-16, 19-21 और 16-21 से हरकट टॉर्णमेंट से बाहर हो गई जबकि केश रिकांट ने मलेशिया के खिलाडी को 21-16 और 21-15 से हरा कर कौटर फाइनल में जगा बना ली राजिस्तान रॉयल्स के गेंदबाज आडम जैंपा ने निजी कारणों से IPL के इस सीजन से अपना नाम वापस ले लिया उनकी जगा टीम में गेंदबाज तनुष कोटियान को शामिल किया गया कोटियान मुंबई रंजी टीम से खेलते हैं और उन्होंने रंजी टोफी के इस सीजन में 10 मैचों में 29 विकेट लिये थे बार्दिय शेयर बाजार में लगातार तीसरे दिन तेजी रही इस दोरान आयटी को छोड़ कर दूसरे सभी सेक्टरों में खरीदारी देखने को मिली सबसे ज़्यादा तेजी मेटल, आटो, FMCG, रियल्टी और कैपिटल गूड सेक्टर के शेयरों में रही इसकी वज़े से Bombay Stock Exchange का Sensex 190 अंक चड़कर 72,831 पर बंद हुआ तो निफ्टी 84 अंकों की तेजी के साथ 22,096 के स्तर पर पहुँच गया उदर रूस की फौज ने यूक्रेन में नीपरो नदी पर बने उसके सबसे बड़े बांध पर जोरदार हमला कर दिया पश्चिबी मीडिया के मताबिक महां मिसाइल और ड्रोन हमले किये गए दावा किया गया कि रूस के इस भीशन हमले ने यूक्रेन में हजारों लोगों की जिन्दगी मुश्किल में डाल दी क्योंकि पुतिन के फौज ने युक्रेन में नदी पर बने उसके सबसे बड़े बांध पर कहर बरपा दिया पश्चिवी मीडिया के मुताबिक वहां खतरनाक मिसायलों के साथ साथ आत्म घाती ड्रोन भी गिराए गए तस्वीरों में दिखा कि रूसी हमले के बाद नीपरो नदी पर बने उस बांध पर भीशन आग लग लग गए दमकल कर्मी उस आग को बुझाने के लिए वहां पानी की बोचार करते दिखाए थी युक्रेन के जिस बांध पर हमला किया गया वो उसके दक्षणी इससे में मौझूद जापुरिज्जिया शहर में नीपरो नदी पर बने इस बांध के साथ एक पावर प्लांट भी बना हुआ है जिसके जरीए बड़े पैमाने पर बिजली का उत्पादन किया जाता है और आसपास के खरीब एक दरजन इलाकों में बिजली की सप्लाई उस प्लांट से ही होती आई है लेकिन पश्चिमी मीडिया के मताबिक रूस के हमले में उस बांध के साथ साथ पावर प्लांट को भी भारी नुकसान पहुचा जिसकी वज़े से आसपास के कई इलाके अंधेरे में डूप गए हालनकि रूस ने सिर्फ जापुरिजिया ही नहीं बलकि युकरेन के कई शहरों में एक साथ तबाही मचा दी पश्चिमी मीडिया के मताबिक वहां 24 गंटों में करीब 90 मिसाइले और 60 से ज्यादा ड्रोन हमले किये गए जिन में तीन लोगों की मौत हो गई और कई लोग घायल हो गए पर पीछे की तरफ भागे लेकिन वाटर कैनन बंद होते ही वो फिर से पुलिस की बैरिकेडिंग के पास जमा होकर हंगामा और नारेबाजी करते दिखाई दिये। को बंद कर दिया और वहाँ लोहे के बड़े बड़े बैरिकेड लगा दिये। काले रंग की टीशेट पैना हुआ एक कारेकरता तो बैरिकेड के ऊपर चड़ गया और नारे लगाने शुरू कर दिये। उसके साथ कुछ महिला कारेकरता भी बैरिकेड पर चड़ने की कोशिश करती दिखाई दिये। पीले रंग की पकड़ी पैना हुआ आम आदमी पार्टी का एक कारेकरता वहां खड़े पुलिस वालों को हटाते हुए बैरिकेड पार करता दिखाई दिया। मोहाली से चंड़ीगड में गवरनर हाउस का घहराव करने निकले आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं के हाथों में केजरिवाल के समर्थन वाले पोस्टर दिखाई दिये। पोस्टरों पर मैं भी केजरिवाल लिखा नजर आया हाला कि पुलिस ने सभी प्रदर्शन कारियों को हाईवे पर ही रोक दिया। लोहे की बैरिकेडिंग के एक तरफ भारी संख्या में पुलिस वाले मोर्चा संभाले दिखाई दिये तो दूसरी तरफ सैकड़ों की संख्या में आम आदमी पार्टी के कारेकरता एकठा हुए नजर आये। इडी के वकील ने केजरिवाल को घोटाले का किंग पिन बताया। जबकि अर्विन केजरिवाल के वकीलों ने एक राजजिक के मुख्यमंत्री की गिरफतारी को सरकारी एजिंसियों के दुरुप्योग की मिसाल कराड़ दिया। कोट में हुई इस बहस से पहले दोफैर करीब साड़े बारा बजे एडी एफसरों का काफिला अर्विन केजरिवाल को लेकर एडी दफतर से राउज इविन्यू कोट के लिए निकला। इडी की काड़ियां दंदनाते हुए अदालत की तरफ दोड़ती दिखाई दी। इसके बाद राउज इविन्यू कोट में अर्विन केजरिवाल और एडी के वकीलों के बीच जबरदस्त बहस शुरूरी और एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाने शुरू कर दिये कोट में केजरिवाल के वकीलों ने इडी की रिमांड की मांग को खारिच करने की अपील की जबकि एडी के वकीलों ने शराब घुटाले की जांच के लिए अर्विन केजरिवाल की रिमांड को बहत जरूरी बताया मतलब ये कि E.D. के वकीलों ने अर्विन केजरिवाल की रिमान के लिए पूरी ताकत लगा दी E.D. ने दिल्ली के शराव गोटाला मामले में मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल को मस्टमाइंड बताया E.D. के वकील ने इसके लिए अंग्रेजी के किंग पिन शब्द का इस्तमाल किया इसके साथ ही E.D. ने दावा किया कि इस केस से जोड़े कई इलेक्ट्रोनिक सबूत पहले ही मिटा दिये गए थे गोटाले से जोड़े तत्थ चिपाने के लिए कई सारे मुबाइल फोन तोड़े गए थे अलनकि इसके बाद अर्विन केजरिवाल के वकील अभिशेक मनु सिंभी ने ये दलील दी कि इस मामले में अर्विन केजरिवाल को गिरफतार करने की जरूरत नहीं थी इसके बाद कोट में एडी ने दलील रखी कि रिशवत के बतले दिली में आबकारी नीदी में मनमाने बदलाब किये गए थे एडी ने कोट को बताया कि दो बार कैश ट्रांसफर भी किया गया जिबकि कोट में अर्विन केजरिवाल की तरफ से का गया कि इस पूरे मामले से अर्विन केजरिवाल का कोई लेना देना ही नहीं है ये भी का गया कि मुख्यमंत्री की गिरफतारी गैर गानूनी तरीके सिखी गई क्योंकि आरोबे के शराब घोटाले के आड में करीब 600 करोड की हिरा फेरी हुई और E.D. के हवाले से ये दावा किया गया कि ये पूरी साजिश किसी और ने नहीं बलकि दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विंद केजरीवाल नहीं रची और E.D. के मुताबिक अर्विंद केजरीवाल नहीं दिल्ली की शराब नीती में बदलाव करके करोणों के घोटाले की नीव रखी इसी वज़े से E.D. ने केजरीवाल को इस शराब घोटाले का किंग पिन माना किंग पिन यानी सबसे एहम आद्वी मतलब E.D. ने ये दावा किया कि ये पूरी साजिश अर्विंद केजरीवाल के इशारे पर ही रची गई और इसके जरीए करोणों की रखम का गबन हुआ E.D. ने दावा किया कि इस पूरे खेल में मनीश्ट सोधिया और संजे सिंग भी बराबरी के हिस्सेदार थी हाला कि E.D. के मताबिक इस गोटाले में अर्विंद केजरीवाल ने सीधे सीधे हिस्सा नहीं लिया बलकि इसके लिए उनके राइट हैंड माने जाने वाले विजे नायर को काम पर लगाया गया था E.D. के मताबिक विजे नायर ने अर्विन केजरिवाल के कहने पर नसित मीतियों में तोड मरोड का खाका तैयार किया बलकि लोगों को डरा धमका कर उनसे उगाही का सारा काम भी वही देखता था और E.D. के मताबिक इसी विजे नायर के जरीए दिल्ली के सीम अर्विन केजरीवाल और उनके सहीयोगियों तक 330 करोड से ज्यादा की रकम पहुंची दावे के मताबिक इसके लिए बाकाइदा पूरी प्लानिंग की गई थी और E.D. के जांच में ये आरोफ लगाया गया कि दिल्ली की नई शराब नीती के जरीए करोडों के घोटाले की पटकता अर्विन केजरीवाल के घर पर ही लिखी गई थी E.D. के मताबिक दिल्ली के सीम हाउस में हुई उस बैठक में अर्विन केजरीवाल के अलावा मनीश शिसोदिया भी मौजूद थे और इसी बैठक में ये तैह हुआ था कि शराब नीती में प्रॉफिट का जो मार्जिन 6 पतिशत है उसे बढ़ा कर 12 पतिशत मतलब दुगना कर दिया जाए और इडी के मताबिक खुद ये बात मनीश शिसोदिया के सचिप सी अर्विन ने फूस्ताज के दोरान बताई थी और ये दावा किया गया था कि ये काला खेल अर्विन केजरीवाल की आँखों के सामने ही रचा गया और उन्हें इस बात की पूरी जानकारी थी कि इस नई शराब नीथी के जरीए उन्हें करोड़ों का फायदा हो सकता है और इडी का दावा है कि अर्विन केजरीवाल अपने प्लैन में काम्याब भी हो गए थे सुत्रों के मताबिक जांच में ये बात सामने आई कि अर्विन केजरीवाल ने शराब नीथी की आड़ में शराब माफिया से करीब सौ करोड़ की रिश्वत ली थी और बदले में नई शराब नीथी के जरीए उन्हें फायदा पहुँचाने का बादा किया था मतलब केजरीवाल और शराब माफिया ने एक हाथ दे दूसरे हाथ ले का फार्मूला अपनाया ताकि दोनों ही पक्षों को फायदा हो सके और इसमें एक एहम किरदार ने भाया शराब कंपनी इंडो स्पिरिट के डिरेक्टर समीर महिंद्रू ने मतलब अर्विन केजरीवाल एक खुद ही विजए नायर को शराब गोटाले से जुडी दील करने की आज़ादी दी थी और E.D. के मुताबिक उसी के जरीए 100 करोड की रिश्वत के रास्ते खुले E.D. के सूतरों का दावा है कि केजरिवाल ने नई शराब नींती में बदलाव करने के बदले में 100 करोड रुपए की रिश्वत मांगी थी और जांच में ये बात सामनी आएगी इस रकम का इस्तेमाल 2022 में गोवा में हुए चुनाव में आम आदमी पार्टी ने किया था E.D. ने कुछ दस्तावेजों के जरीए ये आरोप भी लगाया कि इस रकम के बड़े हिस्से की हेरा फेरी कैश में की गई ताकि किसी को आम आदमी पार्टी या फिर अर्विन केजरिवाल पर शक न हो E.D. ने ये दावा किया कि आम आदमी पार्टी ने रिश्वत के तौर पर मिली रखम से 45 करोड रुपे का इस्तमाल गोवा के चुनाव में किया इसके लिए तिलंगाना के मुख्यमंत्री के चंदरशेकर राव की बेटी के कविता के अकाउंटेंट बुच्ची बावू ने दो बार पैसे ट्रांसवर किये सूतरों के मुताबिक बुच्ची बावू के अकाउंट से ही आम आदमी पार्टी के पास पहले 10 करोड और फिर 15 करोड रुपे ट्रांसवर किये गए और दावा है कि गोवा में आम आदमी पार्टी के लिए चुनाओं में काम करने वाले लोगो इसी रकम से भुक्तान किया गया है और दावा है कि गोवा चुनाम में करीब 70 लाक रुपे नकद में दिये गए ये पैसे जिनें दिये गए उनमें आम आदमी पार्टी के कुछ उम्मीदवार भी शामिल थे इसके लावा कुछ ऐसे लोग भी थे जिन्होंने गोवा चुनाम में रिसर्चर के तौर पर अर्विन केजरिवाल की पार्टी के लिए काम किया था और माना जा रहा है कि उनी की गिरफतारी के बाद दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल का नमबर लगा क्योंकि E.D. ने अपनी जांच में ये दावा किया कि खरीब 600 करोड से जादा के इस गोटाले को बी आरेस निता के कविता और दिल्ली के सीम अर्विन केजरिवाल ने मिल कर अंजाम दिया E.D. के मुटाबिक इस समझोते के लिए के कविता का ओफर लेकर Y.S.R. कॉंग्रेस के सांसद मंगुटा श्रीनिवासलू रेटी दिल्ली पहुंचे थे और इसे मंगुटा श्रीनिवासलू रेटी के बेटे रागव मंगुटा के जरीए अंजाम दिया गया ये वही सौ करोड की रकम थी जिसे आम आदमी पार्टी तक पहुंचाने के जिम्मेदारी बुच्ची बाबु को सौंपी गई थी और इडी के मुटाबिक इसी सौ करोड में पैंतालीस करोड रुपए आम आदमी पार्टी ने 2022 में हुए गोवा के चुनाव में खपा दिये थी और इसी मामले में जेल में बंद के कविता को सुप्रीम कोट से जटका लग गया दिल्ली चराब गोटाला मामले में आरोपी तिलंगाना के पूर्व मुख्य मंतरी के चंदरशेकर राओ की बेटी के कविता को सुप्रीम कोट से बड़ा जटका लगा सुप्रीम कोट ने के कविता की जमानत पर सुनवाई करने से इनकार कर दिया इतना है नहीं सुप्रीम कोट ने के कविता के वकील को निचली अदालत जाने का सुझाब भी दिया पिछले हफते एडी की टीम ने उन्हें गिरफतार कर लिया था बीजेपी की केंदरी एचुनाव समिती की शाम में एहम बैठक होगी सुत्रों के मुताबिक इस बैठक में उत्तरपदेश, ओडीशा, महराष्ट, तिलंगाना और राजिस्थान समेथ कई राज्यों के लिए उम्मीद्वारों के नाम पर मोहर लग सकती है इस बैठक में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भी मौजूद रहेंगे बिहार में महागडबंधन में शामिल CPI ने तीन बार विधायक रह चुके अवधेश कुमार को बेगुसराय लोगसबा सीट से अपना उम्मीद्वार बना दिया इससे पहले अटकलें थी कि कॉंग्रेस नेता कनिया कुमार को ये सीट मिल सकती है कनिया कुमार ने 2019 में इसी सीट से CPI के टिकट पर चुनाव लड़ा था तब वो बीजेपी नेता गिरीराज सिंग से चुनाव हार गए थी इस बीच दिल्ली में आम आदमी पार्टी के प्रदर्शन के दोरान दिल्ली सरकार के कई मंत्री भी रासत में ले लिये गए प्रदर्शन कर रही दिल्ली की मंत्री आतिशी को पुलिस बस में भर कर ले गई और इस दोरान आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं ने उन्हें घेर लिया जैसे ही महिला पुलिस कर्वी आतिशी को हिरासत में लेने आई वहां मौझूद तमाम कारेकर्ताओं ने उनके चारों तरफ घेरा बना लिया और इसके बाद तो आतिशी को वहां से ले जाने में पुलिस कर्वियों के पसीने चूट गए सेकड़ों कारेकर्ताओं के साथ प्रदशन कर रही आतिशी को पुलिस ने जैसे तैसे बस में बठा दिया लेकिन इसके बाद भी उनकी नारे बाजी बंद नहीं हुई वो उस बस की खिड़की से बाहर निकल कर नारे लगाती रही और आतिशी की ही तरह पुलिस ने दिल्ली सरकार में मंत्री सौरब भारदवाज को भी राजत में ले लिया इस दोरान उन्होंने पुलिस स्टेशन के अंदर बैट कर ही गाने गाना शुरू कर दिया उनके साथ कई कारेकर्ता भी मौजूद रहे दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद से ही आम आदमी पार्टी कारेकर्ता धरने पर बैट गए और पुलिस के लिए उन कारेकर्ताओं पर काबू पाना मुश्किल हो गया दिल्ली के आईटियो एलापने में तो आम आदमी पार्टी के कारेकरता बीच सड़क पर ही बैठ गया एक लाइन में बैठे कारेकरताओं ने वहाँ बैठ कर नारेबाजी करना शुरू कर दिया जिसकी वज़े से सड़क पर लंबा जैम लग गया इस दोरान जब पुलिस उन्हें अठाने पहुंची तो वो वहाँ से हिलने को भी राजी नहीं हुए इसके बाद पुलिस को जबरदस्ती उन्हें खीच कर वहाँ से हटाना पड़ा ऐसा ही प्रदर्शन वहाँ राव जैमिन्यू कोट के बाहर भी दिखाई दिया कारकरताओं ने वहाँ लगी बैरिकेडिंग के सामने ही नारेबाजी शुरू कर दी इसके बाद वहाँ पहुंची पुलिस ने कई कारकरताओं को हिरासत में ले लिया और इस दोरान जब पुलिस कुछ महिला कारकरताओं को वहाँ से अठाने पहुंची तो वह सड़क परी ले ले गई इसके बाद पुलिस उन्हें उठा कर वहाँ से ले गई इस दोरान वहाँ मौझूद एक महिला कारकरता उनके पास बैटकर ही नारे लगाती रही इसके बाद पुलिस ने उस महिला कारकरता को भी हिरासत में ले लिया आईटियो इलाके में इतनी बड़ी संख्या में कारकरता पहुँच गए कि वहाँ ट्राफिक की दिपकत खड़ी हो गई ऐसे में पुलिस ने सकती दिखाते हुए सड़क पर बैठे एक एक कारकरता को वहाँ से अटा दिया इधर खानून के जानकारों के मताबिक एडी के समन्स पर पूश्टाज के लिए नहीं पहुँचना ही केजरीवाल की सबसे बड़ी मुसीबत बना क्योंकि दिल्ली शराब गोटाला मामले में एडी ने उन्हें नौ समन्स भेजे थे लेकिन वो एक भी समन्स पर पूश्टाज के लिए नहीं पहुँचे थे इसी वज़े से एक रोज पहले एडी के एक टीम उनके घर पहुँच गई थी क्योंकि नौ में समन्स के तहट केजरिवाल को 21 मार्च को सुबह 11 बजे पेश होना था लेकिन वो हर बार की तरह इस बार भी पूश्टाज के लिए एडी आफिस नहीं पहुँचे थे यही नहीं वो एडी के समन्स को लेकर दिल्ली हाई कोट पहुँच गए थे जानकारी के मताबिक कोट को एडी ने वो सबूत भी दिखाये थे जिनके आधार पर पूश्टाज के लिए केजरिवाल को समन्स जारी किये गए थे माना जा रहा है कि दिल्ली हाई कोट से उनको जटका लगने के बाद एडी ने उने गिरफतार करने की तैयारी शुरू कर दी थी कारून के जानकारों का मानना है कि एडी के नौ समन्स पर पूश्टाज के लिए न पहुँच कर केजरिवाल ने अपने पैरों पर कुलाडी मार ली थी और सुत्रों के मताबिक दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल को गिरफतार करने से पहले एडी के बड़े अधिकारियों ने एक बैठक की थी दावा किया गया कि दिल्ली हाई कोट से केजरिवाल को राहत नहीं मिलने के बाद जांच एजिंसी के अधिकारियों ने ये बैठक की थी। सुत्रों से मिले जानकारी के मताबिक शुराब घोटाले के जाच के दौरान E.D. को कई एहम सबूत मिले हैं। तक केजरिवाल को पूश्टाज के लिए 9 समन्स भेजे थे लेकिन इन 6 महीनों में केजरिवाल एक बार भी पूश्टाज के लिए E.D. के आफिस नहीं पहुँचे थे। उन्हें पूश्टाज के लिए 2 नवंबर को बिला गया था लेकिन वो दिवाली होने की बात कहकर नहीं गये थे। इसी तरह केजरिवाल ने E.D. के तरफ से जारी किये गए 6,7,8 और 9 समन्स से बचने के लिए अलग-अलग वज़े बताईं। लेकिन इसके बाद भी दिल्ली शराव गोटाला मामले में वो अपनी गिरफतारी नहीं टाल सके। और इन सब के बीच दिल्ली के मुक्यमंत्री अर्विन केजरिवाल ने अपनी गिरफतारी के खिलाफ सुप्रीम कोट में दायर याचिका वापस ले ली। आम आदमी पार्टी के तरफ से ये बताया गया कि वो अपनी बाद सबसे पहले निचली अदालत में रखेंगे। इस पर सुप्रीम कोट ने भी आम आदमी पार्टी को याचिका वापस लेने की इजाज़त दे दी। जबकि केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ दायर याचिका के बाद एडी ने भी सुप्रीम कोट में कैवेट दाखिल कर दिया था। यानि एडी ने ये अपील की थी कि केजरिवाल की याचिका पर कोई भी फैसला लेने से पहले उसका पक्ष भी सुना जाए। लेकिन एन वक्त पर आमादमी पार्टी ने अपनी रणनीत बदल दी, केजरिवाल की लीगल टीम की तरफ से आमादमी पार्टी को निचली अदालत जाने की सला दी गई. और वहाँ राहत ना मिलने पर आमादमी पार्टी हाई कोट जाएगी. और उसके बाद भी राहत नहीं मिलने की स्तिती में केजरिवाल सुप्रीम कोट का रुख कर सकेंगे. बताया गया कि लीगल टीम की सला के बाद ही आमादमी पार्टी ने सुप्रीम कोट से याचिका वापस लेने का फैसला लिया. इसको लीगल टीम की तरफ से डिसाइड किया है कि अब इसको लोवर कोट के थ्रू आगे प्रोसीड किया जाएगा. पानून के जानकारों के मताबिक आमादमी पार्टी को अगर सुप्रीम कोट से जटका लगता तो केजरिवाल की जमानत पर संकटा जाता और उनके पास आगे जाने का कोई रास्ता ही नहीं बचता. इसलिए सोच समझ कर सुप्रीम कोट को सबसे आखरी दाओं के रूप में रखने का फैसला लिया गया. उदर बिहार के सुपॉल में बन रहे राज्य के सबसे लंबे पुल का एक हिस्सा अचानक नीचे गिर गया. इस घटना में एक मजदूर की मौत हो गई जबकि कई लोग घायल हो गए. इस फुल का निर्मान भारत माला प्रोजेक्ट के तहित किया जा रहा है. इलाबाद आइकोट की लगनव बेंच ने यूपी बोर्ड आफ मंदरसा एजुकेशन एक्ट को असम्मेंधानिक परार दिया. कोट ने इस एक्ट को धर्म निर्पेक्ष्टा के सिध्धान्त के खिलाब बताया. इसके साथ ही कोट ने यूपी सरकार को निर्देश दिया कि मदरसों में पढ़ने वाले चात्रों को बुनियादी शिक्षा विवस्था में समायोजित किया जाए. कॉंग्रेस को दिल्ली हाई कोट से बड़ा जटका लगा. हाई कोट ने आएकर विभाग की कारवाई के खिलाब कॉंग्रेस की याचिका खारिच कर दी. कॉंग्रेस ने लगातार तीन वर्षों के लिए आएकर विभाग की टैक्स री एसेस्मेंट प्रोसीदिंग्स के खिलाब याचिका दायर की दी. इस बीच दिल्ली शराब घुटाला मामले में केजरिवाल की गिरफतारी के बाद विपक्षी कट बंधन एक साथ आ गया इस मामले में आम आदमी पार्टी के नेताओं के साथ कॉंग्रेस, टीमसी और शरत पवार घुटवाली नेता चुनाव आयोग भी पहुंच गए और दूसरी ओर दिल्ली में यूथ कॉंग्रेस ने प्रदर्शन किया यूथ कॉंग्रेस के कारेकरता सडकों पर उतराए उनके हाथों में पोस्टर और जंडे नजर आए इन लोगों ने केजरीवाल की गिरफतारी के विरोध में नारे लगाए और एक पिंजरा लाए इस पिंजरे पर ED और CBI लिखा दिखा इसके जरीए इन लोगों ने अपना गुस्सा दिखाया प्रदर्शन के दोरान कई प्रदर्शनकारी बैरिकेट पर चड़ गए बहुत देर तक हंगामा चलता रहा इसके बाद पुलिस ने प्रदर्शनकारीओं को इरासत में लेना शुरू किया और बसों में भर कर इन लोगों को वहां से अटाया गया इससे पहले केजरिवाल की गिरफ्तारी के विरोध में आम आदमी पार्टी के नेताओं के साथ कॉंग्रेस, टी-म-सी और पवार गुट वाली न्सीपी के नेता चुनाव आयोग भी गए यानि इस मामले में विपक्षी कटबंधन केजरिवाल के साथ दिखा चुनाव आयोग कॉंचने वाले नेताओं में तो कॉंग्रेस के नेता भी शामिल थे जबकि इससे पहले कॉंग्रेस ही वो पार्टी थी जिसने दिल्ली के शराब घोटाले की शिकायत पुलिस से की थी 2022 में दिल्ली कॉंग्रेस के अध्यक्ष अनिल चौधरी ने पुलिस कमिशनर को इससे जुड़ी एक चिठी लिकी थी उन्होंने चिठी में दिल्ली की शराब नीती पर सवाल उठाये थे और कॉंग्रेस की ओर से लिखी गई ये वही चिठी है दिल्ली सरकार पर कॉंग्रेस के हमले यही नहीं रुके थे बलकि उसने तब के दिल्ली के डिप्टी सीम मनीश सुद्या का इस्तीफा भी मांगा था और आरोब लगाया था कि उस घोटाले का सीधा कनेक्शन अरविंद केजरिवाल से है कॉंग्रेस ने दावा किया था कि एक ही कंपणी को अलग-अलग नाम से ठेके दिये गए थे और आरोब लगाया था कि केजरिवाल भी इस घोटाले के इस्तेदार थे कि कम से कम सौ करोड की रिश्वत ली गई मनिष्शी शोदिया जी आर्विंद केजरिवाल जी के राजदार है उनकी चुपी तूटेगी और उनकी चुपी अर्विंद केजरिवाल की कुरसी तक पहुंचेगी कॉंग्रेस के ये सूर पहले थे क्योंकि अब वो केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ है और इसलिए उसने सडकों पर प्रदर्शन किया लेकिन विपक्षी कटबंधन बनने से पहले आम आदमी पार्टी के नेताओं के तेवर अलग थे क्योंकि आज पूरा हिंदुस्तान चंद परिवारों के कबजे में है चंद परिवारों ने देश की राजनीती पर कबजा कर लिया है पूरफ से लेके पस्चिम तक उत्तर से लेके डक्षिन तक चंद परिवारों का देश की राजनीती पर कबजा है चले जाएए काश्मीर, सेख अब्दुल्ला, फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला, एक ही परिवार की पार्टी, चले जाएए महारास्त्रा, बाल ठाकरे, उधाउट ठाकरे, आदित ठाकरे, एक ही परिवार की पार्टी, सरत पवार, सुप्रिया सूले, अजीत चले जाएए बिहार, लालू यादो, राबडी यादो, तेजस यादो, मीसा यादो, तेजस्वी यादो, एकी परिवार की पार्टी, चले जाएए जहारखन, तुर्गा सुरेन, सेमन सुरेन, सीबू सुरेन, एकी परिवार की पार्टी, चले जाएए उडीसा, बीजू पतन प्रिवार चले जाएए तमिलाडू, स्टालिन एक ही परिवार की पार्टी और देश की सबस्ब बड़ी पार्टी, कांग्रेस पार्टी, चाचा नेहरू, बिटिया इंद्रा, बिटवा राजियू, बिटवा संजे, बहु सोनिया, बिटिया प्रियंका, दामाद बाड़रा एक ही परिवार की पार्टी पार्टी काहां बताओ। बुटान में ये सम्मान पाने वाले पहले ऐसे व्यक्ति हैं जिने दूसरे देश के प्रमुक के तौर पर ये प्रतिश्टित पुरसकार दिया गया। आदमी पार्टी के कारेकरताओं का गुस्सा हर्याना के कुरुक्षेतर में भी फूठा। आदमी पार्टी के कुछ दूसरे कारेकरता भी बैरिकेट पर चड़े हुए दिखाई दिये। आदमी पार्टी के कारेकरताओं ने आरोप लगाया कि शांती से हो रहे प्रदर्शन के दौरान पुलिस ने लाठी चार्ज किया जिसमें कई कारेकरता गायल हो गया। आदमी पार्टी के कारेकरताओं ने आरोप लगाया कि बीजेपी के इशारे पर केंद्रिय एजेंसिया विपक्ष के नेताओं को निशाना बना रही है। काफी देर तक कुरुक्षेत्र में उस सड़क पर हंगामा होता रहा। कि अगर इस्तीफा देनी की नौबत आई तो दिल्ली की शिक्षा मंतरी आतिशी दिल्ली की सरकार चलाएंगी। शराब गोटाला मामले में मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल पर गिरफतारी की तलवार लटक रही थी। लेकिन जेल से सरकार चलाने की रहा में आमादमी पार्टी को कई तरह की कानूनी चुनोतियों का सामना करना पर सकता है सूतरों के मुदाबिक दिल्ली के टिहार जेल के मैनुवल में किसे भी मुख्यमंत्री के जेल से सरकार चलाने का प्रावधान नहीं है जेल मैनुवल एक रूल बुक होती है जिसमें जेल में बंद कैदियों के लिए नियम कायदे लिखे होते हैं जेल प्रशासन इसी के हिसाब से काम करता है। जेल मैनुवल के मुताबिक जेल में बंद पैदी को हफते में दो बार उसके रिष्टेदारों और परिजनों से मुलकात कराई जाती है। आरोपी को दस लोगों के नाम देने होते हैं और वो लोग ही जेल में फोन करके मिलने की तारीख और समय मांग सकते हैं। एक बार मुलाकात में सिर्फ तीन लोग ही जेल में आरोपी से मिल सकते हैं। मतलब ये कि अगर अर्विन केजरिवाल जेल से सरकार चलाते हैं तो इसमें उन्हें कई तरह की दिख्टतें सामने आ सकती हैं क्यूंकि नियमों के मुताबिक जेल से सरकारी फाइले साइन नहीं कराई जा सकती और अगर फाइलों पर साइन कराना भी हो तो जेल सुपरिटेंडेंट से लिखित इजाजत लेनी होगी एक राज्य के मुख्यमंत्री के कंधों पर कई तरह की जिम्बेदारिया होती हैं कैबिनेट की बैठक के अलावा मुख्यमंत्री को दिन भर अफसरों के साथ बैठकें करनी पढ़ती हैं और जेल में रहते हुए ये सारी चीजें संभव नहीं हैं यानि ठीक तीन साल पहले दिल्ली के डिप्टी सीम रहे मनीश शिसोदिया ने नई शराब नीती लाने का एलान किया था शिसोदिया से जब इसे लाने की वज़ए पूछी गई थी तो उन्होंने दो तर्क दिये थी पहला ये कि इससे माफिया राज खत्म होगा और दूसरा ये कि इससे सरकारी खजाना बढ़ेगा 17 नमंबर 2021 को नई शराब नीती 2021-22 लागू कर दी गई थी इसके लागू होते ही शराब कारोबार से सरकार बाहर हो गई और पूरा कारोबार नीजी हाथों में चला गया था कई बड़े ओफर और डिसकाउंट देने की वज़ए से शराब की जमकर बिक्री हुई थी और इससे दिल्ली सरकार का खजाना तो बढ़ा लेकिन इस नई नीती का जमकर विरोध भी होने लगा था 8 जुलाई 2022 को दिल्ली के मुख्य सचिव नरेश कुमार ने नई शराब नीती में घोटाला होने का आरोप लगा था उन्होंने इससे जुड़ी एक रिपोर्ट उपराजपाल वीके सकसेना को बेज़ दी थी रिपोर्ट में सिसोधिया पर नियोमों को ताक पर रखकर शराब कारोबारियों को फाइदा पहुँचाने का आरोप लगा गया था और बाद में उपराजपाल ने भी उनकी और कैबिनेट की मनजूरी के बिना शराब नीती में बदलाब करने का आरोप लगा दिया था 22 जुलाई 2022 को दिल्ली के उपराजपाल ने मुख्य सचित की रिपोर्ट के आधार पर मामले की जाँच सी बियाई से कराने की सिपारिश कर दी थी और उसी दोरान विवाद बढ़ता देख दिल्ली सरकार ने 28 जुलाई 2022 को नई शराब नीतीर रद्द कर दी थी इसके बीचे दलील ये दी गई थी कि खुदरा और थोक कारोबारियों के शराब के धंदे से हटने की वज़े से ऐसा किया गया बाद में 17 अगस 2022 को सीबी आई ने मनीश सिसोधिया, तीन रिटायर सरकारी अफसर, नौ शराब करोबारी और दो कमपनियों के खिलाब केस दर्च कर लिया था इन पर भष्टाचार से जुड़ी धाराओं के तहट केस दर्च किये गए थी 19 अगस को दिल्ली के उप मुख्य मंत्री मनीश सिसोधिया से जुड़े घर और ठिकाने समेट 7 राजियों के 31 ठिकानों पर छापे मारे गए और इसके बाद सिसोधिया ने दावा किया था कि सीबी आई को कुछ नहीं मिला तीन दिन बाद 22 अगस 2022 को ईडी ने सीबी आई से मामले की जानकारी लेकर मनी लॉंडरिंग का केस दर्च कर लिया था क्योंकि सिसोधिया के पास ही आपकारी विभाग था इसलिए उन्हें इसमें मुख्य आरोबी बनाय गया इस भी जोडीशा के मुख्यमंतरी नमीन पटनाय की पार्टि बीजे डी और बीजे पी में गडबंधन पर बात नहीं मनी दोनों पार्टियों ने राज्य की 21 लोकसवा सीटों और 147 विधान सबा सीटों पर अलग-अलग चुनाव लड़ने का फैसला लिया पोटिशा में लोगसवा के साथ ही विधान सभा के भी चुनाव होने हैं बीजेपी ने लोगसवा उम्मीद्वारों की चौथी लिस्ट जारी कर दी इस लिस्ट में तमिलनाड के लिए 14 पत्याशियों के नाम और पुदुचेरी सीट के उम्मीद्वार का नाम शामिल है एक रोज पहले बीजेपी ने तमिलनाड के नौ उम्मीद्वारों के नामों का ऐलान किया था इमसी ने चुनाव आयोग से पश्चे मंगाल के राजपाल सीवी आनन बोस के खिलाफ शिकायत की इमसी ने राजपाल पर चुनावी प्रक्रिया में दखल देने का आरोप लगाया कुछ दिन पहले वहां के राजपाल ने लोगसभा चुनाव से जुड़े किसी भी मुद्धे पर लोगों से जुड़ने के लिए पोर्टल लोग सभा लॉंच किया था इस पर टीमसी ने आपत्ति जताई इधर दिल्ली शराब घोटाला मामले में अर्विन केजरिवाल समेथ 16 लोग गिरफतार किये जा चुके है केजरिवाल से पहले दिल्ली के पूर्व रिप्टी सीम मनीश सिसोधिया, राज्यसभा सांसाथ संजय सिंग और पूर्व मुख्यमंत्री केज जंदरशेकर राव की बेटी के कविता की गिरफतारी की जा चुकी है और सुत्रों के मताविक पूष्टाज के दोरान के कविता ने कई बार इस मामले में अर्विन केजरिवाल का नाम लिया था इसी वज़े से ये आशंका जताई जाने लगी थी कि शराब गोटाला मामले में किसी भी वक्त केजरिवाल की गिरफतारी हो सकती है और हुआ भी बिल्कुल वैसा ही एक रोज पहले शाम करीब साथ बजे एडी की एक टीम मुख्य मंतरी अर्विन केजरिवाल के घर पहुंची थी और दो गंटे की पूष्टाज के बाद राद करीब नौ बजे केजरिवाल को गिरफतार कर लिया था दिल्ली शराब गोटाला मामले में इस साल ये दूसरी गिरफतारी है क्योंकि केजरिवाल से पहले तिलंगाना के पूर्व मुख्य मंतरी के चंदरशेकर राव की बेटी के कविता को कुछ रोज पहले ही एडी ने गिरफतार किया था जानकारी के मताबिक शराब गोटाला मामले में गिरफतारी का सिलसला सितंबर 2022 में शुरूआ था इस मामले में सी बी आई ने सबसे पहले आम आदमी पार्टी के नेताब विजय नायर को गिरफतार किया था मामले में सबसे जादा गिरफतारियान 2023 में हुई उस साल जांच एजिंसियों ने शराब कारोबारी गोटाम मलहुतरा, रागव मंगुटा और दिनेश अरोडा समेत कई लोगों को गिरफतार किया था लेकिन 2023 में सबसे बड़ी गिरफतारी मनीश इसोदिया के रूप में हुई थी, तब वो दिल्ली के उपमुखे मंतरी थी, लेकिन 26 फरवरी 2023 को गिरफतारी के बाद उन्हें पद से इस्तीफा देना पड़ा था उनके बाद 4 अक्टूबर 2023 को आम आदमी पार्टी के वरिष्ट नेता और राज़े सबा सांसत संजे सिंग को भी गिरफतार कर लिया गया था इसी वज़े से आम आदमी पार्टी को बड़ा जटका लगा था सुत्रों ने दावा किया कि शराब कारोबारी दिनेश रोडा, संजे सिंग, मनीश सोदिया और विज़े नायर के बेहत करीवी हैं जानकारी के मताबिक बाद में दिनेश रोडा सरकारी गवाह बन गए और पूश्टाच में उन्होंने आम आदमी पार्टी के नेताओं के नाम उगल दिये थे इस बीच हिमाचर प्रदेश के तीन विधायकों ने स्तीफा दे दिया इमाचर प्रदेश में पिछले महीने हुए राजेसवा चुनाम में बीजेपी के प्रत्याशी को वोट देने वाले तीन निर्दलिये विधायकों ने स्तीफा दे दिया खबरे की ये तीनों बीजेपी में शामिल हो सकते हैं जम्मु कश्मीर के पूरव मुख्यमंतरी घुलाम नभी आज़ाद की पारटी डीपी एपी को चुनाव आयोग ने बाल्टी चिन आवंटित किया घुलाम नभी आज़ाद ने कॉंग्रेस चोड़ने के बाद पिछले साल ये पारटी बनाई थी उनकी पार्टी टीपी एपी ने जमू कश्मीर की सभी पांच लोगसबा सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान किया है उत्रप्रदेश के बदाईउं हत्या कान में शामिल जावेद नाम के दूसरे आरोपी को 14 दिन की नियाएक हिरासत में जेल भेज दिया गया जावेद पर आरोप है कि उसने हत्या में शामिल साजित की मदद की थी आरोप है कि मंगलवार को साजित ने दो बच्चों की धारदार हत्यार से गला रेत कर हत्या कर दी थी लेकिन वहाँ पुलिस कर्मी उनके सामने किसी चट्टान की तरह खड़े हो गए और आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं को बीजेपी दफ्तर में गुसने से रोक दिया तब ही वहाँ बैरिकेड के पास ही उन्होंने नारेबाजी शुरू कर दिया इस दोरान प्रदर्शन कर रहे कारेकर्टा अपने हाथों में पोस्टर लेकर लेकर लहराते नजर आए और कुछ कारेकर्टा तो बैरिकेड हटा कर सड़क के दूसरी तरफ आ गए लेकिन पुलिस के जवानोंने सकती दिखाई और उन्हें खदेड दिया इस बीच कुछ कारेकर्टा उनसे भिड़ गये तभी पुलिस के जवानोंने डंडे बरसाने शुरू कर दिये इसके बाद तो सड़क पर एके कारेकर्टा को पुलिस कर्मी दोड़ा दोड़ा का डंडे मारते दिखाई दिये और उनमें एक कार्यकर्ता तो सड़क पर ही लेट गया उसे पुलिस कर्मियों ने उठाया और हिरासत में ले लिया इसके साथ ही कई दूसरे कार्यकर्ताओं को भी पुलिस कर्मी वैन और बस में डालते दिखे महां बीजेपी दफ्तर के बाहर हंगामा कर रहे प्रदर्शन कारियों को हिरासत में लेने के दौरान वो शोर शराबा करते दिखे कार्यकर्ताओं ने पुलिस की कारवाई का विरोध करते हुए उस बस के अंदर भी नारे लगाए जबकि दिल्ली के मुख्यमंतरी आर्विन केजरिवाल ने इस्तीफा देने से इंकार कर दिया पिछित्तर वर्ष में पहली बार एक पदासीन मुख्यमंतरी को कल रात को गिरफ्तार किया गया कुछ दिन पहले ही ज़ारकंड के पूर्व मुख्यमंतरी हेमन सुरेन ने भी ऐसा ही किया था 31 जनवरी को गिरफ्तार किये जाने से ठीक पहले उन्होंने राजजपाल को इस्तीफा सौंप दिया था हेमन सुरेन को जमीन गोटाले के एक मामले में एडी ने गिरफ्तार किया था साल 1997 में लालू प्रसाद यादव ने भी खुद पर गिरफ्तारी की दलवार लटकने के बाद बिहार के मुख्यमंतरी का बद छोड़ दिया था क्योंकि सीबी आई ने चारा गोटाले के एक मामले में उनके खलाफ वारंट जारी कर दिया था यही वज़र रही कि तब लालू प्रसाद यादव ने चौकाने वाला पैसला लेते हुए मुख्यमंतरी की कुर्सी पर अपनी पत्नी राबडी देवी को बैठा दिया था इमन सुरेन और लालू प्रसाद यादव के अलावा तमिलनाड में जे जैलालिता करनाटक में बीए सेडियोरप्पा और मध्यप्रदेश में उमा भारती को भी गिरफ्तारी से पहले मुख्यमंतरी का पद छोड़ना पड़ा था इधर जेल में बंद यूट्यूबर अलविश यादव को कोट से रात मिल गई नशे के लिए सांपों के जहर की सप्लाई के मामले में गिरफ्तार हुए यूट्यूबर अलविश यादव को कोट से जमानत मिल गई उन्हें 17 मार्च को उत्तरप्रदेश की नोईडा पुलिस ने गिरफ्तार किया था पश्यमंगाल में शिक्षक भरती गोटाले को लेकर एडी ने राजिक के मंतरी चंदरनाथ सिना के आवास पर चापे मारे गए बताया गया कि मंतरी के आवास के अलावा भी कई जगों पर चापे मारे गए कॉंग्रेस के राश्ट्री प्रवक्ता रोहन गुप्ता ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया इसके साथ ही उन्होंने बिना नाम लिए पार्टी के कुछ बड़े नेताओं पर गंभीर आरोब भी लगाए कॉंग्रेस ने उन्हें एमदाबाद पूर्व सीट से टिकेट दिया था लेकिन बाद में उन्होंने चुनाव लड़ने से इंकार कर दिया था इस भी सूत्रों के हवाले से खबर आई कि गिरफतारी के बाद पहली रात एडी मुख्याले में अर्विन केजरिवाल को नींद नहीं आई उन्हें वहां लॉक अप में रखा गया था और इस दोरान केजरिवाल भी कैमरे की निगरानी में रहे इसके साथ ही आसफास सुरक्षा कर्मी भी तैनात रहे इडी दफ्तर की तीन मंजिला एमारत में दो लॉक अप हैं और दोनों ही लॉक अप ग्राउंड फ्लोर पर बने हैं बताया गया कि उनमें एक लॉक अप में अर्विन केजरिवाल को बंद करके रखा गया था सुत्रों के मुताबिक उस लॉक अप में वो रात भर परिशान रहे और उन्हें नींद नहीं आई आनकि अपील करने पर उनके घर से कंबल और दवाईयां मंगवा कर उन्हें दी गई नियमों के मताबिक एडी की गिरफ्त में आए किसी भी आरोपी को अपील के बाद दवाईयां और जरूरत का सामान दिया जा सकता है और इसी अपील के बाद केजरीवाल को भी दवाईयां और जरूरत की चीजे एडी के दफ्तर में मोहिया कराई गई लेकिन सुत्रों ने दावा किया कि केजरीवाल लॉक अप में ठीक से सो नहीं पाए और सुबह जल्दी उड़ गए इसके बाद उन्हें लॉक अप के अंदर ही नाच्टा दिया गया और उन्होंने अपनी रूटीन की दवाईयां ली वहीं सुत्रों ने दावा किया कि अर्विन केजरीवाल की परिशानी अभी और बढ़ सकती है बताया गया कि अडिशनल डिरेक्टर की देखरेक में इस टीम का गठन किया गया जिसमें एडी के अधिकारियों के अलावा दो असिस्टेंट डिरेक्टरों को भी शामिल किया गया और पूश्टाच के दौरान सिर्फ वीडियो रिकॉर्डिंग ही नहीं बलकि लिखित बयान भी दर्ज किये जाएंगे यानि केजरिवाल से किये जाने वाले एक-एक सवाल और उनके दिये गए जवाब विस्तार से लिखे जाएंगे सुत्रों के मताबिक एडी की स्पेशल टीम अर्विन केजरिवाल और के कविता को आमने सामने बठा कर पूश्टाच करेगी कुछ दिनों पहले ही एडी ने बियरेस नेता के कविता को गिरफतार किया था उन पर भी शराब घुटाले में शामिल होने का आरोप है इतना ही नहीं सुत्रों ने ये भी दावा कर दिया कि एडी की टीम शराब घुटाले के दूसरे आरोपियों से भी केजरिवाल का आमना सामना करवाएगी इस भी जर्विन केजरिवाल पर शराब घुटाले की जांच कर रहे एडी के अधिकारियों की जासूसी करवाने का आरोब लगया सूत्रों के मताबिक केजरिवाल एडी के अधिकारी कपिल राज और सत्तिवर्थ पर लगातार नज़र रखे हुए थे और सूत्रों के मताबिक अधिकारी के जासूसी की सिबूत मिलने का दावा किया गया और उन दस्तावेजों में उन दोनों अधिकारियों के बारे में जानकारी लिखी होने का दावा किया गया बताया गया कि उन में अधिकारियों के काम, परिवार और उनकी संपत्ती के बारे में जानकारी जुटाई जा रही थी और दावा किया जा रहा है कि इस मामले में भी E.D. केजडिवाल के खिलाब कारवाई कर सकती है पूफिकि सूत्रों के मतामिक उन दस्तावेजों को E.D. ने गार कानूनी बताया दावा किया गया कि E.D. उन दस्तावेजों की जांच में जुड़ गई और रोहिनी आचारे बिहार की सारण सीट से मैदान में उतरेंगी। यह दोनों वो सीटे हैं जहां से 2009 में लालु यादव ने खुद चुनाव लड़ा था। इस बार इनी सीटों से उन्होंने अपनी बेटियों को टिकेट दी। जोनी आचारे के लिए ये पहला मौका होगा जब वो चुनाव लड़ेंगी। लेकिन मीसा भारती इससे पहले भी चुनाव लड़ चुकी हैं। वो पाटली पुत्र से 2014 और 2019 का लोगसभा चुनाव लड़ चुकी हैं लेकिन दोनों बार वो हार गई थी। और दोनों बार उ लालू यादव की सबसे बड़ी बेटी हैं कि जन्द के समय लालू यादव जेल में थे। और इसलिए लालू यादव ने अपनी सबसे बड़ी बेटी का नाम मीसा भारती रख़ा था, क्योंकि देश में अपाथकाल के समय लालू यादव को मीसा यानि Maintainternez of Internal Security Act के तहत गिरफतार किया गया था ये वो कानून था जिसके तहद 1975 से 1977 के बीच आंदोलन कारियों को गिरफतार किया गया था और लालू यादव भी इसी कानून के तहट जेल में बन थे और उसी दोरान उनकी बड़ी बेटी का जन्म हुआ था लालू यादव ने अपनी किताब में भी इससे जुड़ी पूरी कहानी लिखी थी और बताया था कि उन्हें जेपी ने सुझाव दिया था कि वो अपनी बेटी का नाम मीशा कानून के नाम पर रख दें इसके बाद लालू यादव ने अपनी बड़ी बेटी का नाम मीशा भारती रख दिया था और इसके सालों बा था कि वो अपने बेटे का नाम नोट बंदी रखने क्योंकि मीसा भारती का नाम भी आपाथ काल के समय लगे मीसा कानून के नाम पर रख्छा गया था यह सला मीसा भारती को तब दी गई थी जिव अपने दो महिने के बेटे को लेकर संसत के शीत कालीन सत्र में पहुँच गई थी और उसी दौरान हलके फुलके महौल में मीशा भारती के बेटे का नाम नोट बंदी रखने की पात उठी थी यानी जिन परिस्थितियों में लालु यादव की बेटी का नाम रखा गया था उसकी चर्चा सालों तक होती रही वैसे नाम के अलावा मीशा भारती अपनी MBBS की डिगरी की वज़े से भी खूब चर्चा में थी और इसके बाद लालु यादव के विरोधियों ने मीशा भारती के MBBS में टॉप करने पर सवाल उठा दिया था यही नहीं मीशा भारती की मेडिकल प्राक्टिस नहीं करने पर भी सवाल उठे थे लेकिन मीशा भारती ने इस बात की दलील दी थी कि परिवार और काम के बीच में तालमेल बठाना मुश्किल हो जाता इसलिए उन्होंने प्राक्टिस नहीं की लेकिन विरोधियों ने मीशा भारती की दलील नहीं मानी थी और मीशा भारती के M.B.B.S. में टॉप करने पर बार बार सवाल उठाय थे यानि मीशा भारती का नाम और डिगरी दोनों चर्चा में रह चुके हैं और उनकी सियासत में एंट्री के बाद उन पर भष्टा चार के आरोप भी लगे मीशा भारती और उनके पती शेलेश कुमार के खिलाव हजारों करोड की हिरा फेरी के मामले की जांच चल रही है E.D. इस मामले में उनसे कई बार पूश्टाच कर चुकी है और इनी मामलों की जांच के बीच R.J.D. ने मीशा भारती को बिहार की पाटली पुत्र सीट से टिकेट देने का पैसला किया बिहार की पाटली पुत्र सीट 2008 में बनी थी और इससे पहले पट्ना में केवल एक लोगसबा क्शेत्र था लेकिन 2008 में परिसीमन हुआ और इसके बाद दो लोगसबा सीटे मन नहीं पहली पाटली पुत्र और दूसरी पट्ना साहब रिकॉर्ड है कि पाटली पुत्र में अब तक हुए तीनों लोगसबा चुनाओं में एंडिये को ही जीत मिली है और 2014 और 2015 में मीसा भार्ती को एंडिये के राम कृपाल यादव ने मात भी थी लेकिन मीसा भार्ती एक बार फिर पाटली पुत्र से चुनाओ लड़ने जा रही है और उनके अलाबा लालु यादव की दूसरी बेटी रोहिनी आचार बिहार की सारण लोगसबाशीट से चुनाओ लड़ने इसके संकेत आरजडी की मलसी और लालु यादव के परिवार के परीवी कहे जाने वाले सुनील कुमार सिंग ने कुछ दिन पहले ही दे दिये थे और अब उन खबरों पर महर लग चुकी है क्योंकि लालु प्रसाद यादव की एक और बेटी की सियासत पे एंट्री होने जा रही है लालु यादव के नौ बच्चे हैं, साथ बेटियां और दो बेटे, दोनों बेटे तेजस्वी और तेजप्रताब बिहार की सियासत में सक्रिय है लालु यादव की साथों बेटियों के नाम हैं मीसा भारती, रोहिनी आचारे, चंदा यादव, रागिनी आदव, हेमा यादव, अनुष्का राव और राजलक्ष्मी इन सातों बेटियों में मीसा भारती पहले से सियासत में है और अब रोहिनी आचारे सारण से चुनाव लड़ने जा रही है और इसके संकेत तीन मार्च को पटना में आरजेडी की जन विश्वास रैली में ही मिल गए थे क्यूंकि उस रैली में रोहिनी आचारे मंच पर नज़र आई थी वो रैली में शामिल हुए विपक्ष के निताओं से मिलती दिखी थी ये पहला मौका था जब रोहिनी आचारे सियासी मंच पर लालू प्रसाद यादव के सात दिखी थी और इस्रेली के कुछी दिन बाद खबर उड़ी थी कि रोईनी आचारे का सियासी सफर शुरू होने वाला है रोईनी आचारे का नाम तब खुब चर्चा में आया था जब उन्होंने लालू प्रसाद यादव को अपनी एक किड्नी दी थी और इसके बाद लालू प्रसाद यादव की सेहत में सुधार हुआ था रोईनी आचारे के सारण से चुनाव लड़ने की अटकलों के बीच आरजेटी नेताओं ने इस बात का जिक्र भी छेड़ दिया सोशल मीडिया पर सक्रिय रहने वाली रोणी आचारे ने अपने पिता को किड्नी देकर एक अलगी छवी बनाई है पिछले महिने जेडियू और आरजेटी का गड़बंधन तूटने पर उनकी सोशल मीडिया पर की गई पोस्ट भी चर्चा में थी क्योंकि इस से उनकी तेज तर्रार चवी भी सामने आ गई थी क्योंकि अपनी पोस्ट में वो नितीश कुमार पर खुब भड़की थी वो लालू प्रिसाद यादव के परिवार से राजनीती में आने वाली छड़ी सदस्य हैं जबकि खुद लालू प्रिसाद यादव उनकी पत्नी राबडी देवी उनकी बेटी मीसा भारती और दोनों बेटे तेजस्वी और तेजप्रताब राजनीती में सक्री हैं और चुनाब भी लड़ चुके हैं तेजप्रताब और तेजस्वी ने विधान सबा चुनाब लड़ा है जबकि लालू प्रिसाद यादव राबडी देवी और मीसा भारती लोग सबा चुनाब लड़ चुके हैं और रोहिनी आचारे की सियासी पारी का आगाज भी लोकसबा चुनाव से ही होने वाला है। आसान भाशा में कहें तो छपरा लोकसबा सीट का नाम सारन लोकसबा सीट पढ़ गये। सारन जिले को बिहार के सिवान और उत्तरप्रदेश के बलिया जिले से अलग करती है। लेकिन कहते हैं कि भले ही नदियां यहां त्रिकोण मनाएं लेकिन सारन में चुनावी संग्राम के दौरान कभी भी सियासी त्रिकोण नहीं मना। क्योंकि सारन में ज्यादातर बार ऐसा हुआ कि दो अमीदवारों के बीच ही कांटे की टक्तर हुई। लालू यादव की एंट्री से पहले इस सीट को कॉंग्रेस का गढ़ कहा जाता था। कॉंग्रेस के राम शेकर सिंग तो लगातार चार बार सारन से चुनाव जीते थे लेकिन 1977 में लालू प्रशाद यादव ने इस सीट से बंपर जीत हासिल की थी। और अबके सारन और तबके छपरा से जीत कर सुर्कियों में आ गए थे। जेपी आंदोलन को इस जीत की बड़ी वज़ा माना गया था। और पाटली पुत्र में वो चुनाव हार गये थे लेकिन सारन में उनकी जीत हुई थी। लेकिन इसके बाद सारन लोग से बास सीट से वो चुनाव नहीं लड़ पाई क्योंकि चारा गोटाला मामले में उन्हें दोशी करार दिया गया था। और लालू प्रिसाद यादव के चुनाव लड़ने पर 11 साल की रोक लगा दी गई थी लेकिन लालू प्रिसाद यादव ने इसका भी तोड़ निकाल दिया था क्योंकि 2014 में सारण से राबडी देवी चुनाव लड़ी थी वो अलग बात है कि राबडी देवी को राजीव प पाई और नहीं लालू प्रिसाद यादव के संदीच चंद्रका राय उल्टा बाद में चंद्रका राय आर जेडी छोड़कर जेडियू में शामिल हो गए थे और दोनों बार आर जेडी के प्रत्याशियों को बीजेपी के राजीव प्रताब रूडी नहीं हराय था 2014 और 2019 के लावा वो 1996 और 1999 में भी सारण से चुनाव जीच चुके हैं और बिहार में NDA में सीट चेरिंग के बाद ये फैसला हुआ कि 2024 के लोकसभा चुनाव में भी सारण सीट बीजेपी के पास ही रहीगी यानि एक बार फिर सारण में RJD और BJP का आमना सामना होगा और इस बार तो रोहिनी आचारे सारण से चुनाव लड़ेंगी और वो लालू प्रसाद यादव के परिवार की तीसरी सदस्य होंगी जो सारण में अपनी किस्मत आजमाने वाली हैं इसबीज बिहार के उपमुखे मंत्री समराठ चौधरी ने लालू यादव की बेटी पर निशाना साधा बिहार के उपु मुखे मंतरी समराट चौधरी ने लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहिणी आचारे को सारण सीट से टिकट दिये जाने पर विवादास पद बयान दे दिया लालू प्रसाद जी ऐसे नेता है जो टिकट बेचने में माहिर खेला लिए पिहार के आरा से एक ऐसा वीडियो सामने आया है जिसे देखकर लोग खौफ से बर गया वहाँ चलती ट्रेन में चड़ने की कोशिश करना एक आदमी के लिए खतरनाक साबित हो गया वह आदमी सामान से भरा बैग लेकर उस ट्रेन में चड़ने की कोशिश कर रहा था कि उसका पैर लड़ खड़ा गया और वो उस ट्रेन में चड़ने की बजाए फिसलते हुए नीचे आ गया लेकिन वो पुलिस कर्मी तुरंट उसे खीच कर उस ट्रेन से दूर ले आया इस दोरान उस आदमी को देखने के लिए वहाँ लोगों की भीड जमा होगी घरीमत ये रहेगी उस आदमी को सही सलामत बचा लिया गया केंद सरकार ने करिबियाई देश हेती में फसे भारतियों को निकालने के तयारी पूरी कर लिए इलाबाद आइकोर्ट ने फरार चल रहे यूपी के फूर्म मंतरी अमर मनी त्रिपाटी की आचिका खारिच कर दी उन्होंने संपत्यां कुर्क करने के निचली अदालत के फैसले को हाई कोट में चुनौती दी थी बस्ती जिले में 2001 में कारोबारी के बेटे के अपरण के मामले में अमर मनित्र पाठी के खिलाफ निचली अदालत नहीं ये फैसला सुनाया था बिहार की मजफरफुर कोट से 28 साल फुराने मामले में बाहुबली नेता और पूर्वसांसद आनन्द मोहन को बड़ी राहत मिली जेल में बन सजायाफता कैदी के साथ मारपीट के मामले में पूर्वसांसद आनन्द मोहन को कोटनें बरी कर दिया इस बीज महाराश की सांगली सीट पर महाविकास अगाडी में तनाव बढ़ने की खबर आई क्योंकि इस सीट से उद्धव ठाकरे अपने प्रत्याशी का एलान कर चुके है गटबंदन में उनकी साथी कॉंग्रेस भी सांगली से चुनाव लड़ना चाहती है एक दिन पहले ही खबर आई थी कि सांगली सीट पर महाविकास अगाडी में पेच फसा हुआ है और इसके अगले ही दिन खबर आई कि इस सीट के लिए उद्धव ठाकरे की पार्टी और कॉंग्रेस में ठन गई और नौबत ही आगई कि कॉंग्रेस ने सांगली के मिरज में होने वाली उद्धव ठाकरे की सभा का बहिशकार कर दिया सुत्रों ने बताया कि उद्धव ठाकरे की ओर से कॉंग्रेस को इस सभा में शामिल होने का न्योता दिया था लेकिन कॉंग्रेस ने उनका न्योता ठुकरा दिया खबरे की कॉंग्रेस ने फैसला सांगली लोगसबा सीट की वज़से ही लिया क्योंकि उधव गुट की शिवसेना ने सांगली लोगसबा सीट से चंद्रहार पार्टिल को उम्मीदवार बनाने के संकेत दिये थे और इसी बात पर कॉंग्रेस भढ़ दे, क्योंकि कॉंग्रेस भी सांगली से चुनाव लढना चाहती है खबरे की कॉंग्रेस ने उद्धव गुट की शिवसेना से दो टुक बोल दिया था कि सांगली सीट उसकी है और महराष्र के सांगणी से कॉंग्रेस का ही उम्मीदवार खड़ा होगा यनि सांगणी की सीट पर कॉंग्रेस और उद्धव ठाकरे की पार्टी खुल कर आमने सामने आ गए वैसे उद्धव गुट किशिव सेना ने सांगली से जिस चंद्रहार पार्टिल को उम्मीदवार बनाने का इचारा किया था, वो कुछ दिन पहले ही उनकी पार्टि में शामिल हुए थे। चंद्रहार पार्टिल पहलवान है और महराष्ट में होने वाली कुछती की प्रतियोगिता महराष्ट केसरी जीच चुके हैं। और उदफ ठागरे ने चंद्रहार पार्टिल को अपनी पार्टि में शामिल करते हुए इस बात पर जोर दिया था कि चंद्रहार पार्टिल पहलवान है। उन्होंने बयान दिया था कि सांगली में एक ऐसे दमदार उम्मीदवार की जरूरत है जिसके एक हाथ में गदा हो, दूसरे हाथ में मशाल हो। उद्धव गुट ने दलील दी कि वो सांगली के बदले कुलापूर सीट छोड़ने के लिए तयार हैं। लेकिन कॉंग्रेस इसके लिए तयार नहीं हुई। फिर क्या था? महराज की सांगली सीट के लिए महाविकास अगाडी में गमासान की खबरे आनी शुरू हो गए। सुत्रों ने बताया कि कॉंग्रेस इस सीट से पूर्व मुख्यमंत्री वसंदादा पाटिल के पोते विशाल पाटिल को चुनाव लड़वाना चाती है। लेकिन उधव गुट की शिवसेना चंद्रहार पाटिल को सांगली से उम्मीदवार बनाना चाती है। यानि कॉंग्रेस और उधव गुट वाली शिवसेना दोनों को यहां जीत की उम्मीद दिख रही है। अजीत पवार ने शरत पवार के साथ किया था। अजीत पवार ने बयान दिया कि उन्होंने जो साथ साल की उम्र में किया वो शरत पवार ने 38 साल की उम्र में ही कर दिया था। तब के पत्रकार बताते हैं कि सरकार गिरने से कुछ घंटे पहले तक वसंदादा पाटिल को इसका एसास तक नहीं था। और उन्हें पता ही नहीं था कि कुछ घंटों बाद महाराष्ट में उनकी सरकार गिर जाएगी। 1977 में आपात काल के बाद कॉंग्रेस दो गुटों में बढ़ दी थी। एक गुट का नाम पड़ा कॉंग्रेस आई, दूसरे का कॉंग्रेस यू, कॉंग्रेस उर्स, कॉंग्रेस उर्स, तब शरत पवार ने इंदरा गांधी का साथ छोड़ दिया था। और देवराज अर्षवाली कॉंग्रेस यू का इस्सा बन गये थी। इसके बाद 1978 में हुए महाराज विधान सबा चुनाव दोनों कॉंग्रेस अलग-अलग लड़ी थी। लेकिन वो बहुमत से पीछे थी। इसके बाद कॉंग्रेस के दोनों गुटों कॉंग्रेस आई और कॉंग्रेस यू ने मिलकर सरकार बनाई थी। और वसंदादा पाटिल मुख्यमंत्री बने थी। लेकिन करीब ताड़े चार महीने बाद ही उनकी सरकार गिर गई थी। क्योंकि शरत पवार ने 40 विधायकों को तोड़ लिया था। तब के पत्रकार बताते हैं कि सरकार गिराने से कुछ घंटे पहले ही शरत पवार और वसंदादा पाटिल की मुलाकात हुई थी। और वसंदादा को पता ही नहीं था कि उनके साथ क्या होने वाला है। और उनकी नाक के नीचे से उनकी कुर्सी छिन गई थी। अलांकि सरकार गिरने के बाद भी वसंदादा पाटिल सांगली में मेहनत करते रहे। उनके बेटे प्रकाश बापू वसंदादा पाटिल तो सांगली से पांच बार सांसद रहे। और इस बार कॉंग्रेस सांगली सीट से वसंदादा पाठील के पोते को टिकट देने की कोशिश में है। सुत्रों ने बताया कि कॉंग्रेस किसी भी किमत पर सांगली की सीट नहीं छोड़ना जा दिया। इसके लिए उसने पूरा जोर लगा दिये। और साल 1962 से साल 2009 तक महाराष्ट की सांगली सीट पर कॉंग्रेस का कबजा बना रहा। यानि कॉंग्रेस में सांगली में एक दो बार नहीं बलकी 15 बार जीत हासिल की। कॉंग्रेस के प्रकाश बाबू वसंदादा पाटिल तो 5 बार महां से चुनाव जीते। लेकिन 2014 में हुए लोगसबा चुनाव में कॉंग्रेस के हाथ से ये सीट निकल गई और बीजेपी के संजे का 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 पाटिल महां से चुनाव जीत गए थे। इसके बाद 2019 में भी सीट पर संजे का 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 पाटिल ही जीते थे। संगली को हल्दी के उत्पादन के लिए जाना जाता है। साल 1967 से पहले इस इलाके को मिरज कहते थे। लेकिन 1967 के बाद जिले का नाम संगली हो गया था। और 1957 में संगली में पहली बार चुना हुआ था। और 2009 कॉंग्रिस ने लगातार इस सीट पर जीत हासल की थी। लेकिन इसके बाद वो लगातार दो बार संगली में हार गई थी। माना जा रहा है कि इसी वज़े से महाविकास अगारी में इस सीट पर इतनी चर्चा हुए। लेकिन उद्धव गुट की शिवसेना ये सीट नहीं चोड़ना चाती। और इसलिए कृष्णा नदी के किनारे बसे सांगली के लिए महाविकास अगारी में सियासी संग्राम चड़ गया। इस बीच भारतिय बैडमिंटन खिलाडी पीवी सिंदू स्विस ओपन के दूसरे दौर में जापान की खिलाडी से 21-16, 19-21 और 16-21 से हरकट टॉर्नमेंट से बाहर हो गई। जिवकि केश रिकांट ने मलेशिया के खिलाडी को 21-16 और 21-15 से हराकर कौटर फाइनल में जगा बना लिए। राजिस्तान रॉयल्स के गेंदबाज आडम जैंपा ने निजी कारणों से IPL के इस सीजन से अपना नाम वापस ले लिया। उनकी जगा टीम में गेंदबार्स तनुष कोटियान को शामिल किया गया। उदर रूस की फाज ने यूकरेन में नीपरो नदी पर बने उसके सबसे बड़े बांध पर जोरदार हमला कर दिया। पश्चिमी मीडिया के मताबिक महां मिसाइल और ड्रोन हमले किये गए। दावा किया गया कि रूस के इस भीशन हमले ने यूकरेन में हजारों लोगों की जिन्दगी मुश्किल में डाल दी। क्योंकि पुतिन के फौज ने यूकरेन में नदी पर बने उसके सबसे बड़े बांध पर कहर बरपा दिया। पश्चिमी मीडिया के मताबिक वहां खतरनाक मिसाइलों के साथ साथ आत्म घाती ड्रोन भी गिराए गया। तस्वीरों में दिखा कि रूसी हमले के बाद नीपरो नदी पर बने उस बांध पर भीशन आग लग लग गई। दमकल कर्मी उस आग को बुझाने के लिए वहां पानी की बोचार करते दिखाए थी। युक्रेन के जिस बांध पर हमला किया गया वो उसके दक्षणी इससे में मौझूद जापुरिजिया शहर में। नीपरो नदी पर बने इस बांध के साथ एक पावर प्लांट भी बना हुआ है जिसके जरीए बड़े पैमाने पर बिजली का उत्पादन किया जाता है। और आसपास के खरीब एक दरजन इलाकों में बिजली की सप्लाई उस प्लांट से ही होती आई है। आई जगों पर आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं ने बवार शुरू कर दिया। जगामा और नारेबाजी करते दिखाई दिये। हाथों में पार्टी का जणडा लेकर वहाँ पहुचे आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं ने पुलिस की बैरिकेडिंग को तोड़ने की कोशिश की। हाला कि मौाली चणडी कर आईवे पर तैनात पुलिस वाले बैरिकेडिंग के पीछे चटान की तरह खड़े नदर आये। केंदर सरकार के सिलाफ नारेबाजी करते हुए आम आदमी पार्टी के कारेकर्टा वहाँ तैनात पुलिस वालों से भीढ़ गए। और लोहे की बैरिकेडिंग को पार करके दूसरी तरफ कूद गए। बैरिकेड पार करता दिखाई दिया। मोहाली से चंडिगड में गवरनर हाउस का घेराव करने निकले आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं के हाथों में केजरिवाल के समर्थन वाले पोस्टर दिखाई दिया। पोस्टरों पर मैं भी केजरीवाल लिखा नजर आया है हाला कि पुलिस ने सभी प्रदर्शन कारियों को हाईवे पर ही रोक दिया लेकिन चंडीगड में आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं ने बीजेपी दफ्तर के घेराव के लिए कूच कर दिया अला कि पुलिस ने प्रदर्शन कारियों को रास्ते में ही रोक दिया इसके बाद तो आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं का गुच सब उट पड़ा और सड़क पर लगाए गई बैरिकेडिंग के पास हंगामा शुरू कर दिया चंडीगड में बीजेपी के दफ्तर की तरफ जाने वाली सड़क पर भारी संक्या में पुलिस वाले तैनात दिखाई दिये सड़क को बंद करने के लिए पुलिस ने बहां बड़े बड़े ट्रक खड़े कर दिये थे सड़क पर लगी लोहे की बैरिकेडिंग के एक तरफ भारी संक्या में पुलिस वाले मोर्चा सम्हाले दिखाई दिये तो दूसरी तरफ सैकडों की संक्या में आम आदमी पार्टी के कारेकरता एकटा हुए नजर आए आमादमी पार्टी के कारिकरता काफी देर तक बैरिकेडिंग तोड़ कर बीजेपी दफ्तर की तरफ जाने की कोशिश करते दिखे हलनके पुलिस ने हंगामा करने वाले कई प्रदरशन कारियों को हिरासत में ले लिया प्तारी को सरकारी एजिंसियों के दुरुप्योग की मिसाल कराड़ दिया कोट में हुई इस बहस से पहले दोफेर करीब साड़े बारा बजे एडी अफसरों का काफिला अर्विन केजरिवाल को लेकर एडी दफ्तर से राउ जविन्यों कोट के लिए निकला इडी की गाडियां दंदनाते हुए अदालत की तरफ दोड़ती दिखाई दी आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं के प्रतरशन को देखते हुए इडी दफ्तर और कोट के बाहर बारी संख्या में पुलिस और आरेफ के जवान तैनात कर दिये गए कोट पहुँचने के बाद एडी के अफसर अर्विन केजरिवाल को लेकर सीधे जज के सामने पहुँच गए इस दोरान कोट के गलियारे से गुजरते हुए केजरिवाल का एक वीडियो सामने आया जिसमें 10 से 12 एडी अधिकारी उन्हें कोट रूम की तरफ ले जाते नजर आए आम आदमी पार्टी ने भी सोशल मीडिया पर एक वीडियो जारी किया जिसमें कोट में दाखिल होते हुए अर्विन केजरिवाल ये कहते सुनाए दिये और एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाने शुरू कर दिये कोट में केजरिवाल के वकीलों ने एडी की रिमांड की मांग को खारिच करने के अपील की जबकि E.D. के वकीलों ने शराब गोटाले की जांच के लिए अर्विन केजरिवाल की रिमांड को बहुत जरूरी बताया मतलब ये कि E.D. के वकीलों ने अर्विन केजरिवाल की रिमांड के लिए पूरी ताकत लगा थी ED ने दिल्ली के शराव गोटाला मामले में मुक्यमंत्री अर्विन केजरिवाल को मस्ट माइंड बताया ED के वकील ने इसके लिए अंग्रेजी के किंग पिन शब्द का इस्तमाल किया इसके साथ ही ED ने दावा किया कि इस केस से जोड़े कई इलेक्ट्रोनिक सबूत पहले ही मिटा दिये गये थे गोटाले से जोड़े तत्थे चिपाने के लिए कई सारे मोबाइल फोन तोड़े गये थे इसके बाद अर्विन केजरिवाल के वकील अभिशेक मनु सिंभी ने ये दलील दी कि इस मामले में अर्विन केजरिवाल को गिरफतार करने की जरूरत नहीं थी इसके बाद कोट में एडी ने दलील रखी कि रिश्वत के बदले दिल्ली में आबकारी नीदी में मनमाने बदलाब किये गए थे एडी ने कोट को बताया कि दो बार कैश ट्रांसफर भी किया गया जबकि कोट में अर्विन केशरिवाल की तरफ से का गया कि इस पूरे मामले से अर्विन केशरिवाल का कोई लेना देना ही नहीं है ये भी का गया कि मुख्यमंत्री की गिरफतारी गैर खानूनी तरीके से की गई क्योंकि आरोबे की शराब घोटाले की आड में करीब 600 करोड की हिरा फेरी हुई और E.D. के हवाले से ये दावा किया गया कि ये पूरी साजिश किसी और ने नहीं बलकि दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विंद केजरीवाल नहीं रची और E.D. के मुताबिक अर्विंद केजरीवाल नहीं दिल्ली की शराब नीती में बदलाव करके करोणों के घोटाले की नीव रखी इसी वज़े से E.D. ने केजरीवाल को इस शराब घोटाले का किंग पिन माना किंग पिन यानि सबसे एहम आदवी मतलब E.D. ने ये दावा किया कि ये पूरी साजिश अर्विंद केजरीवाल के इशारे पर ही रची गए और इसके जरीए करोणों की रखम का गबन हुआ E.D. ने दावा किया कि इस पूरे खेल में मनीश्ट सोधिया और संजे सिंग भी बराबरी के हिस्सेदार थे आलनकि E.D. के मताबिक इस घोटाले में अर्विंद केजरीवाल ने सीधे सीधे हिस्सा नहीं लिया बलकि इसके लिए उनके राइट हैंड माने जाने वाले विजे नायर को काम पर लगा गया था ED के मताबिक विजे नायर ने अर्विन केजरीवाल के कहने पर नसित मीतियों में तोड मरोड का खाका तयार किया बल्कि लोगों को डरा धंका कर उनसे उगाही का सारव काम भी वही देखता था और E.D. के मताबिक इसी विजे नायर के जरीए दिल्ली के सीम अर्विन केजरीवाल और उनके सहीयोगियों तक 330 करोड से ज्यादा की रखम पहुंची दावे के मताबिक इसके लिए बाकाइदा पूरी प्लानिंग की गई थी और E.D. के जांच में ये आरोफ लगाया गया कि दिल्ली की नई शराब मीती के जरीए करोडों के घोटाले की पटकता अर्विन केजरीवाल के घर पर ही लिखी गई थी E.D. के मताबिक दिल्ली के सीम हाउस में हुई उस बैठक में अर्विन केजरीवाल के अलावा मनीश शिसोदिया भी मौजूद थे और इसी बैठक में ये तैह हुआ था कि शराब मीती में प्रॉफिट का जो मार्जिन 6 प्रतिशत है उसे बढ़ा कर 12 प्रतिशत मतलब दुगना कर दिया जाए और इडी के मताबिक खुद ये बात मनीश शिसोदिया के सचिप सी अर्विन ने पूस्ताज के दोरान बताई थी और ये दावा क्या गया था कि ये काला खेल अर्विन केजरीवाल की आँखों के सामने ही रचा गया और उन्हें इस बात की पूरी जानकारी थी कि इस नई शराब नीथी के जरीए उन्हें करोड़ों का फायदा हो सकता है और इडी का तावा है कि अर्विन केजरीवाल अपने प्लैन में कामियाब भी हो गए थे सुत्रों के मताबिक जांच में ये बात सामने आई कि अर्विन केजरीवाल ने शराब नीथी की आड़ में शराब माफिया से करीब सौ करोड़ की रिश्वत ली थी और बदले में नई शराब नीथी के जरीए उन्हें फायदा पहुँचाने का बादा किया था मतलब केजरीवाल और शराब माफिया ने एक हाथ दे दूसरे हाथ ले का फार्मूला अपनाया ताकि दोनों ही पक्षों को फायदा हो सके और इसमें एक एहम किरदार ने भाया शराब कंपनी इंडो स्पिरिट के डिरेक्टर समीर महिंद्रू ने सूत्रों के मताबिक समीर महिंद्रू ने पूश्टाश में बताया कि अर्विन केजरीवाल से उन्हें उनके राइट हैंड माने जाने वाले विजय नायर ने आइप फेस टाइम के जरीए मिलवाया था उनके मताबिक इस बातचीत के दौरान केजरीवाल ने ये भी कहा था कि विजय नायर उनका भरोसेमन्द है और वही उनसे आगे की डील करेगा मतलब अर्विन केजरीवाल एक खुद ही विजय नायर को शराब गोटाले से जुड़ी डील करने की आज़ादी दी थी और एडी के मताबिक उसी के जरीए सौ करोड की रिश्वत के रास्ते खुले एडी के सूतरों का दावा है कि केजरीवाल ने नई शराब दीन्ती में बदलाव करने के बदले में सौ करोड रुपए की रिश्वत मांगी थी और जाँच में ये बात सामने आएगी इस रकम का इस्तिमाल 2022 में गोवा में हुए चुनाब में आम आदमी पार्टी ने किया था एडी ने कुछ दस्तावेजों के जरीए ये आरोप भी लगाया कि इस रकम के बड़े हिस्से की हेरा फेरी कैश में की गई ताकि किसी को आम आदमी पार्टी या फिर अर्विन केजरिवाल पर शक न हो इडी ने ये दावा किया कि आम आदमी पार्टी ने रिश्वत के तौर पर मिली रकम से 45 करोड रुपे का इस्तिमाल गोवा के चुनाब में किया इसके लिए तिलंगाना के मुख्यमंत्री के चंदरशेकर राव की बेटी के कविता के अकाउंटेंट बुच्ची बावू ने दो बार पैसे ट्रांसवर की सुत्रों के मुताबिक बुच्ची बावू के अकाउंट से ही आम आदमी पार्टी के पास पहले 10 करोड और फिर 15 करोड रुपे ट्रांसवर किये गए और दावा है कि गोवा में आम आदमी पार्टी के लिए चुनाओं में काम करने वाले लोगों को इसी रखम से भुक्तान किया गया है और दावा है कि गोवा चुनाम में करीब 70 लाक रुपे नकद में दिये गए ये पैसे जिनें दिये गए उनमें आम आदमी पार्टी के कुछ उमीदवार भी शामिल थे इसके लावा कुछ ऐसे लोग भी थे जिन्होंने गोवा चुनाम में रिसर्चर के तौर पर अर्विन केजरिवाल की पार्टी के लिए काम किया था और माना चारा है कि उनी की गिरफ्तारी के बाद दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल का नमबर लगा क्योंकि ED ने अपनी जांच में ये दावा किया कि खरीब 600 करोड से जादा केस गोटाले को BRS निता के कविता और दिल्ली के CM अर्विन केजरिवाल ने मिल कर अंजाम दिया ED के मताबिक इस समझोते के के कविता का ओफर लेकर YSR कॉंग्रेस के सांसद मंगुटा श्रीनवासलू रेटी दिल्ली पहुँचे थे उन्होंने ही 100 करोड की रिश्वत के बदले के कविता को भी इस शराब भुटाले में भागिदार बनाने की मांग CM के जरिवाल से की थी और ED के सूतरों के मताबिक इसके बाद इस नई सराबनीती के जरिये ज्यादा से यादा धन हुगा ही का फूल प्रूफ प्रेंट टेयार कर लिया गया और इसे मंगुटा श्रीनिवासलू रिट्टी के बेटे रागव मंगुटा के जरिये अंजाम दिया गया ये वही 100 करोड की रकम थी जिसे आम आदमी पार्टी तक पहुंचाने की जिम्मेदारी बुच्ची बाबु को सौंपी गई थी और इडी के मुटाबिक इसी 100 करोड में 45 करोड रुपए आम आदमी पार्टी ने 2022 में हुए गोवा के चुनाव में खपा दिये थी और इसी मामले में जेल में बंग के कविता को सुप्रीम कोर्ट से जटका लग गया दिली चराव गोटाला मामले में आरोपी थिलंगाना के पूर्व मुख्यमंत्री के चंदरशेकर राओ की बेटी के कविता को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा जटका लगा सुप्रीम कोर्ट ने के कविता की जमानत पर सुनवाई करने से इनकार कर दिया इतना है नहीं सुप्रीम कोर्ट ने के कविता के वकील को निचली अदालत जाने का सुझाव भी दिया पिछले अफ़ते एडी की टीम ने उन्हें गिरफतार कर लिया था बीजेपी की केंदरिये चुनाव समिती की शाम में एहम बैठक होगी सुत्रों के मुताबिक इस बैठक में उत्तरपदेश, ओडीशा, महराष्ट, तिलंगाना और राजिस्थान समेथ कई राज्यों के लिए उम्मीद्वारों के नाम पर महर लग सकती है इस बैठक में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भी मौजूद रहेंगे बिहार में महागडबंधन में शामिल CPI ने तीन बार विधायक रह चुके अवधेश कुमार को बेगु सराय लोगसबा सीट से अपना उम्मीद्वार बना दिया इससे पहले अटकलें थी कि कॉंग्रेस नेता कनिया कुमार को ये सीट मिल सकती है कनिया कुमार ने 2019 में इसी सीट से CPI के टिकट पर चुनाव लड़ा था तब वो बीजेपी नेता गिरीराज सिंग से चुनाव हार गए थी इस बीच दिल्ली में आम आदमी पार्टी के प्रदर्शन के दोरान दिल्ली सरकार के कई मंत्री भी रासत में ले लिये गए सेकड़ों कारेकरताओं के साथ प्रदर्शन कर रही आतिशी को पुलिस ने जैसे तैसे बस में बठा दिया लेकिन इसके बाद भी उनकी नारे बाजी बंद नहीं हुई वो उस बस की खिड़की से बाहर निकल कर नारे लगाती रही और आतिशी की ही तरह पुलिस ने दिल्ली सरकार में मंत्री सौरब भारदवाज को भी रासत में ले लिया इस दोरान उन्होंने पुलिस टेशन के अंदर बैट कर ही गाने गाना शुरू कर दिया उनके साथ कई कारेकरता भी मौजूद रहे दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद से ही आम आदमी पार्टी कारेकरता धरने पर बैट गए और पुलिस के लिए उन कारेकरताओं पर काबू पाना मुश्किल हो गया दिल्ली के आईटी ओ इलाके में तो आम आदमी पार्टी के कारेकरता बीच सड़क पर ही बैट गए एक लाइन में बैठे कारेकरताओं ने वहां बैठ कर नारेबाजी करना शुरू कर दिया जिसकी वज़े से सड़क पर लंबा जैम लग गया इस दोरान जब पुलिस उन्हें अठाने पहुंची तो वो वहां से हिलने को भी राजी नहीं हुए इसके बाद पुलिस को जबरदस्ती उन्हें खीच कर वहां से हटाना पड़ा ऐसा ही प्रदरशन वहां राउज एमिन्यू कोट के बाहर भी दिखाए दिया कारकरताओं ने वहां लगी बैरिकेडिंग के सामने ही नारबाजी शुरू कर दी इसके बाद वहां पहुंची पुलिस ने कई कारकरताओं को हिरासत में ले लिया और इस दोरान जब पुलिस कुछ महिला कारकरताओं को वहां से अटाने पहुंची तो वह सड़क पर ही ले ले गई इसके बाद पुलिस उने उठा कर वहां से ले गई इस दोरान वहां मौझूद एक महिला कारकरता उनके पास बैट कर ही नारे लगाती रही इसके बाद पुलिस ने उस महिला कारकरता को भी हिरासत में ले लिया आईटियो इलाके में इतनी बड़ी संख्या में कारकरता पहुँच गए कि वहां ट्राफिक की दिफ्कत खड़ी हो गई ऐसे में पुलिस ने सकती दिखाते हुए सड़क पर बैठे एक एक कारकरता को वहां से अटा दिया इतर खानून के जानकारों के मताबिक एडी के समंस पर पूश्टाज के लिए नहीं पहुँचना ही केजरिवाल की सबसे बड़ी मुसीबत बना क्योंकि दिल्ली शराब गोटाला मामले में एडी ने उन्हें नौ समंस भेजे थे लेकिन वो एक भी समंस पर पूश्टाज के लिए नहीं पहुँचे थे इसी वज़े से एक रोज पहले एडी के एक टीम उनके घर पहुँच गई थी क्योंकि नौ में समंस के तहट केजरिवाल को 21 मार्च को सुबह 11 बजे पेश होना था लेकिन वो हर बार की तरह इस बार भी पूश्टाज के लिए एडी ऑफिस नहीं पहुँचे थे यही नहीं वो एडी के समंस को लेकर दिल्ली हाई कोट पहुँच गए थे जानकारी के मताबिक कोट को एडी ने वो सबूत भी दिखाये थे जिनके आधार पर पूश्टाज के लिए केजरिवाल को समंस जारी किये गए थे माना जा रहा है कि दिल्ली हाई कोट से उनको जटका लगने के बाद एडी ने उन्हें गिरफतार करने की तैयारी शुरू कर दी थी कारून के जानकारों का मानना है कि एडी के नौ समंस पर पूश्टाज के लिए न पहुंच कर केजरिवाल ने अपने पैरों पर कुलाडी मार ली थी और सुत्रों के मताबिक दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल को गिरफतार करने से पहले एडी के बड़े अधिकारियों ने एक बैठक की थी दावा किया गया कि दिल्ली हाई कोट से केजरिवाल को राहत नहीं मिलने के बाद जांच एजिंसी के अधिकारियों ने ये बैठक की थी। सुत्रों से मिले जानकारी के मताबिक शुराब घुटाले के जाच के दौरान E.D. को कई एहम सबूत मिले हैं। तक केजरिवाल को पूष्टाच के लिए नौ समन्ज बेजी थे लेकिन इन छे महीनों में केजरिवाल एक बार भी पूष्टाच के लिए E.D. के आफिस नहीं पहुँच सब्यूत מאँ यहीं उन्हें उन्हें हर बार जांच से बचने के लिए अलग अलग बज़ें तक बताइ गया था लेकिन वो दिवाली होने की बात कहकर नहीं गये थी 18 दिसम्बर को दूसरे समंस भेज कर उन्हें पूश्टाज के लिए 21 दिसम्बर को बुलाया था लेकिन उस बार उन्होंने सरकार के कामकाज का हवाला देकर पेश होने समना कर दिया था 22 दिसंबर को E.D. ने तीसरे समन्स भेज कर उन्हें 3 जनवरी को बिलाया लेकिन उस दोरान केजरीवाल ने विपश्टना पर जाने की बात कह दी थी केजरीवाल ने 12 जनवरी को जारी किये गए चौते समन्स के लिए विधान सबाद चलने की दलीद दी थी पाच्वा समन्स आया तो बहाना क्या था मध्यपरदेश में चुनाव चल रहे मैं कैसे आ जाओं जी मुझे तो भाशन करना है इसी तरह केजरीवाल ने एडी की तरफ से जारी किये गए चठे सात्वे आठवे और नौवे समन्स से बचने के लिए अलग अलग वज़े बताई लेकिन इसके बाद भी दिल्ली शराब गोटाला मामले में वो अपनी गिरफतारी नहीं टाल सके और इन सब के बीच दिल्ली के मुक्यमंतुरी अरविन केजरीवाल ने अपनी गिरफतारी के खिलाफ सुप्रीम कोट में दायर याचिका वापस ले ली आम आदमी पार्टी के तरफ से ये बताया गया कि वो अपनी बाद सबसे पहले निचली अदालत में रखेंगे इस पर सुप्रीम कोट ने भी आम आदमी पार्टी को याचिका वापस लेने की इजाज़त दे दी जबकि केजरीवाल की गिरफतारी के खिलाफ दायर याचिका के बाद एडी ने भी सुप्रीम कोट में कैवेट दाखिल कर दिया था यानि ED ने ये अपील की थी कि केजरिवाल की याचिका पर कोई भी फैसला लेने से पहले उसका पक्ष भी सुना जाए लेकिन एन वक्त पर आम आदमी पार्टी ने अपनी रणनीत बदल दी केजरिवाल की legal team की तरफ से आम आदमी party को निचली अदालत जाने की सला दी गई और वहां राहत ना मिलने पर आम आदमी party हाई कोर्ट जाएगी और उसके बाद भी राहत नहीं मिलने की स्तिती में केजरिवाल सुप्रीम कोर्ट का रुख कर सकेंगे पताया गया कि लीगल टीम की सला के बाद ही आम आदमी पार्टी ने सुप्रीम कोट से याचिका वापस लेने का फैसला लिया पानून के जानकारों के मताबिक आम आदमी पार्टी को अगर सुप्रीम कोट से जटका लगता तो केजरिवाल की जमानत पर संकट आ जाता और उनके पास आगे जाने का कोई रास्ता ही नहीं बचता इसलिए सोच समझ कर सुप्रीम कोट को सबसे आखरी दाओं के रूप में रखने का फैसला लिया गया उदर बिहार के सुपॉल में एक पुल का हिस्सा अचानक गिर पड़ा इलाबाद हाई कोट की लखनव बेंच ने यूपी बोर्ड आफ मंदरसा एजुकेशन एक्ट को असम्मेधानिक करार दिया कोट ने इस एक्ट को धर्म निर्पेक्ष्टा के सिध्धान के खिलाफ बताया इसके साथ ही कोट ने यूपी सरकार को निर्देश दिया कि मदरसों में पढ़ने वाले चात्रों को बुनियादी शिक्षा विवस्था में समयोजित किया जाए कॉंग्रेस को दिल्ली हाई कोट से बड़ा जटका लगा हाई कोट ने आएकर विभाग की कारवाई के खिलाफ कॉंग्रेस की याचिका खारिच कर दी कॉंग्रेस ने लगातार तीन वर्षों के लिए आएकर विभाग की टैक्स री एसेस्मेंट प्रोसीदिंग्स के खिलाफ याचिका दायर की थी इस बीच दिल्ली शराब गोटाला मामले में केजरिवाल की गिरफतारी के बाद विपक्षी गटबंधन एक साथ आ गया इस मामले में आम आदमी पार्टी के नेताओं के साथ कॉंग्रेस, टीमसी और शरत पवार गुटवाली एनसीपी के नेता चुनाव आयोग भी पहुंच गए और दूसरी ओर दिल्ली में यूथ कॉंग्रेस ने प्रदर्शन किया यूथ कॉंग्रेस के कारे करता सडकों पर उतराए उनके हाथों में बोस्टर और जंडे नजर आए इन लोगों ने केजरीवाल की गिरफतारी के विरोध में नारे लगाए और एक पिंजरा लाए इस पिंजरे पर ED और CBI लिखा दिखा इसके जरीए इन लोगों ने अपना गुस्सा दिखाया प्रदर्शन के दौरान कई प्रदर्शनकारी बैरिकेट पर चड़ गए बहुत देर तक हंगामा चलता रहा इसके बाद पुलिस ने प्रदर्शनकारीओं को हिरासत में लेना शुरू किया और बसों में भर कर इन लोगों को वहां से हटाया गया इससे पहले केजरीवाल की गिरफतारी के विरोध में आम आदमी पार्टी के नेताओं के साथ कॉंग्रेस, टी-म-सी और पवार गुटवाली एनसीपी के नेता चुनाव आयोग भी गए अगर कुछ कल्ती भी हुई है तो आपने कहीं ये नहीं दिखाया कि अभी इसी वक्त एजनसीज की रेड आवश्यक है यानि इस मामले में विपक्षी कटबंधन केजरीवाल के साथ दिखा चुनाव आयोग पहुचने वाले नेताओं में तो कॉंग्रेस के नेता भी शामिल थे जबकि इससे पहले कॉंग्रेस ही वो पार्टी थी जिसने दिल्ली के शराब घोटाले की शिकायत पुलिस से की थी 2022 में दिल्ली कॉंग्रेस के अध्यक्ष अनिल चौधरी ने पुलिस कमिश्णर को इससे जुड़ी एक चिठी लिखी थी उन्होंने चिठी में दिल्ली की शराब नीती पर सवाल उठाये थे और कॉंग्रेस की ओर से लिखी गई ये वही चिठी है दिल्ली सरकार पर कॉंग्रेस के हमले यही नहीं रुके थे बल्कि उसने तबके दिल्ली के डिप्टी सीम मनीश सुदिया का इस्तीफा भी मांगा था और आरोब लगाया था कि उस घोटाले का सीधा कनेक्शन अरविन केजरिवाल से है कॉंग्रेस ने दावा किया था कि एक ही कंपणी को अलग-अलग नाम से ठेके दिये गए थे और आरोब लगाया था कि केजरिवाल भी इस घोटाले के इस्तेदार थे कि कम से कम सौ करोड की रिश्वत ली गई यहनी जिस कॉंग्रेस ने केजरिवाल की गिरफतारी पर इतना हल्ला मचाया प्रतर्शन किया पिछले साल वही कॉंग्रेस केजरिवाल पर निशाना साध रही थी सौ करोड के गोटाले से केजरिवाल का सीधा कनेक्शन जोड रही थी कॉंग्रेस नेता अलका लांबा ने तो सिसोधिया और केजरिवाल दोनों को घेरा था कॉंग्रेस के ये सुर पहले थे क्योंकि अब वो केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ है और इसलिए उसने सडकों पर प्रदर्शन किया लेकिन विपक्षी कटबंधन मनने से पहले आम आदमी पार्टी के नेताओं के तेवर अलग थे उन्होंने परिवारवाद के मुद्दे पर कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी समेच कई विपक्षी पार्टीयों को घेरा था आम आदमी पार्टी की नेता संजे सिंग ने तो एक रैली में विबक्षी पार्टीयों के एक एक नेता का नाम लेकर उन पर निशाना सादा था लेकिन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद विपक्षी गटबंधन जिस तरह से एकजूट हुआ उसके बाद संजे सिंग का वो बयान चर्चा में आ गया क्योंकि आज पूरा हिंदुस्तान चंद परिवारों के कबजे में है चंद परिवारों ने देश की राजनीती पर कबजा कर लिया है पूरफ से लेके पस्चिम तक उत्तर से लेके डक्षिन तक चंद परिवारों का देश की राजनीती पर कबजा है चले जाएए काश्मीर, सेख अब्दुल्ला, फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला, एक ही परिवार की पार्टी, चले जाएए महारास्ट्रा, बाल ठाकरे, उधाउट ठाकरे, आदित ठाकरे, एक ही परिवार की पार्टी, सरत पवार, सुप्रिया सूले, अजीत प परिवार की पार्टी चले जाएए बिहार लालू यादो राबडी यादो तेजस यादो मीसा यादो तेजस्वी यादो एकी परिवार की पार्टी चले जाएए जहारखन तुर्गा सुरेन सेमन सुरेन सीबू सुरेन एकी परिवार की पार्टी चले जाएए उडीसा एक ही परिवार की पार्टी चले जाए ये तमिलाडू, स्टालिन, एक ही परिवार की पार्टी और देश की सबसे बड़ी पार्टी, कांग्रेस पार्टी, चाचा नहरू, बिटिया इंद्रा, बिटवा राजियू, बिटवा संजय, बहु सोनिया, बिटवा राहुल, बिटि भोच्छाला के ASI सर्वे पर रोक लगाने से इंकार कर दिया। अदालत ने मुस्लिम पक्ष की आचिका खारिज करते हुए साफ कर दिया कि इस मामले में फिलहाल कोई आदेश जारी नहीं होगा। इस बीच ASI ने हाई कोट के आदेश के बाद भोच्छाला के सर्वे का काम शुरू कर दिया। इस से पहले प्रधान मंत्री के बुटान पहुंचने पर उनका जोरदार स्वागत किया गया। इसके बाद पीम ने बुटान के प्रधान मंत्री और भुटान नरेश से मुलाकात की। और सड़क पर लगे बैरिकेड को तोड़ने की कोशिश करते दिखे। पुलिस के बैरिकेड पर चढ़ा एक कारकरता वहाँ मौझूद पेड की टहनी से लटक गया और अपने पैरों से बैरिकेडिंग पर धक्य मारने शुरू कर दिये। उस प्रधरशन कारी ने पुलिस के बैरिकेड पर दस से ज़्यादा बार धक्य मारे। हाना कि इस दोरान बेरिकेट के दूसरी तरफ मौझूद पुलिस वालों ने बेरिकेट को गिरने से रोके रखा आम आदमी पार्टी के कुछ दूसरे कारिकर्टा भी बेरिकेट पर चड़े हुए दिखाई दिये आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं ने आरोप लगाया कि शांती से हो रहे प्रदर्शन के दोरान पुलिस ने लाटी चार्ज किया जिसमें कई कारेकर्टा गायल हो गए आम आदमी पार्टी के कारिकरताओं ने आरोप लगाया कि बीजेपी के इशारे पर केंद्रिय एजेंसिया विपक्ष के नेताओं को निशाना बना रही है। लेकिन आम आदमी पार्टी के सुत्रों के मताबिक अरविन केजरिवाल को इस बात का एसास था कि E.D. उने कभी भी गिरफतार कर सकती है। इसलिए उन्हें पहले से प्लैन B तयार कर लिया था। हमने शुरू से स्पष्ट किया है कि अगर जरूरत पड़ेगी तो अरविन केजरिवाल जी जेल से सरकार चलाएंगे। मतलब ये कि आम आदमी पार्टी इस परिस्थिती के लिए पहले से तयारी कर रही थी। क्योंकि काफी लंबे वक्त से शराब गोटाला मामले में मुख्यमंत्री अरविन केजरिवाल पर गिरफतारी की तलवार लटक रही थी। जानकारों के मताविक भारत के सम्विधान में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है जिसमें किसी भी मामली में गिरफतारी के बाद आरोपी मुख्यमंत्री को इस्तीफा देना ही होगा और सूत्रों के मताविक इसी वज़े से आम आदमी पार्टी और अद्विन केजरिवाल ने जेल से सरकार चलाने का प्लैन तयार किया था मतलब यह कि भले ही आम आदमी पार्टी ने जेल से सरकार चलाने की तयारी की हो लेकिन इसकी इजाज़त शायद ही उसे जेल प्रशासन से मिले सूतरों के मताबिक दिल्ली की तिहार जेल के मैनुवल में किसे भी मुख्यमंत्री के जेल से सरकार चलाने का प्रावधान नहीं है जेल मैनुवल एक रूल बुक होती है जिसमें जेल में बंद कैदियों के लिए नियम कायदे लिखे होते हैं जेल प्रशासन इसी के हिसाब से काम करता है। जेल मैनुवल के मुताबिक जेल में बंद कैदी को हफते में दो बार उसके रिष्टेदारों और परिजनों से मुलकात कराई जाती है। आरोपी को दस लोगों के नाम देने होते हैं और वो लोग ही जेल में फोन करके मिलने की तारीख और समय मांग सकते हैं। एक बार मुलाकात में सिर्फ तीन लोग ही जेल में आरोपी से मिल सकते हैं। मतलब ये कि अगर अर्विन केजरिवाल जेल से सरकार चलाते हैं तो इसमें उन्हें कई तरह की दिक्ततें सामने आ सकती हैं क्यूंकि नियोमों के मुताबिक जेल से सरकारी फाइले साइन नहीं कराई जा सकती और अगर फाइलों पर साइन कराना भी हो तो जेल सुप्रेटेंडेंट से लिखित इजाजत लेनी होगी एक राज्य के मुख्यमंत्री के कंधों पर कई तरह की जिम्मेदारिया होती है कैबिनेट की बैठक के अलावा मुख्यमंत्री को दिन भर अफसरों के साथ बैठकें करनी पढ़ती है और जेल में रहते हुए ये सारी चीजें संभव नहीं है कई बड़े ओफर और डिसकाउंट देने की वजह से शराब की जमकर बिक्री हुई थी और इससे दिल्ली सरकार का खजाना तो बढ़ा लेकिन इस नई नीती का जमकर विरोध भी होने लगा था आठ जुलाई 2022 को दिल्ली के मुख्य सचिव नरेश कुमार ने नई शराब नीती में घोटाला होने का आरोप लगा था उन्होंने इससे जुड़ी एक रिपोर्ट उपराजपाल वीके सकसेना को बेज दी थी रिपोर्ट में सिसोधिया पर नियोमों को ताक पर रखकर शराब कारोबारियों को फाइदा पहुचाने का आरोप लगा गया था और बाद में उपराजपाल ने भी उनकी और कैबिनेट की मनजूरी के बिना शराब नीती में बदलाब करने का आरोप लगा दिया था 22 जुलाई 2022 को दिल्ली के उपराजपाल ने मुख्य सचित की रिपोर्ट के आधार पर मामले की जाँच सी बियाई से कराने की सिपारिश कर दी थी और उसी दोरान विवाद बढ़ता देख दिल्ली सरकार ने 28 जुलाई 2022 को नई शराब नीतीर रद्द कर दी थी इसके बीचे दलील ये दी गई थी कि खुदरा और थोक कारोबारियों के शराब के धंदे से हटने की वज़े से ऐसा किया गया बाद में 17 अगस 2022 को सीबियाई ने मनीश सिसोधिया, तीन रिटायर सरकारी अफसर, नौ शराब करोबारी और दो कंपनियों के खिलाब केस दर्च कर लिया था इन पर भष्टाचार से जुड़ी धाराओं के तहट केस दर्च किये गए थी 19 अगस को दिल्ली के उपमुख्यमंत्री मनीश सिसोधिया से जुड़े घर और ठिकाने समेट 7 राजियों के 31 ठिकानों पर छापे मारे गए और इसके बाद सिसोधिया ने दावा किया था कि सीबियाई को कुछ नहीं मिला तीन दिन बाद 22 अगस 2022 को ईडी ने सीबियाई से मामले की जानकारी लेकर मनी लॉंडरिंग का केस दर्च कर लिया था क्योंकि सिसोधिया के पास ही आपकारी विभाग था इसलिए उन्हें इसमें मुख्या आरोबी बनाया गया इस भी जोडीशा के मुख्यमंत्री नवीन पतनाय की पार्टी बीजेडी और बीजेपी में गडबन्धन पर बात नहीं बन सकी डोनों पार्टीयों ने राजी की 21 लोगसवा सीटों और 147 विदानसवा सीटों पर अलग अलग चुनाव लड़ने का फैसला लिया पोटिशा में लोगसवा के साथ ही विधान सभा के भी चुनाव होने है बीजेपी ने लोगसवा उम्मीद्वारों की चौती लिस्ट जारी कर दी इस लिस्ट में तमिलनाड के लिए 14 प्रत्याशियों के नाम और पुदुच्चरी सीट के उम्मीद्वार का नाम शामिल है एक रोज पहले बीजेपी ने तमिलनाड के नौ उम्मीद्वारों के नामों का ऐलान किया था इमसी ने चुनाव आयोग से पश्चे मंगाल के राजपाल सीवी आनन बोस के खिलाफ शिकायत की इमसी ने राजपाल पर चुनावी प्रक्रिया में दखल देने का आरोप लगाया कुछ दिन पहले वहां के राजपाल ने लोगसभा चुनाव से जुड़े किसी भी मुद्धे पर लोगों से जुड़ने के लिए पोर्टल लोग सभा लॉंच किया था इस पर टीमसी ने आपत्ती जताई इधर दिल्ली शराब घोटाला मामले में अर्विन केजरिवाल समेथ 16 लोग गिरफतार किये जा चुके है केजरिवाल से पहले दिल्ली के पूर्व रिप्टी सीम मनीश सिसोधिया, राज्यसभा सांसाथ संजय सिंग और पूर्व मुख्यमंत्री के चंदरशेकर राव की बेटी के कविता की गिरफतारी की जा चुकी है और सुत्रों के मताविक पूष्टाज के दोरान के कविता ने कई बार इस मामले में अर्विन केजरिवाल का नाम लिया था इसी वज़े से ये आशंका जताई जाने लगी थी कि शराब गोटाला मामले में किसी भी वक्त केजरिवाल की गिरफतारी हो सकती है और हुआ भी बिल्कुल वैसा ही एक रोज पहले शाम करीब साथ बजे एडी की एक तीम मुख्य मंत्री अर्विन्द केजरिवाल के घर पहुँची थी और दो घंटे की पूष्टाज के बाद राद करीब नौ बजे केजरिवाल को गिरफतार कर लिया था दिल्ली शराब गोटाला मामले में इस साल ये दूसरी गरफतारी है क्योंकि केजरिवाल से पहले तिलंगाना के पूर्व मुख्य मंत्री के चंदरशेकर राव की बेटी के कविता को कुछ रोज पहले ही एडी ने गरफतार किया था जानकारी के मताबिक शराब गोटाला मामले में गरफतारी का सिलसला सितंबर 2022 में शुरूआ था इस मामले में सीबी आई ने सबसे पहले आम आदमी पार्टी के नेताव विजय नायर को गरफतार किया था उनके बाद हैदराबाद के शराब कारोबारी अभिशेक, बोहिन पल्ली और समीर महिंद्रू की गरफतारी हुई था लेकिन गरफतारी का ये सिलसला यही नहीं खमा इस गोटाले में हमें तरोडा नाम के शराब कारोबारी को भी गरफतार किया था इन्हें इस घोटाले का मिडल में यानी पिचॉलिया बताया गया हमें तरोडा की गिरफतारी 2022 में हुई थी लेकिन दिल्ली के शराव घोटाला मामले में सबसे ज़ादा गिरफतारियान 2023 में हुई उस साल जांच एजिंसियों ने शराव कारोबारी गौताम मलोतरा, रागव मंगुटा और दिनेश अरोडा समेथ कई लोगों को गिरफतार किया था लेकिन 2023 में सबसे बड़ी गिरफतारी मनीश इसोदिया के रूप में हुई थी इसी वज़े से आम आदमी पार्टी को बड़ा जटका लगा था सुत्रों ने दावा किया कि शराव कारोबारी दिनेश अरोडा, संजे सिंग, मनीश इसोदिया और विजय नायर के बहत करीबी है जानकारी के मताबिक बाद में दिनेश अरोडा, सरकारी, कवाह बन गए और पूश्टाच में उन्होंने आम आदमी पार्टी के नेताओं के नाम उगल दिये थे इस बीच हिमाचर प्रदेश के तीन विधायकों ने स्तीफा दे दिया इमाचर प्रदेश में पिछले महीने हुए राजेसवा चुनाव में बीजेपी के प्रत्याशी को वोट देने वाले तीन निर्दलिये विधायकों ने स्तीफा दे दिया खबरे कि ये तीनों बीजेपी में शामिल हो सकते हैं जम्मु कश्मीर के पूर्व मुख्यमंतरी गुलाम नभी आजाद की पार्टी डीपी एपी को चुनाव आयोग ने बाल्टी चिन आवंटित किया गुलाम नभी आजाद ने कॉंग्रेस चोड़ने के बाद पिछले साल ये पार्टी बनाई थी उनकी पार्टी टीपी एपी ने जमू कश्मीर की सभी पांच लोकसबा सीटों पर चुनाव लड़ने का आलान किया है उत्रप्रदेश के बदाईउं हत्या कांड में शामिल जावेद नाम के दूसरे आरोपी को 14 दिन की नियाएक हिरासत में जेल भेज दिया गया जावेद पर आरोप है कि उसने हत्या में शामिल साजित की मदद की थी आरोप है कि मंगलबार को साजित ने दो बच्चों की धारदार हत्यार से गला रहत कर हत्या कर दी थी लेकिन वहाँ पुलिस कर्मी उनके सामने किसी चटान की तरह खड़े हो गए और आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं को बीजेपी दफ्तर में गुसने से रोक दिया तभी वहाँ बैरिकेड के पास ही उन्होंने नारे बाजी शुरू कर दिया इस दोरान प्रतर्शन कर रहे कारेकर्टा अपने हाथों में पोस्टर लेकर लेकर लहराते नजर आए और कुछ कारेकर्टा तो बैरिकेड हटा कर सड़क के दूसरी तरफ आ गए लेकिन पुलिस के जवानोंने सक्ती दिखाई और उन्हें खदेड दिया इस बीच कुछ कारेकर्टा उनसे फिड़ गए तभी पुलिस के जवानोंने डंडे बर्साने शुरू कर दी इसके बाद तो सड़क पर एके कारेकर्टा को पुलिस कर्मी दोड़ा दोड़ा का डंडे मारते दिखाई दिये और उनमें एक कारेकर्टा तो सड़क पर ही वहां बीजेपी दफ्तर के बाहर हंगामा कर रहे प्रदर्शन कारियों को हिरासत में लेने के दौरान वो शोर शराबा करते दिखें। कारे करताओं ने पुलिस की कारवाई का विरोध करते हुए उस बस के अंदर भी नारे लगाए। जबकि दिल्ली के मुख्यमंतरी आर्विन केजरिवाल ने इस्तीफा देने से इनकार कर दिया। उन्होंने राजजपाल को इस्तीफा सौफ दिया था। हेमन सुरेन को जमीन गोटाले के एक मामले में एडी ने गिरफतार किया था। साल 1997 में लालू प्रसाद यादव ने भी खुद पर गिरफतारी की तलवार लटकने के बाद बिहार के मुख्यमंतरी का पद छोड़ दिया था। क्योंकि सीबी आई ने चारा गोटाले के एक मामले में उनके खलाफ वारंट जारी कर दिया था। यही वज़ड़ है कि तब लालू प्रसाद यादव ने चौकाने वाला फैसला लेते हुए मुख्यमंतरी की कुर्सी पर अपनी पत्मी राबडी देवी को बैठा दिया था। इमन सुरेन और लालू प्रसाद यादव के अलावा तमिलनाड में जे जैलालिता, करनाटक में बीए सेडियोरप्पा और मध्य प्रदेश में उमा भारती को भी गिरफ्तारी से पहले मुख्यमंतरी का पद छोड़ना पड़ा था। इधर जेल में बंद यूट्यूबर अलविश यादव को कोर्ट से रात मिल गई। कुछ बड़े नेताओं पर गंभीर आरोप भी लगाए। कॉंग्रिस ने उन्हें एमधबाद पूर्व सीट से टिकेट दिया था लेकिन बाद में उन्होंने चुनाव लड़ने से इंकार कर दिया था। इस भी सूत्रों के हवाले से खबर आई कि गिरफतारी के बाद पहली रात एडी मुख्याले में अर्विन केजरिवाल को नींद नहीं आई। और यही वज़े रहे कि एडी के लॉक अप में वो रात को सो नहीं पाए। इडी दफ्तर की तीन मनजिला एमारत में दो लोक अप हैं और दोनों ही लोक अप ग्राउंड फ्लोर पर बने हैं। बताया गया कि उनमें एक लोक अप में अर्विन केजरिवाल को बंद करके रखा गया था। सुत्रों के मताबिक उस लोक अप में वो रात भर परिशान रहे और उन्हें नींद नहीं आई। आनकि अपील करने पर उनके घर से कंबल और दवाईयां मंगवा कर उन्हें दी गई। नियमों के मताबिक एडी की गिरफ्त में आए किसी भी आरोपी को अपील के बाद दवाईयां और जरूरत का सामान दिया जा सकता है। लेकिन सुत्रों ने दावा किया कि केजरिवाल लोक अप में ठीक से सो नहीं पाए और सुबह जल्दी उड़ गए। इसके बाद उन्हें लोक अप के अंदर ही नाच्टा दिया गया और उन्होंने अपनी रूटीन की दवाईयां ली। और अरविन केजरिवाल से पूश्टाच के लिए एडी ने पांच सदस्यों की टीम बना दी। बताया गया कि अडिशनल डिरेक्टर की देखरेक में इस टीम का गठन किया गया। जिसमें एडी के अधिकारियों के अलावा दो असिस्टेंट डिरेक्टरों को भी शामिल किया गया। जो कैमरे के सामने बिठा कर केजरिवाल से कड़ी पूश्टाच करेंगे। और पूश्टाच के दोरान सिर्फ वीडियो रिकॉर्डिंग ही नहीं बलकि लिखित बयान भी दर्ज किये जाएंगे। यानि केजरिवाल से किये जाने वाले एक-एक सवाल और उनके दिये गए जवाब विस्तार से लिखे जाएंगे। सुत्रों के मताबिक एडी की स्पेशल टीम अर्विन केजरिवाल और के कविता को आमने सामने बठा कर पूश्टाच करेगी। कुछ दिनों पहले ही एडी ने बियारेस नेता के कविता को गिरफतार किया था। उन पर भी शराब घोटाले में शामिल होने का आरोप है। आरोप लगा कि वो एडी के दोनों अधिकारी कफिल राज और सत्तवर्त का डॉसियर बनवा रहे थे। और दावा किया गया कि गिरफतारी के बाद उनके घर से जो दस्तावेज मिले उन्होंने इसकी पुष्टी कर दी। सुत्रों के मताबिक गिरफतारी के दोरान तलाशी में केजरिवाल के घर से डेड़ सो पन्नों के दस्तावेज बरामत किये गए। और उन दस्तावेजों में उन दोनों अधिकारियों के बारे में जानकारी लिखी होने का दावा किया गया बताया गया कि उन में अधिकारियों के काम, परिवार और उनकी संपत्ती के बारे में जानकारी जुटाई जा रही थी और दावा किया जा रहा है कि इस मामले में भी E.D. केजरिवाल के खिलाब कारवाई कर सकती है क्योंकि सूत्रों के मताबिक उन दस्तावेजों को E.D. ने गायर कानूनी बताया दावा किया गया कि E.D. उन दस्तावेजों की जांच में जुड़ गई जहां से 2009 में लालू यादव ने खुद चुनाव लड़ा था इस बार इनी सीटों से उन्होंने अपनी बेटियों को टिकेट दी यानि इस बार के चुनाव में लालू यादव की दो-दो बेटियां लड़ेंगी ये खबर पहले ही उड़ी थी कि इस बार मीसा भारती और रोहनी आचारे दोनों चुनाव लड़ सकती हैं लेकिन मीसा भारती इस से पहले भी चुनाव लड़ चुकी हैं वो पाटली पुत्र से 2014 और 2019 का लोगसभा चुनाव लड़ चुकी हैं लेकिन दोनों बार वो हार गई थी और दोनों बार उन्हें बीजेपी के राम कृपाल यादव के हाथों ही मात मिली थी इसके बाद RJD की ओर से उन्हें राज्यसभा भेज दिया गया था और मीसा भारती के राज्यसभा का कारिकाल करीब 4 साल बचा हुआ लेकिन इसी बीच खबर आ गए कि मीसा भारती एक बार फिर पाटली पुत्र से चुनाव लड़ेंगी मीसा भारती लालू यादव की सबसे बड़ी बेटी हैं उनके जन्व के समय लालू यादव जेल में थे और इसलिए लालू यादव ने अपनी सबसे बड़ी बेटी का नाम मीसा भारती रखा था क्योंकि देश में आपातकाल के समय लालुयादव को मीसा यानी मेंटिनेंस अफ इंटरनल सिक्यूरिटी एक्ट के तहट गिरफतार किया गया था ये वो कानून था जिसके तहट 1975 से 1977 के बीच आंदोलन कारियों को गिरफतार किया गया था और लालुयादव भी इसी कानून के तहट जेल में बंद थे और उसी दोरान उनकी बड़ी बेटी का जन्म हुआ था यानि जिन परिस्थितियों में लालुयादव की बेटी का नाम रखा गया था उसकी चर्चा सालों तक होती रही वैसे नाम के अलावा मीसा भारती अपनी MBBS की डिगरी की वज़े से भी खूब चर्चा में थी और इसके बाद लालुयादव के विरोधियों ने मीसा भारती के MBBS में टॉप करने पर सवाल उठा गया था यही नहीं मीसा भारती की मेडिकल प्राक्टिस नहीं करने पर भी सवाल उठे थे कि जाण चल रही है ईथी इस मामले में उन से कई बार फूष्ट आच कर चुकी है और इन्हीं मामलों की जाँच के बीच R掰掰 से किकेट graduating में बैषिया किया बहार कीента नहीं किवहारों में अब तक वे तीनों लोगसवा चुनाओं में एंडिये को ही जीत मिली है और 2014 और 2015 में मीसा भारती को एंडिये के राम कृपाल यादव ने मात भी थी लेकिन मीसा भारती एक बार फिर पाटली पुत्र से चुनाव लड़ने जा रही है और उनके अलाबा लालु यादव की दूसरी बेटी रोहिनी आचारे बिहार की सारण लोगसवा चीट से चुनाव लड़ने इसके संकेत आरज़ेडी की मलसी और लालु यादव के परिवार के खरीबी कहे जाने वाले सुनील कुमार सिंग ने कुछ दिन पहले ही दे दिये थे और अब उन खबरों पर महर लग चुकी है क्योंकि लालु प्रिसाद यादव की एक और बेटी की सियासत पे एंट्री होने जा रही है लालु यादव के नौ बच्चे हैं, साथ बेटियां और दो बेटे, दोनों बेटे तेजस्वी और तेजब्रताब बिहार की सियासत में सक्रिय है लालु यादव की साथों बेटियों के नाम हैं मीसा भारती, रोहिनी आचारे, चंदा यादव, रागिनी आदव, हेमा यादव, अनुष्का राव और राजलक्ष्मी इन सातों बेटियों में मीसा भारती पहले से सियासत में है और अब रोहिनी आचारे सारण से चुनाव लड़ने जा रही है और इसके संकेत तीन मार्च को पटना में आरजेडी की जन विश्वास रैली में ही मिल गए थे क्योंकि उस रैली में रोहिनी आचारे मंच पर नजर आई थी वो रैली में शामिल हुए विपक्ष के निताओं से मिलती दिखी थी ये पहला मौका था जब रोहिनी आचारे सियासी मंच पर लालू प्रसाद यादव के साथ दिखी थी और इस्रैली के कुछी दिन बात खबर उड़ी थी कि रोहिनी आचारे का सियासी सफर शुरू होने वाला है रोहिनी आचारे का नाम तब खूब चर्चा में आया था जब उन्होंने लालू प्रसाद यादव को अपनी एक किड्नी दी थी और इसके बाद लालू प्रसाद यादव की सेहत में सुधार हुआ था रोहिनी आचारे के सारण से चुनाव लड़ने की अटकलों के बीच आरजेटी नेताओं ने इस बात का जिक्र भी छेड़ दिया किड्नी डोनेट करके अपने पिता जी के आयू को बढ़ाने का काम किया इससे बड़ा सौभाग्य किसी भी पिता के लिए नहीं हो सकता सोशल मीडिया पर सक्रिय रहने वाली रोणी आचारे ने अपने पिता को किड्नी देकर एक अलगी छवी बनाई है पिछले महीने जेडियू और आरजेटी का गड़बंधन तूटने पर उनकी सोशल मीडिया पर की गई पोस्ट भी चर्चा में थी क्योंकि इससे उनकी तेज तर्रार छवी भी सामने आ गई थी तेज प्रताब और तेजस्वी ने विधान सबा चुनाव लड़ा है जबकि लालू प्रसाद यादव, राबडी देवी और मीसा भारती लोग सबा चुनाव लड़ चुके और रोहिनी आचारे की सियासी पारी का आगाज भी लोग सबा चुनाव से ही होने वाला है और वो बिहार की उस सीट से चुनाव लड़ने वाली हैं जहां से 1977 में लालू प्रसाद यादव ने कॉंग्रेस के खिले को धुस्त कर दिया था यानि रोहिनी आचारे बिहार की सारण लोग सबा सीट से चुनाव लड़ने जा रही है 1977 में इस सारण सीट का नाम चपरा था यानि आज की सारण लोग सबा सीट में चपरा लोग सबा सीट थी 1957 से 2004 तक ये सीट चपरा ही रही परिसीवन के बाद इसका नाम सारण हो गया और चपरा को इसका मुख्यालय बना दिया गया आसान बाशा में कहें तो छपरा लोगसबा सीट का नाम सारन लोगसबा सीट पढ़ गया। सारन गंगा, गंडक और घागरा नदी से गिरा हुआ इलाका है। जिसके दक्षण में गंगा बैती है जो आगे भोजपूर और पटना तक जाती है। क्योंकि सारन में ज्यादतर बार ऐसा हुआ कि दो अमीदवारों के बीच ही कांटे की टक्कर हुई। लालू यादव की एंट्री से पहले इस सीट को कॉंग्रेस का गढ़ का जाता था। कॉंग्रेस के राम शेकर सिंग तो लगातार चार बार सारन से चुनाव जीते थे लेकिन 1977 में लालू प्रसाद यादव ने इस सीट से बंपर जीत हासिल की थी। और अबके सारन और तबके छपरा से जीत कर सुर्कियों में आ गए थे। जेपी आंदोलन को इस जीत की बड़ी वज़ा मना गया था। लड़े थे और पाटली पुत्र में वो चुनाव हार गए थे लेकिन सारन में उनकी जीत हुई थी। इसके बाद चंदरका राय में आर जेडी छोड़ दी थी और जेडी उमें शामिल हो गए थे। और दोनों बार आर जेडी के प्रत्याशियों को बीजेपी के राजीव प्ताब रूडी नहीं हराया था। 2014 और 2019 के लावा वो 1996 और 1999 में भी सारन से चुनाव जीत चुके हैं। और बिहार में NDA में सीट चेरिंग के बाद ये फैसला हुआ कि 2024 के लोगसबा चुनाव में भी सारन सीट बीजेपी के पास ही रहीगी। यानि एक बार फिर सारन में RJD और BJP का आमना सामना होगा और इस बार तो रोहिणी आचारे सारन से चुनाव लड़ेंगे। और वो लालू प्रसाद यादव के परिवार की तीसरी सदस्य होंगी जो सारन में अपनी किस्मत आजमाने वाली हैं। इस बीच बिहार के उपमुखे मंतरी समराद चौधरी ने लालू यादव की बेटी पर निशाना साधा। पूर्व मंतरी और बीजेटी के बड़े नेता दामोद और राउत का निधन हो गया। उन्हें दिल का दौरा पढ़ने पर हाली में भूबनेश्वर के एक अस्पताल में भठती कराया था। पिहार के आरा से एक ऐसा वीडियो सामने आया जिसे देखकर लोग खौप सबर गए वहाँ चलती ट्रेन में चड़ने की कोशिश करना एक आदमी के लिए खतरनाक साबित हो गया। प्रेन में चड़ने की कोशिश करी रहा था कि उसका पैर लड़ खड़ा गया और वो उस ट्रेन में चड़ने की बजाए फिसलते होए नीचे आ गया। इधर केंदर सरकार ने करिबियाई देश हेती में फसे भारतियों को निकालने की तयारी पूरी कर ली। करिबियाई देश हेती में फसे भारतिये नागरिकों को निकालने के लिए केंदर सरकार ने ओपरेशन इंदरावती शुरू कर दिया। इस operation के तहित हेती से भारतिय नागरिकों को करिबियाई देश डॉमिनिकन रिपब्लिक पहुंचाय जाएगा फिर वहां से उन्हें भारत लाए जाएगा। हेती में पिछले 23 दिनों से जारी हिंसा में कई लोगों की मौत हो चुकी है। इस साल फुराने मामले में बहुबली नेता और पूर्वसांसद आनन्द मोहन को बड़ी राहत मिली, जेल में बंद सजायाफता कैदी के साथ मारपीट के मामले में पूर्वसांसद आनन्द मोहन को कोटनें बरी कर दिया। और नौबत ही आ गई कि कॉंग्रेस ने सांगली के मिरज में होने वाली उद्धव ठाकरे की सभा का बहिशकार कर दिया। सुत्रों ने बताया कि उद्धव ठाकरे की ओर से कॉंग्रेस को इस सभा में शामिल होने का न्योता दिया गया था। लेकिन कॉंग्रेस ने उनका न्योता ठुकरा दिया। खबरे की कॉंग्रेस ने पैसला सांगली लोकसबा सीट की वज़से ही लिया। क्योंकि उद्धव गुट की शिवसेना ने सांगली लोकसबा सीट से चंद्रहार पार्टिल को उम्मीदवार बनाने के संकेत दिये थे। और इसी बात पर कॉंग्रेस भढ़क दे। क्योंकि कॉंग्रेस भी सांगली से चुनाव लणना चाहती है। खबरेकी कॉंग्रेस ने उद्धव गुट की शिवसेना से दो टुक बोल दिया था कि सांगली सीट उसकी है। पाटिल पहलवान है। उन्होंने बयान दिया था कि सांगली में एक ऐसे दमदार उम्मीदवार की जरूरत है जिसके एक हाथ में गदा हो दूसरे हाथ में मशाल हो। उद्धव गुट ने दलील दी कि वो सांगली के बदले कोलापूर सीट छोड़ने के लिए तयार है। लेकिन कॉंग्रेस इसके लिए तयार नहीं हुई। फिर क्या था? महराज की सांगली सीट के लिए महाविकास अगाडी में गमासान की खबरे आनी शुरू हो गए। सुत्रों ने बताया कि कॉंग्रेस इस सीट से पूर्व मुक्यमंत्री वसंदादा पाटिल के बोते विशाल पाटिल को चुनाव लड़वाना चाती है। लेकिन उद्धव गुट की शिवसेना चंद्रहार पाटिल को सांगली से उम्मीदवार बनाना चाती है। और माना जा रहा है कि ये सब सांगली की छे विधानसवा सीटों की वज़ा से हो रहा है। की जनम भूमी और कर्म भूमी है। इस सीट पर उनका दबदबा माना जाता था। माना जा रहा है कि इसी वज़े से कॉंग्रेस वसंदादा पाटिल के पोते विशाल पाटिल को सांगली से चुनाव लड़वाना चाती है। इसके बाद शरत पवार ने 1978 में प्रोग्रेसिव डेमोक्रिटिक पाटि की सरकार बनाई थी। और महराष्ट के सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री बन गये थी। उस वक्त शरत पवार की उम्र 38 साल थी। और करी 45 साल बाद जब अजीत पवार ने NCP तोड़ी तो उन्होंने शरत पवार को वसंदादा पाटिल की ही याद दिलाई थी। और इस बात का जिकर करते वे अजीत पवार ने बयान दिया कि उन्होंने जो 60 साल की उम्र में किया वो शरत पवार ने 38 साल की उम्र में ही कर दिया था। क्योंकि तबके पत्रकार बताते हैं कि सरकार गिरने से कुछ घंटे पहले तक वसंदादा पाटिल को इसका एसास तक नहीं था। और इसका फाइदा उस समय की जनता पाटि को हुआ था जब वो 286 में से 99 सीट जीत कर सबसे बड़ी पाटि के रूप में उगरी थी। लेकिन वो बहुमत से पीछे थी। इसके बाद कॉंग्रेस के दोनों गुटों कॉंग्रेस आई और कॉंग्रेस यू ने मिलकर सरकार बनाई थी। और वसंदादा पाटिल मुख्यमंत्री बने थी। लेकिन करीज ताड़े 4 महीने बाद ही उनकी सरकार गिर गई थी। इसके बाद कॉंग्रेस के बुरे दिनों में भी उसे जीत मिली थी। और आपात काल के बाद हुए चुनाव में कॉंग्रेस ने सांग्ली में चुनाव जीत लिया था। ये वो वक्त था जब इंदरा गांधी और संजे गांधी जैसे चेहरे भी चुनाव भार गए थे। लेकिन सांग्ली में कॉंग्रेस के गणपती गोटखिंडे जीत गए थे। और इसके बाद भी कॉंग्रेस लगातार संग्ली में जीती रही और करीब 52 साल तक ये सिलसिला चलता रहा। यानि बीजे पी के संजे काका पाटल ने 52 साल तक कॉंग्रेस के गढ़ रहे सांग्ली को उससे चीन लिया था। लेकिन कॉंग्रेस एक बार फिर अपना वो किला हासिल करना चाहती है। खबर है कि इस सीट के लिए महाविकास अगारी में बैठक पर बैठक हुई। सांगली महाराष्ट के दक्षण में और इसकी सीमा सातारा, सोलापूर, कोलापूर और रतनागरी जैसे जिलों से लगती है। पूर्व दिशा में महाराष्ट के सांगली जिले की सीमा करनाटक के बीजापूर से भी लगती है। पूरे देश में सांगली को हल्दी के उत्पादन के लिए जाना जाता है। साल 1967 से पहले इस इलाके को मिरज कहते थे। लेकिन 1967 के बाद जिले का नाम सांगली हो गया था। और 1957 में सांगली में पहली बार चुना हुआ था। और 2009 कॉंग्रेस ने लगातार इस सीट पर जीत हासल की थी। लेकिन इसके बाद वो लगातार दो बार सांगली में हार गई थी। माना जा रहा है कि इसी वज़े से महाविकास अगारी में इस सीट पर इतनी चर्चा हुए। क्योंकि सूतरों ने बताया कि कॉंग्रेस को इस बार भरोसा है कि वो सांगली में जीत हासल कर लेगी। पंदरा से हरा कर कौर्टर फाइनल में जगा बना ली। इसकी वज़े से बंबे सॉक एक्सचेंज का सेंसिक्स 190 अंक चड़कर 72,831 पर बंद हुआ तो निफ्ती 84 अंकों की तेजी के साथ 22,096 के स्तर पर पहुंच गया। उदर रूस की फाज ने यूकरेन में नीपरो नदी पर बने उसके सबसे बड़े बांध पर जोरतार हमला कर दिया। पश्चिमी मीडिया के मताबिक महां मिसाइल और ड्रोन हमले किये गए। दावा किया गया कि रूस के इस भीशन हमले ने यूकरेन में हजारों लोगों की जिन्दगी मुश्किल में डाल दी। क्योंकि पुतिन के फौज ने यूकरेन में नदी पर बने उसके सबसे बड़े बांध पर कहर बरपा दिया। ये बड़े पैमाने पर बिजली का उत्पादन किया जाता है। लेकिन पश्चिमी मीडिया के मताबिक रूस के हमले में उस बांध के साथ-साथ पावर प्लांट को भी भारी नुकसान पहुंचा। जिसकी वजह से आसपास के कई इलाके अंधेरे में डूप गए। हालनकि रूस ने सिर्फ जापुरिजिया ही नहीं बलकि युकरेन के कई शहरों में एक साथ तबाही मचा दी। पश्चिमी मीडिया के मताबिक वहां 24 घंटों में करीब 90 मिसाइले और 60 से ज्यादा ड्रोन हमले किये गए जिन में तीन लोगों की मौत हो गई और कई लोग खायल हो गए। पानी की बोचार कर दी। पानी की तेज बोचार होते ही वहां अफरात अफरी मच गई। प्रदर्शनकारी थोड़ी देर के लिए सड़क पर पीछे की तरफ भागे लेकिन वाटर कैनन बंध होते ही वो फिर से पुलिस की बैरिकेडिंग के पास जमा होकर हंगामा और नार करते दिखाई दिये। कारे करताओं ने पुलिस की बैरिकेडिंग को तोड़ने की कोशिश की। काले रंग की टी-शेट पैना हुआ एक कारे करता तो बैरिकेड के उपर चड़ गया और नारे लगाने शुरू कर दिये। उसके साथ कुछ महिला कारे करता भी बैरिकेड पर चड़ने की कोशिश करती दिखाई दिये। पीले रंग की पकड़ी पैना हुआ आम आदमी पार्टी का एक कारे करता वहां खड़े पुलिस वालों को हटाते हुए बैरिकेड पार करता दिखाई दिया। मोहाली से चंड़ीगड में गवरनर हाउस का घहराव करने निकले आम आदमी पार्टी के कारे करताओं के हाथों में केजरिवाल के समर्थन वाले पोस्टर दिखाई दिये। पोस्टरों पर मैं भी केजरिवाल लिखा नजर आया हाला कि पुलिस ने सभी प्रदर्शन कारियों को हाईवे पर ही रोक दिया। दखाई दिये तो दूसरी तरफ सेकरों की संख्या में आम आदमी पार्टी के कारे करता इखथा हुए नजर आई आहे। आदमी पार्टी के कारेकर्टा काफी देर तक बैरिकेडिंग तोड़ कर बीजेपी दफ्तर की तरफ जाने की कोशिश करते दिखे हलनके पुलिस ने हंगामा करने वाले कई प्रदर्शन कारियों को हिरासत में ले लिया सरकारी एजंसियों के दुरुप्योग की मिसाल करार दिया कोट में हुई इस बहस से पहले दोपहर करीब साड़े बारा बजे एडी एफसरों का काफिला अर्विन केजरिवाल को लेकर एडी दफ्तर से राउज इविन्यों कोट के लिए निकला एडी की गाडियां दंदनाते हुए अदालत की तरफ दोड़ती दिखाई थी आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं के प्रतरशन को देखते हुए एडी दफ्तर और कोट के बाहर बाहरी संख्या में पुलिस और आरेफ के जवान तैनात कर दिये गए कोट पहुँचने के बाद एडी के अफसर अर्विन केजरिवाल को लेकर सीधे जज के सामने पहुँच गए इस दोरान कोट के गलियारे से गुजरते हुए केजरिवाल का एक वीडियो सामने आया जिसमें 10 से 12 एडी अधिकारी उन्हें कोट रूम की तरफ ले जाते नजर आए आम आदमी पार्टी ने भी सोशल मीडिया पर एक वीडियो जारी किया जिसमें कोट में दाखिल होते हुए अर्विन केजरिवाल ये कहते सुनाए दिये और एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाने शुरू कर दिये कोट में केजरिवाल के वकीलों ने एडी की रिमांड की मांग को खारिच करने के अपील की जबकि E.D. के वकीलों ने शराब घुटाले की जांच के लिए अर्विन केजरिवाल की रिमान को बेहत जरूरी बताया मतलब ये कि E.D. के वकीलों ने अर्विन केजरिवाल की रिमान के लिए पूरी ताकत लगा दी E.D. ने दिल्ली के शराव गोटाला मामले में मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल को मस्टमाइंड बताया E.D. के वकील ने इसके लिए अंग्रेजी के किंग पिन शब्द का इस्तमाल किया इसके साथ ही E.D. ने दावा किया कि इस केस से जुड़े कई इलेक्ट्रोनिक सबूत पहले ही मिटा दिये गए थे गोटाले से जुड़े तथ्य चिपाने के लिए कई सारे मुबाइल फोन तोड़े गए थे E.D. ने कोट को बताया कि दो बार कैश ट्रांसफर भी किया गया जबकि कोट में अरविन केजरिवाल की तरफ से का गया कि इस पूरे मामले से अरविन केजरिवाल का कोई लेना देना ही नहीं है इसी वज़े से E.D. ने केजरिवाल को इस शराब गोटाले का किंग पिन माना किंग पिन यानि सबसे एहम आद्वी मतलब E.D. ने ये दावा किया कि ये पूरी साजिश अरविन केजरिवाल के इशारे पर ही रची रही और इसके जरीए करोणों की रखम का गबन हुआ E.D. ने दावा किया कि इस पूरे खेल में मनीश शिसोदिया और संजे सिंग भी बराबरी के हिस्सेदार थे आलनकि E.D. के मताबिक इस गोटाले में अरविन केजरिवाल ने सीधे-सीधे हिस्सा नहीं लिया बलकि इसके लिए उनके राइट हैंड माने जाने वाले विजे नायर को काम पर लगाया गया था E.D. के मताबिक विजे नायर ने अरविन केजरिवाल के कहने पर नसिध नीतियों में तोड मरोड का खाका तयार किया बलकि लोगों को डरा धमका कर उनसे उगाही का सारा काम भी वही देखता था और E.D. के मताबिक इसी विजे नायर के जरिए दिल्ली के सीएम अरविन केजरिवाल और उनके सहीयोगियों तक 330 करोड से ज़्यादा की रखम पहुंची दावे के मताबिक इसके लिए बाकाइदा पूरी प्लानिंग की गई थी और E.D. की जांच में ये आरोफ लगाय गया कि दिल्ली की नई शराब नीती के जरिए करोडों के घोडाले की पटकता अरविन केजरिवाल के घर पर ही लिखी गई थी E.D. के मताबिक दिल्ली के सीम हाउस में हुई उस बैठक में अरविन केजरिवाल के अलावा मनीश शिसोदिया भी मौजूद थे और इसी बैठक में ये तैह हुआ था कि शराब नीती में प्रॉफिट का जो मार्जिन 6 प्रतिशत है उसे बढ़ा कर 12 प्रतिशत मतलब दुगना कर दिया जाए और इडी के मताबिक खुद ये बात मनीश शिसोदिया के सचिप सी अरविन ने फूस्ताज के दोरान बताई थी और ये दावा क्या गया था कि ये काला खेल अरविन केजरिवाल की आँखों के सामने ही रचा गया और उन्हें इस बात की पूरी जानकारी थी कि इस नई शराब नीथी के जरीए उन्हें करोड़ों का फायदा हो सकता है और इडी का दावा है कि अरविन केजरिवाल अपने प्लैन में काम्याब भी हो गए थे सुत्रों के मताबिक जांच में ये बात सामने आई कि अरविन केजरिवाल ने शराब नीथी की आड़ में शराब माफिया से करीब सौ करोड़ की रिश्वत ली थी और बदले में नई शराब नीथी के जरीए उन्हें फायदा पहुँचाने का बादा किया था मतलब केजरिवाल और शराब माफिया ने एक हाथ दे दूसरे हाथ ले का फर्मूला अपनाया ताकि दोनों ही पक्षों को फायदा हो सके और इसमें एक एहम किरदार ने भाया शराब कंपनी इंडो स्पिरिट के डिरेक्टर समीर महिंद्रू ने सुत्रों के मताबिक समीर महिंद्रू ने पूश्टाच में बताया कि अर्विन केजरिवाल से उन्हें उनके राइट हैंड माने जाने वाले विजय नायर ने आइपोन के एप पेस टाइम के जरिए मिल वाया था उनके मुताबिक इस बादचीत के दोरान केजरिवाल ने ये भी कहा था कि विजय नायर उनका भरोसेमंद है और वही उनसे आगे की डील करेगा मतलब अर्विन केजरिवाल एक खुद ही विजय नायर को शराब गोटाले से जुड़ी डील करने की आज़ादी दी थी और एडी के मुताबिक उसी के जरिए सौ करोड की रिशवत के रास्ते खुले एडी के सूतरों का दावा है कि केजरिवाल ने नई शराब दीथी में बदलाव करने के बदले में सौ करोड रुपए की रिशवत मांगी थी और जांच में ये बात सामनी आएगी इस रकम का इस्तेमाल 2022 में गोवा में हुए चुनाव में आम आदमी पार्टी ने किया था एडी ने कुछ दस्तावेजों के जरीए ये आरोप भी लगाया कि इस रकम के बड़े हिस्से की हेरा फेरी कैश में की गई ताकि किसी को आम आदमी पार्टी या फिर अर्विन केजरिवाल पर शक न हो इडी ने ये दावा किया कि आम आदमी पार्टी ने रिश्वत के तौर पर मिली रकम से 45 करोड रुपे का इस्तमाल गोवा के चुनाव में किया इसके लिए तिलंगाना के मुख्यमंत्री के चंदरशेकर राव की बेटी के कविता के अकाउंटेंट बुच्ची बाबु ने दो बार पैसे ट्रांसवर किये सूत्रों के मताबिक बुच्ची बाबु के अकाउंट से ही आम आदमी पार्टी के पास पहले 10 करोड और फिर 15 करोड रुपे ट्रांसवर किये गए और दावा है कि गोवा में आम आदमी पार्टी के लिए चुनाओं में काम करने वाले लोगों को इसी रकम से भुक्तान किया गया है और दावा है कि गोवा चुनाव में करीब 70 लाक रुपे नकद में दिये गए ये पैसे जिनें दिये गए उनमें आम आदमी पार्टी के कुछ उमिदवार भी शामिल थे इसके लावा कुछ ऐसे लोग भी थे जिन्होंने गोवा चुनाव में रिसर्चर के तौर पर अर्विन केजरिवाल की पार्टी के लिए काम किया था और माना जा रहा है कि उन्हीं की गिरफ्तारी के बाद दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल का नमबर लगा इतावा किया कि खरीब 600 करोड से जादा के इस घोटाले को बियारेस निता के कविता और दिल्ली के सीम अर्विन केजरिवाल ने मिलकर अंजाम दिया इडी के मताबिक इस समझोते के लिए के कविता का ओफर लेकर वायसार कॉंग्रेस के सांसद मंगुटा श्रीनवासलू रेटी दिल्ली पहुंचे थे उन्होंने ही 100 करोड की रिश्वत के बदले के कविता को भी इस शराब भोटाले में भागिदार बनाने की मांग सीम केजरिवाल से की थी और एडी के सुत्रों के मुताविक इसके बाद इस नई सराबनीती के जर्ये जादा से जादा धन उगाई का फूल प्रूफ प्रेंट टेयार कर लिया गया और इसे मंगुटा श्रीनवासलू रेटी के बेटे रागव मंगुटा के जरीय अन्जाम दिया गया ये वही सौ करोड की रकम थी जिसे आम आदमी पार्टी तक पहुँझाने की जिम्मेदारी बुच्ची बाबू को सौंपी गई थी और एडी के मुताबिक इसी सौ करोड में 45 करोड रुपए आम आदमी पार्टी ने 2022 में हुए गोआ के चुनाव में खपा दिये थी और इसी मामले में जेल में बन के कविता को सुनवाई करने से इंकार कर दिया इतना है नहीं सुप्रीम कोट ने के कविता के वकील को निचली अदालत जाने का सुझाव भी दिया पिछले हफते ED की टीम ने उन्हें गिरफ़तार कर लियाlessness बीजेपी की केंदरीय चुनाव समिती की शाम में एहम बैठक होगी सुत्रों के मुताबिक इस बैठक में उत्तरपदेश, ओडिशा, महराष्ट, तिलंगाना और राजिस्थान समेथ कई राज्यों के लिए उम्मीद्वारों के नाम पर महर लग सकती है इस बैठक में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी भी मौजूद रहेंगे बिहार में महागडबंधन में शामिल CPI ने तीन बार विधायक रह चुके अवधेश कुमार को बेगुसराय लोगसबा सीट से अपना उम्मीद्वार बना दिया इससे पहले अटकलें थी कि कॉंग्रेस नेता कनिया कुमार को ये सीट मिल सकती है कनिया कुमार ने 2019 में इसी सीट से CPI के टिकट पर चुनाव लड़ा था तब वो बीजेपी नेता गिरीराज सिंग से चुनाव हार गय थे इस बीज दिल्ली में आम आदमी पार्टी के प्रदर्शन के दौरान दिल्ली सरकार के कई मंत्री भी रासत में ले लिये गए प्रदर्शन कर रही दिल्ली की मंत्री आतिशी को पुलिस बस में भर कर ले गई और इस दोनान आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं ने उन्हें घेर लिया जैसे ही महिला पुलिस कर्वी आतिशी को हिरासत में लेने आई वहां मौझूद तमाम कारेकर्टाओं ने उनके चारों तरफ घेरा बना लिया उसके बाद तो आतिशी को वहां से ले जाने में पुलिस कर्वियों के पसीने चूट गए सैकणों कारेकरताओं के साथ प्रदशन कर रही आतिशी को पुलिस ने जैसे तैसे बस में बठा दिया लेकिन इसके बाद भी उनकी नारे बाजी बंद नहीं हुई वो उस बस की खिड़की से बाहर निकल कर नारे लगाती रही और आतिशी की ही तरह पुलिस ने दिल्ली सरकार में मंत्री सौरब भारदवाज को भी राजत में ले लिया इस दोरान उन्होंने पुलिस टेशन के अंदर बैठ कर ही गाने गाना शुरू कर दिया उनके साथ कई कारेकरता भी मौजूद रहे दिल्ली के मुक्यमंत्री अर्विन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद से ही आम आदमी पार्टी कारेकरता धरने पर बैठ गये और पुलिस के लिए उन कारेकरताओं पर काबू पाना मुश्किल हो गया दिल्ली के आईटियो इलाके में तो आम आदमी पार्टी के कारेकरता बीच सड़क पर ही बैठ गये एक लाइन में बैठे कारेकरताओं ने वहां बैठ कर नारेबाजी करना शुरू कर दिया जिसकी वज़े से सड़क पर लंबा जैम लग गया इस दोरान जब पुलिस उन्हें अठाने पहुंची तो वो वहां से हिलने को भी राजी नहीं हुए इसके बाद पुलिस को जबरदस्ती उन्हें खीच कर वहां से हटाना पड़ा ऐसा ही प्रदरशन वहां राउज एमिन्यो कोट के बाहर भी दिखाई दिया कारेकरताओं ने वहां लगी बैरिकेडिंग के सामने ही नारेबाजी शुरू कर दी इसके बाद वहां पहुंची पुलिस ने कई कारेकरताओं को हिरासत में ले लिया कई जगहों पर कारेकरता हाथों में मैं भी केजरिवाल के पोस्टर लेकर प्रदरशन करते नजर आए और इस दोरान आमान्वी पार्टी की महिला कारेकरता भी सडकों पर उतर आई एडी की कारवाई के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे सेकड़ों कारेकरताओं को संभालने के लिए भारी पुलिस पोर्स तैनात कर दी गई और इस दोरान जब पुलिस कुछ महिला कारेकरताओं को वहां से अठाने पहुंची तो वो सडक परी लेट गई इसके बाद पुलिस उने उठा कर वहां से ले गई दिल्ली के आईटियो इलाके में प्रदर्शन कर रहे कारेकरता पुलिस से भिड़ने तक को तैयार हो गए ऐसे में पुलिस और कारेकरता आमने सामने आ गए वहां से आई एक तस्वीर में पुलिस दो कारेकरताओं को गसीट कर वहां से ले जाती नजर आई इस दोरान वहां मौझूद एक महिला कारेकरता उनके पास बैट कर ही नारे लगाती रही इसके बाद पुलिस ने उस महिला कारेकरता को भी हिरासत में ले लिया आईटियो इलाके में इतनी बड़ी संख्या में कारेकर्टा पहुँच गए कि वहां ट्राफिक की दिफ्कत खड़ी हो गई ऐसे में पुलिस ने सक्ती दिखाते हुए सड़क पर बैठे एक एक कारेकर्टा को वहां से अटा दिया इतर खानून के जानकारों के मताबिक एडी के समंस पर पूश्टाज के लिए नहीं पहुँचना ही केजरिवाल की सबसे बड़ी मुसीबत बना क्योंकि दिल्ली शराब गोटाला मामले में एडी ने उन्हें नौ समंस भेजे थे लेकिन वो एक भी समंस पर पूश्टाज के लिए नहीं पहुँचे थे इसी वज़े से एक रोज पहले एडी के एक टीम उनके घर पहुँच गई थी क्योंकि नौ में समंस के तहट केजरिवाल को 21 मार्च को सुबह 11 बजे पेश होना था लेकिन वो हर बार की तरह इस बार भी पूश्टाज के लिए एडी आफिस नहीं पहुँचे थे यही नहीं वो एडी के समंस को लेकर दिल्ली हाई कोट पहुँच गए थे जानकारी के मताबिक कोट को एडी ने वो सबूत भी दिखाये थे जिनके आधार पर पूश्टाज के लिए केजरिवाल को समंस जारी किये गए थे माना जा रहा है कि दिल्ली हाई कोट से उनको जटका लगने के बाद एडी ने उन्हें गिरफतार करने की तयारी शुरू कर दी थी कारून के जानकारों का मानना है कि एडी के नौ समंस पर पूश्टाज के लिए न पहुंच कर केजरिवाल ने अपने पैरों पर कुलाडी मार ली थी और सुत्रों के मताबिक दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल को गिरफतार करने से पहले एडी के बड़े अधिकारियों ने एक बैठक की थी दावा किया गया कि दिल्ली हाई कोट से केजरिवाल को राहत नहीं मिलने के बाद जांच एजिंसी के अधिकारियों ने ये बैठक की थी। सूत्रों से मिले जानकारी के मताबिक शुराब घुटाले के जाच के दौरान E.D. को कई एहम सबूत मिले हैं। तक केजरिवाल को पूश्टाज के लिए 9 समंज भेजे थे लेकिन इन 6 महीनों में केजरिवाल एक बार भी पूश्टाज के लिए E.D. के आफिस नहीं पहुचे थे। तक के वो किसी भी तौरा पूश्टाज के लिए E.D. के सामने पेश ना हो सकें। केजरिवाल ने 12 जनवरी को जारी किये गए 4 समंज के लिए विधान सबाद चलने की दलीद ली थी। इसी तरह केजरिवाल ने E.D. के तरफ से जारी किये गए 6, 7, 8 और 9 समंज से बचने के लिए अलग-अलग वज़े बताई। लेकिन इसके बाद भी दिल्ली शराब गोटाला मामले में वो अपनी गिरफतारी नहीं टाल सके। और इन सब के बीच दिल्ली के मुक्यमंत्री अर्विन केजरिवाल ने अपनी गिरफतारी के खिलाफ सुप्रीम कोट में दायर याचिका वापस ले ली। आम आदमी पार्टी के तरफ से ये बताया गया कि वो अपनी बाद सबसे पहले निचली अदालत में रखेंगे। इस पर सुप्रीम कोट ने भी आम आदमी पार्टी को याचिका वापस लेने की इजाज़त दे दी। जबकि केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ दायर याचिका के बाद E.D. ने भी सुप्रीम कोट में कैवेट दाखिल कर दिया था। यानि E.D. ने ये अपील की थी कि केजरिवाल की याचिका पर कोई भी फैसला लेने से पहले उसका बक्ष भी सुना जाए। लेकिन एन वक्त पर आमादमी पार्टी ने अपनी रणनीत बदल दी। केजरिवाल की लीगल टीम की तरफ से आमादमी पार्टी को निचली अदालत जाने की सला दी गई। और वहाँ राहत ना मिलने पर आमादमी पार्टी हाई कोट जाएगी इसको लीगल टीम की तरफ से डिसाइड किया है हम लोवर कोट के थ्रू आगे प्रोसीड किया जाएगा उदर बिहार के सुपाल में एक पूल का हिस्सा आचानक गिर पड़ा इस घटना में एक मजदूर की मौत हो गई जोकि कई लोग घायल हो गई इस फूल का निर्मान भारत माला प्रोजेक्ट के थाइत किया जा रहा है इलाबाद आई कोट की लगनव बेंच ने यूपी बोर्ड आफ मंदरसा एजुकेशन एक्ट को असम्मेधानिक तरार दिया कोट ने इस एक्ट को धर्म निर्पेक्ष्टा के सिधान्द के खिलाफ बताया इसके साथ ही कोट ने यूपी सरकार को निर्देश दिया कि मदरसों में पढ़ने वाले चात्रों को बुनियादी शिक्षा विवस्था में समयोजित किया जाए कॉंग्रेस को दिल्ली हाई कोट से बड़ा जटका लगा हाई कोट ने आएकर विभाग की कारवाई के खिलाफ कॉंग्रेस की याचिका खारिच कर दी कॉंग्रेस ने लगातार तीन वर्षों के लिए आएकर विभाग की टैक्स री एसेस्मेंट प्रोसीदिंग्स के खिलाफ याचिका दायर की दी इस बीच दिल्ली शराब घुटाला मामले में केजरिवाल की गिरफतारी के बाद विपक्षी गटबंधन एक साथ आ गया इस मामले में आम आदमी पार्टी के नेताओं के साथ कॉंग्रेस, टीमसी और शरत पवार गुटवाली एंसिपी के नेता चुनावायोग भी पहुँच गए और दूसरी ओर दिल्ली में यूथ कॉंग्रेस ने प्रदर्शन किया यूद कॉंग्रेस के कारे करता सडकों पर उतराए उनके हाथों में पोस्टर और जंडे नजराए इन लोगों ने केजरीवाल की गिरफतारी के विरोध में नारे लगाए और एक पिंजरा लाए इस पिंजरे पर ED और CBI लिखा दिखा इसके जरीए इन लोगों ने अपना गुस्सा दिखाया प्रदर्शन के दौरान कई प्रदर्शनकारी बैरिकेट पर चड़ गए बहुत देर तक हंगामा चलता रहा इसके बाद पुलिस ने प्रदर्शनकारीयों को हिरासत में लेना शुरू किया और बसों में भर कर इन लोगों को वहां से अटाया गया इससे पहले केजरीवाल की गिरफतारी के विरोध में आम आदमी पार्टी के नेताओं के साथ कॉंग्रेस, टी-े-म-सी और पवार गुट वाली एन-सी-पी के नेता चुनाव आयोग भी गए अगर कुछ कल्ती भी हुई है तो आपने कहीं ये नहीं दिखाया के अभी इसी वक्त एजन्सी की रेड आवश्यक है यानि इस मामले में विपक्षी कटबंधन केजरीवाल के साथ दिखा चुनाव आयोग कौंचने वाले नेताओं में तो कॉंग्रेस के नेता भी शामिल थे जबकि इससे पहले कॉंग्रेस ही वो पार्टी थी जिसने दिल्ली के शराब घोटाले की शिकायत पुलिस से की थी 2022 में दिल्ली कॉंग्रेस के अध्यक शनिल चौधरी ने पुलिस कमिश्णर को इससे जुड़ी एक चिठी लिकी थी उन्होंने चिठी में दिल्ली की शराब नीती पर सवाल उठाये थे और कॉंग्रेस की ओर से लिखी गई ये वही चिठी दिल्ली सरकार पर कॉंग्रेस के हमले यही नहीं रुके थे बल्कि उसने तबके दिल्ली के डिप्टी सीम मनीश सुद्या का इस्तीफा भी मांगा था और आरोब लगाया था कि उस घोटाले का सीधा कनेक्शन अर्विंद केजरिवाल से है कॉंग्रेस ने दावा किया था कि एक ही कंपणी को अलग-अलग नाम से ठेके दिये गए थे और आरोब लगाया था कि केजरिवाल भी इस घोटाले के इस्तेदार थे कि कम से कम सौ करोड की रिश्वत ली गई यहनी जिस कॉंग्रेस ने केजरिवाल की गिरफतारी पर इतना हल्ला मचाया प्रतर्शन किया पिछले साल वही कॉंग्रेस केजरिवाल पर निशाना साध रही थी सौ करोड के गोटाले से केजरिवाल का सीधा कनेक्शन जोड रही थी कॉंग्रेस नेता अलका लांबा ने तो सिसोधिया और केजरिवाल दोनों को घेरा था कॉंग्रेस के ये सुर पहले थे क्योंकि अब वो केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ है और इसलिए उसने सडकों पर प्रदर्शन किया लेकिन विपक्षी कटबंधन मनने से पहले आम आदमी पार्टी के नेताओं के तेवर अलग थे उन्होंने परिवारवाद के मुद्दे पर कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी समेच कई विपक्षी पार्टीओं को घेरा था आम आदमी पार्टी के नेता संजे सिंग ने तो एक रैली में विखशी पार्टियों के एक एक नेता का नाम लेकर उन पर निशाना साथा था लेकिन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद विपक्षी गटबंधन जिस तरह से एकजूट हुआ उसके बाद संजे सिंग का वो बयान चर्चा में आ गया क्योंकि आज पूरा हिंदुस्तान चंद परिवारों के कबजे में है चंद परिवारों ने देश की राजनीती पर कबजा कर लिया है पूरफ से लेके पस्चिम तक उत्तर से लेके डक्षिन तक चंद परिवारों का देश की राजनीती पर कबजा है चले जाएए काश्मीर, सेख अब्दुल्ला, फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला, एक ही परिवार की पार्टी, चले जाएए महारास्त्रा, बाल ठाकरे, उधाउट ठाकरे, आदित ठाकरे, एक ही परिवार की पार्टी, सरत पवार, सुप्रिया सूले, अजीत पाटी, चले जाए़ जाएँ जाहिए ज्हारखंद, तुर्गा सुरेण, सेमन सुरेण, सीबू सुरेण, एक ही परिवार की पाटी, चले जाएए उडिसा, बीजू पतनाएक, नवीन पतनाएक, एक ही परिवार की पार्टी, चले जाएए तमिलाडू, इस्टालिन, एक ही परिवार की पार्टी, और देश की सबसबड़ी पार्टी, कांग्रेस पार्टी, चाचा नहरू, बिटिया इंद्रा, बिटवा राजि सुप्रीम कोट ने मर्दिप्रुदेश के धार जिले में मौझूद भोच्छाला के एसाई सर्वे पर रोक लगाने से इंकार कर दिया। पर ये प्रतिश्टित पुरसकार दिया गया। इससे पहले बुटान का सर्वच नागरिक सम्मान भुटानी नागरिकों को ही दिया जाता था। के लिए उत्रे कारकरताओं को जब पुलिस वालों ने रोका तो वो उनसे उलच पड़े। और सड़क पर लगे बैरिकेड को तोड़ने की कोशिश करते दिखे। पुलिस के बैरिकेड पर चड़ा एक कारकरता वहां मौझूद पेड की टहनी से लटक गया और अपने पैरों से बैरिकेडिंग पर धक्के मारने शुरू कर दिये। उस प्रदर्शन कारी ने पुलिस के बैरिकेड पर दस से ज्यादा बार धक्के मारे। आनके इस दोरान बैरिकेड के दूसरी तरफ मौझूद पुलिस वालों ने बैरिकेड को गिरने से रोके रख था। काफी देर तक रुक्षेतर में उस सड़क पर हंगामा होता रहा। लेकिन दूसरी तरफ मुख्यमंत्री के जेल जाने के बाद आम आदमी पार्टी ने जेल से ही दिल्ली की सरकार चलाने की तयारी कर ली। कि अर्विन केजरीवाल के जेल जाने के बाद हर किसी के मन में ये सवाल उठने लगा कि दिल्ली में केजरीवाल की गहर मौजूदगी में सरकार कौन चलाएगा। लेकिन आम आदमी पार्टी के सुत्रों के मताबिक अर्विन केजरीवाल को इस बात का ऐसास था कि EDU कभी भी गिरफतार कर सकती है। इसलिए उन्हें पहले से प्लैन B तयार कर लिया था। सूत्रों ने बताया कि आम आदमी पार्टी ने पहले ये तैय किया था कि अगर इस्तीफा देनी की नौबत आई तो दिल्ली की शिक्षा मंत्री आतिशी दिल्ली की सरकार चलाएंगी। हाला कि एक रोज पहले गिरफ्तारी के बाद अर्विन केजरिवाल ने मुख्यमंत्री पत से इस्तीफा नहीं दिया था। आम आदमी पार्टी नेता आतिशी ने दो टूक कह दिया कि आम आदमी पार्टी जेल से ही दिल्ली की सरकार चलाएंगी। कोई प्रावधान नहीं है जिसमें किसी भी मामली में गिरफ्तारी के बाद आरोपी मुख्यमंत्री को इस्तीफा देना ही होगा। और सूत्रों के मताबिक इसी वज़े से आम आदमी पार्टी और अर्विन केजरिवाल ने जेल से सरकार चलाने का प्लैन तयार किया था। क्योंकि सूत्रों के मताबिक तिहार जेल के मैनुवल यानि नियम काईदों में जेल से सरकार चलाने का कोई प्रावधान ही नहीं है। क्योंकि नियमों के मताबिक जेल से सरकारी फाइले साइन नहीं कराई जा सकती है। कई तरह की जिम्मेदारिया होती है। कैबिनेट की बैठक के अलावा मुख्यमंत्री को दिन भर अफसरों के साथ बैठकें करनी पड़ती हैं। और जेल में रहते हुए ये सारी चीजें संभव नहीं हैं। यानि ठीक तीन साल पहले दिल्ली के डिप्टी सीम रहे मनीश सिसोधिया ने नई शराब नीती लाने का एलान किया था। सिसोधिया से जब इसे लाने की वज़ए पूछी गई थी तो उन्होंने दो तर्क दिये थी। पहला ये कि इससे माफिया राज खत्म होगा और दूसरा ये कि इससे सरकारी खजाना बढ़ेगा। 17 नमंबर 2021 को नई शराब नीती 2021-22 लागू कर दी गई थी। इसके लागू होते ही शराब कारोबार से सरकार बाहर हो गई और पूरा कारोबार नीजी हाथों में चला गया था। और इससे दिल्ली सरकार का खजाना तो बढ़ा लेकिन इस नई नीती का जमकर विरोध भी होने लगा था। जुलाई 2022 को दिल्ली के मुख्य सचिव नरेश कुमार ने नई शराब नीती में घोटाला होने का आरोप लगा था। दिल्ली सरकार ने 28 जुलाई 2022 को नई शराब नीतीर रद्द कर दी थी। इसके बीचे दलील ये दी गई थी कि खुदरा और थोक कारोबारियों के शराब के धंदे से हटने की वज़े से ऐसा किया गया। बाद में 17 अगस 2022 को CBI ने मनीश शिसोदिया, तीन रिटायर सरकारी अफसर, नौ शराब करोबारी और दो कमपनियों के खिलाब केस दर्च कर लिया था। इन पर भष्टाचार से जुड़ी धाराओं के तहट केस दर्च किये गए थी। सिसोदिया पर आरोब लगा गया था कि उन्होंने मनमाने और एकतरफा फैसले लिये थी। उनके फैसलों की वज़े से सरकारी खजाने को भारी नुकसान पहुंचा और शराब कारोबारियों को फायदा हुआ। इस भी जोडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पतनाय की पार्टी बीजेडी और बीजेपी में गडबंधन पर बात नहीं बन सकी। दोनों पार्टियों ने राज्य की 21 लोकसवा सीटों और 147 विधानसवा सीटों पर अलग-अलग चुनाव लड़ने का पैसला लिया। उटिशा में लोकसवा के साथ ही विधानसवा के भी चुनाव होने हैं। बीजेपी ने लोकसवा उम्मीद्वारों की चौति लिस्ट जारी कर दी। इस लिस्ट में तमिलनाड के लिए 14 प्त्याशियों के नाम और पुदुच्चरी सीट के उम्मीद्वार का नाम शामिल है। एक रोज पहले बीजेपी ने तमिलनाट के नौ उम्मीद्वारों के नामों का ऐलान किया था। टीमसी ने चुनाव आयोग से पश्चे मंगाल के राज़पाल सीवी आनन बोस के खिलाफ शिकायत की। टीमसी ने राज़पाल पर चुनावी प्रक्रिया में दखल देने का आरोप लगाया। कुछ दिन पहले वहाँ के राज़पाल ने लोगसभा चुनाव से जुड़े किसी भी मुद्धे पर लोगों से जुड़ने के लिए पोर्टल लोग सभा लॉंच किया था। इस पर टीमसी ने आपत्ती जताई। रोज पहले शाम करीब साथ बजे एडी की एक टीम मुख्य मंत्री अर्विंद केजरिवाल के घर पहुंची थी। उनके बाद हैदराबाद के शराब कारोबारी अभिशेक, बोहिन पल्ली और समीर महिंद्रू की गरफतारी हुई थी। लेकिन गरफतारी का ये सिलसिला यही नहीं खमा। इस घोटाले में हमें तरोडा नाम के शराब कारोबारी को भी गरफतार किया गया था। इने इस घोटाले का मिडल में यानी पिचोलिया बताया गया, हमें तरोडा की गरफतारी 2022 में हुई थी। इसको आम आदमी पार्टी के वरिष्ट नेता और राजेसबा सांसत संजे सिंग को भी गरफतार कर लिया गया था। इसी वज़े से आम आदमी पार्टी को बड़ा जटका लगा था। सुत्रों ने दावा किया कि शराब कारोबारी दिनेश रोडा, संजे सिंग, मनीश सोदिया और विज़े नायर के बहत करीबी हैं। जानकारी के मताबिक बाद में दिनेश रोडा, सरकारी, कवाह बन गए और पूश्टाच में उन्होंने आम आदमी पार्टी के नेताओं के नाम उगल दिये थे। इस बीच हिमाचर प्रदेश के तीन विधायकों ने स्तीफा दे दिया। इमाचर प्रदेश में पिछले महीने हुए राजेसवा चुनाम में बीजेपी के प्रत्याशी को वोट देने वाले तीन निर्दलिये विधायकों ने स्तीफा दे दिया। खबरे की ये तीनों बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। जम्मु कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री गुलाम नभी आजाद की पार्टी डीपी एपी को चुनाव आयोग ने बाल्टी चिन आवंटित किया। गुलाम नभी आजाद ने कॉंग्रेस छोड़ने के बाद पिछले साल ये पार्टी बनाई थी। उनकी पार्टी डीपी एपी ने जम्मु कश्मीर की सभी पांच लोगसबा सीटों पर चुनाव लड़ने का अलान किया है। उत्रप्रदेश के बताईएं हत्या कांड में शामिल जावेद नाम के दूसरे आरोपी को 14 दिन की नियाएक हिरासत में जेल भेज दिया गया। जावेद पर आरोप है कि उसने हत्या में शामिल साजित की मदद की थी। आरोप है कि मंगलबार को साजित ने दो बच्चों की धारदार हत्यार से गला रेत कर हत्या कर दी थी। इसके एक दिन बाद पुलिस ने आरोपी साजित को मुटभेड में मार गिराने का दावा किया था। इदर आजेसार की राजधानी जैपूर में भी आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं का घुस्सा फूट पड़ा उन्होंने अर्विन केजरिवाल के खलाफ हुई कारवाई का जम कर विरोथ किया और जबरन जैपूर के बीजेपी दफ्तर में घुसने की कोशिश की। लेकिन वहाँ पुलिस कर्वी उनके सामने किसी चट्टान की तरह खड़े हो गए और आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं को बीजेपी दफ्तर में गुसने से रोक दिया। तभी वहाँ बैरिकेड के पास ही उन्होंने नारे बाजी शुरू कर दिया। इस दोरान प्रदर्शन कर रहे कारेकरता अपने हाथों में पोस्टर लेकर लेकर लहराते नजर आए और कुछ कारेकरता तो बैरिकेड हटा कर सड़क के दूसरी तरफ आ गए लेकिन पुलिस के जवानोंने सक्ती दिखाई और उन्हें खदेड दिया। इस बीच कुछ कारेकरता उनसे भिड़ गए तभी पुलिस के जवानोंने डंडे बरसाने शुरू कर दिया। इसके बाद तो सड़क पर एके कारेकरता को पुलिस कर्मी दोड़ा दोड़ा का डंडे मारते दिखाई दिये। और उन्हें एक कारेकरता तो सड़क पर ही लेड गया। केजरिवाल देश के पहले ऐसे मुख्यमंतरी बन गए जिने मुख्यमंतरी पद पर रहते हुए गिरफतार किया गया। हाना कि इससे पहले भी किसी मामले में आरोप लगने या दोशी पाय जाने पर कई मुख्यमंतरी को जेल की हवा खानी पड़िये। लेकिन उन लोगों ने जेल जाने से पहले अपनी कुरसी छोड़ दी थी। जबकि दिल्ली के मुख्यमंतरी आरविन केजरिवाल ने इस्तीफा देने से इंकार कर दिया। पिचित्तर वर्ष में पहली बार एक पदासीन मुख्यमंतरी को कल रात को गिरफ्तार किया गया। कुछ दिन पहले ही जारखंड के पूर्व मुख्यमंतरी हिमन सुरेन ने भी ऐसा ही किया था। 31 जनवरी को गिरफ्तार किये जाने से ठीक पहले उन्होंने राजजपाल को इस्तीफा सौंफ दिया था। एमन सुरेन को जमीन गोटाले के एक मामले में एडी ने गिरफ्तार किया था। साल 1997 में लालू प्रशाद यादव ने भी खुद पर गिरफ्तारी की तलवार लटकने के बाद बिहार के मुख्यमंतरी का पद छोड़ दिया था। क्योंकि सीबी आई ने चारा गोटाले के एक मामले में उनके खलाफ वरंट जारी कर दिया था। यही वज़ड़ ही कि तब लालू प्रशाद यादव ने चौकाने वाला फैसला लेते हुए मुख्यमंतरी की कुर्सी पर अपनी पत्मी रावडी देवी को बैठा दिया था। इमन सुरेन और लालू प्रशाद यादव के अलावा तमिलनाड में जे जैलालिता, करनाटक में बीए सेडियो रप्पा और मध्य प्रदेश में उमा भारती को भी गिरफ्तारी से पहले मुख्यमंतरी का पद छोड़ना पड़ा था। बताया गया कि मंतरी के आवास के अलावा भी कई जगों पर छापे मारे गए। और यही वज़े रहे कि ED के लॉक अप में वो रात को सो नहीं पाए। सूत्रों के मताबिक अरविन केजरिवाल ने बड़ी मुख्याले में कई कैमरे लगे हैं और उन कैमरों के जरीए कंट्रोल रूम 24 गंटे लॉक अप की निगरानी करता है। ताकि लॉक अप में बंद आरोपी के हरकत पर आसानी से नजर रखी जा सके। और इस दोरान केजरिवाल भी कैमरे की निगरानी में रहे। इसके साथ ही आसफास सुरक्षा करमी भी तैनात रहे। इडी दफ्तर की तीन मंजिला एमारत में दो लॉक अप हैं और दोनों ही लॉक अप ग्राउंड फ्लोर पर बने हैं। बताया गया कि उनमें एक लॉक अप में अर्विन केजरिवाल को बंद करके रखा गया था। सुत्रों के मताबिक उस लॉक अप में वो रात भर परिशान रहे और उन्हें नींद नहीं आई। आना कि अपील करने पर उनके घर से कंबल और दवाईयां मंगवा कर उन्हें दी गई। नियमों के मताबिक एडी की गिरफ्त में आए किसी भी आरोपी को अपील के बाद दवाईयां और जरूरत का सामान दिया जा सकता है। लेकिन सुत्रों ने दावा किया कि केजरिवाल लॉक अप में ठीक से सो नहीं पाए और सुबह जल्दी उड़ गए। इसके बाद उन्हें लॉक अप के अंदर ही नाच्टा दिया गया और उन्होंने अपनी रूटीन की दवाईयां ली। और अर्विन केजरिवाल से पूश्टाच के लिए एडी ने पांच सदस्यों की टीम बना दी। बताया गया कि अडिशनल डिरेक्टर की देखरेक में इस टीम का गठन किया गया। जिसमें एडी के अधिकारियों के अलावा दो असिस्टेंट डिरेक्टरों को भी शामिल किया गया। जो कैमरे के सामने बिठा कर केजरिवाल से कड़ी पूश्टाच करेंगे। और पूश्टाच के दोरान सिर्फ वीडियो रिकॉर्डिंग ही नहीं बलकि लिखित बयान भी दर्श किये जाएंगे। यानि केजरिवाल से किये जाने वाले एक-एक सवाल और उनके दिये गए जवाब विस्तार से लिखे जाएंगे। सुत्रों के मताबिक एडी की स्पेशल टीम अर्विन केजरिवाल और के कविता को आमने सामने बठा कर पूश्टाच करेगी। कुछ दिनों पहले ही एडी ने बियारेस नेता के कविता को गिरफतार किया था। उन पर भी शराब घोटाले में शामिल होने का आरोप है। यानि केजरिवाल पर जांच कर रहे उन दोनों अफसरों की जानकारी जुटाने का आरोप लगा। और दावा किया जा रहा है कि इस मामले में भी एडी केजरिवाल के खिलाब कारवाई कर सकती है। तो कि सुत्रों के मताबिक उन दस्तावेजों को ईडी ने गार कानूनी बताया। इडी उन दस्तावेजों की जांच में जुड़ गई ताकि ये पता लगाया जा सके कि केजरिवाल ने उन अधिकारियों के बारे में इतनी जानकारी आखिर क्यों एकठा के उधर इस बार के लोगसबा चुनाव में लालू प्रसाद यादव की एक नहीं बलकि दो बेटियां चुनाव लड़ेंगी ये तैय हो गया कि लालू यादव की बेटी मीसा भारती बिहार के पाटली पुत्र से चुनाव लड़ेंगी और रोहिनी आचारे बिहार की सारण सीट से मैदान में उतरेंगी ये दोनों वो सीटे हैं जहां से 2009 में लालू यादव ने खुद चुना हो गया और खबर आ गई कि मीसा भारती बिहार के पाटली पुत्र से चुनाव लड़ेंगी और रोहिनी आचारे बिहार की सारण सीट से ताल ठोकेंगी अपने पिता को किटनी देने वाली रोहिनी आचारे के लिए ये पहला मौका होगा जब वो चुनाव लड़ेंगी ले के बाद RJD की ओर से उन्हें राज्यसभा भेज दिया गया था और मीसा भारती के राज्यसभा का कारेकाल करीब चार साल बचा हुआ है लेकिन इसी बीच खबर आ गए कि मीसा भारती एक बार फिर पाटली पुत्र से चुनाव लड़ेंगी मीसा भारती लालुयादव की सब लालुयादव जेल में थे कि उन्हें जेपी ने सुझाव दिया था कि वो अपनी बेटी का नाम मीसा पानून के नाम पर रखतें इसके बाद लालुयादव ने अपनी बड़ी बेटी का नाम मीसा भारती रख दिया था और उसी दोरान हलके फुलके महौल में मीसा भार्ती के बेटे का नाम नोट बंदी रखने की पात उठी थी यानि जिन परिस्थितियों में लालु यादव की बेटी का नाम रखा गया था उसकी चर्चा सालों तक होती रही वैसे नाम के अलावा मीसा भार्ती अपनी MBBS की डिगरी की वज़े से भी खूब चर्चा में थी और इसके बाद लालु यादव के विरोधियों ने मीसा भार्ती के MBBS में टॉप करने पर सवाल उठा दिया था यही नहीं मीसा भार्ती की मेडिकल प्राक्टिस नहीं करने पर भी सवाल उठे थे लेकिन मीसा भार्ती ने इस बात की दलील दी थी कि परिवार और काम के बीच में तालमेल बठाना मुश्किल हो जाता इसलिए उन्होंने प्राक्टिस नहीं की लेकिन विरोधियों ने मिसा भारती की दलील नहीं मानी थी और मिसा भारती के M.B.B.S. में टॉप करने पर बार बार सवाल उठाए थी यानि मिसा भारती का नाम और डिगरी दोनों चर्चा में रह चुके हैं और उनकी सियासत में एंट्री के बाद उन पर भष्टा चार के आरोप भी लगे मिसा भारती और उनके पती शेलेश कुमार के खिलाव हजारों करोड की हिरा फेरी के मामले की जांच चल रही है E.D. इस मामले में उनसे कई बार फूश्टाच कर चुकी है और इनी मामलों की जांच के बीच R.J.D. ने मिसा भारती को बिहार की पाटली पुट्र सीट से टिकेट देने का फैसला किया बिहार की पाटली पुट्र सीट 2008 में बनी थी और इसे पहले पतना में केवल एक लोगसबा क्शेत्र था लेकिन 2008 में परिसीमन हुआ और इसके बाद दो लोगसबा सीटे मन नहीं पहली पाटली पुत्र और दूसरी पटना साहिब रिकॉर्ड है कि पाटली पुत्र में अब तक हुए तीनों लोगसबा चुनाओं में एंडिये को ही जीत मिली है और 2014 और 2015 में मीसा भारती को एंडिये के राम कृपाल यादव ने मात भी थी लेकिन मीसा भारती एक बार फिर पाटली पुत्र से चुनाओ लड़ने जा रही है और उनके अलाबा लालु यादव की तूसरी बेटी रोहिनी आचारय बिहार की सारण लोगसबाशीट से चुनाब लड़ेंगे इसके संकेत RJD की MLC और लालु यादव के परिवार के खरीबी कहे जाने वाले सुनील कुमार सिंग ने कुछ दिन पहले ही दे दिये थे और अब उन खबरों पर महर लग चुकी है क्योंकि लालु प्रसाद यादव की एक और बेटी की सियासत पे एंट्री होने जा रही है लालु यादव के नौ बुच्चे हैं साथ बेटिआं और दो बेटे दोनों बेटे तेजस्वी और तेजपरताब बिहार की सियासत में सकरिय हैं लालु यादव की सातों बेटियों के नाम हैं मीशा भारती, रोहिनी आचारे, चंदा यादव, रागिनी यादव, हेमा यादव, अनुश्का राव और राजलक्ष्मी। इन साथों बेटिओं में मीशा भारती पहले से सियासत में हैं और अब रोहिनी आचारे सारण से चुनाव लड़ने जा रही है। और इसके संकेत तीन मार्च को पटना में आरजेडी की जन विश्वास रैली में ही मिल गए थे क्योंकि उस रैली में रोहिनी आचारे मंच पर नजर आई थी वो रैली में शामिल हुए विपक्ष के निताओं से मिलती दिखी थी ये पहला मौका था जब रोहिनी आचारे सियासी मंच पर लालू प्रसाद यादव के साथ दिखी थी और इसके बाद लालू प्रसाद यादव की सेहत में सुधार हुआ था रोणी आचारे के सारंड से चुनाव लड़ने की अटकलों के बीच आरजेटी नेताओं ने इस बात का जिक्र भी छेड़ दिया किड्नी डोनेट करके अपने पिता जी के आयू को बढ़ाने का काम किया से बड़ा सोभागिय किसी भी पिता के लिए नहीं हो सकता और वो बिहार की उस सीट से चुनाव लड़ने वाली है जहां से 1997 में लालू प्रसाद यादव ने कॉंग्रेस के किले को धोस्त कर दिया था यानि रोणी आचारे बिहार की सारन लोगसवा सीट से चुनाव लड़ने जा रही है 1977 में इस सारन सीट का नाम चपरा था यानि आज की सारन लोकसबा सीट 1977 में चपरा लोकसबा सीट थी 1957 से 2004 तक ये सीट चपरा ही रही परिसीमन के बाद इसका नाम सारन हो गया और चपरा को इसका मुख्यालय बना दिया गया आसान बाशा में कहें तो छपरा लोगसबा सीट का नाम सारन लोगसबा सीट पढ़ गए। सारन गंगा, गंडक और गागरा नदी से गिरा हुआ इलाका है। इसे ये इलाका एक तिरभुज जैसा लगता है जिसके दक्षण में गंगा बैती है जो आगे भोजपूर और पट के सिवान और उत्तरप्रदेश के बलिया जिले से अलग करती है। लेकिन कहते हैं कि भले ही नदियां यहां त्रिकोण मनाएं लेकिन सारन में चुनावी संग्राम के दौरान कभी भी सियासी त्रिकोण नहीं मना। सुर्कियों में आ गए थे। जेपी आंदोलन को इस जीत की बड़ी वज़ा मना गया था। क्योंकि लालू यादव इस आंदोलन में से निकले बड़े नेताओं में से एक थे और आपातकाल के दुरान पूरु प्रधान मंत्री इंद्रा गांधी के खराफ खड़े हो गए थे। लेकिन लालू प्रधाद यादव ने इसका भी तोड़ निकाल लिया था क्योंकि 2014 में सारण से राबडी देवी चुनाव लड़ी थी। वो अलग बात है कि राबडी देवी को राजीव प्रताब रूडी ने सारण से हरा दिया था। जेडियू में शामिल हो गए थे। और दोनों बार आरजेडी के प्रत्याशियों को बीजेपी के राजीव प्रताब रूडी ने ही हराया था। 2014 और 2019 के लावा वो 1996 और 1999 में भी सारण से चुनाव जीच चुके हैं। और बिहार में NDA में सीट चेरिंग के बाद ये फैसला हुआ कि 2024 के लोगसबा चुनाव में भी सारण सीट बीजेपी के पास ही रहीगी। यानि एक बार फिर सारण में RJD और BJP का आमना सामना होगा और इस बार तो रोहिणी आचारे सारण से चुनाव लड़ेंगे। और वो लालू प्रसाद यादव के परिवार की तीसरी सदस्य होंगी जो सारण में अपनी किस्मत आजमाने वाली हैं। इस बीच बिहार के उपमुखे मंतरी समराद चौधरी ने लालू यादव की बेटी पर निशाना साधा। पिहार के आरा से एक ऐसा वीडियो सामने आया जिसे देखकर लोग खौफ से बर गए। वहां चलती ट्रेन में चड़ने की कोशिश करना एक आदमी के लिए खतरनाक साबित हो गया। आदमी सामान से बरा बैग लेकर उस ट्रेन में चड़ने की कोशिश कर रहा था। आया और उसे बाहर निकाल दिया। अगर उस पुलिस कर्मी को आने में थोड़ी भी देर होती तो वह आदमी पूरा का पूरा उस ट्रेन के नीचे आ जाता। लेकिन वो पुलिस कर्मी तुरंट उसे खीच कर उस ट्रेन से दूर ले आया। इस दोरान उस आदमी को देखने के लिए वहाँ लोगों की भीड जमा हो गया। करीमत यरे कि उस आदमी को सही सलामत बचा लिया गया। कर दी। उन्होंने संपत्तियां कुर्क करने के निचली अदालत के फैसले को हाई कोट में चुनौती दी थी। बस्ती जिले में 2001 में कारोबारी के बेटे के अपरण के मामले में अमर मनित्र पाठी के खिलाफ निचली अदालत ने ये फैसला सुनाया था। बिहार की मुझफरफुर कोट से 28 साल फुराने मामले में बाहु बली नेता और पूर्वसांसद आनन्द मोहन को बड़ी राहत मिली। गड़बंदन में उनकी साथी कॉंग्रेस भी सांगली से चुनाव लड़ना चाहती है। एक दिन पहले ही खबर आई थी कि सांगली सीट पर महाविकास अगाडी में पेच फसा हुआ है। और इसके अगले ही दिन खबर आई कि इस सीट के लिए उधव ठाकरे की पाटी और कॉंग्रेस में ठन गई। सांगली से चुनाव लड़ना चाहती है। जोर दिया था कि चंदरहार पाटिल पहलवान है। उन्होंने बयान दिया था कि सांगली में एक ऐसे दमदार उमीदवार की जरूरत है जिसके एक हाथ में गदा हो दूसरे हाथ में मशाल हो। उद्धव गुट ने दलील दी कि वो सांगली के बदले कोलापूर सीट छोड़ने के लिए तयार है। लेकिन कॉंग्रेस इसके लिए तयार नहीं हुई। फिर क्या था? महराज की सांगली सीट के लिए महाविकास अगाडी में गमासान की खबरें आनी शुरू हो गए। सुत्रों ने बताया कि कॉंग्रेस इस सीट से पूर्व मुक्यमंत्री वसंदादा पाटिल के बोते विशाल पाटिल को चुनाव लड़वाना चाहती है। लेकिन उद्धव गुट की शिवसेना चंद्रहार पाटिल को सांगली से उम्मीदवार बनाना चाहती है। कॉंग्रेस और उद्धव गुट वाली शिवसेना दोनों को यहां जीत की उम्मीद दिख रही है। कंबर में अजीत पवार ने शरत पवार के साथ किया था। क्योंकि 1978 में शरत पवार ने 40 वधायकों के साथ बगावत कर दी थी। और 1978 में महाराष्ट में वसंदादा पार्टिल की गडबंधन की सरकार गिरा दी थी। इसके बाद शरत पवार ने 1978 में प्रोग्रेसिव डेमोकरिटिक पार्टि की सरकार बनाई थी। और महाराष्ट के सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री बन गए थी। उस वक्त शरत पवार की उम्र 38 साल थी। और करीब 45 साल बाद जब अजीद पवार ने NCP तोड़ी तो उन्होंने शरत पवार को वसंदादा पार्टिल की ही याद दिलाई थी। क्योंकि आरोप लगा था कि शरत पवार ने वसंदादा पार्टिल को धोका दिया था और पार्टी के 40 विधायक तोड़ लिये थी। और इस बात का जिकरे करते वे अजीद पवार ने बयान दिया कि उन्होंने जो 60 साल की उम्र में किया वो शरत पवार ने 38 साल की उम्र में ही कर दिया था। और देवराज अर्षवाली कॉंग्रेस यू का इस्सा बन गये थी। इसके बाद 1978 में हुए महाराष्ट विधान सबा चुनाव दोनों कॉंग्रेस अलग-अलग लड़ी थी। बताते हैं कि सरकार गिराने से कुछ घंटे पहले ही शरत पवार और वसंदादा पाटिल की मुलाकात हुई थी। और इस बार कॉंग्रेस सांगली सीट से वसंदादा पाठील के पोते को टिकट देने की कोशिश में है। सुत्रों ने बताया कि कॉंग्रेस किसी भी किमत पर सांगली की सीट नहीं छोड़ना जाती है। इसके लिए उसने पूरा जोर लगा दिये। और साल 1962 से साल 2009 तक महाराष्ट की सांगली सीट पर कॉंग्रेस का कबजा बना रहा। यानि कॉंग्रेस ने सांगली में एक दो बार नहीं बलकि पंदरहा बार जीत हासिल की। कॉंग्रेस के प्रकाश बाबू वसंदादा पाटिल तो पांच बार महां से चुनाव जीते। यानि बीजेपी के संजे काका पाटिल ने 52 साल तक कॉंग्रेस के गढ़ रहे सांगली को उससे चीन लिया था। लेकिन कॉंग्रेस एक बार फिर अपना वो किला हासिल करना चाहती है। चुना हुआ था। लेकिन इसके बाद वो लगातार दो बार सांगली में हार गई थी। माना जा रहा है कि इसी वज़े से महाविकास अगारी में इस सीट पर इतनी चर्चा हुए। लेकिन उद्धव गुट की शिवसेना ये सीट नहीं चोड़ना चाहती। और इसी लिए कृष्णा नदी के किनारे बसे सांगली के लिए महाविकास अगारी में सियासी संगराम चड़ गया। इस बीच भारतिय बैडमिंटन खिलाडी पीवी सिंदू स्विस ओपन के दूसरे दौर में जापान की खिलाडी से 21-16, 19-21 और 16-21 से हरकर टॉर्नमेंट से बाहर हो गई। जबकि के श्रीकांत ने मलेशिया के खिलाडी को 21-16 और 21-15 से हराकर कौटर फाइनल में जगा बना लिए। राजिस्तान रॉयल्स के गेंदबाज आडम जैंपा ने निजी कारणों से IPL के इस सीजन से अपना नाम वापस ले लिया। उनकी जगा टीम में गेंदबार्स तनुष कोटियान को शामिल किया गया। उदर रूस की फाज ने यूकरेन में नीपरो नदी पर बने उसके सबसे बड़े बांध पर जोरतार हमला कर दिया। पश्चिमी मीडिया के मताबिक महां मिसाइल और ड्रोन हमले किये गए। दावा किया गया कि रूस के इस भीशन हमले ने यूकरेन में हजारों लोगों की जिंदगी मुश्किल में डाल दी। क्योंकि पुटिन के फोज ने यूकरेन में नदी पर बने उसके सबसे बड़े बांध पर कहर बरपा दिया। पश्चिमी मीडिया के मताबिक वहां खतरनाक मिसाइलों के साथ साथ आत्म घाती ड्रोन भी गिराए गया। दस्वीरों में दिखा कि रूसी हमले के बाद नीपरो नदी पर बने उस बांध पर भीशन आग लग गए। दमकल कर्मी उस आग को बुझाने के लिए वहां पानी की बोचार करते दिखाई थी। युकरेन के जिस बांध पर हमला किया गया वो उसके दक्षणी इससे में मौझूद जापुरिज्जिया शहर में। नीपरो नदी पर बने इस बांध के साथ एक पावर प्लांट भी बना हुआ है। जिसके जरीए बड़े पैमाने पर बिजली का उत्पादन किया जाता है। लेकिन पश्चिमी मीडिया के मताबिक रूस के हमले में उस बांध के साथ साथ पावर प्लांट को भी भारी नुकसान पहुचा। जिसकी वज़े से आसपास के कई इलाके अंधेरे में डूप गए। हालनकि रूस ने सिर्फ जापुरिज्या ही नहीं बलकि युक्रेन के कई शहरों में एक साथ तबाही मचा दी। पश्चिमी मीडिया के मताबिक वहां 24 घंटों में करीब 90 मिसाइले और 60 से ज्यादा ड्रोन हमले किये गए जिन में तीन लोगों की मौत हो गई और कई लोग खायल हो गए। पानी की बोचार कर दी। पानी की तेज बोचार होते ही वहां अफरात अफरी मच गई। प्रदर्शनकारी थोड़ी देर के लिए सड़क पर पीछे की तरफ भागे लेकिन वाटर कैनन बंध होते ही वो फिर से पुलिस की बैरिकेडिंग के पास जमा होकर हंगामा और नार हाउस का घेराब करना चाते थे। मोहाली से चंडीगड में मौझूद गवरनर हाउस की दूरी खरीब 12 किलोमीटर है। पुलिस ने आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं के प्रदर्शन को देखते हुए मोहाली चंडीगड हाइवे को बंद कर दिया और वहां लोहे के बड नारे बाजी करते हुए आम आदमी पार्टी के कई कारेकरता वहां तैनात पुलिस वालों से भी बिढ़ गए। पुलिस ने आम आदमी पार्टी के कारेकरता वहां खड़े पुलिस वालों को हटाते हुए बैरिकेट पार करता दिखाई दिया। और सड़क पर लगाए गई बैरिकेडिंग के पास हंगामा शुरू कर दिया। चंडीगर में बीजेपी के दफ्तर की तरफ जाने वाली सड़क पर भारी संक्या में पुलिस वाले तैनात दिखाई दिये। सड़क को बंद करने के लिए पुलिस ने वहां बड़े-बड़े ट्रक खड़े कर दिये थे। सड़क पर लगी लोहे की बैरिकेडिंग के एक तरफ भारी संक्या में पुलिस वाले मोर्चा सम्हाले दिखाई दिये। और उन्हें बसों में बैठाकर प्रदर्शन वाली जगह से दूर भेज दिया। लेकिन गिरफतारी और कोर्ट से रिमांट पर भेजे जाने के बाद आम आमी पार्टी का घुस्सा फूट पड़ा। सुत्रों के मताबिख रिमांट के मुद्बे पर दिल्ली की राव जेवन्यों कोर्ट में दोनों फक्तों के बीच जोरदार बहस हुई। एडी के वकील ने केजरिवाल को घोटाले का किंग पिन बताया। जबकि अर्विन केजरिवाल के वकीलों ने एक राजजिक के मुख्यमंत्री की गिरफतारी को सरकारी एजिंसियों के दुरुप्योग की मिसाल कराड़ दिया। कोट में हुई इस बहस से पहले दोफेर करीब साड़े बारा बजे एडी अफसरों का काफिला अर्विन केजरिवाल को लेकर एडी दफतर से राउजविन्यों कोट के लिए निकला। एडी की गाडियां दंदनाते हुए अदालत की तरफ दोड़ती दिखाई दी। आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं के प्रतरशन को देखते हुए एडी दफतर और कोट के बाहर बारी संख्या में पुलिस और आरेफ के जवान तेनात कर दिये गए। कोट पहुँचने के बाद एडी के अफसर अर्विन केजरिवाल को लेकर सीधे जज के सामने पहुँच गए। इस दोरान कोट के गलियारे से गुजरते हुए केजरिवाल का एक वीडियो सामने आया जिसमें 10 से 12 एडी अधिकारी उन्हें कोट रूम की तरफ ले जाते नजर आये। आहम आदमी पार्टी ने भी सोशल मीडिया पर एक वीडियो जारी किया जिसमें कोट में दाखिल होते हुए अर्विन केजरिवाल ये कहते सुनाए दिये कि वो चाहे जेल में रहें या बाहर देश के लिए काम करते रहें। अर्विन केजरिवाल की रिमान को बहत जरूरी बताया। केजरिवाल को गिरफतार करने की जरूरत नहीं थी। इसके बाद कोट में एर्विन केजरिवाल की तरफ से का गया कि इस पूरे मामले से अर्विन केजरिवाल का कोई लेना देना ही नहीं है। की मुख्यमंत्री की गिरफतारी गैर कानूनी तरीके से की गई। क्योंकि आरोबे के शराब गोटाले की आर्विन केजरिवाल नहीं दिल्ली की शराब नीती में बदलाव करके करोणों के गोटाले की नीव रखी। इसी वज़े से ईडी ने केजरिवाल को इस शराब गोटाले का किंग पिन माना। किंग पिन यानी सबसे एहम आदवी। मतलब ईडी ने ये दावा किया कि ये पूरी साजिश अर्विन केजरिवाल के इशारे पर ही रची दए। और इसके जरीए करोणों की रखम का गबन हुआ। और इडी की जांच में ये आरोफ लगाय गया कि दिल्ली की नई शराब नीती के जरीए करोडों के घोडाले की पटकता अर्विन केजरिवाल के घर पर ही लिखी गई थी। इडी के मुताबिक दिल्ली के सीम हाउस में हुई उस बैठक में अर्विन केजरिवाल के अलावा मनीश शिसोदिया भी मौजूद थे। और इसी बैठक में ये तैह हुआ था कि शराब नीती में प्रॉफिट का जो मार्जिन 6 प्रतिशत है उसे बढ़ा कर 12 प्रतिशत मतलब दुगना कर दिया जाए। और इडी के मताबिक खुद ये बात मनीश शिसोदिया के सचिप सी अर्विन ने फूस्ताज के दोरान बताई थी। मतलब केजरिवाल और शराब माफिया ने एक हाथ दे दूसरे हाथ ले का फार्मूला अपनाया ताकि दोनों ही पक्षों को फायदा हो सके और इसमें एक एहम किर्दार निभाया शराब कंपनी इंडो स्पिरिट के डिरेक्टर समीर महिंद्रू ने सूत्रों के मताबिक समीर महिंद्रू ने पूश्टाश में बताया कि अर्विन केजरिवाल से उन्हें उनके राइट हैंड माने जाने वाले विजय नायर ने आइपोन के एप फेस टाइम के जरीए मिलवाया था। उनके मताबिक इस बातचीत के दोरान केजरिवाल ने ये भी कहा था कि विजय नायर उनका भरोसेमन्द है और वही उनसे आगे की डील करेगा। मतलब अर्विन केजरिवाल एक खुद ही विजय नायर को शराब घुटाले से जुड़ी डील करने की आज़ादी दी थी। आम आदमी पार्टी या फिर अर्विन केजरिवाल पर शक ना हो। और दावा है कि गोवा चुनाव में करीब 70 लाक रुपे नकद में दिये गए। ये पैसे जिनें दिये गए उनमें आम आदमी पार्टी के कुछ उमीदवार भी शामिल थे। इसके लावा कुछ ऐसे लोग भी थे जिन्होंने गोवा चुनाव में रिसर्चर के तौर पर अर्विन केजरिवाल की पार्टी के लिए काम किया था। आला कि भुच्ची बाबु का ये कबूल नामा अर्विन केजरिवाल के लिए गले की फांस बन गया। बाद में बना। पहले तो इसने बी आरेस नेता और तिलंगाना के मुख्यमंत्री के चंदरशेकर राओ की बेटी के कविता का खेल बिगाड़ा। इस मामले में के कविता को इडी ने हफते भर पहले गिरफतार किया था। जाने की मांग सीम केजरिवाल से की थी। और इडी के सूतरों के मुताबिक इसके बाद इस नई सराबनीती के जर्ये जादा से यादा धन उगाई का फूल प्रूफ प्रेंट टेयार कर लिया गया। और इसे मंगुटा श्रीनिवासलू रिट्टी के बेटे रागव मंगुटा के जरीए अंजाम दिया गया। ये वही सौ करोड की रकम थी जिसे आम आदमी पार्टी तक पहुँचाने की जिम्मेदारी बुच्ची बाबु को सौंपी गई थी। और इडी के मुताबिक इसी सौ करोड में पैंतालीस करोड रुपए आम आदमी पार्टी ने 2022 में हुए गोआ के चुनाव में खपा दिये थी। बीजेपी की केंदरी चुनाव समिती की शाम में एहम बैठक होगी। सुत्रों के मुताबिक इस बैठक में उत्तरपदेश, ओडिशा, महराष्ट, तिलंगाना और राजिस्थान समेथ कई राज्यों के लिए उम्मी द्वारों के नाम पर मोहर लग सकती है। इस बैठक में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भी मौजूद रहेंगे। बिहार में महागडबंधन में शामिल CPI ने तीन बार विधायक रह चुके अवधेश कुमार को बेगुसराय लोगसबा सीट से अपना उम्मी दवार बना दिया। इससे पहले अटकलें थी कि कॉंग्रेस नेता कनया कुमार को ये सीट मिल सकती है। तो आतिशी को वहाँ से ले जाने में पुलिस कर्वियों के पसीने चूट गए। सैकणों कारेकरताओं के साथ प्रतशन कर रही आतिशी को पुलिस ने जैसे तैसे बस में बठा दिया। लेकिन इसके बाद भी उनकी नारे बाजी बंद नहीं हुई। वो उस बस की खिड़की से बाहर निकल कर नारे लगाती रही। और आतिशी की ही तरह पुलिस ने दिल्ली सरकार में मंत्री सौरब भारदवाज को भी इराजत में ले लिया। इस दोरान उन्होंने पुलिस स्टेशन के अंदर बैट कर ही गाने गाना शुरू कर दिया। उनके साथ कई कारेकरता भी मौजूद रहे। दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद से ही आम आदमी पार्टी कारेकरता धरने पर बैट गये। दिल्ली के आईटी ओ इलाके में तो आम आदमी पार्टी के कारेकरता बीच सड़क पर ही बैट गये। एक लाइन में बैठे कारेकरताओं ने वहाँ बैठ कर नारेबाजी करना शुरू कर दिया जिसकी वज़े से सडक पर लंबा जैम लग गया इस दोरान जब पुलिस उन्हें अठाने पहुंची तो वो वहाँ से हिलने को भी राजी नहीं हुए इसके बाद वहाँ पहुंची पुलिस ने कई कारेकरताओं को हिरासत में ले लिया कई जगहों पर कारेकरता हाथों में मैं भी केजरीवाल के पोस्टर लेकर प्रदर्शन करते नजर आए और इस दोरान आमान्वी पार्टी की महिला कारेकरता भी सडकों पर उतर आई इडी की कारवाई के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे सैकड़ों कारेकरताओं को संभालने के लिए भारी पुलिस स्पोर्स तैनात कर दी गई और इस दोरान जब पुलिस कुछ महिला कारेकरताओं को वहाँ से अठाने पहुंची तो वो सडक परी लेड गई इसके बाद पुलिस उन्हें उठा कर वहाँ से ले गई दिल्ली के आईटियो इलाके में प्रदर्शन कर रहे कारेकरता पुलिस से भिढ़ने तक को तैयार हो गए ऐसे में पुलिस और कारेकरता आमने सामने आ गए वहां से आई एक तस्वीर में पुलिस दो कारेकरताओं को गसीट कर वहां से ले जाती नजर आई इस दोरान वहां मौझूद एक महिला कारेकरता उनके पास बैट कर ही नारे लगाती रही इसके बाद पुलिस ने उस महिला कारेकरता को भी हिरासत में ले लिया आईटियो इलाके में इतनी बड़ी संख्या में कारेकर्टा पहुँच गए कि वहां ट्राफिक की दिफ्कत खड़ी हो गई ऐसे में पुलिस ने सक्ती दिखाते हुए सड़क पर बैठे एक एक कारेकर्टा को वहां से अटा दिया इधर खानून के जानकारों के मताबिक एडी के समन्स पर पूश्टाज के लिए नहीं पहुँचना ही केजरीवाल की सबसे बड़ी मुसीबत बना क्योंकि दिल्ली शराब गोटाला मामले में एडी ने उन्हें नो समन्स भेजे थे लेकिन वो एक भी समन्स पर पूश्टाज के लिए नहीं पहुँचे थे इसी वज़े से एक रोज पहले एडी के एक टीम उनके घर पहुँच गई थी लेकिन वो हर बार की तरह इस बार भी पूश्टाज के लिए एडी आफिस नहीं पहुँचे थे यही नहीं वो एडी के समन्स को लेकर दिल्ली हाई कोट पहुँच गई थे जानकारी के मताबिक कोट को एडी ने वो सबूत भी दिखाये थे जिनके आधार पर पूश्टाज के लिए केजरिवाल को समन्स जारी किये गए थे माना जा रहा है कि दिल्ली हाई कोट से उनको जटका लगने के बाद एडी ने उने गिरफतार करने की तैयारी शुरू कर दी थी कारून के जानकारों का मानना है कि एडी के नौ समन्स पर पूश्टाज के लिए न पहुँच कर केजरिवाल ने अपने पैरों पर कुलाडी मार ली थी और सुत्रों के मताबिक दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल को गिरफतार करने से पहले एडी के बड़े अधिकारियों ने एक बैठक की थी दावा किया गया कि दिल्ली हाई कोर्ट से केजरिवाल को राहत नहीं मिलने के बाद जांच एजिंसी के अधिकारियों ने ये बैठक की थी। सुत्रों से मिले जानकारी के मताबिक शुराब घोटाले के जाच के दौरान E.D. को कई एहम सबूत मिले हैं। तक केजरिवाल को पूश्टाज के लिए 9 समन्स भेजे थे लेकिन इन 6 महीनों में केजरिवाल एक बार भी पूश्टाज के लिए E.D. के आफिस नहीं पहुँचे थे। उन्हें पूश्टाज के लिए 2 नवंबर को बिला गया था लेकिन वो दिवाली होने की बात कहकर नहीं गये थे। इसी तरह केजरिवाल ने E.D. के तरफ से जारी किये गए 6,7,8 और 9 समन्स से बचने के लिए अलग-अलग वज़े बताई नौ समन 18 बहाने मगर ये बहाने चलने वाले नहीं है। लेकिन इसके बाद भी दिल्ली शराफ गोटाला मामले में वो अपनी गिरफतारी नहीं डाल सके। कोई भी फैसला लेने से पहले उसका बक्ष भी सुना जाए। लेकिन एन वक्त पर आमादमी पार्टी ने अपनी रणनीत बदल दी। केजरिवाल की लीगल टीम की तरफ से आमादमी पार्टी को निचली अदालत जाने की सला दी गई। और वहां राहत ना मिलने पर आमादमी पार्टी हाई कोट जाएगी। भी राहत नहीं मिलने की स्तिती में केजरिवाल सुप्रीम कोट का रुख कर सकेंगे। बताया गया कि लीगल टीम की सला के बाद ही आमादमी पार्टी ने सुप्रीम कोट से याचिका वापस लेने का फैसला लिया। कानून के जानकारों के मताबिक आमादमी पार्टी को अगर सुप्रीम कोट से जटका लगता तो केजरिवाल की जमानत पर संकट आ जाता और उनके पास आगे जाने का कोई रास्ता ही नहीं बचता। इसलिए सोच समझ कर सुप्रीम कोट को सबसे आखरी दाओं के रूप में रखने का फैसला लिया गया। इसके साथ ही कोट ने यूपी सरकार को निर्देश दिया कि मदर्सों में पढ़ने वाले चात्रों को बुनियादी शिक्षा विवस्था में समयोजित किया जाए। कॉंग्रेस को डिली हाई कोट से बड़ा जटका लगा हाई कोट ने आएकर विभाग की कारव़ाई के खिलाब कॉंग्रेस की याचिका खारिच कर दी। कॉंग्रेस ने लगातार तीन वर्षों के लिए आयकर विभाग की टैक्स री असेस्मेंट प्रोसीदिंग्स के खिलाफ याचिका दायर की थी। इस बीच दिल्ली शराब गोटाला मामले में केजरिवाल की गिरफतारी के बाद विपक्षी कट बंधन एक साथ आ गया। इस मामले में आम आदमी पार्टी के नेताओं के साथ कॉंग्रेस, टीमसी और शरत पवार गुट वाली एंसीपी के नेता चुनाव आयोग भी पहुंच गए। इसके बाद पुलिस ने प्रदर्शनकारियों को एरासत में लेना शुरू किया और बसों में भर कर इन लोगों को वहां से हटाया गया। इससे पहले केजरिवाल की गिरफतारी के विरोध में आम आदमी पार्टी के नेताओं के साथ कॉंग्रेस, टीमसी और पवार गुट वाली एंसीपी के नेता चुनाव आयोग भी गए। अगर कुछ गल्ती भी हुई है तो आपने कहीं ये नहीं दिखाया के अभी इसी वक्त एजनसीज की रेड आवश्यक है। और कॉंग्रेस की ओर से लिखी गई ये वही चिठी है। और आरोब लगाया था कि केजरिवाल भी इस घोटाले के इस्सेदार थे। यानि जिस कॉंग्रेस ने केजरिवाल की गिरफतारी पर इतना हल्ला मचाया प्रतर्शन किया। पिछले साल वही कॉंग्रेस केजरिवाल पर निशाना साध रही थी। उनकी चुपी तूटेगी और उनकी चुपी अरविंद केजरिवाल की कुरसी तक पहुंचेगी। कॉंग्रेस के ये सुर पहले थे क्योंकि अब वो केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ है और इसलिए उसने सडकों पर प्रदर्शन किया। क्योंकि आज पूरा हिंदुस्तान चंद परिवारों के कबजे में है चंद परिवारों ने देश की राजनीती पर कबजा कर लिया है। सुप्रिया सूले आजीत पर र एक ही परिवार की पार्टी। चले जाएए बिहार, लालू यादो, राबणी यादो, तेजस यादो, मीसा यादो, तेजस्वी यादो, एक ही परिवार की पार्टी, चले जाएए जहारखन, तुर्गा सुरेन, सेमन सुरेन, सीबू सुरेन, एक ही परिवार की पार्टी, चले जाएए उडीसा, बीजू प बिटवा राजिव, बिटवा संजे, बहु सोनिया, बिटवा राहुल, बिटिया प्रियंका, दामाद बाड़रा, एक ही परिवार की पार्टी पार्टी कहां बताओ। बिटवा संजे, बुटान मंतरी नरेंदर मोधी को बुटान के सर्वोच नागरिक सम्मान, Order of the Drug ग्यालतों से नवाजा गया। का जोरदार स्वागत किया गया इसके बाद पीम ने भूटान के प्रधान मंत्री और भूटान नरेश से मुलाकात की इस भी चीडी और केंद्र सरकार के खिलाब आमादमी पार्टी के कारेकरताओं का गुस्सा हर्याना के कुरुक शेतर में भी फूठा सड़कों पर प्रदर प्रधर्शन कारी ने पुलिस के बार्र दस से ज्यादा बार धक्के मारे अलकि इस दौरान बैरिकेट के दूसरी तरफ मौझूद पुलिस वालों ने बैरिकेट को गिरने से रोके रख था आम आदमी पार्टी के कुछ दूसरे कारिकर्टा भी बेरिकेट पर चड़े हुए दिखाई दिये आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं ने आरोप लगाया कि शांती से हो रहे प्रदर्शन के दोरान पुलिस ने लाठी चार्ज किया जिसमें कई कारेकर्टा गायल हो गए आम आदमी पार्टी के कारिकरताओं ने आरोब लगाया कि बीजेपी के इशारे पर केंद्रिय एजेंसिया विपक्ष के नेताओं को निशाना बना रही है। काफी देर तक कुरुक्षेत्र में उस सड़क पर हंगामा होता रहा। कि अगर इस्तीफा देनी की नौबत आई तो दिल्ली की शिक्षा मंतरी आतिशी दिल्ली की सरकार चलाएंगी। हालनकि एक रोज पहले गिरफतारी के बाद अर्विंद केजरिवाल ने मुख्य मंतरी पत्से इस्तीफा नहीं दिया था। आम आदमी पार्टी नेता आतिशी ने दो टूक कह दिया कि आम आदमी पार्टी जेल से ही दिल्ली की सरकार चलाएंगी। नहीं होगा और सूत्रों के मताबिक इसी वज़े से आम आदमी पार्टी और अर्विंद केजरिवाल ने जेल से सरकार चलाने का प्लैन तयार किया था। मतलब यह कि भले ही आम आदमी पार्टी ने जेल से सरकार चलाने की तैयारी की हो लेकिन इसकी इसकी इजाज़त चायद ही उसे जेल प्रशासन से मिले सूतरों के मुदाबिक दिल्ली के टिहार जेल के मैनुवल में किसे भी मुख्यमंत्री के जेल से सरकार चलाने का प्रावधान नहीं है जेल मैनुवल एक रूल बुक होती है जिसमें जेल में बंद कैदियों के लिए नियम कायदे लिखे होते हैं जेल प्रशासन इसी के हिसाब से काम करता है जेल मैनुवल के मुटाबिक जेल में बंध पैदी को हफ्ते में दो बार उसके रिष्टदारों और परिजनों से मलाकात कराए जाती है आरोपी को दस लोगों के नाम देने होते हैं और वो लोग ही जेल में फोन करके मिलने की तारीख और समय मांग सकते हैं एक बार मुलाकात में सिर्फ तीन लोग ही जेल में आरोपी से मिल सकते हैं मतलब ये कि अगर अर्विन केजरिवाल जेल से सरकार चलाते हैं तो इसमें उन्हें कई तरह की दिटतें सामने आ सकती हैं क्यूंकि नियमों के मुताबिक जेल से सरकारी फाइले साइन नहीं कराई जा सकती और अगर फाइलों पर साइन कराना भी हो तो जेल सुप्रिटेंडेंट से लिखित इजाजत लेनी होगी एक राज्य के मुख्यमंत्री के कंधों पर कई तरह की जिम्बेदारिया होती है कैबिनेट की बैठक के अलावा मुख्यमंत्री को दिन भर अफसरों के साथ बैठकें करनी पढ़ती है और जेल में रहते हुए ये सारी चीजें संभव नहीं है और जिस शराब घुटाला मामले में अर्विन केजरीवाल को गरफतार किया गया वो शराब नीती तीन साल पहले बनाए गई थी उस दोरान दिल्ली के डिप्टी सीम रहे मनीश शिसोदिया ने नई शराब नीती लाने का एलान किया था और वो तारीख थी 22 मार्च 2021 यानि ठीक तीन साल पहले दिल्ली के डिप्टी सीम रहे मनीश शिसोदिया ने नई शराब नीती लाने का एलान किया था शिसोदिया से जब इसे लाने की वज़ा पूछी गई थी तो उन्होंने दो तर्क दिये थी पहला ये कि इससे माफिया राज खत्म होगा और दूसरा ये कि इससे सरकारी खजाना बढ़ेगा 17 नमंबर 2021 को नई शराब नीती 2021-22 लागू कर दी गई थी इसके लागू होते ही शराब कारोबार से सरकार बाहर हो गई और पूरा कारोबार नीजी हाथों में चला गया था और इससे दिल्ली सरकार का खजाना तो बढ़ा लेकिन इस नई नीती का जमकर विरोध भी होने लगा था आड जुलाई 2022 को दिल्ली के मुख्य सचिव नरेश कुमार ने नई शराब नीती में घोटाला होने का आरोप लगा था उन्होंने इससे जुड़ी एक रिपोर्ट उपराजपाल वीके सकसेना को बेज दी थी रिपोर्ट में सिसोधिया पर नियोमों को ताक पर रखकर शराब कारोबारियों को फाइदा पहुँचाने का आरोप लगा गया था और उपराजपाल ने भी उनकी और कैबिनेट की मनजूरी के बिना शराब नीती में बदलाब करने का आरोप लगा दिया था 22 जुलाई 2022 को दिल्ली के उपराजपाल ने मुख्य सचित की रिपोर्ट के आधार पर मामले की जाँच सीबियाई से कराने की सिफारिश कर दी थी और उसी दोरान विवाद बढ़ता देख दिल्ली सरकार ने 28 जुलाई 2022 को नई शराब नीती रद्द कर दी थी इसके बीचे दलील ये दी गई थी कि खुदरा और थोक कारोबारियों के शराब के धंदे से हटने की वज़े से ऐसा किया गया बाद में 17 अगस 2022 को सीबी आई ने मनीश सिसोधिया, तीन रिटायर सरकारी अफसर, नौ शराब करोबारी और दो कमपनियों के खिलाब केस दर्च कर लिया था इन पर भष्टाचार से जुड़ी धाराओं के तहट केस दर्च किये गए थी 19 अगस को दिल्ली के उपमुख्य मंत्री मनीश सिसोधिया से जुड़े घर और ठिकाने समेट 7 राजियों के 31 ठिकानों पर छापे मारे गए और इसके बाद सिसोधिया ने दावा किया था कि सीबी आई को कुछ नहीं मिला तीन दिन बाद 22 अगस 2022 को ईडी ने सीबी आई से मामले की जानकारी लेकर मनी लॉंडरिंग का केस दर्च कर लिया था क्योंकि सिसोधिया के पास ही आपकारी विभाग था इसलिए उन्हें इसमें मुख्य आरोबी बनाया गया इस भी जोडीशा के मुख्यमंत्री नवीन पतनाय की पार्टी बीजेडी और बीजेपी में गडबंधन पर बात नहीं बन सकी दोनों पार्टियों ने राज्य की 21 लोकसवा सीटों और 147 विधानसवा सीटों पर अलग-अलग चुनाव लड़ने का फैसला लिया पोटिशा में लोकसवा के साथ ही विधानसवा के भी चुनाव होने है बीजेपी ने लोकसवा उम्मीद्वारों की चौती लिस्ट जारी कर दी इस लिस्ट में तमिलनाड के लिए 14 प्रत्याशों के नाम और पुदुच्चरी सीट के उम्मीद्वार का नाम शामिल है एक रोज पहले बीजेपी ने तमिलनाड के नौ उम्मीद्वारों के नामों का ऐलान किया था इमसी ने चुनाव आयोग से पश्चे मंगाल के राजपाल सीवी आनन बोस के खिलाफ शिकायत की इमसी ने राजपाल पर चुनावी प्रक्रिया में दखल देने का आरोप लगाया कुछ दिन पहले वहां के राजपाल ने लोगसभा चुनाव से जुड़े किसी भी मुद्धे पर लोगों से जुड़ने के लिए पोर्टल लोग सभा लॉंच किया था इस पर टीमसी ने आपत्ति जताई इधर दिल्ली शराब घोटाला मामले में अर्विन केजरिवाल समेथ 16 लोग गिरफतार किये जा चुके केजरिवाल से पहले दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीम मनीश सिसोधिया, राज्यसभा सांसाथ संजय सिंग और पूर्व मुख्यमंत्री केज चंदरशेकर राव की बेटी के कविता की गिरफतारी की जा चुकी है और सुत्रों के मताविक पूष्टाज के दोरान के कविता ने कई बार इस मामले में अरविन केजरिवाल का नाम लिया था इसी वज़े से ये आशंका जताई जाने लगी थी कि शराब गोटाला मामले में किसी भी वक्त केजरिवाल की गिरफतारी हो सकती है और हुआ भी बिल्कुल वैसा ही एक रोज पहले शाम करीब साथ बजे एडी की एक टीम मुख्य मंत्री अरविन केजरिवाल के घर पहुंची थी और दो गहंटे की पूष्टाज के बाद राद करीब नौ बजे केजरिवाल को गिरफतार कर लिया था दिल्ली शराब गोटाला मामले में इस साल ये दूसरी गरफतारी है क्योंकि केजरिवाल से पहले तिलंगाना के पूर्व मुख्य मंत्री के चंदरशेकर राव की बेटी के कविता को कुछ रोज पहले ही एडी ने गरफतार किया था जानकारी के मताबिक शराब गोटाला मामले में गरफतारी का सिलसला सितंबर 2022 में शुरूआ था इस मामले में सी बी आई ने सबसे पहले आम आदमी पार्टी के नेताब विजय नायर को गरफतार किया था उनके बाद हैदराबाद के शराब कारोबारी अभिशेक, बोहिन पली और समीर महिंद्रू की गरफतारी हुई थी लेकिन गरफतारी का ये सिलसला यही नहीं खमा इस घोटाले में हमें तरोडा नाम के शराब कारोबारी को भी गरफतार किया था इनेज घोटाले का मिडल में यानी पिचॉलिया बताया गया हमें तरोडा की गिरफतारी 2022 में हुई थी लेकिन दिल्ली के शराव घोटाला मामले में सबसे जादा गिरफतारियां 2023 में हुई उस साल जांच एजनसियों ने शराव कारोबारी गौताम मलहुतरा, रागव मंगुटा और दिनेश अरोडा समेथ कई लोगों को गिरफतार किया था लेकिन 2023 में सबसे बड़ी गिरफतारी मनीश इसोदिया के रूप में हुई थी जानकारी के मताबिक बाद में दिनेश अरोडा सरकारी गवह बन गए और पूश्टाच में उन्होंने आम आदमी पार्टी के नेताओं के नाम उगल दिये थे इस बीच हिमाचर प्रदेश के तीन विधायकों ने इस्तीफा दे दिया इमाचर प्रदेश में पिछले महीने हुए राजेसवा चुनाम में बीजेपी के प्रत्याशी को वोट देने वाले तीन निर्दलिये विधायकों ने इस्तीफा दे दिया खबरे की ये तीनों बीजेपी में शामिल हो सकते हैं जम्मू कश्मीर के पूर्व da की पार्टी डीपी एपी को चुनाव आयोग ने बाल्टी चिन आवंटित किया गुलाम नभी आज़ाद ने कॉंग्रेस चोड़ने के बास पिछले साल यह पार्टी बनाई थी उनकी पार्टी टीपी एपी ने जमू कश्मीर की सभी पांच लोगसबा सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान किया है उत्रप्रदेश के बदाईउं हत्या कांड में शामिल जावेद नाम के दूसरे आरोपी को 14 दिन की नियाएक हिरासत में जेल भेज दिया गया जावेद पर आरोप है कि उसने हत्या में शामिल साजित की मदद की थी आरोप है कि मंगलबार को साजित ने दो बच्चों की धारदार हत्यार से गला रेत कर हत्या कर दी थी तबी वहां बैरिकेड के पास ही उन्होंने नारेबाजी शुरू कर दी। दोड़ा दोड़ा का डंडे मारते दिखाई दिए और उनमें एक कारेकरता तो सडक पर ही लेट गया उसे पुलिस कर्मियों ने उठाया और हिरासत में ले लिए इसके साथ ही कई दूसरे कारेकरताओं को भी पुलिस कर्मी वैन और बस में डालते दिखे वहां बीजेपी आरवाई का विरोध करते हुए उस बस के अंदर भी नारे लगाए वहीं अरविन केजरिवाल देश के पहले ऐसे मुख्यमंत्री बन गाए जिने मुख्यमंत्री पद पर रहते हुए गिरफतार किया गया हालाकि इससे पहले भी किसी मामले में आरोप लगने या दोशी पा आनी पड़िये लेकिन उन लोगों ने जेल जाने से पहले अपनी कुरसी छोड़ दी थी जबकि दिल्ली के मुख्यमंत्री आरविन केजरिवाल ने इस्तीफा देने से इंकार कर दिया एक पड़ा सीन मुख्यमंत्री को कल रात को गिरफतार किया गया है कुछ दिन पहले ही जारकंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमन सुरेन ने भी ऐसा ही किया था 31 जन्वरी को गिरफतार किये जाने से ठीक पहले उन्होंने राज्जपाल को इस्तीफा सौफ दिया था गिरफ्तार किया था साल 1997 में लालू प्रसाद यादव ने भी खुद पर गिरफ्तारी की दलवार लटकने के बाद बिहार के मुख्यमंत्री का पद छोड़ दिया था क्योंकि सीबी आई ने चारा घोटाले के एक मामले में उनके खलाफ वरंट जारी कर दिया था यही वज़ प्रदेश में उमा भारती को भी गिरफ्तारी से पहले मुख्यमंत्री का पद छोड़ना पड़ा था इधर जेल में बन्द यूट्यूबर अलविश यादव को कोड से रात मिल गई नशे के लिए सांपों के जहर की सप्लाई के मामले में गिरफ्तार हुए यूट्यूबर अलविश यादव को कोड से जमानत मिल गई उन्हें 17 मार्च को उत्तरप्रदेश की नोएडा पुलिस ने गिरफ्तार किया था पश्यमंगाल में शिक्षक भरती गोटाले को लेकर एडी ने राजिक के मंतरी चंदरनाथ सिना के आवास पर चापे मारी की बताया गया कि मंतरी के आवास के अलावा भी कई जगों पर चापे मारे गए कॉंग्रेस के राश्ट्री प्रवक्ता रोहन गुप्ता ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया इसके साथ ही उन्होंने बिना नाम लिए पार्टी के कुछ बड़े नेताओं पर गंभीर आरोब भी लगाए कॉंग्रेस ने उन्हें एमदबाद पूर्व सीट से टिकेट दिया था लेकिन बाद में उन्होंने चुनाव लड़ने से इंकार कर दिया था इस भी सूत्रों के हवाले से खबर आई कि गिरफ्तारी के बाद पहली रात एडी मुख्याले में अर्विन केजरिवाल को नींद नहीं आई उन्हें वहाँ लॉक अप में रखा गया था और इस दोरान केजरिवाल भी कैमरे की निगरानी में रहे इसके साथ ही आसफास सुरक्षा कर्मी भी तैनात रहे इडी दफ्तर की तीन मंजिला एमारत में दो लॉक अप हैं और दोनों ही लॉक अप ग्राउन फ्लोर पर बने हैं बताया गया कि उनमें एक लॉक अप में अर्विन केजरिवाल को बंद करके रखा गया था सुत्रों के मताबिक उस लॉक अप में वो रात भर परिशान रहे और उन्हें नींद नहीं आए आनकि अपील करने पर उनके घर से कंबल और दवाईयां मंगवा कर उन्हें दी गई नियमों के मताबिक एडी की गिरफ्त में आए किसी भी आरोपी को अपील के बाद दवाईयां और जरूरत का सामान दिया जा सकता है और इसी अपील के बाद केजरीवाल को भी दवाईयां और जरूरत की चीज़े एडी के दफ्तर में मोहिया कराई गई लेकिन सुत्रों ने दावा किया कि केजरीवाल लॉक अप में ठीक से सो नहीं पाए और सुबह जल्दी उड़ गए इसके बाद उन्हें लॉक अप के अंदर ही नाच्टा दिया गया और उन्होंने अपनी रूटीन की दवाईयां ली वहीं सुत्रों ने दावा किया कि अर्विन केजरीवाल की परिशानी अभी और बढ़ सकती है बिठाकर केजरीवाल से कड़ी पूस्ताच करेंगे और पूस्ताच के दौरान सिर्फ video recording ही नहीं बलकि लिखित बयान भी दर्ज किया जाएंगे याईणि केजरीवाल से किए जाने वाले एक एक सवाल और उनके दिये गए जवाब विस्तार से लिखे जाएंगे सुत्रों के मताबिक E.D. की स्पेशल टीम अर्विन केजरिवाल और के कविता को आमने सामने बठा कर पूश्टाच करेगी कुछ दिनों पहले ही E.D. ने B.R.S. नेता के कविता को गिरफतार किया था उन पर भी शराब घोटाले में शामिल होने का आरोप है इतना ही नहीं सुत्रों ने ये भी दावा कर दिया कि E.D. की टीम शराब घोटाले के दूसरे आरोपियों से भी केजरिवाल का आमना सामना करवाएगी इस भी जर्विन केजरिवाल पर शराब घोटाले की जांच कर रहे एडी के अधिकारियों की जासूसी करवाने का आरोप लगया सुत्रों के मताबिक केजरिवाल एडी के अधिकारी कपिल राज और सत्तवर्थ पर लगातार नज़र रखे हुए थे और सुत्रों के अधिकारी के जासूसी की सिबूत मिलने का आरोप लगा कि वो एडी के दोनों अधिकारी कपिल राज और सत्तवर्थ का डौसियर बनवा रहे थे यानि केजरिवाल पर जांच कर रहे उन दोनों अफसरों की जानकारी जुटाने का आरोप लगा और दावा किया गया कि गिरफतारी के बाद उनके घर से जो दस्तवेज मिले उन्होंने इसकी पुष्टी कर दी सुत्रों के मताबिक गिरफतारी के दोरान तलाशी में केजरिवाल के घर से डेड़ सो पन्नों के दस्तवेज बरामत किये गए और उन दस्तवेजों में उन दोनों अधिकारियों के बारे में जानकारी लिखी होने का दावा किया गया बताया गया कि उनमें अधिकारियों के काम, परिवार और उनकी संपत्ती के बारे में जानकारी जुटाई जा रही थी तोकि सूत्रों के मुताबिक उन दस्तावेजों को ईडी ने गायर कानूनी बताया दावा किया गया कि एड़ी उन दस्तावेजों की जांच में जुड़ गई ताकि ये पता लगाया जा सके कि केजरिवाल ने उन अधिकारियों के बारे में इतनी जानकारी आखिर क्यों एकठा की उदर इस बार के लोगसबा चुनाव में लालू परसाद यादव की एक नहीं बलकि दो बेटियां चुनाव लड़ेंगी ये तैय हो गया कि लालू यादव की बेटी मीसा भारती बिहार के पाटली पुत्र से चुनाव लड़ेंगी और रोहिनी आचारे बिहार की सारण सीट से मैदान में उतरेंगी ये दोनों वो सीटे हैं जहां से 2009 में लालू यादव ने खुद चुनाव लड़ा था इस बार इनी सीटों से उन्होंने अपनी बेटियों को टिकेट दी यानि इस बार के चुनाव में लालू यादव की दो दो बेटियां लड़ेंगी ये खबर पहले ही उड़ी थी कि इस बार मीसा भारती और रोहिनी आचारे दोनों चुनाव लड़ सकती हैं इसके कुछ दिन बाद ये पक्का हो गया और खबर आ गई कि मीसा भारती बिहार के पाटली पुत्र से चुनाव लड़ेंगी और रोहिनी आचारे बिहार की सारन सीट से ताल ठोकेंगी अपने पिता को किटनी देने वाली रोहिनी आचारे के लिए ये पहला मौका होगा जब वो चुनाव लड़ेंगी लेकिन मीसा भारती इस से पहले भी चुनाव लड़ चुकी है वो पाटली पुत्र से 2014 और 2019 का लोगसभा चुनाव लड़ चुकी है लेकिन इसी बीच खबर आगए कि मीसा भारती एक बार फिर पाटली पुत्र से चुनाव लड़ेंगी मीसा भारती लालु यादव की सबसे बड़ी बेटी है उनके जन्द के समय लालु यादव जेल में थे और इसलिए लालु यादव ने अपनी सबसे बड़ी बेटी का नाम मीसा भारती रखा था क्योंकि देश में आपातकाल के समय लालु यादव को मीसा यानि Maintenance of Internal Security Act के तहद गिरफतार किया गया था ये वो कानून था जिसके तहद 1975 से 1977 के बीच आंदोलन कारियों को गिरफतार किया गया था और लालु यादव भी इसी कानून के तहद जेल में बड़ थे और उसी दोरान उनकी बड़ी बेटी का जन्म हुआ था लालु यादव ने अपनी किताब में भी इससे जुड़ी पूरी कहानी लिखी थी और बताया था कि उन्हें जेपी ने सुझाव दिया था कि वो अपनी बेटी का नाम मीसा कानून के नाम पर रख दे इसके बाद लालु यादव ने अपनी बड़ी बेटी का नाम मीसा भारती रख दिया था और इसके सालों बाद जब मीसा भारती अपने बेटे को लेकर संसद बहुंची थी तो एक बार फिर इस बात की चर्चा हुई थी उस वक्त पर लोगों ने सुझाव दिया था कि मीसा भारती भी अपने बेटे का नाम उसी तरह रखें जैसे उनका नाम रखा गया था ये सला मीसा भारती को तब दी गई थी जो अपने दो महीने के बेटे को लेकर संसत के शीत कालीन सत्र में पहुँच गई थी यानि जिन परिस्थितियों में लालु यादव की बेटी का नाम रखा गया था उसकी चर्चा सालों तक होती रही वैसे नाम के अलावा मीसा भारती अपनी MBBS की डिगरी की वज़े से भी खूब चर्चा में थी और इसके बाद लालु यादव के विरोधियों ने मीसा भारती के MBBS में टॉप करने पर सवाल उठा दिया थी यही नहीं मीसा भारती की मेडिकल प्राक्टिस नहीं करने पर भी सवाल उठे थे लेकिन मीसा भारती ने इस बात की दलील दी थी कि परिवार और काम के बीच में तालमेल बठाना मुश्किल हो जाता इसलिए उन्होंने प्राक्टिस नहीं की लेकिन विरोधियों ने मिसा भारती की दलील नहीं मानी थी और मिसा भारती के MBBS में टॉप करने पर बार बार सवाल उठाय थी यानि मिसा भारती का नाम और डिग्री दोनों चर्चा में रह चुके हैं और उनकी सियासत में एंट्री के बाद उन पर भष्टा चार के आरोप भी लगे। मीसा भारती और उनके पती शेलेश कुमार के खिलाव हजारों करोड की हिरा फेरी के मामले की जांच चल रही है। E.D. इस मामले में उनसे कई बार फूश्टाच कर चुकी है। और इनी मामलों की जांच के बीच आरजेडी ने मीसा भारती को बिहार की पाटली पुत्र सीट से टिकेट देने का फैसला किया। बिहार की पाटली पुत्र सीट 2008 में बनी थी। और इससे पहले पटना में केवल एक लोगसबा क्शेत्र था लेकिन 2008 में परिसीमन हुआ और इसके बाद दो लोगसबा सीटे मन महीं। पहली पाटली पुत्र और दूसरी पटना साहब। रिकॉर्ड है कि पाटली पुत्र में अब तक हुए तीनों लोगसबा चुनाओं में एंडिये को ही जीत मिली है। और 2014 और 2015 में मीसा भारती को एंडिये के राम कृपाल यादव ने मात भी थी। लेकिन मीसा भारती एक बार फिर पाटली पुत्र से चुनाओ लड़ने जा रही है। और उनके अलाबा लालु यादव की तूसरी बेटी रोहिनी आचार बिहार की सारण लोगसबाशीट से चुनाब लड़ेंगे। इसके संकेत आरजेडी की मलसी और लालु यादव के परिवार के खरीबी कहे जाने वाले सुनील कुमार सिंग ने कुछ दिन पहले ही दे दिये थे। और अब उन खबरों पर महर लग चुकी है क्योंकि लालु प्रसाद यादव की एक और बेटी की सियासत पे एंट्री होने जा रही है। प्रसाद यादव की सेहत में सुधार हुआ था। रोणी आचारे के सारण से चुनाव लड़ने की अटकलों के बीच आरजेटी नेताओं ने इस बात का जिक्र भी छेट दिया। प्रसाद यादव के परिवार से राजनीती में आने वाली छटी सदस्य है। क्योंकि खुद लालू प्रसाद यादव, उनकी पत्नी राबडी देवी, उनकी बेटी मीसा भारती और दोनों बेटे तेजस्वी और तेजप्रताब राजनीती में सक्री हैं। और चुनाव भी लड़ चुके हैं। परिसीबन के बाद इसका नाम सारन हो गया और चुपरा को इसका मुख्यालय बना गया। तो चुपरा लोगसबा सीट का नाम सारन लोगसबा सीट पढ़ गया। और उत्तरप्रदेश के बलिया जिले से अलग करती है। लेकिन कहते हैं कि भले ही नदियां यहां त्रिकोण मनाएं। लेकिन सारन में चुनावी संग्राम के दौरान कभी भी सियासी त्रिकोण नहीं मना। क्योंकि सारन में ज्यादतर बार ऐसा हुआ कि दो अमीनवारों के बीच ही कांटे की टक्तर हुई। लालू यादव की एंट्री से पहले इस सीट को कॉंग्रेस का गढ़ का जाता था। कॉंग्रेस के राम शेकर सिंग तो लगातार चार बार सारन से चुनाव जीते थे लेकिन 1977 में लालू प्रशाद यादव ने इस सीट से बंपर जीत हासिल की थी। और अबके सारन और तबके छपरा से जीत कर सुर्कियों में आ गए थे। जेपी आंदोलन को इस जीत की बड़ी वज़ा माना गया था। चुनाव लड़े थे और पाटली पुत्र में वो चुनाव हार गये थे लेकिन सारन में उनकी जीत हुई थी। लेकिन इसके बाद सारन लोग से बाद सीट से वो चुनाव नहीं लड़ पाए क्योंकि चारा घुटाला मामले में उन्हें दोशी करार दिया गया था। और लालू प्रिसाद यादव के चुनाव लड़ने पर 11 साल की रोक लगा दी गई थी। लेकिन लालू प्रिसाद यादव ने इसका भी तोड़ निकाल दिया था। क्योंकि 2014 में सारन से राबडी देवी चुनाव लड़ी थी। यानि सारन में लालू प्रिसाद यादव के बाद न तो राबडी देवी ही जीत पाईं और नहीं लालू प्रिसाद यादव के समधीच चंदर का राये। उल्टा बाद में चंदर का राये आर जेडी छोड़कर जेडियू में शामिल हो गय थी। और दोनों बार आर जेडी के प्रत्याशियों को बीजेपी के राजीव प्रताब रूडी नहीं हराया था। 2014 और 2019 के लावा वो 1996 और 1999 में भी सारन से चुनाव जीत चुके हैं। और बिहार में NDA में सीट चेरिंग के बाद ये फैसला हुआ कि 2024 के लोगसभा चुनाव में भी सारन सीट बीजेपी के पास ही रहीगी। यानि एक बार फिर सारन में आर जेडी और बीजेपी का आमना सामना होगा। और इस बार तो रोहिणी आचारे सारन से चुनाव लड़ेंगे। और वो लालू प्रसाद यादव के परिवार की तीसरी सदस्य होगी जो सारन में अपनी किस्मत आजमाने वाली है। इस बीज बिहार के उपमुखे मंतरी समराद चौधरी ने लालू यादव की बेटी पर निशाना साधा। बुझाया। फिसलते हुए नीचे आगया। इसका जो वीडियो सामने आया उसमें वो ट्रेन कम स्पीड में चलती नज़र आई। इस दोरान सपेज शट पहने वो आदमी उस ट्रेन में चड़ने के लिए आगया। वो एक बड़ा बैग लेकर उस ट्रेन में चड़ने की कोशिश करी रहा था कि उसका पैर लड़ खड़ा गया। और वो उस ट्रेन में चड़ने की बजाए फिसलते हुए नीचे आगया। वो थोड़ी दूर तक चलती ट्रेन के साथ गिसटता चला गया। और इसके बाद वहां खड़ा एक फुलिस कर्मी दोड़ते हुए वहां आया और उसे बाहर निकाल लिया। अगर उस फुलिस कर्मी को आने में थोड़ी भी देर होती तो वो आदमी पूरा का पूरा उस ट्रेन के नीचे आ जाता। लेकिन वो फुलिस कर्मी तुरंत उसे खीच कर उस ट्रेन से दूर ले आया। इस दोरान उस आदमी को देखने के लिए वहां लोगों की भीड जमा होगी। गरीमत ये रेगी उस आदमी को सही सलामत बचा लिया गया। इधर केंदर सरकार ने करिबियाई देश हेती में फसे भारतियों को निकालने के तयारी पूरी कर ली। पैसले को हाई कोट में चुनाती दी थी। बस्ती जिले में 2001 में कारोबारी के बेटे के अपरण के मामले में अमर मनित्र पाठी के खिलाफ निचली अदालत ने ये फैसला सुनाया था। बिहार की मुझफरफुर कोट से 28 साल फुराने मामले में बाहु बली नेता और पूर्व सांसद आनन्द मोहन को बड़ी रात मिली। गडबंदन में उनकी साथी कॉंग्रेस भी सांगली से चुनाव लड़ना चाती है। एक दिन पहले ही खबर आई थी कि सांगली सीट पर महाविकास अगाडी में पेच फसा हुआ है। और इसके अगले ही दिन खबर आई कि इस सीट के लिए उद्धव ठाकरे की पार्टी और कॉंग्रेस में ठन गई। सांगली से चुनाव लड़ना चाती है। जोर दिया था कि चंदरहार पाटिल पहलवान है। उन्होंने बयान दिया था कि सांगली में एक ऐसे दमदार उमीदवार की जरूरत है जिसके एक हाथ में गदा हो दूसरे हाथ में मशाल हो। उद्धव गुट ने दलील दी कि वो सांगली के बदले कोलापूर सीट छोड़ने के लिए तयार है। लेकिन कॉंग्रेस इसके लिए तयार नहीं हुई। फिर क्या था? महराज की सांगली सीट के लिए महाविकास अगाडी में गमासान की खबरे आनी शुरू हो गए। सुत्रों ने बताया कि कॉंग्रेस इस सीट से पूर्व मुख्यमंत्री वसंदादा पाटिल के बोते विशाल पाटिल को चुनाव लड़वाना चाहती है। लेकिन उद्धव गुड की शिवसेना चंद्रहार पाटिल को सांगली से उम्मीदवार बनाना चाहती है। और माना जा रहा है कि ये सब सांगली की छे विधान सबा सीटों की वज़ा से हो रहा है। माना जा रहा है कि इसी वज़े से कॉंग्रेस वसंदादा पाटिल के पोते विशाल पाटिल को सांगली से चुनाव लड़वाना चाहती है। क्योंकि सांगली वसंदादा पाटिल की कर्म भूमी मानी जाती है। और 1978 में महाराष्ट में वसंदादा पार्टिल की गड़ बंधन की सरकार गिरा दी थी इसके बाद शरत पवार ने 1978 में प्रोग्रेसिव डेमोकरिटिक पार्टी की सरकार बनाई थी और महाराष्ट के सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री बन गये थी उस वक्द शरत पवार की उम्र 38 साल थी और गरी 45 साल बाद जब जब अजीत पवार ने NCP तोड़ी तो उन्होंने शरत पवार को वसंदादा पार्टिल की ही याद दिलाई थी चुकि आरोप लगा था कि शरत पवार ने वसंदादा पार्टिल को धोका दिया था और पार्टी के 40 विधायक तोड लिये थे और इस बात का जिकरी करते वे अजीद पवार ने बयान दिया कि उन्होंने जो 60 साल की उम्र में किया वो शरत पवार ने 38 साल की उम्र में ही कर दिया था क्योंकि तबके पत्रकार बताते हैं कि सरकार गिरने से कुछ घंटे पहले तक वसंदादा पाटिल को इसका एसास तक नहीं था और उन्हें पता ही नहीं था कि कुछ घंटों बाद महाराष्ट में उनकी सरकार गिर जाएगी 1977 में आपात काल के बाद कॉंग्रेस दो गुटों में बढ़ दी थी एक गुट का नाम पढ़ा कॉंग्रेस आई दूसरे का कॉंग्रेस यू कॉंग्रेस उर्स तब शरत पवार ने इंदरा गांधी का साथ छोड़ दिया था और देवराज अर्सवाली कॉंग्रेस यू का इस्सा बन गये थी इसके बाद 1978 में हुए महाराष्ट विधान सबा चुनाव दोनों कॉंग्रेस अलग-अलग लड़ी थी लेकिन वो बहुमत से पीछे थी इसके बाद कॉंग्रेस के दोनों गुटों कॉंग्रेस आई और कॉंग्रेस यू ने मिलकर सरकार बनाई थी और वसंदादा पाटिल मुख्यमंत्री बने थी लेकिन करीब ताड़े चार महीने बाद ही उनकी सरकार गिर गई थी अलांकि सरकार गिरने के बाद भी वसंदादा पाटिल सांगली में मेहनत करते रहे उनके बेटे प्रकाश बापू वसंदादा पाटिल तो सांगली से पांच बार सांसद रहे और इस बार कॉंग्रेस सांगली सीट से वसंदादा पाठील के पोते को टिकट देने की कोशिश में है सुत्रों ने बताया कि कॉंग्रेस किसी भी किमत पर सांगली की सीट नहीं छोड़ना जा दी इसके लिए उसने पूरा जोर लगा दिये और साल 1962 से साल 2009 तक महाराष्ट की सांगली सीट पर कॉंग्रेस का कबजा बना रहा यानि कॉंग्रेस ने सांगली में एक दो बार नहीं बलकि पंदरहा बार जीत हासिल की कॉंग्रेस के प्रकाश बाबू वसंदादा पाटिल तो पांच बार महां से चुनाव जीते लेकिन 2014 में हुए लोगसबा चुनाव में कॉंग्रेस के हाथ से ये सीट निकल गई खबर है कि इस सीट के लिए महाविकास अघाड़ी में बैठक पर बैठक हुई सांगली महराश्ट के दक्षण में और इसकी सीमा सातारा, सोलापूर, कोलापूर और रत्नागरी जैसे जिलों से लगती है पूर्व दिशा में महराच के सांगली जिले की सीमा करनाटक के बीजापूर से भी लगती है पूरे देश में सांगली को हल्दी के उत्पादन के लिए जाना जाता है साल 1967 से पहले इस इलाके को मिरज कहते थे लेकिन 1967 के बाद जिले का नाम सांगली हो गया था और 1957 में सांगली में पहली बार चुना हुआ था और 2009 तक कॉंग्रेस ने लगातार इस सीट पर जीत हासल की थी लेकिन इसके बाद वो लगातार दो बार सांगली में हार गई थी माना जा रहा है कि इसी वज़े से महाविकास अगारी में इस सीट पर इतनी चर्चा हुए क्योंकि सूतरों ने बताया कि कॉंग्रेस को इस बार भरोसा है कि वो सांगली में जीत हासल कर लेगी लेकिन उद्धव गुट की शिवसेना ये सीट नहीं चोड़ना चाहती 21 से हरकट टॉर्नमेंट से बाहर हो गई जबकि केश रिकांत ने मलेशिया के खिलाडी को 21-16 और 21-15 से हरा कर कौटर फाइनल में जगा बना ली राजिस्तान रॉयल्स के गेंदबाज आडम जैंपा ने निजी कारणों से IPL के इस सीजन से अपना नाम वापस ले लिया उनकी जगा टीम में गेंदबार्स तनुष कोटियान को शामिल किया गया कोटियान मुंबई रंजी टीम से खेलते हैं और उन्होंने रंजी टोफी के इस सीजन में 10 मैचों में 29 विकेट लिये थे बारदिये शेहर बाजार में लगातार तीसरे दिन तेजी रही इस दोरान आयटी को छोड़ कर दूसरे सभी सेक्टरों में खरीदारी देखने को मिली सबसे ज़्यादा तेजी मेटल, आटो, एफमसीजी, रियल्टी और कैपिटल गूड सेक्टर के शेहरों में रही इसकी वज़े से Bombay Stock Exchange का Sensex 190 अंग चड़कर 72,831 पर बंद हुआ तो निफ्ती 84 अंगों की तेजी के साथ 22,096 के स्तर पर पहुँच गया उदर रूस की फौज ने यूक्रेन में नीपरो नदी पर बने उसके सबसे बड़े बांध पर जोरदार हमला कर दिया पश्चिवी मीडिया के मताबिक महां मिसाइल और ड्रोन हमले किये गए दावा किया गया कि रूस के इस भीशन हमले ने यूक्रेन में हजारों लोगों की जिन्दगी मुश्किल में डाल दी क्योंकि पुतिन के फौज ने यूक्रेन में नदी पर बने उसके सबसे बड़े बांध पर कहर बरपा दिया पश्चिवी मीडिया के मुताबिक वहां खतरनाक मिसायलों के साथ साथ आत्म घाती ड्रोन भी गिराए गए तस्वीरों में दिखा कि रूसी हमले के बाद नीपरो नदी पर बने उस बांध पर भीशन आग लग लग गए दमकल कर्मी उस आग को बुझाने के लिए वहां पानी की बोचार करते दिखाए थी युक्रेन के जिस बांध पर हमला किया गया वो उसके दक्षणी इससे में मौझूद जापुरिज्जिया शहर में नीपरो नदी पर बने इस बांध के साथ एक पावर प्लांट भी बना हुआ है जिसके जरीए बड़े पैमाने पर बिजली का उत्पादन किया जाता है और आसपास के खरीब एक दरजन इलाकों में बिजली की सप्लाई उस प्लांट से ही होती आई है लेकिन पश्चिमी मीडिया के मताबिक रूस के हमले में उस बांध के साथ साथ पावर प्लांट को भी भारी नुकसान पहुचा जिसकी वज़े से आसपास के कई इलाके अंधेरे में डूप गए हालकि रूस ने सिर्फ जापुरिज्या ही नहीं बलकि युकरेन के कई शहरों में एक साथ तबाही मचा दी पश्चिमी मीडिया के मताबिक वहां 24 घंटों में करीब 90 मिसाइले और 60 से ज्यादा ड्रोन हमले किये गए जिन में तीन लोगों की मौट हो गई और कई लोग घायल हो गए लेकिन आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं पर पुलिस ने वाटर कैनन की मदद से पानी की बौचार कर दी पानी की तेज गोचार होते ही वहाँ अफरात अफरी मच गई। प्रदर्शनकारी थोड़ी देर के लिए सड़क पर पीछे की तरफ भागे लेकिन वाटर कैनन बंध होते ही वो फिर से पुलिस की बैरिकेडिंग के पास जमा होकर हंगामा और नारेबाजी करते दिखाई दि मोहाली से चंडीगड में मौझूद गवरनर हाउस की दूरी खरीब 12 किलोमीटर है। पुलिस ने आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं के प्रदर्शन को देखते हुए मोहाली चंडीगड हाइवे को बंद कर दिया और वहाँ लोहे के बड़े-बड़े बैरिकेड लगा द पार करके दूसरी तरफ कूद गए। बैरिकेडिंग के दूसरी तरफ मौझूद दूसरे प्रदर्शन कारी भी वहाँ से कूद कर पुलिस वालों की तरफ आने की कोशिश करते दिखाई दिये। चंडीगड में गवरनर हाउस का घहराव करने निकले आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं के हाथों में केजरिवाल के समर्थन वाले पोस्टर दिखाई दिये। पोस्टरों पर मैं भी केजरिवाल लिखा नजर आया हाला कि पुलिस ने सभी प्रदर्शन कारियों को चंडीगड में बीजेपी के दफ्तर की तरफ जाने वाली सड़क पर भारी संक्या में पुलिस वाले तैनात दिखाई दिये। कर प्रदर्शन वाली जगह से दूर भेज दिया। लेकिन गिरफतारी और कोर्ट से रिमांड पर भेज़े जाने के बाद आम आदमी पार्टी का घुस्सा पूट पड़ा। सूत्रों के मताबिख रिमांड के मुद्दे पर दिल्ली की राउजवनियों कोर्ट में दोनों चाड़े बारा बजे एडी एफसरों का काफिला अर्विन केजरिवाल को लेकर एडी दफतर से राउजवनियों कोर्ट के लिए निकला। पर एक वीडियो जारी किया जिसमें कोर्ट में दाखिल होते हुए अर्विन केजरिवाल ये कहते सुनाए दिये कि वो चाहे जेल में रहें या बाहर देश के लिए काम करते रहें। मतलब ये कि एडी के वकीलों ने अर्विन केजरिवाल की रिमान के लिए पूरी ताकत लगा दी। इडी ने दिल्ली के शराव गोटाला मामले में मुख्यमंतरी अर्विन केजरिवाल को मस्टमाइंड बताया। इडी के वकील ने इसके लिए अंग्रेजी के किंग पिन शब्द का इस्तमाल किया। इसके साथ ही इडी ने दावा किया कि इस केस से जोड़े कई इलेक्ट्रोनिक सबूत पहले ही मिटा दिये गए थे। नहीं ये भी कह गया कि मुख्यमंतरी की गिरफतारी गैर कानूनी तरीके से की गई। और एडी के मुख्यमंतरी अर्विन केजरिवाल ने ही दिल्ली की शराब नीत्री में बदलाव करके करोणों के गोड़ाले की नीव रखी। इसी वज़े से E.D. ने केजरिवाल को इस शराब गोटाले का किंग पिन माना, किंग पिन यानी सबसे एहमाद भी मतलब E.D. ने ये दावा किया कि ये पूरी साजिश अर्विंद केजरिवाल के इशारे पर ही रची गई और इसके जरीए करोणों की रखम का गबन हुआ E.D. ने दावा किया कि इस पूरे खेल में मनीश्ट सोधिया और संजे सिंग भी बराबरी के हिस्सेदार थे आलाकि E.D. के मताबिक इस गोटाले में अर्विंद केजरिवाल ने सीधे सीधे हिस्सा नहीं लिया बलकि इसके लिए उनके राइट हैंड माने जाने वाले विजे नायर को काम पर लगाया गया था E.D. के मताबिक विजे नायर ने अर्विंद केजरिवाल के कहने पर नसित मीतियों में तोड मरोड का खाका तयार किया बलकि लोगों को डरा धमका कर उनसे उगाही का सारा काम भी वही देखता था और E.D. के मताबिक इसी विजे नायर के जरिए दिल्ली के सीएम अर्विंद केजरिवाल और उनके सहीयोगियों तक 330 करोड से जादा की रकम पहुंची दावे के मताबिक इसके लिए बाकाइदा पूरी प्लानिंग की गई थी और E.D. के जांच में ये आरोफ लगाया गया कि दिल्ली की नई शराब मीती के जरिए करोडों के घोटाले की फटक था अर्विंद केजरिवाल के घर पर ही लिखी गई थी E.D. के मताबिक दिल्ली के सीम हाउस में हुई उस बैठक में अर्विंद केजरिवाल के अलावा मनीश शिसोदिया भी मौजूद थे और इसी बैठक में ये तैह हुआ था कि शराब नीथी में प्रॉफिट का जो मार्जिन 6 पतिशत है उसे बढ़ा कर 12 पतिशत मतलब दुगना कर दिया जाए और इडी के मताबिक खुद ये बात मनीश शिसोदिया के सचिप सी अर्विं ने फूस्ताज के दोरान बताई थी और ये दावा किया गया था कि ये काला खेल अर्विं केजरिवाल की आँखों के सामने ही रचा गया और उन्हें इस बात की पूरी जानकारी थी कि इस नई शराब नीथी के जरीए उन्हें करोड़ों का फायदा हो सकता है और इडी का दावा है कि अर्विं केजरिवाल अपने प्लैन में काम्याब भी हो गए थे सुत्रों के मताबिक जांच में ये बात सामने आई कि अर्विं केजरिवाल ने शराब नीथी की आड़ में शराब माफिया से करीब सौ करोड़ की रिश्वत ली थी और बदले में नई शराब नीथी के जरीए उन्हें फायदा पहुँचाने का बादा किया था मतलब केजरिवाल और शराब माफिया ने एक हाथ दे दूसरे हाथ ले का फार्मूला अपनाया ताकि दोनों ही पक्षों को फायदा हो सके और इसमें एक एहम किरदार ने भाया शराब कंपनी इंडो स्पिरिट के डिरेक्टर समीर महिंद्रू ने सुत्रों के मताबिक समीर महिंद्रू ने पूश्टाश में बताया कि अर्विन केजरिवाल से उन्हें उनके राइट हैंड माने जाने वाले विजय नायर ने आईपोन के एप फेस टाइम के जरीए मिलवायद के बदले में 100 करोड रुपए की रिश्वत मांगी थी और जांच में ये बात सामनी आएगी इस रकम का इस्तेमाल 2022 में गोवा में हुए चुनाव में आम आदमी पार्टी ने किया था एडी ने कुछ दस्तावेजों के जरीए ये आरोप भी लगाया कि इस रकम के बड़े हिस्से की हेरा फेरी कैश में की गई ताकि किसी को आम आदमी पार्टी या फिर अर्विन केजरिवाल पर शक न हो इडी ने ये दावा किया कि आम आदमी पार्टी ने रिश्वत के तौर पर मिली रखम से 45 करोड रुपे का इस्तमाल गोवा के चुनाव में किया इसके लिए तिलंगाना के मुख्यमंत्री के चंदरशेकर राव की बेटी के कविता के अकाउंटेंट बुच्ची बावू ने दो बार पैसे ट्रांसवर किये गये सूत्रों के मुताबिक बुच्ची बावू के अकाउंट से ही आम आदमी पार्टी के पास पहले 10 करोड और फिर 15 करोड रुपे ट्रांसवर किये गये और दावा है कि गोवा में आम आदमी पार्टी के लिए चुनाओं में काम करने वाले लोगो इसी रकम से भुक्तान किया गया है और दावा है कि गोवा चुनाम में करीब 70 लाक रुपे नकद में दिये गए ये पैसे जिनें दिये गए उनमें आम आदमी पार्टी के कुछ उम्मीदवार भी शामिल थे इसके लावा कुछ ऐसे लोग भी थे जिन्होंने गोवा चुनाम में रिसर्चर के तौर पर अर्विन केजरिवाल की पार्टी के लिए काम किया था और माना जा रहा है कि उनी की गिरफतारी के बाद दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल का नमबर लगा क्योंकि E.D. ने अपनी जांच में ये दावा किया कि खरीब 600 करोड से जादा के इस गोटाले को बी आरेस निता के कविता और दिल्ली के सीम अर्विन केजरिवाल ने मिल कर अंजाम दिया E.D. के मुताबिक इस समझोते के लिए के कविता का ओफर लेकर Y.S.R. कॉंग्रेस के सांसद मंगुटा श्रीनिवासलू रेटी दिल्ली पहुंचे थे उन्होंने ही 100 करोड की रिश्वत के बदले के कविता को भी इस शराब भोटाले में भागिदार बनाने की मांग सीम केजरिवाल से की थी और Y.D. के सूतरों के मुताबिक इसके बाद इस नई सराबनीती के जर्ये जादा से जादा धन होगा ही का फूल प्रूफ प्रेंट तेयार कर लिया गया और इसे मंगुटा श्रीनिवासलू रेटी के बेटे रागव मंगुटा के जरीये अंजाम दिया गया ये वही सौ करोड की रखम थी जिसे आम आदमी पार्टी तक पहुंचाने की जिम्मेदारी बुच्ची बाबू को सौंपी गई थी और Y.D. के मुताबिक इसी सौ करोड में 45 करोड रुपए आम आदमी पार्टी ने 2022 में हुए गोआ के चुनाव में खपा दिये थी और इसी मामले में जेल में बंध के कविता को सुप्रीम कोर्ट से जटका लग गया दिल्ली चराब गोटाला मामले में आरोपी तिलंगाना के पूर्व मुक्य मंतरी के चंदरशेकर राओ की बेटी के कविता को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा जटका लगा सुत्रों के मुताबिक इस बैठक में उत्तरपदेश, ओडिशा, महराष्ट, तिलंगाना और राजिस्थान समेथ कई राज्यों के लिए उम्मीद्वारों के नाम पर मोहर लग सकती है इस बैठक में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भी मौजूद रहेंगे बिहार में महागडबंधन में शामिल CPI ने तीन बार विधायक रह चुके अवधेश कुमार को बेगुसराय लोगसबा सीट से अपना उम्मीद्वार बना दिया इससे पहले अटकलें थी कि कॉंग्रेस नेता कनिया कुमार को ये सीट मिल सकती है कनिया कुमार ने 2019 में इसी सीट से CPI के टिकट पर चुनाव लड़ा था तब वो बीजेपी नेता गिरीराज सिंग से चुनाव हार गए थी इस बीच दिल्ली में आम आदमी पार्टी के प्रदर्शन के दोरान दिल्ली सरकार के कई मंत्री भी रासत में ले लिये गए प्रदर्शन कर रही दिल्ली की मंत्री आतिशी को पुलिस बस में भर कर ले गई और इस दोरान आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं ने उन्हें घेर लिया जैसे ही महिला पुलिस कर्वी आतिशी को हिरासत में लेने आई वहां मौझूद तमाम कारेकर्ताओं ने उनके चारों तरफ घेरा बना लिया और इसके बाद तो आतिशी को वहां से ले जाने में पुलिस कर्वियों के पसीने चूट गए सेकड़ों कारेकर्ताओं के साथ प्रदशन कर रही आतिशी को पुलिस ने जैसे तैसे बस में बठा दिया लेकिन इसके बाद भी उनकी नारे बाजी बंद नहीं हुई वो उस बस की खिड़की से बाहर निकल कर नारे लगाती रही और आतिशी की ही तरह पुलिस ने दिल्ली सरकार में मंत्री सौरब भारदवाज को भी राजत में ले लिया इस दोरान उन्होंने पुलिस स्टेशन के अंदर बैट कर ही गाने गाना शुरू कर दिया उनके साथ कई कारेकर्ता भी मौजूद रहे दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद से ही आम आदमी पार्टी कारेकर्ता धरने पर बैट गए और पुलिस के लिए उन कारेकर्ताओं पर काबू पाना मुश्किल हो गया दिल्ली के आईटियो इलापते में तो आम आदमी पार्टी के कारेकरता बीच सड़क पर ही बैठ गया एक लाइन में बैठे कारेकरताओं ने वहाँ बैठ कर नारेबाजी करना शुरू कर दिया जिसकी वज़े से सड़क पर लंबा जैम लग गया इस दोरान जब पुलिस उन्हें अठाने पहुंची तो वो वहाँ से हिलने को भी राजी नहीं हुए इसके बाद पुलिस को जबरदस्ती उन्हें खीच कर वहाँ से हटाना पड़ा ऐसा ही प्रदर्शन वहाँ राव जैमिन्यो कोट के बाहर भी दिखाई दिया कारकर्ताओं ने वहाँ लगी बैरिकेडिंग के सामने ही नारेबाजी शुरू कर दी इसके बाद वहाँ पहुंची पुलिस ने कई कारकर्ताओं को हिरासत में ले लिया और इस दोरान जब पुलिस कुछ महिला कारकर्ताओं को वहाँ से अठाने पहुंची तो वह सड़क परी ले लेट गई इसके बाद पुलिस उन्हें उठा कर वहाँ से ले गई दिल्ली के आईटियो इलाके में प्रदर्शन कर रहे कारकर्ता पुलिस से भीड़ने तक को तयार हो गई ऐसे में पुलिस और कारकर्ता आमने सामने आ गई वहाँ से आई एक तस्वीर में पुलिस दो कारकर्ताओं को गसीट कर वहाँ से ले जाती नज़र आई इस दोरान वहां मौझूद एक महिला कार्यकरता उनके पास बैटकर ही नारे लगाती रही इसके बाद पुलिस ने उस महिला कार्यकरता को भी हिरासत में ले लिया आईटियो इलाके में इतनी बड़ी संख्या में कार्यकरता पहुँच गए कि वहां ट्राफिक की दिटकत खड़ी हो गई ऐसे में पुलिस ने सकती दिखाते हुए सड़क पर बैठे एक एक कार्यकरता को वहां से अटा दिया इधर खानून के जानकारों के मताबिक एडी के समन्स पर पूश्टाज के लिए नहीं पहुँचना ही केजरिवाल की सबसे बड़ी मुसीबत बना क्योंकि दिल्ली शराब गोटाला मामले में एडी ने उन्हें नो समन्स भेजे थे लेकिन वो एक भी समन्स पर पूश्टाज के लिए नहीं पहुँचे थे इसी वज़े से एक रोज पहले एडी के एक टीम उनके घर पहुँच गई थी क्योंकि नो में समन्स के तहट केजरिवाल को 21 मार्च को सुभे 11 बजे पेश होना था लेकिन वो हर बार की तरह इस बार भी पूश्टाज के लिए एडी आफिस नहीं पहुँचे थे यही नहीं वो एडी के समन्स को लेकर दिल्ली हाई कोट पहुँच गए थे जानकारी के मताबिक कोट को एडी ने वो सबूत भी दिखाये थे जिनके आधार पर पूश्टाज के लिए केजरिवाल को समन्स जारी किये गए थे माना जा रहा है कि दिल्ली हाई कोट से उनको जटका लगने के बाद एडी ने उने गिरफतार करने की तैयारी शुरू कर दी थी कारून के जानकारों का मानना है कि एडी के नौ समन्स पर पूश्टाज के लिए न पहुँच कर केजरिवाल ने अपने पैरों पर कुलाडी मार ली थी और सुत्रों के मताबिक दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल को गिरफतार करने से पहले एडी के बड़े अधिकारियों ने एक बैठक की थी दावा किया गया कि दिल्ली हाई कोट से केजरिवाल को राहत नहीं मिलने के बाद जांच एजिंसी के अधिकारियों ने ये बैठक की थी। सुत्रों से मिले जानकारी के मताबिक शुराब घुटाले के जाच के दौरान E.D. को कई एहम सबूत मिले हैं। तक केजरिवाल को पूश्टाज के लिए 9 समंज भेजे थे लेकिन इन 6 महीनों में केजरिवाल एक बार भी पूश्टाज के लिए E.D. के आफिस नहीं पहुँचे थे। उन्हें पूश्टाज के लिए 2 नवंबर को बिला गया था लेकिन वो दिवाली होने की बात कहकर नहीं गये थे। इसी तरह केजरिवाल ने E.D. के तरफ से जारी किये गए 6, 7, 8 और 9 समंज से बचने के लिए अलग-अलग वज़े बताई। पहले निचली अदालत में रखेंगे। इस पर सुप्रीम कोट ने भी आम आदमी पार्टी को याचिका वापस लेने की इजाज़त दे दी। कानून के जानकारों के मताबिक आम आदमी पार्टी को अगर सुप्रीम कोट से जटका लगता तो केजरिवाल की जमानत पर संकट आ जाता और उनके पास आगे जाने का कोई रास्ता ही नहीं बचता। इसलिए सोच समझ कर सुप्रीम कोट को सबसे आखरी दाओं के रूप में रखने का फैसला लिया गया। उदर बिहार के सुपॉल में एक पुल का हिस्सा आचानक गिर पड़ा। इस घटना में एक मजदूर की मौत हो गई जिबकि कई लोग घायल हो गए। इस फुलका निर्मान भारत माला प्रोजेक्ट के थैत किया जा रहा है। इलाबाद आइकोट की लगनव बेंच ने यूपी बोर्ड आफ मंदरसा एजुकेशन एक्ट को असम्मेंधानिक परार दिया। कोट ने इस एक्ट को धर्म निर्पेक्ष्टा के सिध्धान के खिलाफ बताया। इसके साथ ही कोट ने यूपी सरकार को निर्देश दिया कि मदरसों में पढ़ने वाले चात्रों को बुनियादी शिक्षा विवस्था में समायोजित किया जाए। कॉंग्रेस को दिल्ली हाई कोट से बड़ा जटका लगा। हाई कोट ने आयकर विभाग की कारवाई के खिलाब कॉंग्रेस की याचिका खारिज कर दी। इन लोगों ने केजरीवाल की गिरफतारी के विरोध में नारे लगाए और एक पिंजरा लाए इस पिंजरे पर ED और CBI लिखा दिखा इसके जरीए इन लोगों ने अपना गुसा दिखाया प्रदर्शन के दोरान कई प्रदर्शनकारी बैरिकेट पर चड़ गए बहुत देर तक हंगामा चलता रहा इसके बाद पुलिस ने प्रदर्शनकारीयों को इरासत में लेना शुरू किया और बसों में भर कर इन लोगों को वहां से अटाया गया इससे पहले केजरीवाल की गिरफतारी के विरोध में आम आदमी पार्टी के नेताओं के साथ कॉंग्रेस, टी लेजरीवाल के साथ दिखा, चुनाव आयोग कॉंचने वाले नेताओं में तो कॉंग्रेस के नेता भी शामिल थे, जबकि इससे पहले कॉंग्रेस ही वो पार्टी थी जिसने दिल्ली के शराब घुटाले की शिकायत पुलिस से की थी, 2022 में दिल्ली के अध्यक शनिल और आरोब लगाया था कि दिल्ली में नई शराब नीती के तहत कई कंपनियों को अवैद ठेके दिये गए, यही नहीं कॉंग्रेस ने आरोब लगाया था कि कई कंपनियों को अधिकारियों और मंत्रियों की वज़े से ठेके मिले, दिल्ली सरकार पर कॉंग्रेस के हमले यह प्रज्ज चि नेर्ट के सीधा करनेस्ट रही थी कॉंग्रेस नेतालका लाम्बा ने तो शिसोद्या और केजर्यवाल दोनों को घेरा था 만श्य सोद्या जी अरविंध केजर्यवाल जी के राज़्स हैं उनकी capaz टूटे गी और उनकी ainda कॉंग्रेस के ये सूर पहले थे क्योंकि अब वो केजरिवाल की गिरफतारी के खिलाफ है और इसलिए उसने सड़कों पर प्रदर्शन किया लेकिन विपक्षी कटबंधन मनने से पहले आम आदमी पार्टी के नेताओं के तेवर अलग थे उन्होंने परिवारवाद के मुद्धे पर कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी समयच कई विपक्षी पार्टीयों को घेरा था आम आदमी पार्टी की नेता संजे सिंग ने तो एक रैली में विपक्षी पार्टियों के एक एक नेता का नाम लेकर उन पर निशाना साथा था लेकिन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद विपक्षी कटबंधन जिस तरह से एक जूट हुआ उसके बाद संजे सिंग का वो बयान चर्चा में आ गया क्योंकि आज पूरा हिंदुस्तान चंद परिवारों के कबजे में है चंद परिवारों ने देश की राजनीती पर कबजा कर लिया है पूरफ से लेके पस्चिम तक उत्तर से लेके डक्षिन तक चंद परिवारों का देश की राजनीती पर कबजा है चले जाएए काश्मीर, सेख अब्दुल्ला, फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला, एक ही परिवार की पार्टी, चले जाएए महारास्त्रा, बाल ठाकरे, उधाउट ठाकरे, आदित ठाकरे, एक ही परिवार की पार्टी, सरत पवार, सुप्रिया सूले, अजीत चले जाएए बिहार, लालू यादो, राबडी यादो, तेजस यादो, मीसा यादो, तेजस्वी यादो, एकी परिवार की पार्टी, चले जाएए जहारखन, तुर्गा सुरेन, सेमन सुरेन, सीबू सुरेन, एकी परिवार की पार्टी, चले जाएए उडीसा, बीजू पतन इदर मद्रप्रोदेश के धार में मौझूद भोच चाला परिसर में ASI के सर्वे के मामले में मुस्लिन पक्स को बड़ा जटका लगा सुप्रीम कोट ने मद्धिप्रदेश के धार जिले में मौझूद भोच्छाला के ASI सर्वे पर रोक लगाने से इंकार कर दिया अदालत ने मुस्लिम पक्ष की आचिका खारिज करते हुए साफ कर दिया कि इस मामले में फिलहाल कोई आदेश जारी नहीं होगा इस बीच ASI ने हाई कोट के आदेश के बाद भोच्छाला के सर्वे का काम शुरू कर दिया बुठान मंत्री नरेंद्र मोदी को भुठान के सर्वोच नागरिक सम्मान और अब दरुग ग्यालपों से नवाज आ गया बुठान में ये सम्मान पाने वाले पहले ऐसे व्यक्ति हैं जिने दूसरे देश के प्रमुक के तौर पर ये प्रतिष्टित पुरसकार दिया गया इससे पहले बुठान का सर्वुच नागरिक सम्मान बुठानी नागरिकों को ही दिया जाता था प्रदान मंत्री नरेंदर मोधी की भुटान यात्रा के दौरान दोनों देशों ने पेट्रोलियम, उर्जा, खेल और स्वास्त के क्षेत्र से जुड़े साथ समझोतों पर हस्ताक्षर किये इससे पहले प्रधान मंत्री के भुटान पहुंचने पर उनका जोरदार स्वागत किया गया इसके बाद पीम ने भुटान के प्रधान मंत्री और भुटान नरेश से मुलाकात की और सड़क पर लगे बैरिकेड को तोड़ने की कोशिश करते दिखे पुलिस के बैरिकेड पर चड़ा है कारेकरता वहां मौझूद पेड की टहनी से लटक गया और अपने पैरों से बैरिकेडिंग पर धक्के मारने शुरू कर दिये उस प्रदर्शन कारी ने पुलिस के बैरिकेड पर दस से ज़्यादा बार धक्के मारे हानकि इस दोरान बैरिकेड के दूसरी तरफ मौझूद पुलिस वालों ने बैरिकेड को गिरने से रोके रखा आम आदमी पार्टी के कुछ दूसरे कारीकर्टा भी बैरिकेड पर चड़े हुए दिखाई दिये आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं ने आरोप लगाया कि शांती से हो रहे प्रदर्शन के दोरान पुलिस ने लाठी चार्ज किया जिसमें कई कारेकरता गायल हो गए आम आदमी पार्टी के कारिकरताओं ने आरोप लगाया कि बीजेपी के इशारे पर केंद्रिय एजेंसिया विपक्ष के नेताओं को निशाना बना रही है। काफी देर तक कुरुक्षेत्र में उस सड़क पर हंगामा होता रहा। कि अगर इस्तीफा देनी की नौबत आई तो दिल्ली की शिक्षा मंतरी आतिशी दिल्ली की सरकार चलाएंगी। शराब गोटाला मामले में मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल पर गिरफतारी की तलवार लटक रही थी। लेकिन जेल से सरकार चलाने की रह में आम आदमी पार्टी को कई तरह की चुनोतियों का सामना करना पड़ सकता है क्योंकि शूत्रों के मताबिक तिहार जेल के मैनुवल यानि नियम काइदों में जेल से सरकार चलाने का कोई प्राओधान ही नहीं। मतलब ये कि भले ही आमादमी पार्टी ने जेल से सरकार चलाने की तैयारी की हो लेकिन इसकी इजाज़त चायद ही उसे जेल प्रशासन से मिले सूतरों के मुदाबिक दिल्ली के तिहार जेल के मैनुवल में किसे भी मुख्यमंत्री के जेल से सरकार चलाने का प्रावधान नहीं है कई तरह की दिख्ततें सामने आ सकती है क्यूंकि नियमों के मुख्यमंत्री के कंधों पर कई तरह की जिम्बेदारिया होती है क्याबिनेट की बैठक के अलावा मुख्यमंत्री को दिन भर अफसरों के साथ बैठकें करनी पड़ती है और जेल में रहते हुए ये सारी चीजें संभव नहीं है और जिस शराब घुटाला मामले में अरविन केजरीवाल को गरफतार किया गया वो शराब नीती तीन साल पहले बनाए गई थी उस दोरान दिल्ली के डिप्टी सीम रहे मनीश शिसोधिया ने नई शराब नीती लाने का इलान किया था और वो तारीख थी 22 मार्च 2021 यानि ठीक तीन साल पहले दिल्ली के डिप्टी सीम रहे मनीश शिसोधिया ने नई शराब नीती लाने का इलान किया था इसके लागू होते ही शराब कारोबार से सरकार बाहर हो गई और पूरा कारोबार नीजी हाथों में चला गया था कई बड़े ओफर और डिसकाउंट देने की वजह से शराब की जमकर बिक्री हुई थी और इससे दिल्ली सरकार का खजाना तो बढ़ा लेकिन इस नई नीटी का जमकर विरोध भी होने लगा था आठ जुलाई 2022 को दिल्ली के मुख्य सचिव नरेश कुमार ने नई शराब नीटी में घोटाला होने का आरोप लगा था उन्होंने इससे जुड़ी एक रिपोर्ट उपराजपाल वीके सकसेना को बेज दी थी रिपोर्ट में सिसोधिया पर नियोमों को ताक पर रखकर शराब कारोबारियों को फाइदा पहुँचाने का आरोप लगा गया था और बाद में उपराजपाल ने भी उनकी और कैबिनेट की मनजूरी के बिना शराब नीती में बदलाब करने का आरोप लगा दिया था 22 जुलाई 2022 को दिल्ली के उपराजपाल ने मुख्य सचिप की रिपोर्ट के आधार पर मामले की जांच सी बियाई से कराने की सिपारिश कर दी थी और उसी दोरान विवाद बढ़ता देख दिल्ली सरकार ने 28 जुलाई 2022 को नई शराब नीतीर रद्द कर दी थी इसके बीचे दलील ये दी गई थी कि खुदरा और थोक कारोबारियों के शराब के धंदे से हटने की वज़े से ऐसा किया गया बाद में 17 अगस 2022 को सीबी आई ने मनीश सिसोदिया, तीन रिटायर सरकारी अफसर, नौ शराब करोबारी और दो कमपनियों के खिलाब केस दर्च कर लिया था इन पर भष्टाचार से जुड़ी धाराओं के तहट केस दर्च किये गए थी और इसके बाद सिसोदिया ने दावा किया था कि सीबी आई को कुछ नहीं मिला तीन दिन बाद 22 अगस 2022 को ईडी ने सीबी आई से मामले की जानकारी लेकर मनी लॉंडरिंग का केस दर्च कर लिया था क्योंकि सिसोदिया के पास ही आपकारी विभाग था इसलिए उन्हें इसमें मुख्य आरोब भी बनाया गया कई बार पूश्टाच के बाद जाँच एजिंसी ने 26 वरवरी को उन्हें गिरफतार कर लिया था सिसोदिया पर आरोब लगाया था कि उन्होंने मनमाने और एकतरफा फैसले लिये थी उनके फैसलों की वज़े से सरकारी खजाने को भारी नुकसान पहुंचा और शराब कारोबारियों को फायदा हुआ इस भी जोडिशा के मुख्यमंत्री नमीन पतनाय की पार्टी बीजेडी और बीजेपी में गडबंधन पर बात नहीं बन सकी दोनों पार्टियों ने राज्य की 21 लोगसवा सीटों और 147 विधानसवा सीटों पर अलग-अलग चुनाव लड़ने का फैसला लिया पुटिशा में लोगसवा के साथ ही विधानसवा के भी चुनाव होने हैं इएमन सीटों ने चुनाव आयोक से पश्चेमंगाल के राज्यपाल सीवी आननद बोस के खलाव शिकायथ की इएमसी ने राज्यपाल पर चुनावी प्रक्रिया में दखल देने का आरोप लगाया कुछ दिन पहले वहां के राजजपाल ने लोगसभा चुनाव से जुड़े किसी भी मुद्धे पर लोगों से जुड़ने के लिए पोर्टल लोग सभा लॉंच किया था इस पर टीमसी ने आपत्ती जताई इधर दिल्ली शराब गोटाला मामले में अर्विन केजरिवाल समेथ 16 लोग गिरफतार किये जा चुके हैं केजरिवाल से पहले दिल्ली के पूर्व रिप्टी सीम मनीश सिसोधिया, राजेसबा सांसाथ संजय सिंग और पूर्व मुख्य मंतरी केज अंदर शेकर राव की बेटी के कविता की गिरफतारी की जा चुकी है और सुत्रों के मताविक पूष्टाज के दोरान के कविता ने कई बार इस मामले में अरविंद केजरिवाल का नाम लिया था इसी वज़े से ये आशंका जताई जाने लगी थी कि शराब गोटाला मामले में किसी भी वक्त केजरिवाल की गिरफतारी हो सकती है और हुआ भी बिल्कुल वैसा ही एक रोज पहले शाम करीब साथ बजे एडी की एक टीम मुख्य मंत्री अरविंद केजरिवाल के घर पहुंची थी और दो घंटे की पूष्टाज के बाद राद करीब नौ बजे केजरिवाल को गिरफतार कर लिया था दिल्ली शराब गोटाला मामले में इस साल ये दूसरी गरफतारी है क्योंकि केजरिवाल से पहले तिलंगाना के पूर्व मुख्य मंत्री के चंदरशेकर राव की बेटी के कविता को कुछ रोज पहले ही एडी ने गरफतार किया था जानकारी के मताबिक शराब गोटाला मामले में गरफतारी का सिलसला सितंबर 2022 में शुरूआ था इस मामले में सीबी आई ने सबसे पहले आम आदमी पार्टी के नेता विजय नायर को गरफतार किया था मामले में सबसे जादा गरफतारियान 2023 में हुई उस साल जांच एजिंसियों ने शराब कारोबारी गौतम मलहुतरा रागव मंगुटा और दिनेश अरोडा समेथ कई लोगों को गरफतार किया था लेकिन 2023 में सबसे बड़ी गरफतारी मनीश इसोदिया के रूप में हुई थी तब वो दिल्ली के उपमुखे मंतरी थी लेकिन 26 फरवरी 2023 को गरफतारी के बाद उन्हें पद से इस्तीफा देना पड़ा था उनके बाद 4 अक्टूबर 2023 को आम आदमी पार्टी के वरिष्ट नेता और राजेसवा सांसत संजे सिंग को भी गरफतार कर लिया गया था इसी वज़े से आम आदमी पार्टी को बड़ा जटका लगा था सुत्रों ने दावा किया कि शराब कारोबारी दिनेश अरोडा, संजे सिंग, मनीश सोदिया और विज़े नायर के बेहत करीवी हैं जानकारी के मताबिक बाद में दिनेश अरोडा सरकारी कवाह बन गए और पूश्ताच में उन्होंने आम आदमी पार्टी के नेताओं के नाम उगल दिये थे इस बीच हिमाचर प्रदेश के तीन विधायकों ने स्तीफा दे दिया इमाचर प्रदेश में पिछले महीने हुए राजेसवा चुनाम में बीजेपी के प्रत्याशी को वोट देने वाले तीन निर्दलिये विधायकों ने स्तीफा दे दिया खबरे कि ये तीनों बीजेपी में शामिल हो सकते हैं जम्मु कश्मीर के पूर्व मुख्यमंतरी गुलाम नभी आजाद की पार्टी डीपी एपी को चुनाव आयोग ने बाल्टी चिन आवंटित किया गुलाम नभी आजाद ने कॉंग्रेस चोड़ने के बाद पिछले साल ये पार्टी बनाई थी उनकी पार्टी टीपी एपी ने जमू कश्मीर की सभी पांच लोकसबा सीटों पर चुनाव लड़ने का आलान किया है उत्रप्रदेश के बदाईउं हत्या कांड में शामिल जावेद नाम के दूसरे आरोपी को 14 दिन की नियाएक हिरासत में जेल भेज दिया गया लेकिन वहाँ पुलिस कर्वी उनके सामने किसी चटान की तरह खड़े हो गया और आम आदमी पार्टी के कारेकर्टाओं को बीजेपी दफ्तर में गुसने से रोक दिया तबी वहाँ बैरिकेड के पास ही उन्होंने नारेबाजी शुरू कर दिया इस दोरान प्रदर्शन कर रहे कारेकरता अपने हाथों में पोस्टर लेकर लेकर लहराते नजर आए और कुछ कारेकरता तो बेरिकेड हटा कर सड़क के दूसरी तरफ आ गए लेकिन पुलिस के जवानों ने सकती दिखाई और उन्हें खदेड दिया इस बीच कुछ कारेकरता उन से भिड़ गए तभी पुलिस के जवानों ने डंडे बरसाने शुरू कर दी इसके बाद तो सड़क पर एके कारेकरता को पुलिस करमी दोड़ा दोड़ा का डंडे मारते दिखाई दिए और उनमें एक कार्यकर्ता तो सड़क पर ही लेट गया उसे पुलिस कर्मियों ने उठाया और हिरासत में ले लिए इसके साथ ही कई दूसरे कार्यकर्ताओं को भी पुलिस कर्मी वैन और बस में डालते दिखे वहां बीजेपी दफ्तर के बाहर हंगामा कर रहे प्रदर्शन कारियों को हिरासत में लेने के दौरान वो शोर शराबा करते दिखे कार्यकर्ताओं ने पुलिस की कार्रवाई का विरोध करते हुए उस बस के अंदर भी नारे लगाए जबकि दिल्ली के मुख्यमंतरी आर्विन केजरिवाल ने इस्तीफा देने से इंकार कर दिया 25 वर्ष में पहली बार एक 18 मुख्यमंतरी को कल रात को गिरफतार किया गया कुछ दिन पहले ही झारकन के पूर्व मुख्यमंतरी हेमन सुरेन ने भी ऐसा ही किया था 31 जनवरी को गिरफतार किये जाने से ठीक पहले उन्होंने राजजपाल को इस्तीफा सौप दिया था हेमन सुरेन को जमीन गोटाले के एक मामले में एडी ने गिरफतार किया था साल 1997 में लालू प्रसाद यादव ने भी खुद पर गिरफतारी की तलवार लटकने के बाद बिहार के मुख्यमंत्री का पद छोड़ दिया था क्योंकि CBI ने चारा गोटाले के एक मामले में उनके खलाफ वरंट जारी कर दिया था यही वज़ड़ है कि तब लालू प्रसाद यादव ने चौकाने वाला पैसला लेते हुए मुख्यमंत्री की कुर्सी पर अपनी पत्नी राबडी देवी को बैठा दिया था इमन सुरेन और लालू प्रसाद यादव के अलावा तमिलनाड में जे जैलालिता, करनाटक में बीए सेडियोरप्पा और मध्य प्रदेश में उमा भारती को भी गिरफ्तारी से पहले मुख्यमंत्री का पद छोड़ना पड़ा था इधर जेल में बंद यूट्यूबर अलविश यादव को कोट से रात मिल गई नशे के लिए सांपों के जहर की सप्लाई के मामले में गिरफ्तार हुए यूट्यूबर अलविश यादव को कोट से जमानत मिल गई कॉंग्रेस के राश्ट्री प्रवक्ता रोहन गुट्ता ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया इसके साथ ही उन्होंने बिना नाम लिए पार्टी के कुछ बड़े नेताओं पर गंभीर आरोब भी लगाए कॉंग्रेस ने उन्हें एमदबाद पूर्व सीट से टिकेट दिया था लेकिन बाद में उन्होंने चुनाव लड़ने से इंकार कर दिया था इस भी सूत्रों के हवाले से खबर आई कि गिरफतारी के बाद पहली रात एडी मुख्याले में अर्विन केजरिवाल को नींद नहीं आई उन्हें वहां लॉक अप में रखा गया था और इस दोरान केजरिवाल भी कैमरे की निगरानी में रहे इसके साथ ही आसफास सुरक्षा कर्मी भी तैनात रहे इडी दफ्तर की तीन मंजिला एमारत में दो लॉक अप हैं और दोनों ही लॉक अप ग्राउन फ्लोर पर बने हैं बताया गया कि उनमें एक लॉक अप में अरविन केजरिवाल को बंद करके रखा गया था सुत्रों के मुताबिक उस लॉक अप में वो रात भर परेशान रहे और उन्हें नीद नहीं आए आनकि अपील करने पर उनके घर से कंबल और दवाईयां मंगवा कर उन्हें दिगी नियमों के मताबिक E.D. की गिरफ्ट में आए किसी भी आरोपी को अपील के बाद दवाईयां और जरूरत का सामान दिया जा सकता है और इसी अपील के बाद केजरीवाल को भी दवाईयां और जरूरत की चीज़े E.D. के दफ्तर में मोहिया कराई गई लेकिन सुत्रों ने दावा किया कि केजरीवाल लॉक अप में ठीक से सो नहीं पाए और सुबह जल्दी उड़ गए इसके बाद उन्हें लॉक अप के अंदर ही नाच्टा दिया गया और उन्होंने अपनी रूटीन की दवाईयां ली वही सुत्रों ने दावा किया कि अर्विन केजरीवाल की परिशानी अभी और बढ़ सकती है क्योंकि शराब गोटाला मामले में तो इडी ने उनसे सवाल जवाब करने के लिए सपशल टीम तयार कर ली सूत्रों के मताबिक ये सपेशल टीम क्यान वह से पूश्त आच करेगी और पूश्टाच के दोरान सिर्फ वीडियो रिकॉर्डिंग ही नहीं बलकि लिखित बयान भी दर्ज किये जाएंगे यानि केजरिवाल से किये जाने वाले एक-एक सवाल और उनके दिये गए जवाब विस्तार से लिखे जाएंगे सुत्रों के मताबिक एडी की स्पेशल टीम अर्विन केजरिवाल और के कविता को आमने सामने बठा कर पूश्टाच करेगी कुछ दिनों पहले ही एडी ने बियारेस नेता के कविता को गरफतार किया था उन पर भी शराब गोटाले में शामिल होने का आरोप इतना ही नहीं सुत्रों ने ये भी दावा कर दिया कि एडी की टीम शराब गोटाले के दूसरे आरोपियों से भी ED के दोनों ही वरिष्ट अधिकारी शराब घुटाला मामले की जांच कर रहे थे और सुत्रों का मताबिक अर्वित केजरिवाल के घर से जासूसी की सिबूत मिलने का दावा किया गया आरोप लगा कि वो ED के दोनों अधिकारी कफिल राज और सत्तवर का डौसियर बनवा रहे थे और दावा किया गया कि गिरफ्तारी के बाद उनके घर से जो दस्तावेज मिले उन्होंने इसकी पुष्टी कर दी सुत्रों के मताबिक गिरफ्तारी के दोरान तलाशी में केजरिवाल के घर से डेड़ सो पन्नों के दस्तावेज बरामत किये गए और उन दस्तावेजों में उन दोनों अधिकारियों के बारे में जानकारी लिखी होने का दावा किया गया बताया गया कि उनमें अधिकारियों के काम, परिवार और उनकी संपत्ती के बारे में जानकारी जुटाई जा रही थी और दावा किया जा रहा है कि इस मामले में भी E.D. केजरिवाल के खिलाब कारवाई कर सकती है क्योंकि सूत्रों के मतामिक उन दस्तावेज़ों को E.D. ने गायर कानूनी बताया लावा किया गया कि E.D. उन दस्तावेज़ों की जांच में जुड़ गई से उन्होंने अपनी बेटियों को टिकेट दी। 2019 का लोगसभा चुनाव लड़ चुकी हैं लेकिन दोनों बार वो हार गई थी और दोनों बार उन्हें बीजेपी के राम कृपाल यादव के हाथों ही मात मिली थी। इसके बाद RJD की ओर से उन्हें राज्यसभा भेज दिया गया था और मिसा भारती के राज्यसभा का कारिकाल करीब चार साल बचा हुआ लेकिन इसी बीच खबर आगए कि मिसा भारती एक बार फिर पार्टली पुत्र से चुनाव लड़ेंगी मिसा भारती लालु यादव की सबसे बड़ी बेटी हैं उनके जन्द के समय लालु यादव जेल में थे और इसलिए लालु यादव ने अपनी सबसे बड़ी बेटी का नाम मिसा भारती रखा था क्योंकि देश में आपातकाल के समय लालु यादव को मिसा यानि मेंटिनेंस अफ इंटरनल सिक्योरिटी आक्ट के तहद गिरफतार किया गया था ये वो कानून था जिसके तहद 1975 से 1977 के बीच आंदोलन कारियों को गिरफतार किया गया था और लालु यादव भी इसी कानून के तहद जेल में बन थे और उसी दोरान उनकी बड़ी बेटी का जन्म हुआ था लालु यादव ने अपनी किसाद में भी इससे जुड़ी पूरी कहानी लिखी Спॉटी थी on लालु यादव हम ने बड़ी बेटी का नाम मिसा भारती रख दिया था और इसके सालों बाद जब मीशा भारती अपने बेटे को लेकर संसद पहुची थी तो एक बार फिर इस बात की चर्चा हुई थी उस वक्त पर लोगों ने सुझाव दिया था कि मीशा भारती भी अपने बेटे को लेकर पहुची थी